जल्दी जल्दी से पूरी उनिट आज हम इसको कंप्लेट करेंगे मतलब शॉट में ठीक है आज की क्लास में हिंदी भाषा का उद्भव और विकास यह बहुत बेसिक बाते हैं जो यहां पर लिखी है मनुष्य एक समाजिक प्राणी है समाज के विकास में भाषा का विकास असमधब है विक्ति का समाजिक जीवन का आधार भाषा है भाषा के अभाव में समाजिक जीवन की कलपना भी नहीं की जा सकती इनी कारणों से भाषा का उद्गम हुआ है अरे नहीं शिखा वो मेरी शादी की फोटोस मांग रहे हैं आज यहां दा रहा है मेरी फोटोस मांगना तो क्लास के शुरू में ही यह शुरू हो गया टॉपिक चले फटा फट पढ़ रहे हैं हम अभी यहां पर कंसंट्रेट करें सभी इकाई एक पढ़ रहे हैं इकाई एक आज पूरी की पूरी युनिट को हम कबर करेंगे शॉर्ट में ठीक है मनश्य अन्य प्राणियों से अधिक संबेदन शील और गुद्धिमान प्राणी है अपने आपको अभिविक्ट करना उसकी प्रवित्ती है समाजी प्राणी होने के कारण भणिरंतर समाज की अन्य सदस्यों के साथ विचारों और भावों का आधान प्रदान करता है सबसे सुगम साधन है आपको पता ही है है न हाँ कंप्लीट हो गया लगबद वह शुक्ल वाली बुक करवा रही थी उसको पूरा नहीं करवा पाई मैं तो अब कुछ कर नहीं सकते उसके लिए और वैसे भी उसके बहुत जादा टाइम लग जाएगा अधर हम करें भी तो ठीक है अधियार क्या कहूं मैं अब भाषा ध्वनी प्रतीकों की वह व्यवस्ता है जिसके दौरा मनुष्य बोलकर या लिखकर सपच्टदा के साथ अपने विचारों को दूसरे अवेक्ति तक पहुंचा सकता है और दूसरों की बात समझ सकता है ठीक है नमस्ते भाषा परिवर्शीर होती है समी के साथ साथ आवशक्ता नुसार भाषा का स्वरूप बदलता रहता है और भाषा नया रूप धारण कर लेती है भाषा मनुशे के विचारों के यादान प्रतां की बात्रेंग्ठारों बाषा मनुशे जोरह उच्च्रित होनी मले ध्वनी संकीतों की बहुत वैवस्ता हैं जिसकी दौरह किसी विशेश समुधाय के लोग विचार आत्मक स्थार पर परसपर संपरिशन कर सकते हैं यह क्रेश कोर्स देन तक चलेगा दस दीन में हम कवर करेंगे ठेख राऊ कि भाषए शब्द भाष से बना है जिसका अर्थ होता है बोलना यानि अपनी बात कहने के लिए जिन भी भाशा से तब सार्तक शब्दों को ही स्विकार करती है निरतक शब्दों को नहीं तो ये बिल्कुल बेसिक चेज़े हैं चीज़ें हैं आज से स्टार्ट हुआ है आपका क्रैश कोर्स ठीक है दस दिन तक 10 यूनिट हम देखेंगे भाशा के भेत तीन प्रकार के हैं लिखित, मौकिक और संकेति आपको पताई है श्रोता जब सामने होता है तो हम बोल कर अपनी बात कहते हैं मतलब इसमें कुछ बताने वाले तो चेज़ है नहीं है लिखित, मौकिक, संकेति लिखने के दारा बोलने के दारा और संकेतों के दारा यानि इशारों के दारा तो इसमें कुछ खास नहीं है संकेतिक भाषा sign language जिन संकेतों के माधम से छोटे पच्चे या गुंगे लोग अपने बात दूसरे को सम्झाते हैं तो इन संकेतों को संकेतिंग भाशर कहा जाता है, इसका अध्यन व्याकरण में नहीं किया जाता, उधारण, यातायात, नियद्रित कने वाली पुलिस, गुंगे बच्चों की वारतालाप, का वारतालाप और छोटे बच्चों की इशार्थ, संसार में वेभिन भाशाओं को लिखने के लिए अनिक लिपियों प्रचलेत हैं, जैसे हिंदी, मराठी, नेपाली, संस्कृत ये सब देवनागरी लिपि में लिखी जाती है, उर्दू, फार्सी लिपि में लिखी जाती है, तथा अंग्रेजी, रोमन लिपि में लिखी जात ठीक है? हुआ प्रतेTube का अपना चेन्हों करते चितों करने प्रस्तित करने लीपी कोई प्र करने लिपि क geschक्ता होती है कि सभी संसाहर की विन भाष है अलग अलग लिपियों में लिखी चाती है लिपी कई तरह की होती हैं जैसे देवनागरी, रोमन, गुरुमुखी, फार्सी, रुसी, आदि, कुछ भाशा हैं और उनकी लिपियां इस प्रकार हैं हिंदी के लिपी है देवनागरी संस्कृत के लिपी है देवनागरी और मराठी और नेपाली के लिपी भी है देवनागरी अंग्रेजी की अंग्रेजी फ्रेंच और जर्मन तीनों भाशाओं के लिपी रोमन है और बंजाबी के लिपी गुरुमुखी है उर्दू अर्पी फ जिसका कोई लिखेत रूप या सहीत्ते नहीं होता अरधार। शेत्र विशेश में साधार औं सामाजिक व्यभार में आने वाली बोल चाल की भाशा रूभी बोली है। जो छोटे लेवल पर बोली जाती है उसको बोली कहते हैं। लोकल जो लेंग्विज होती है उपभाशा क्या है उपभाशा का क्षेतर जो है वो विस्तृत होता है यह प्रदेश में बोलचाल में प्रयोग की जाती है जिसमें साहिते लेखन भी किया जाता है तो उपभाशा क्या है बता रहे हैं इसमें साहिते भी लिखा जाता है विस् इस्वित क्षेत्र में बोली जाती है, बडे इकशेत्र में बोली जाती है, लिखी भी जाती है, इसी में सहीत्री की रचना भी होती है। करने तथा राश्ट्री आंदोनन के दौरान आम आदमी में चेतना जगाने का काम करने वाली जन संपर्क की भाषा के रूप में खड़ी बूली ने महत्पुन भूमे का निप आई है इसके व्यापकता और लोग प्रियता को देखते हुए सविधान निर्माताओं ने 14 सितंबर 1949 को यह वला दिन जो है आपको याद रखना पड़ता है हिंदी का महत्प कहां कहां पर है और कहां कहां बोली जाती है हिंदी मतलब हमारे देश में कहां कहां बोली जाती है ठीक है हिंदी दिल्ली में उत्तर प्रदेश में राजिस्थान मध्य प्रदेश बिहार हर याना जारकंड, चत्यसगड और हिमाचल में। हिंदी मात्री भाषा के रूप में बोली जाती है, मात्री भाषा के तरिक ताज हिंदी कई भूमे कई निभार रही है। राज भाषा हिंदी क्या है? राश्ट्र भाषा क्या है? राश्ट्र भाषा माल दिया दया। मध्यकाल से हिंदी अखिल भारती स्तर पर विभिन्न भाषा भाषा के भी संपर्ग भाषा का कारे करती आई है। आधुनी काल में संपर्ग भाषा के रूप में हिंदी भाषा का प्रयोग बढ़ता जा रहा है। विडियो दूरदर्शन हिंदी चलशित्रों की लोग प्रियता और पत्र पत्रिकाओं के प्रचार प्रसार में हिंदी के वएल हिंदी भाषे प्रदेशों में प्रयोग भाषा न रहकर अखिल भारती स्तर पर संपरेशन की भाषा बन गई है। अब तो हिंदी का प्रयोग अंतराश्रे संदर्व में भी हो रहा है। भारत की बाहर के देशों में भी संस्कृतिक महत्व की द्रिश्टे से हिंदी भाषा का प्रयोग हो रहा है। यूरोप एशिया और अनेक देशों में इसका अध्यन विदेशी भाषा के रूप में हो रहा है। उन्हें बोलना सीखा उसे समय भाषा कभी जन्म हो गया। का जो अश्टा ध्याई जो इनका पाणिनी का ग्रंथ है अश्टा ध्याई व्यातरन ग्रंथ है ये आपको पूछा जाता है ठीक है। इसमें चादा मूल सूत्र महेश्वर के डमरू से निकले माने जाते हैं। आगे हैं बौध लोग पाली को भी इसी प्रकार की मूल भाषा मानते हैं। कहते हैं कि जो पाली है पाली से ही सारी भाशाओं के पत्ती हुई है जैन की अनुसार अर्दमाति केवल मनुश्यों की ही नहीं अपितु देव पशुपक्षी सभी की भाशा है जैन साहिते की अनुसार हम ऐसा पाते हैं हिब्रु भाशा में कुछ विद्वानों ने बहुत सी भाशाओं के वेशवदिकटे किये जो हिब्रू में मिलते जोते हैं तो इस प्रकार इस आधार पर यह सिद्ध किया कि हिब्रू ही संसार की सभी भाशाओं के जनर्मी है यह प्रानी भाशा यह दिभाशा की दैवी उत्पत्ति हुई होती तो सारी संसार की एक ही भाशा होती और बच्चा जर्म से ही भाषा बोलने लगता इससे सिद्ध होता है कि हकेवल अंधविशास और विट्रो सिद्धान्त नहीं है तो इसके उपर हम निश्कर्ष पे नहीं जाएंगे कि कहां से इसके उत्पत्ती हुई है बस समय थोड़ा सा देखते चलना है भाषा के संकेत सि सिद्धान के मूल विचारक प्लेटो थे मैक्स मूलर ने भी पहले से स्विकार किया कि तो बाद में व्यर्थ कहकर छोड़ दिया इस सिद्धान के अरुसार संसार की हर एक चीज की अपनी ध्वनी है यदि हम एक डंडे से एक काट लोहे सोने कपड़े कागजादी पर पर चाहिए है तो आगे चलते हैं अगर आपको पड़ना है तो आप सकते हैं श्रम धॉनी सिद्धान को देखते हैं यह अपने विसे अमें में में बढ़ा होगा हिंदी में से श्रम परिहरण मौल लगता वाद कहा जाता है नारे नामत प्रसेद विद्वान द्वारा इस स कि अंसार जो वेक्ति श्रम करता है तो उसकी स्वास की गतित तीवर होने से स्वर्तंटरियों में स्वत्वा एक कमपन होने लगता है जो कुछ स्वभाविक द्वन्यों को अदिमार जब सामुविक श्रम करते थे तो उनके मुख से कुछ धनिया निकल पड़ती होंगी जैसे हम धोबियों के मुख से ताथ हम अल्लाहों के मुख से हैया हो थोड़ा चलाने वाले मज़्दूर के मुख से हो की धनि निकलती हुए प्राया देखते हैं तो ऐसे अलग-अलग सितान माने हुए हैं सबने अपने अपने तो इससे हमें कुछ जादा वो नहीं है जादा कुछ पूछा नहीं जाता है ठीक है भाशा का स्वरूप थोड़ा सा देख लेते हैं मनुश्य समाजिक प्राणी है समाज में रहने के नाते उसे आपस में संबात के लिए विचार अभिने म करना पड़ता है कभी वहर शब्दों या वाक्योंदार अपने आपको प्रकट करता है तो कभी सिर हिलाने से उसका काम चल जाता है समाज में उच्च और शिक्षित वर्ग में लोगों को निमंत्रित करने के लिए निमंत्रन पत्र चुकवाई जाते हैं तो दिहात में इवे गार्ड और रेल चालक का विचार विन में जंडियों से होता है तो बिहारी के बात्र भरे भवन में करते हैं नैनन ही सो बात मतलब इशारों में बात करते हैं जोर अधिरे में एक दुसरे का हाध चूकर या दभाकर अपने आपको प्रकट कर लिया करते हैं तो बतलब इस तरह से बता रह रहे हैं संकेतों के मादिम से या फिर अपनी बात को प्रकट करना किसी को टच करना या फिर कुछ कोई किसी भी तरह का इशारा करना इस तरह हासे संकीत कर्तल धनी आँख टेड़ी करना या आँख मारना या दबाना मुह बिचकाना गहरी सांस लेना आधी अनेक प्रकार के स्थाधनों से हमारी विचार में निमे का काम चलता है आशे है कि गंध इंद्रिय स्वाद इंद्रिय स्पर्श इंद्रिय द्रिग इंद्रिय तथकन इंद्रिय इन पांचों ग्यान इंद्रियों में किसी के भी माध्यन से अपनी बात कहीं जा सकती है हाँ देखी तो मैंने भी नहीं है होता होगा कभी होता होगा किसी जमाने में, या फिर होता होगा कहीं कहीं, देखा तो मैंने भी नहीं, भाार्षा मानम की विचारवेनी में कहीं साधन नहोंकर चिंतनमन Marta विचार या आधी का भी साधन माना जाता है, साधर जिञ्ध हँनी चिनौ के मादम सि मनश्य परस पर विचारवेनी में करता है उनकी समस्टी को भाषा कहते हैं भाषा शब्द संस्वित की भाषा भाष लातु से बना है जिसका अर्थ है बोलना या कहना अर्था जिसे बोला जाए ये जिसकी द्वारा कुछ कहा जाए वो भाषा है भाषा क्यानिक परिभाषा है दे गई है प् जिसके बारा किसी भी भाशा समाज के लोग आपस में विचारों का अदान प्रदन करते हैं। निश्चित संख्या ग्यात नहीं है। संस्क्रिक नहीं बड़ी है आप में सुर्यकांत। किन्तो अनुमान क्या जाता है कि 3000 से लगवग भाशाए हैं। एक आकरिती मूलक वर्गी करण, एक पारिवारिक वर्गी करण। आकरिती मूलक वर्गी करण क्या है? आकरिती मूलक वर्गी करण का संबंद अर्थ से नहीं होता। उसका समध्ध शब्द की केवल वाहया आकरिती या रूप या रचना प्रणाली से होता है। इसलिए इस वर्गी करण में उन भाशाओं को एक साथ रखा जाता है जिनके पदों या वाक्यों की रचना का ढंग एक होता है। पदी या वाक्य की रचना को ध्यान में रखकर इस वर्गी करण को पदात्मक या वाक्यात्मक भी कहते हैं। अंग्रेजी में इसे मॉर्फोलोजिकल कहते हैं कि आकरिती मुलक के दो प्रभुखवेद हैं। आयोगात्मक और योगात्मक जो आपके काम का है आयोगात्मक और योगात्मक खाशा उसे कहते हैं जिसमें प्रकृति प्रत्य जैसी कोई चीज नहीं होती और ना शब्दों में कोई परिवर्दन होता है प्रतेक शब्द की स्वधंत्र सत्ता होती है मतलब अयोग है, वो किसी के साथ उसका योग नहीं, किसी के साथ उसका जोड नहीं है और वाक्य में प्रयोगत होने पर भी वह सत्ता ज्यूंकितियों रहती है अगर वो वाक्य में प्रयोगत हो जाए तो भी वह किसी के साथ उसका योग नहीं होता वो अयोग ही रहता है इसलिए स्वर्ग की भाषा के शब्दों का व्याकरने का विभाजन नहीं होता था संग्या सर्वनाम विशेश क्रिया विशेशन विशेशन क्रिया विशेशन आदी कोटिया नहीं होती तो यहाँ पर जैसे योगात्मक होता है जिसमें योग हो जोड़ हो योगात्मक जिसमें जोड़ नहीं होता है और वियोगात्मक होता है जिसमें वियोग हो जाए अलग हो जाना संयोग हो जाता है मिल जाना संयोग क्या होता है मिल जाना ये चार बाते हैं एक जैसी क्या क्या योग, योगात्मक, मतलब जोड, आयोगात्मक मतलब जोड नहीं होता है, वियोगात्मक मतलब अलग हो जाना, या फिर अलग और सन्योगात्मक है, मिल जाना, मिला हुआ, योगात्मक, योगात्मक शब्द से इस पष्ट है, इस वर्ग की भाशाओं में, प्रकृति प्रत्य कि योग सी शब्दों की निश्पत्ति योगात्मक की तीन प्रमुख भेद हैं और श्लिष्ट योगात्मक श्लिष्ट योगात्मक प्रश्लिष्ट योगात्मक इसमें मैं आपको बताई है ट्रिक आकरिती योग सी बही कि सब सैयोग ब्योग हो गए आकरिती से आकरिती मुल और यो मतलब योगात्मक, C मतलब श्लिष्ट, बही से बहिर मुखी, सब संयोग व्योग हो गए, संयोगात्मक व्योगात्मक है, तो इस तरह से ये सिक्विंस चलता है, इस तरह से ये सिक्विंस चलता है, आकरिती योग से बही के सब संयोग व्योग हो गए, आकरिती मुलक ने योगात्मक हमारा जो भाशा है उसके पारिवारी के वरगी करण देखते हैं भाशाओं का एक अंतरण संबन भी है जो के वल बाहिर अझना तक ही सेमित नहीं है वलकि अर्थ को आधार बनाकर चलता है जिस प्रकार एक पूरबस सभी मनुष्य एक गोतर विमाने जाते हैं उसी प्रकार एक भाषा से कालांतर में अनेक सागोत्र भाषाओं के उत्पत्ति भी होती है तो क्या बता रहे हैं एक पुर्वज से उत्पन जो सभी मनश्य एक ही गोत्र में माने जाते हैं प्रकार से क्या होता है कि अनेक सवगोत्र भाशाओं के उत्पत्ति भी होती है जो एक परिवार में रखी जाती है तो मतलब इसी तरह से जैसे हमारा परिवार रहता है उसी तरह से भाशाओं का भी परिवार रहता है ठीक है अधा यहां उत्पत्ति का अर्थ सहसा अभिरभाब नहीं बलकि क्रमिक विकास समझना चाहिए तो उत्पत्ति का अर्थ क्या है अचानक से उत्पन होना नहीं है बड़ भाशा कैसे चलती है उसका क्रम से विकास होता है. तो उसका क्रमिक विकास समझना चाहिए. हमने देखा कि केवल रचना तत्व की आधार बना करके वर्गीकरं किया जाए उसको कहते है पारिवारिक वर्गीकरंλ बहशाओं की परिवार निधारन के लिए इन बातों का विचार करना होता है द्वनी पद रचना वाके रचना अर्थ शब्द भंडार स्थानिक निकटता इंचे आधारों पर भाशाओं का परिक्षन करने पर कहा जा सकता है कि वे एक परिवार्थी है या नहीं क्या क्या देखा जाता है उनमें ध्वनी देखी जाती है एक जैसे बनी है पद रचना देखी जाती है वाके रचना देखी जाती है अर्थ देखा जाता है कि इस तरह का अर्थ निकल रहा है शब्ड भंडार कितना है कहां से है कैसे है स्थानिक निकटता है कि स्थान के दौर पर या जगा के हिसाब से वो कितनी निकट है एक दूसरे के तो इंचे आधारों पर भाषाओं का परिक्षण करने पर कहा जा सकता है कि वो एक परिवार की भाषा है या नहीं, तो अगर वो उनमें स्पानिक निकटता नहीं हुई, वो बहुत दूर-दूर के एरियाज होंगे, तो फिर वो परिवारिक नहीं माने जाएंगे, ठीक है? विश्व में जो भाषा है अधिकरित रूप में जानी जाती है, उन्हें मुख्यता बारा परिवारों में विभाजित किया गया है, समेटिक कुल, हेमेटिक परिवार, कुल मला परिवार, ठीक है? और यूराल अलताई परिवार, द्रविट परिवार, आस्ट्रोनेशियाई कुल, यानि की परिवार, बांटू परिवार, कौकेशी परिवार, अमेरिकी भाषा परिवार, फिनो यूगरिक परिवार, एस्किमो भाषा परिवार, और हिंद यूरोपियो परिवार, ठीक है? तो ये कुल मिलाकर के कितने परिवार हैं बारा परिवार हैं ठीक है आपको मैंने बता दिया कि इनको परिवारों में कैसे विभाजित किया जाता है कि इनकी नाधार उपर क्या-क्या देखा जाता है उसमें तो छे बाते उसमें देखी जाती है ठीक है तब जाकर के एक प्राशाओं का क्षेत्र फिलिस्तीन, अरब, इराक, मधेशिया तथा मिस्र और इथियोपिया, अलजीरिया, मुरको तक माना जाता है। देख लिया, जो यहुदियों की प्राशिन भाशा हिब्रू है, इबरानी भाशा जिसके हम पीछे बात कर रहे थे, और अरबी भाशा, ये एक ही परिवार में आती है, और भी जितने हमें उपर शेत्र देखें हैं, इन साथ सब की भाशा हैं, इसी कुल के अंत्रगत, इसी प साथी शामिल है, तिब्बती चीनी परिवार, नाम से ही इस पष्ट है कि तिब्बत तथा चीन में इसकी प्रधानता है, जापान को छोड़कर दूसरे सभी बौद धरम अवलंबी देश, चीन, बर्मा, थाइलैंड में इस परिवार की भाशाएं बोली जाती है, युराल- तथा अलताई परवतों में निवास करने के कारण यह नामा विदान हुआ है, इस परिवार की भाशाएं चीन के उत्तर में मंचूरिया, मंगोलिया, साइबेरिया, आदी, तुर्की, तातारी, मंचू, मंगोली और किर्कीज प्रमुक भाशाएं हैं, ठीक है, जादा आपक एक स्प्लेन है इसमें, तो टेंशन मतले की याद कैसे करेंगे, ठीक है, द्रविड परिवार, द्रविड परिवार आपके काम का है, अलब कुछ-कुछ चीज़ें बहुत जादा इंपॉर्टन है, जो आपको याद करने पड़ेगी, द्रविड जाती द्वारा बोली जान इंडोनेशिया अथा मलेशिया की मलै, फीजी की फिजीयन, जावनीज और न्यूजी लेंड की माओर यादी जो भाशा ही है, बांटू परिवार बांटु कारते मनिश्चे बांटू अपरिकी ए इस परिवार की मुख्य भाशाओ में, जुलू, काफिर, सेंस्तो और स्वा पहाड के निकटवर्ती प्रदेश इसकुल की भाशा आए इसकी मुख्य भाशा जॉर्जियन हैं अमेरिकी भाशा परिवार इसमें उत्तरी तथा दक्षने अमेरिका के मूल निवासियों के करीब 400 भाशा आती हैं कुकुचुला और गुवर्णी प्रमुक है इसकी और उसके प्रमुख भाषा है Finnish और हंगोरियन है एसकीमो भाषा परिवार ग्रीनलेंड और अलेशियन दीप माला का प्रदेश आते हैं जिसको समंद अमेरिका से जुड़ा हुआ है अब आते ही हिंदी यूरोपिया हिंदी यूरोपिया यहां परिवार भारत की यूरोप तक पहला है इसमें इसलिए से हिंदी यूरोपिया परिवार कहा जाता है इस परिवार को आरे परिवार तथा इंडो यूरोपियन परिवार के नामों से भी जाना जाता है यह परिवार विश्व की सभी भाषा परिवारों से अधिक बड़ा होने के साथ अत्या स्मृत और उन्नत भी ह तो अत्यान स्वृत और उन्नत वानी जाती है इसकी जो भाषा है समस्त यूरोप अफगानिस्तान इरान नेपाल रूस दक्षिन भारत को छोड़कर शेश सभी भारत वर्ष में बोली जाती है युनानी अवस्ता लेटीन पाली संस्कृत आदी भाष्न प्रसित भाषा है इस इंदी भाषा या भाषविज्ञान के अंग देखते हैं भाषा कहने के साधारन तर चार तत्म का बूद होता है भाषा कहने से द्वनी शब्द वाक्य और अर्थ ये चार्शे से रहती है भाषा में पहले द्वनी का अचारन होता है फिर अनिक द्वनियों से एक पद का न प्रोक्ति विग्यान यह सब आपने पढ़ा हुआ है और हम देखेंगे आगे हिंदी भाषा के विविद रूप हैं बोल चाल की भाषा मानक भाषा संपर्ख भाषा राज भाषा राश्ट भाषा यह सारी रहती हैं भाषा के रूपों में तो इतिहासिक प्रिश्ट भूमी भाषा में देखने के जरूरत नहीं है ठीक है भारती आरे भाषा को थोड़ा से देख लेते हैं भारत में आरे हों के आने के बाद भारती आरे भाषा के विकास इतिहास शुरू होता है और आरे लोग अपने देश में कहां से और कब आये इस पर इतिहास का रेकमत नहीं है कई विद्वानिया मानते हैं कि आरेम अधेशया के निवासी थे वे वहां से पश्चिम की ओर जाकर यूरोप में बसे और कुछ दक्षिन की ओर से इरान और अफगानिस्तान में फैल गए कुछ विद्वान इस मत के हैं कि वे रूस के दक्षिन पुर्वे मैदानी भाग में रहते थे और वहीं से दक्षिन और पश्चिम की ओर फैले अब भारती इतिहासकार एवं विद्वान यसिद्ध कर रहे हैं कि आरेम कहीं बाहर से नहीं आए वे हिंदुकुष के आसपास रहते थे इस समय इरान अफगानिस्तान और भारत कोई अलग देश नहीं थे उस समय की बात है यहीं से वे प्रश्चिम की ओर गए और भारत में फैल गए रिगवेद में इसी प्रदेश का वर्नन सब्त सैंधव नाम से किया क्या है जो भी हो तीन हजारे सपुर्व के लगभग आरेम के दल उत्तर परश्चिम सीमा से हिंदुकुष पार कर भारत में पैलने लगे उस समय परश्चिम हिंदु घाटी में द्रविडों की सब्यता फलफूल रही थी अन्य स्थानों में कोल किरात मंड शवर यग यक्ष नाग और निशाद जातियों के लोग रहते थे जिने अनारिय कहा जाता था आरे और अनारिय है ना तो जो आरे से दूस्त विप्रीद है वो अनारिय सरप्रतम उत्तर परश्यम सीमा पर प्रदेश और पंजाब में आरेयों के बस्तियां बसी उन्होंने पंजाब की साथ नदियों सिंदू जीलम जीनाव रावी सत्लुज व्यास और सरस्वती के प्रदेश को सब्त सिंदू नाम दिया आरें कि विभिन दलोंने इस प्रदेश में अपने राज्य स्थापित किये हैं इसके इस काल्वी रिगवेद के बाद से शेष्ट तीन वेदों ये जुर्वेद सामवेद और अथर्वेद ब्राह्मन आरणियक और उपनिशदों की रचना होई काल्वी भाजन देखते हैं भारत में आरे भाषा कपरारां पांसे सब और उक्यास पास सिमाना जाता है तब से आज तक भारती आरे भाषा के आयो साड़े तीन हजार वर्षों की हो चुकी है भाषिक विशेष्टाओं के आधार पर भारती आरे भाषा की इस लंबी आयो को तीन कालों में बाढ़ना गया है प्राचीन भारति आघेभाशाएं इसका समय क्या है 15-500 पुरुफ से 500 इस इसा पुरुफ तक ये वैदिक संस्क्रित और लॉकिक संस्क्रित आती है इसके अंतरवेट ठेक है मद्धे कालियन आघेभाशाएं का समय पांसवेशा पुर्व से हजार इसवी तक पाली प्राक्रेट अबरेंश आवहर्ट ति चार इसमें भाशाएं आती हैं छे विचे तक होगी क्लास हाँ मतलब थोड़ा से लेट शुरू हुई है छे पांच का मैंने शेडूल डाला था फिर भी दस मिनट हो गए थे तो इसलिए थोड़ा सा तस मिनट तक हम छे दस तक हम क्लास करेंगे आधनिक भारती आरे भाशाएं हजार इस्वी से वर्तमान समय तक इसमें क्या है बंगला उडिया असमी मराथी गुजराती सिंधी और पंजाबी यह भाशाएं आती है प्रथम प्राचीन भारती आरे भाशाओं में व्यादिक संस्कृत का समय डॉक्टर भूला नाति वारे के अनसार पंद्रास्वी सपुरव से आठ सो वर्षपुरव तक और लॉकिक संस्कृत की कालवधी आठ से सपुरव से पांसे सपुरव तक है द्वीतिम अद्यकाली प्राचीन भारती आरे भाशाओं में ठीक है यह हमने पीछे देख लिया है तो इसको बार बार देखने की जरूरत नहीं है प्राचीन भारती आरे भाशा है अब हम देखेंगे सारी प्राचीन भी और मद्य वाली भी और आद्रिक वाली ठीक है तो एक एक करके तो प्राच प्राचीन संस्कृत भी कहा जाता है वैदिक सहिता है ब्रामन ग्रंत अरण्यक तदा प्राचीन उपने शद इसी भाषा में लिखे हुए है यह सभी में भाषा का कोई एक सुनिश्चत रूप नहीं है इसका प्राचीन तम रूप कहा मिलता है रिगवेद में मिलता है परवर्ति होता पहले परवर्ति होता उसके बाद अने वेदों का समय इसके बाद मारा गया है और रिगवेद चंदो बद है यानि कि चंदो में है उसे चंदस कहा जाता है रिगवेद क्या है चंदो बद है इसलिए उसे क्या कहा जाता है चंदस कहा जाता है यह वैदिक संस्कृत लगबग 700 वर्शों तेक जन्म भाशा थी, यह मुख्य रुख से साहितिकम संस्कृत का आरेव के लिए प्रयुप्त होती थी, अधसमस्त प्राचीनतम संस्कृत वांग में वैदिक संस्कृत में मिलता है कि इतु भाशा का यह रूप बोल चाल ना होकर बो वैदिक मात्रा में पाए जाते हैं, ब्रामन गरंतो, अरण्यक और उप्रिष्टों की भाशा पूरे तोर पर ततकालिन मद्यदेश की आरे भाशा है, यह जरुवेद में क्या है क्रिश्न और शुक्ल, इन दोनों रूपों में सरक्षत है, क्रिश्न यह जरुवेद सहिता म मंत्र भाग है, ठीक है, तो यह जरुवेद के दो भाग है, एक तो क्रिश्न बक्ष और इन दुसरा शुक्ल वाला, ठीक है, शुक्ल वाला मतला शुक्ल बक्ष पंचांग में होता है, शुक्ल मतला वो मत समझ लेना, रामचंदर शुक्ल मत समझ लेना, ठीक है, तो क्रिश टुक्ली अजूर्वेद है उसमें क्या है? उस सहीता में केवल मंत्र भागी संग रही थे. आगी है साम वेद, चार वेद है, यहां पर मैंने बताया भी हुआ है, साम. साम बोलते हैं इंग्लिश में भजन को, ठीक है? तो इसमें भजन ही हैं. क्या बता रहे हैं यहांपर? सा का उन्हें तोटके टोनों का संक्रमन है तो यह चारो वेदों में क्या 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 है वह आपको बता हो ना चाहिए प्रते हीता कि अपने अपने ब्रामन गरंत रिगवेद का एतेरिय ब्रामन श्थपत ब्रामन कृष्णड येजरवेद का नि maior अपन molta बिल्कुल बिसीक जैसा लेवल है तो उसको आपको खुद से पढ़ लेना है अपनी जानकारी के लिए मतलब इस आपको आता होगा थोड़ा सा रेविजन के लिए उसको देख लेना क्योंकि अगर मैं इसको पूरा पढ़ाऊंगी तो फिर वहारा जादा टाइम चला जाएग सब्सक्राइब और तो में उसको त्रोप व्यवार कि बाढ़ान ऑठोंद से घ्यात है कि से जयान लक्यात सवर्ड़ टक संस्क्रिज्च भाषय जन भाष्ण और लोग विबार की भाष थी इसके दो रूप थे साहितिक और जन्भाशा साहितिक भाशा में परिवर्टन बहुत कम होते थे प्रंत जन्भाशा या बोलचाल की भाशा में द्वनी शब्द आदी की दिश्टी से प्राया परिवर्टन हो जाता है यही जन्भाषा संस्कृत से विक्सत होते हुए प्रकृतों के रूप में प्रसिद हुई प्रकृत भाषाओं में संस्कृत शब्दों का कहीं तो विक्रिती करण हो गया है और कहीं सरली करण हो गया, मतलब कहीं विक्रित हो गई है और कहीं आसान हो गई है निश्कर्ष की रूप में कहा जा सकते हैं कि जन व्यवरित भार्षा का सहितिक रूप संस्कृत कहा गया है और बोल चाल कि संस्कृत का नाम प्राकृत है इसे आधार पर प्राकृत के सभी व्याकरणों ने व्याकरणों मतले व्याकरणों लिखने वालों ने संस्कृत को परिवर्तित रूप राकृत भाष ऩाया है तो इस ऩैसा म्युद्ध भाष की कैसी हुई है ये आपको ठ्थोड़ा सा इसको देख लेकर पाली को पालीần को पाली कियों कहा जाता है इसको कहा जाता है यह आкивा कि राख यह वाली कि बाख चाहर्ट में बता दिया आपको जो इसको पाली कहा जाता है कि पाली को पालने वाली निकी रक्षा करने वाली बहुत धरम के सहिते के रक्षा करने वाले भी माना गया है और अब पाली शक्की विध्कती पली से पाटले पुत्र अर्थात मगत की बहार सम्ट, ठीक है और कैसे कैसे हुआ हैan जघती हैं। तो इस तरह से बता रहे हैं कि इस तरह से विक्सित हुआ है पाली का सा हित्या हमें मतलब देख लेना इसको थोड़ा सा मैंसे कुछ खास नहीं है फिर भी थोड़ा सा देख लेना ठीक है प्रकृत जिसको हम द्वित्य प्रकृत कहते हैं ठीक है इसको भी देख लेना फिर है अप ब्रेंश प्रकृत के भीद चलो इसको थोड़ा सा यहां से मैं पढ़ देती हूं पाली भाशा को बहुत प्रकृत भी कहते हैं क्योंकि सारी साहितिक संपत्ति भगवान बुद्ध और उनकी शिश्य परंपरा में बहुत बिख्शोदारा दी गई है अन्य प्रकार का साह साहिति अवश्य होगा प्रंदुवह काल कल्वित हो गया है परंपरागत रूप से पाली साहिति की साहिति को पिटक और अनुपिटक दो वर्गों में बाटते हैं जिनमें जातक धंपद धंपद का अंतलता धरंपद बुद्ध गोश की अटकता तथा महावश आधी प्रम प्राचीन भारती आरे भाषा को साधारन तया संस्कृत कह दिया जाता है उसे प्रकार मद्यकालीन भारती आरे भाषा के लिए प्राकृत शब्द का विभार किया जाता है किसके लिए मद्यकालीन आरे भाषा के लिए प्राकृत की विद्पत्ति प्रकृती अर्था जन सा प्रकृत को सहितिक प्रकृत भी कहते हैं अब वह वह अब उस भाषा के लिए रूड हो गया है जो पहली शताब्दी में पांचपी शती शताब्दी तक प्रमुख रूप से सहतिक भाषा रही है के सहतिक भाषा रहे हैं कौक इस भाषा में संस्कृत की शब्दों और अवश्रक रूपों को अपनायाया है। प्रकृत भाषा सहित्य पैट्वchts और जैन सहित्य में प्रमुख Ты अर्द मागदी क्या बता रहे हैं है। मागदी अर्दमागदी शारसेनी महाराष्ट्री प्रकृत में प्राप्त है इसका अंसर अब आपको बताया था ना थोड़े दिन पहले मैंने गौडवध और सेतुबन जैसे महा कावे तथा गहा ससयन की गाथा सब्त शती और वज्जालग जैसे खंड कावे प्रकृत की बहुमले संपत्ती है प्रकृत के भी प्रकृत व्याकरण के सबसे प्राचिन व्याकरण कौन है वर्रूची वर्रूची प्रकृत में सबसे पुराने है व्याकरण लिखने वाले और इसमें क्या है चार प्रकृतों के नाम इन्होंने बताए हैं कौन कौन से शौर सेनी प्रकृत महराश्ट्रे प् पहिशाचे, मांगदी के दो रूप हो गए हैं, मांगदी और अर्धमागदी, इस प्रकार ये 5 प्रकृत, 5 अपब्रणशे हैं ये ठीक हैं, एक वयाकरण ने 27 और दूसरे ने 42 प्रकृतें गिना दी हैं, चलो, अभी हम देखेंगे आगे शोरसेनी, शोरसेनी प्रकृत मलत् नाटकों में इसका व्योभार नस्त्री पात्रों मध्यमर्ग के लोगों और विदूशकों में कराया गया है शीला मुझे यह वाला कोश्चन भेजना ठीक है कोश्चन भेजना मुझे मतलब ऑप्शन के साथ भेजना प्रकृत का गद्य शौरसेनी में मिलता है यह भाशा संस प्रकृत के अधिक निकट है भास, कालिदास, आधिक नाटकों में गद्य शौरसेनी में ही है राजशेकर के रचना है करपूर मंजरी कसमस्त गद्य भाग इसी प्रकृत में है इसका प्राची इंतम रूप अश्वधोश के नाटकों में मिलता है यह निमनत अवा मध्यम क लेक हैने खोटी के पातरों और स्रीओं की भाशा थी अपने सरल्ता सरस्ता अधिक लोग रिया है तो ने प्रकृत पिशाची को ग्रामे भाशा मृत भाशा भूत भाशा अधिवी कहते हैं पिशाच भूत पिशाचन इसका शेत्र पश्यमोत्तर भारत कश्मीर के आस्पास और अफगानिस्तान था भारत में पिशाद जाती को लेख हुआ है कुछ शिला लेख भी और गुणाड धिया क्रेट व्रिहत कथा पैशाची भाषा में लेके हुए है अब यह रचना अपरा पह मिलती नहीं है इसके कुछ अधारन अप्शिष्ट है हमीर मर्दन और कुछ अ अब आपको यह बता ही है इसको हम अभी आगे और देखेंगे यहां पर थोड़ा सा डिटेल में दिया हुआ है अप ब्रेंश है फिर प्रेंश की बोलियां अब हर्ट अब ब्रेंश की महान कभी कौन है स्वयमभू जी नोंने पॉम्चरियू रिट्र नेमी चरियू तदा स्वयमभू चन नामक तीन गरंथों भी रश्न की है स्वयमभू के तीनों गरंथ हैं पॉरा नहीं हुपाया फिर भी इसमें रास का स्वारी राम का चरित्र पॉरा निर्वान प्राइब पॉराइब ठाप हैं और अब आप ब्रेंश की दूसरे कवी पुष पदंत दस्वे शतावधिय में हुए हैं इनकी फूरान धूर्म पर इसमें पॉरान चरियू और जहसर चरियू तीनों रचन अब्रश साहिते के समर्थ कभियों में अब्दुर्रह्मान का नाम आता है किसका नाम आता है अब्दुर्रह्मान का संदेश रासक बहुत इंपॉर्टन ग्रंथ है संदेश रासक एक खंड कावे है कैसा खंड कावे जिसमें विक्रमपूर की एक वियोगिनी की विरहकता का वर्णन है क्या ध्यान देंगे संदेश रासक अब्दुर्रह्मान संदेश रासक अब्दुर्रह्मान की रचना है पूछा जाने वाला सवाल है संदेश रासक अब्दुर्रह्मान की रचना है और खंड काव्य है कैसा? खंड काव्य और विक्रमपुर की वियोगिनी कि एक विरह कता इसमें है आगे चलते हैं यहाँ पे पांडे का पेज रखा है और यह आपको भी बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं करता हूँ भी फिर यह एक ही जगा बड़ा हो जाएगा फिर सारा हम देखने पाएंगे इसमें मैंने आपको समझाया हुआ है शायद वो आगे लिखा हुआ होगा तो उसको मैं आगे बताते हूँ क्या कौन से रासु की वर्षा में तभी बोल रही हूँ कि अगर प्रित्फी राज फिर तो कंफ्यूस करने वाला क्वेशन है है ना तो मुझे एक बार क्वेशन भेज देना मैं फुद यह वो देख लूँगे क्या है ठीक है शायद हो सकता है आप कौस्चन नहीं समझ पा रही हूँ तो एक बर मुझे भेज देना तो मैं इसको इसका इसकी बारे पर आपको बता दूँगे ओके आकरिति यह उसी वह कि सब संयोग व्योग होगे से मैं आपको बताया संयोग आत्मक संस्क्रित हैं पहल कुछ भी हो सकता है तो पहले ऐसे लिखा जाता था मतलब एक ही सूत्र लंबे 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 वाक्यों में कहा जाता था है ना तो संस्क्रित कैसी थी संयोग आत्मक संयोग धास में मिली जुड़ी थी वह लेकिन हिंदी कैसी हो गई व्योग आत्मक हो गई उसने क्या कर दि और जो रामस से था पहले वो राम का हो गया जो जनक से था वो जनक का हो गया ठीक है आगे है बस इतना ही है इसमें प्रिथिराज रासो हमीर रासो परमाल रासो किस रासो की भाषा बता है अगर तो रासो ही पूछा है सिर्फ रासो पूछा है तब तो आएगा डिंगल ठीक है अगर सिर्फ रासो पूछा है क्योंकि हमने ये कॉशन यह हमने अभी पढ़ा था थोड़े दिन पहले ही कि वीर जो कावे था वो किस में लिखा जाता था डिंगल में लिखा जाता था तो कॉशन भेज देना फिर एक लियर हो जाएगा कि क्या है क्या है क्या है चले आगे चलते हैं यहां पर यह मैं आपको करवाया था चीक है इसमें क्या है कर च ट ट ट प यह आपको याद रखना है कर च ट ट ट प और बस कतम दो याद रखना कसम दो कहते हैं हम तो आपने स के जगा त लिख देना बस ठीक है अगर आपको यह ट्रिक की याद है फिर आपको असानी से याद हो जाएगा कच ट ट प और इसमें लगानी है आपने कतम दो वाली टृक्त ठीक है अब यहां पर कवर्ग चवर्ग, टवर्ग, पवर्ग अट वर्ग, पवर्ग यह पूरे ऐसे हो गए उसके बाद कतम partner को क्या करना है अपने इदर कतम दो तो यह क्या है कंठ्य, कवर्ग क्या है, कंठ्य, चवर्ग क्या है, तालव्य, टवर्ग क्या है, मूर्धन्य, कत्तम हो गया, अब बचा, द, द से दंत्य, ठीक है, दंत्य, और फिर ओ की मात्रा, ओ की मात्रा, जो द, दो है, इसमें द, इसको संदी करके, ऐसे कर देगे, ठीक है, तो इसमें दो निकलते हैं, दंत्य और ओश्ठ्य, हो गया, क्लियर, तो बस, कवर्ग क्या है, कंठे है, चवर्ग क्या है, तालव्य है, टवर्ग क्या है, मुर्धन्य है, तवर्ग क्या है, दंत्य है, पवर्ग क्या है, ओश्ठ्य है, क्लियर इतना, अब और क्या देखना है इसमें, अब इसके पूरे वर्ग बनाए होए हैं याँ पर स्पर्ष्वेंजन 25 पूरे ये 25 है ठीक है अल्पप्राण महाप्राण आपको पता है पहला और दूसरा वर्ग जो होता है वो अल्पप्राण महाप्राण ठीक है और अगोश होता है देखो जहाँ जैसे हैं आपर अल्पप्राण और महाप्राण लिखा है उपर एक और दो के उपर इधर टॉप पे वैसे ही नीचे अगोश लिखा हुआ है दोनों वर्गों के लिए अगोश लिखा है ठीक है उसके पर है उसके बाद यह अग्या आता है वो अलग है ठीक है तालू ही ताला पर हाँ जी तो यहां पर क्या है ग्ढ़ और यह क्या है ग्ढ़ और यह पूरे तीन वर्ग है सघोश और घोश, सघोश या फिर घोश, घोश को ही सघोश कहते हैं, ठीक है, तो ये क्या है, पहला अलपप्राण, दूसरा महाप्राण, फिर अलपप्राण, फिर महाप्राण, फिर अलपप्राण, इस रसी है, बोलता है, इसको मैंने और अगे उससे समझाया हुआ है, कि अलपप् प्राणवायू कम लग रही है. और जिसमें जादा प्राणवायू लग रही है, वो क्या है? वो महाप्राण है. अब कह क्या हुआ? अलफप्राण. तो के लिखना है आपको, के सिर्फ के लिखा आपने. क्या हो गया? वो अलफप्राण. अब जिसमें extra H जोड़ जाएगा, वो क्या हो जाएगा? महाप्राण हो जाएगा. ख में extra H जोड़ना पढ़ता है K के साथ. तो वो हो गया महाप्राण. ग है, तो ग का मतलब G होता है, G लिखते हैं हम English में, तो अलफप्राण. फिर घ के लिए हम एक्स्ट्रा H लगाते हैं, तो वो हो गया घ महापराण, च लिखते हम CH, फिर एक्स्ट्रा H जब हम लगाते हैं, तो वो महापराण हो गया, तो इस तरह से आप इसको पहचान सकते हैं, ठेक है, और क्या है इसमें, घोश और अघोश, आपको समझ आगे, जो पहला और दू और यह तीनों वर्ग क्या है यह तीनों वर्ग सघोश या फिर घोश सघोश या फिर घोश सघोश मतलब घोशना सहित अगोश बिना घोशना के clear है किसे को कोई doubt है इसमें यह सारे जितने भी हाँ पर लिखें है 25 वियंजन है सपर्ष विंजन इनको कहते हैं 135 अलकपराण दो और चार महापराण ठीक है अब इस इदर में ने 135 और दो और चार भी बताया हुआ है अलकपराण महापराण जो विश्रम संह्राण वो अल्पप्राण है जो समसंख्या वाले महाप्राण है जिन वर्णों के उचारण में इंद्रियों में कमपन नहीं होती उनको अगोश कहते हैं और जिन वर्णों के उचारण में इंद्रियों में कमपन होती है वो सगोश होते हैं तो यहां पर यह अच्छे से सुझाया हु कर लेना इसमें कतम दो नहीं है इसमें तम दो होगा तालव्य मुर्धन्य दंत्य दंतोष्थ है वो जो है वो दन्तोष्ट है टो ये आपको याद रख लेना है फिर है श, स, तालवे श, फिर स, दंते स, श, मुर्धन्यवाला और फिर हर कंठे है ये भी अलग है इनको कहेंगे वोष्म वेंजन या फिर संघर्शी वेंजन टीक है, जो ये श, स, श, ह ये क्या है उश्म वेंजन या पिर संघर्शी वेंजन तालव्य जो ये श है ये तालव्य है ये वाला स जो है वो दंते है और पेट कटा श जो है वो मुर्धने है और हो जो है वो कंट्य है ठीक है ये इनके उचारण सान है आगत वेंजन जो विदेश से आए हैं विदेशी for पढ़ते हैं ठीक है doctor इसके उपर all लगता है ये भी अंग्रेजी से आया हुआ है तो इस तरह से ये पूरा PDF है आगे और अब time हो गया है तो मिलते हैं कल की class में PDF आपको दे दी चाहेगी वैसे दी हुई है आपको पहले भी crash course वाले इसमें course में मैं इसको डाल दूगी ठीक है अगर आपको चाहिए होगी तो देख ले न वैसे आपको मिली हुई है पहले ये PDF ओके आज पढ़ीं की unit 2 1-2 वैसे हमने अभी recently पढ़ी ही है तो आपको थोड़ा सा इसमें आसान हो जाएगा क्योंकि अभी हाल ही में पढ़ा है ठीक है तो revision भी आपकी हो जाएगी सासाथ में तो जल्दी जल्दी से हम start करते हैं इक आई दो घंदी साहिते का इतिहास साहिते इतिहास दर्शन से अभी प्राए साहिते इतिहास लेखन में नहित विचारों का अध्यन करने वाले विशेव से हैं Hindi साहिते इतिहास लिखने की विधिया कौन-कौन सी विदिया है साहिते तेहास लिखने की मतलब पधतिया क्या है ना तो कौन-कौन सी है वर्णा नुकरम पधती और काला नुकरम पधती विज्यानिक पधती विधेवादी पधती है ना ये चार पधतिया है वर्णानुक्रम, काला नुक्रम, विज्ञानिक और विधेवादी इनको देखेंगे के करके कि क्या है वर्णानुक्रम पदती क्या है साहित्यकारों का विपरण उनके नाम के प्रथम वर्ण की करम से रहता है जो मैंने आपको बतायाता है न जैसे A से अंग्रेजी नाम के अनुसार जिनों ने किया उन्होंने ऐसी किया A से जिसका भी का नाम होगा उनका नाम पहले आजाएगा फिर B से जिसका नाम होगा फिर वैसे आजाएगा उनका नाम C से जिनका नाम होगा उनका आजाएगा और हिंदी वर्ण क्रम अनुसार भी हो सकता है अ से आ से है न इस तरह से जैसे आप डिक्षनरी में देखते हैं वैसे राइक में तो ये क्या बता रहे हैं कि सहीतेकारों का विवरण उनके नाम के प्रथम वर्ण के क्रम से रहता है ये ऐसा किस ने लिखा है वर्णानुक्रम काला नुक्रम अब क्या है इसमें रचनाकारों का विवरण उनके जनम तीथी के क्रम से दिया जाता है तो ये जो काला नुक्रम है वो काल के अनुसार समय के अनुसार जनम के अनुसार ये कविवरण संग्रह मात्र होते हैं कविवरण संग्रह आपको मैंने बताया था जिस इसमें किसी कभी के जीवन के बारे में लिखा गया हो तो ऐसी पदती को किसने अपनाया है ग्रियर्सन ने और मिश्रबंद्वों ने इसका प्रयोग किया है ठीक है कालानुक्रमी पदती उसके बाद आते हैं विज्ञानिक पदती पर विज्ञानिक पदती में क्या आता है ग रूप में वरनन करना है ठीक है तो ये विज्ञानिक पदती को किसने अपनाया है किसी को पता है जल्दी जल्दी से बताईए विज्ञानिक पदती किसने अपनाया है साहिते कितिहास को समझने के लिए उससे समधिक जातिय परंपराओं राश्ट्रिय और समाजिक वातावरण एवं सामाइक परिस्थितियों का अध्यन विशलेशन किया जाता है अध्यन या फिर विशलेशन किया जाता है इसमें कौन-कौन है राम चंदर शुकल राम स्वरुप चतरवेदी और बच्चन सिंग ठीक है विधेवादी पदती जिनों ने अपनाई है मैंने आ समय के परिस्थितियों का अध्यन कि उस समय के परिस्थितियां ठीक है उसके बाद आते हैं आचारे शुकल के प्रमुख कत्नों पर जो कि हम पहले पढ़ चुके हैं बस हम थोड़ा सा इसको ऐसी देखेंगे मोटा मोटा है आधनी काल में गद्दे का अविरभाव सबसी प अव्तर कह दिया तो उससे कोई फरक नहीं पड़ता है मिंस पूरा क्या होना चाहिए सिस्टेमेंटिक होने चाहिए चाहिए से रीतिकाल के कवियों के परिचया अक्मत विवरण मैंने प्राय मिश्रवंदु विनोथ से लिये हैं यह बता रहे हैं यह भी हमने देखा था कि इनोंने कहां से लिया था मिश्रवंदु विनोथ से मिश्रवंदु विनोथ जो मिश्रवंदु का ग्रंथ है उससे लिया है इनोने काफे सामगरी शुकले जी ने वहां से लिया है शिव सिंग सेंगर के ग्रंथ से भी लिये है इनोने ठीक है मिश्रवंदु विनोथ के अत पहले भी पढ़ चुके हैं, 738 कवियों का वेवरण है इसमें और अंग्रेजी वर्ण करम से किया गया है इसमें वर्ण ठीक है, तो अंग्रेजी वर्ण करमों के अनुसार अगर पूचा जाए तो वो है गार्सद अतासी, यह फ्रेंच भाशा में लिखेता है ना, फ्रेंच सायते थिहास सम्दन्दी ग्रंथ है, इसका प्रकाशन है, 873, यह मैंने आपको करवाया था भी एक दिन पहले, शिवसिंग सरोज, शिवसिंग सरोज क्या है, कब लिखा गया, 883 में लिखा गया, यह मैंने आपको शुक्ल से इसकी डिएट कंफर्म करके बताई थी, यह कब लिखा गया, 888 में किस ने लिखा है, ग्रियर सन ने, पहली बार कवियों का काल क्रम अनुसार वर्गी करण इसी ग्रंथ में किया गया है, ठीक है, तो इसी ग्रंथ में सबसे पहले कवियों का काल क्रम अनुसार वर्गी करण किया गया है, और यह 11 अध्यायों में व जाते हैं हम मिश्रवंदु विनोद पर, मिश्रवंदु विनोध तक है? कहां है कौम्धी? इन्हें समय के व्यवस्थित व्यभाजन का श्रे दिया जाता है मिश्रवंदु को, ठीक है? समय के विवस्थित विभाजन का श्रे इन्हें दिया जाता है गनेश बिहारी मिश्र, शाम बिहारी मिश्र, शुक्देव बिहारी मिश्र तीन कभी हैं जो तीन बंदू के नाम से प्रसित हैं हिंदी साहिते का इतिहास आपको पता ही है रामचंद्र शुक्ल ने 1929 में ये लिखा गया है, 1929 में ये हिंदी शक्त सागर की भुमेका के रूप में हिंदी साहिते का विकास नाम से उसमें छपा था, फिर बाद में ये पुस्तका कार रूप में छप गया, ठीक है? रामकुमर वर्मद्वरा लिखित ग्रंथ जिसमें सिर्फ आदिकाल और भुक्तिकाल को स्थान मिला है, तो इन्होंने सिर्फ आदिकाल और भुक्तिकाल ही लिखा है इसमें, ठीक है? ये आपको पताओना जाएं, उसके बाद आते हैं हिंदी साहिते की भुमीकावन, 1940 में, य हिंदी साहिते उद्भव और विकास, 1952, हिंदी साहिते का-दिकाल, 1951,072 दरा, तीनो जो इतिहास गrun थे, तीनो Linksव रपी साध्व्वयदी ने लिखे है, हिंदी साहिते का विग्यानिक इतिहास किसी ने लिखा है, 1965 में, गनपति चंद्रगुप्तनि, हिंदी साहितेoug संवीदना का विकास northeast में राम-सरुब चत्रवेदी और एंदी सहित्य के विदेवादी सहित्य इतिहास की आधि प्रवर्गत शुकले जी नहीं प्रत्यत ग्रियर्शन है ये नलिन विलोचन शर्मा का कथन है इंपोर्टन कथन है यह बात पार पूछा गया सवाल है कि किस ने कहा है ये बता रहे हैं कि हुदि के विध्ढे वादी सहेते तिहास के आदी प्रवर्तत मतलब कुछ लोग मानते हैं कि विदेवादी पदती की शुरवात शुक्लने की है three people में हमने पढ़ा था ये आचारे शुक्ले के अनुसार हिंदी साहिते का अधिकाल समवत 1085 समवत 1375 तक माना जा सकता है तो यह इसको हमने देखा भी था और इसका समय आपको देख लेना है ठीक है अपपरेंश नाम पहले वलभी के राजा धार्सन् दृतिय के शिलालेख में मिलता है। मिलता है कि यह आपको द्यान रखना है उसके बाद सिद्धू के उदरे तरचनाओं की भाषा देश भाशा में शूरिद अब्रंश या पुरानी हिंदी की कावचा है पुरानी हिंदी की व्यापक कावचा का धांचा शौर सेनी प्रसूद अब्रंश और खड़ी बोली का था आश्रुदाता कभी अपने राजाओं के प्राक्रम पूरण चरितों और गाथाओं का वर्णन भी क्या करते थे तो ये सारी कतन जो हैं शुकल से लिए हो हैं वीर और श्रिंगारस का समन्वेश काल की विशेशता है अन्यमहत्पुन तथ्य, प्रकृता भास हिंदी, कतात पर यह हैं प्रकृत के रूडियों में बहुत कुछ बद हिंदी तो मलब प्रकृता भास मलब प्रकृत का अभास कराने वाली भाशा ठीक है तो प्रकृता भास हिंदी का दाद पर है प्रकृत की रूडियों में बहुत कुछ बद्ध हिंदी उसके बाद है विद्यपती ने दो प्रकार की भाशा का प्रयोग किया है विद्यपती ने दो प्रकार की भाशा का प्रयोग किया है पुरानी अपप्रेंश और बोलचल की देशी भाशा ये आपको मैं पहले भी बढ़ा चुकी हूँ शुक्ले से गाहा या गाहा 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 से किसका बोध होता है प्रक्रित का बोध होता है वैसे ही दोहा या दूहा कहने से किसका बोध होता है जल्दी से जल्दी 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 दोहा या दूहा कहने से किसका बोध होता है कि सिद्धो में सबसे पुरानी सरह सरहपा यह आपको पता वाना चाहिए पुश्पिदंत को अबरेंश का भभूती कहा जाता है यह सारी चीज हैं मुझा प्रकृत का पा नीज कहा जाता है रासो साहित्या, रासों कावे के दो रूप मिलते प्रबंध रासो में सबसे पहले गरंथ कौन सा है किसी के कोई जवाब नहीं आ रहा है आप लोग विए कि नहीं कितने सवाल पूछ शुक्की में तब से लेकर वीरगीत परंपरा का सरप्रथम गरन्थ है वीसल देप रासू आचारे शुकले ये हिंदी के प्रथम महा कभी माने जाते हैं शुकले किन के बारे में कहे रहे हैं चंद बरदाई के बारे में क्या मों रहे हो तुम मुझे नीन आ रहे हैं तुम्हें क्या क्या रहे हो चंद चंद मतलब चंद बरदाई कभी है जगनिक दोहा ये दोहा कहने से किसका भोद होता है इसके विपरीती होगा ना थोड़ा दिमाग भी लगा लिया करो ठीक है खुमान रासो दलपती विजे की रचना है जगनिक की नहीं ओके चले चंद बरदाई की बारे में खहरें शुकले हिंदी की प्रथम महा कभी माने चाहते हैं और इनका प्रित्फिराज रासो हिंदी का प्रथम महा कावे है दोहा तो मैंने पूछा है ना दोहा तो मैंने पूछा है ना सुरेकांत गाथा कहने से प्रकृत लिखा है यहां पर तो दोहा कहने से किसका पूद होता है अब ब्रेंश थोड़ा से दिमाग खोल के क्लास में मैंट हो तो मैंको लग रहा है बच्चे क्लास में है नहीं और एक लड़का मुझे कहा रहा है कि नीद आ रही आपको और खुद खुद क्या कर रहे हैं तुम तुम्हारा कोई कोई रिप्लाई नहीं आ रहा है कोई इतने कॉश्चन पूछ रही हूँ कोई अंसर नहीं आ रहा खुद तुम स्वयो हुए हो प्रकृत लिखा है एक बिनद में बुक लेके आ रही है वेट तुमैट में सूई वी वी करें ये बाद़ तुम्हारा बड़ाज़ कर दो कान के रहा है गाथा क्याने से प्रकृत का बोध होता है श्रद्धा तो बुक में भी तो यही लिखा है आपने कौन सी बुक देखी है कौन सी बुक से बोल रहे हूं आप अच्छे पहले बताया था मैंने देखा नहीं मतलब मुझे यह शायद दिखा नहीं होगा कमेंट क्योंकि ऊपर चला गया होगा तो बुक में लिखा है यह शुक्ल वाली जो भुक है यह ठीक है और ऑथैंटिक बुक है अगर आपने कहीं से देखा है तो गलत देखा है है अरी हंत में गलत है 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 गोड़ी इपनिंग हाँ प्राकृत गात है बोल रही हो में यहां पर कुछ गलत लिखा एक मिरट बज़े चेक करने दो तो यहां पर क्या लिखा है क्यों अमलब आप लोग कन्फ्यूज हो रहे हो और मुझे भी कर रहे हो साथ में यहां पर लिखा है थर्ड पॉइंट देख रहे हो यह दिख रहा है हाईलाइट किया मैंने आदिकाल प्रक्रण एक पहली ही लाइन शुकली की पहली पंक्ती आदिकाल प्रक्रण एक में तो खुद कन्फ्यूज हो रहे हो और मुझे भी आप लोग कन्फ्यूज कर रहे हो मैं यही तो पढ़ रही हूं यहां कि गाथा कहने से प्रक्रित का बोध होता है तो दोखा यह दूखा कहने से इसके विप्रीत अपब्रश का ही बोध होगा ना अंकिता समझ आया दोखा यह दूखा कहने से अपब्रश या फिर प्रचलित कावे भाशा का बोध होता है अब बद्दे समझा जाता है अंकिता को आया समझ में तो वो तो आपको याद रखना पड़ेगा ना इसमें पहचानना क्या है शब्दी तो याद रखने है याद रखना पड़ेगा यह गाथा कहने से प्रक्रित का बोध होता है दोखा कहने से अब्रश का बोध होता है अंकिता को पूछ रही हूँ फिलहां तो उनको तो नही बच्चन सिंग कहा रहे हैं यहां एक राजनीतिक महागावय है कैसा राजनीतिक महागावय है किसके बारे में बात हो रही है प्रित्वी राजरासों के बारे में श्रदक कहां पर लिखा है कहां लिखा है कहां से पढ़ रहे हैं अरी खंत में मैंने बोला गलत लिखा है वहां से मत देखो ठीक है जिस बुक से आप देख रहे हो वो बुक नहीं वो गाइड है द्रिश्टी उससे मत देखो अरी हंत से देख रहे हैं अच्छा अरी हंत से देख रहे हैं वाप है ना अरी हंत में गलत दिया हुआ है मैंने आपको जो बताया है यह शुकल से है शुकल से है और अथेंटिक है यहां थार्ड जो पॉइंट है यह वाला ठीक है यह यह देखो आप यह सही है अच्छा तो आप बता रहे हो कि उल्टा लिखा है आप मुझे बोल रहे हैं कि आप उल्टा बोल रहे हो चलो कन्फ्यूस नहीं होना आप किसी ने ठीक है किसी को कोई कन्फ्यूस है तो एक बार फिर से बता रही हूँ आगे चलूंगी पहले तो कन्फ्यूस हटानी पड़ेगी ना बच्चों की दिमाग से आगे चलके तब फायदा है ना ऐसे क्या फायदा है गाथा या गाहा कहने से प्रकृत का बोध होता है ठीक है तो दोहा कहने से अपभ्रहश का बोध होता है बस ये आपको याद रखना है इसको किसी भी तरीके से आप याद रख लो उसके बाद है यहां पर थे हम तो बच्चन सिंग क्या कह रहे हैं पृत्विराज रासों के लिए अधूर क्यों लिखते हो आप पूरा लिखा करो ना बिच्चन सिंग कहते हैं यह एक राजनीतिक महा कावे हैं दूसरे शब्दों में कहते हैं कि राजनीतिकी महा कावे अत्मत रास्ती है आचारे हजारिपसद्वेदी ने पृत्विराज रासो को शुक्षु के समवाद के रूप में रचित माना है तो पृत्विराज रासो जो है यह मैं आपको पहले भी सब पढ़ा चुकी हूँ कि शुक शुकी समवाद के रूप में इन्होंने इसकी शुरुवात मानी है हजारिक साथ वेदी ने आगे हैं पृत्विराज रासों में 68 चंदों का प्रयोग किया गया है 68 चंद ध्यान दे और 69 इसमें वो हैं सर्ग है ठीक है और 68 इसमें चंद है जिसमें मुख्य चंद निमन है कौन-कौन सी कवित छप्पे दुभा तोमर्त रोटक गाहा आ रहे हैं इसके चंद पूछे गए थे अभी शुकली जी दौरा सुझाएगे प्रमुख रासो गरंत और उनके रशनाकार है खुमान रासो दलपती विजे की रशना है और ग्यार्मी शताब्दी इसका समय है बिसल देव रासो नर्पती नाला इसका जो समय है बार्मी शताब्दी है पृत्वी राज रासो का समय है बार्मी शताब्दी और चंद परदाई की रचना है जैचन प्रकाश भटकेदार की रचना है और बार्मी शताब्दी में है जैमेंग जस्चंद्रिका मधुकर कवी की रचना है बार्मी शताब्दी में परमाल रासो जगनिक की रचना है तीर्मी शताब्दी में आदिकालिन घंदी का जैन साहिते जैनों ने अपना किसमे लिखा अ जैनों ने अपना अदिकारि किसमें लिखा अ राजस्तान, गुजरात और दक्षनी हिसों में लिखा जैन साहिते में रास कावे परप्रा प्रसीद रही जिसमें सबसी प्रचीनतम ग्रंथ है रिपुदारण रास ये सहस्कृत में है और डॉक्टर गणपती चंद्रगुप्त ने शाली भद्रिस्टूरी को हिंदी का प्र राप्टर नगेंद्र ने देव सेन करित श्राव का जार को हिंदी की पहली रचना माना है इन्होंने तो देव को इन्होंने पहला कभी माना है ठीक है तो ये आपको किस ने किसको किस विद्वान ने किसको पहला कभी माना है वो आपको ध्यान रखना है चंदन बाला रास किसी रशना है आसगू कभी की रशना है बारासव में लिखी गई विजे सेन्सूरी का प्रसित गरांत है रेवंत गिरी रास बारासव ईकत्ते से सुवे जिन धरम सुरी गोरा लेकी स्थूली भद्र रास और मुनी सुमति गर्ण का द्वारा नेमिनात्रास और चंद्रमुनी द्वारा पुराण सार अन्य उलेखने रचना हैं। सिद साहित्य, सिदो की संख्या 84 माने जाती हैं, सरहपा को हिंदी का प्रथम कभी होने का गौरफ राप्त हैं। सरहपा को हिंदी का प्रथम कभी होने का गौरफ राप्त हैं, इनके 32 गरंत माने जाते हैं, जिसमें सबसे प्रसिद हैं दोहा कोश। सिदो में सबसे पुराने सरहपा हैं। सिदो में सबसे पुराने को हैं? सरहपा। वजरियान का केंद्र कहा पर था श्री परवद, सिद्धो ने संधा भाषा शैली का प्रयोग किया, सिद्धो की भाषा कौन सी थी संधा भाषा, ध्यान देंगे सारी यहां पर छोट-छोटे पॉइंट्स में लिखा हुआ है, सरहपा की जीवन द्रिष्टी इस प्रकार से थ आक्रोष की भाषा का पहला प्रयोग सरहपा में ही दिखाई देता है, ऐसे भी पूछ सकते हैं कि बच्चन सिंग ने आक्रोष की भाषा का पहला प्रयोग किसमें दिखाई देता है, कहा है, सरहपा के लिए कहा है, और ये भी पूछा जा सकता है कि आक्रोष की भाषा का प शब्रपा की प्रस्टेंग मॉस्ट के ध्यान देंगे और सरहपा की शिष्यते लुवा के गुरु ये ध्यान रखना है आपको 84 सिदों में लुईपा का स्थान प्रथम तथा सबसे उंचा माना जाता है तो लुईपा का स्थान उंचा माना जाता है पहले कौन है सिदों में सरहपा है लेकिन इनका स्थान जो है लुईपा का सबसे उंचा माना जाते हैं इसमें इसमें गलत करके आ गई थी एकजाम में ज यह वहला जो सवाल था इसे मैं गन्फ्यूज हो गई थी लुईपा का जो स्थाने वो यहां पर पूछा था कि प्रथम स्थान किसका है सिद्धों में प्रथम स्थान किसका है तो मैंने लिख दिया मुझे बता थे सरहपा है लेकिन मैंने यह बात पड़ी हुई थी कि प्रथ सब्सक्राइब तो सरहपा जो है वो पहले माने जाते हैं सिद्धों में लुई पाकस्तान उचा है ठीक है ये दो चीज़ें जो हैं कन्फ्यूज करने माली हैं इसको अपने ध्यान रखना है कंधपा सिद्धों में सर्ष्रेष्ट विद्वान दता सबसे बड़े कवी थे अपा पंडित्य और कवित्व में बेजोड धियान देंगे दोहा कोश का संपादन डॉक्टर प्रबोट चंद्र बांग्ची ने किया है नाथ साहित्य को देखेंगे नाथ पंत बौधों की वजरियान शाका से निकला हुआ माना जाता है आचारिद्वेदी के अनुसा ना यह म्लयारजून अन्तिम कौन है आखेए के यह इन्तिम कौन है मलयारजुन प्रवेदी को देखेंगे को है RI मलयारजून तो पहले नागारजुन अंतिम मलयारजंघिया को बहुत ना नाथ को बोलू एक बार लोईपा के लिए लोईपा का स्थान उंचा है लोईपा उंचा है और सिद्धों के पहले सिद्धों में पहले कौन माने जाते हैं सरहपा पहले और उंचे में फर्क है ठीक है सिद्धों में पहले सरहपा आएंगे बस यही बता रही थी क्लियर है गोरक्षिनाथ या गोरकनाथ मत्सेंद्रनाथ के शिशे थे मचेंद्रनाथ या मत्सेंद्रनाथ बस्द्रनाथ मिश्रबंद्रनाथ नहीं हिंदी का प्रथम गद्य लेखक कहा है ज्यांदे चरंगिनाथ गोरक्षनाथ के शिशे थे और यह पूरान भगत के नाम से प्रसिद्ध हुए नौनाथ गोरक्ष सिधात के अनुसार नौनाथू के जो गिंती है संख्या मतलब नाम है जो है न तो नागार्जुन है गोरक्ष नाथ है जड़भरत है चरपटनाथ है हरिश्चंद्र है जलंधर है और सत्यनाथ है मल्यार्जुन है भीमनाथ है ठीक है अमीर खुसरु हिंदी की कवीता को देखते हैं इनका वास रहां यह परक्षिश्यों में उम्र का फरक नहीं पड़ता है उंचा या फिर पहला उस हिसाब से देखा जाता है उनकी क्वालिटी के हिसाब से ना कि उम्रों के हिसाब से नहीं क्वाइलिटी के हिसाब से देखा जाता है ठीक है तो लुईपा कैसे जबकि सरहपा का नाम पहले आता है और अरे तो क्या हो गया ऐसी ओपर नीचे हो गया है बट इसका मतलब यह नहीं है कि इनको वही करना है मतलब हाँ क्वाइलिटी के उपर डिपेंड करता है ठीक है यह शुक्ले वाली बुक से मैंने पूरा आपको अच्छे से पढ़ाया हुआ है इनके सारे नाम भी और इनका सिक्वेंस भी everything ठीक है हाँ मल्यारजुन के बाद कोई नहीं आता है यह नाम आगे पिछे हो गए है कोई बात नहीं ठीक है नाम आगे पिछे हो गए है और इसका इतना फरक नहीं बढ़ता है तो इसको जादा सीरियस लेने के जरूरत नहीं है हो तो सिर्फ knowledge के लिए आपको बताया है कि इनका नाम बाद में आता है बस अच्छा यह अब भी बताते हैं आपको अमीर कुसरों को खड़ी बोली का प्रणेता कहा जाता है संगीत में यह कवाली तराना गायंशेली और सितार के जर्मदाता माने चाते हैं यह भी आपको पढ़ाया है इनोंने दिल्ले के सिहांसन पर ग्यारा राजाओं का आरगण देखा था कितने राजाओं का ग्यारा राजाओं का इनके पहिलिया और मुकरियां इनके पहिलिया और मुक्रियां में उप्ती वेचित्रे की प्रधानता है इनके प्रमुकर गरांते हैं खालिक बारे पहिलिया मुक्रियां दो सकने और गजल आदी अच्छा आप कह रहे थे जब इनकी गुरू की मृत्ति हुई थी निजाम दिन वालिया की इन्होंने कहा था गोरी सोवे सेज पर मुक्रदारे केस चल कुसरोगर आपने रैन भाई चहुदेश ठीक है इसका मतलब क्या है क्या है बिहारी की अच्छा सुने में लगता है अपने गुरू के लिए कह रहे थे यह कि सेज पर वो जब मृत्यू शहिया पर लेटे हुए थे तब इन्होंने कहा था ऐसा ठीक है पिर इन्होंने यह भी अपने घर आ गए थे क्योंकि बहुत ज़दा व्याकुल थे बहुत ज़दा परेशान हो चुके थे और जो अपने गुरू की मृत्यू जो है इनसे बरताश्त नहीं हो पा रही थी तो बद माना जाता है कि थोड़ी दिन में इनकी भी डैथ हो गई थी अपने गुरू के बाद ऐसा यह खुसरों की पंक्तिया है यह कही है इनोंने अपने गुरू निजामुदीन ओलिया की मृत्यू पर अपने गुरू यहां भी लिख देती हो मैं निजामुदीन ओलिया की चीक है तो इसको आपनोट कर लेना है अब विद्यापति और उनकी पता आप ली उनके गुरू का नाम पंडित हरी मेश्रु था यह दर्भंगा जिला के विप से नामगाओं के निवासी थी विद्यापति तिरहुत के राजा शिफ सिंग और किर्थे सिंग के दर्भारी कभी थी बच्चिल सिंग ने विद्यापति को जाती कभी कहा है यह देख ले ना वैसे मैंने पहले बताया हुआ है आपको बट फिर भी मैं आपको फिर से बताती चल रही हूँ सुरेकांत्रे पाठी निराला ने पदावली के श्रिंगारिक पदों की मादत्ता को नागिन की लहर के समान बताया है या फर नागिन की लहर कहा है पूछे कैसे समाल है important है हिंदी में विद्यापती को कृष्ण गीती परंपरा का प्रवर्तक मारा जाता है हिंदी में विद्यापती को कृष्ण गीती परंपरा का प्रवर्तक मारा जाता है एक और बात पूछी गई थी इचे इंसाम में वो थी कि कृष्ण बक्ती परंपरा की शुरुवात कहां से चली तो वहाँ पर नाम था जैदीव का विद्यापती का एक मिनट में आपको ऑप्शन देती हूँ जारा में देखते हूँ आप क्या जबाद देते हैं कृष्ण बक्ती परंपरा की शुरुवात कहां से ली ऑप्शन में आ है जैदेव ऑप्शन नमबर एक ऑप्शन नमबर विद्यापती ऑप्शन नमबर सी सूरदास जमार ओप्शन नमबर डी किसको रखू क्या पता क्यों कहें वह नहीं है ममजब पता क्यों कहें बताओं।39 को छोड़ देते हैं तीन ओप्शन से बताओं कि खुस्रों के निधन तीथी पर दिल्ली में हर साल सरसों का फूल जड़ाया जाता है एक ही फूल कि अब क्लास में होते हो दियान आपका के बताना है कि की brown भश्र्म के शुरुवात कहां से हुई किससे वानी जाती है इन तीनों में से प्रिश्न भश्म्रांपरा के शुरुवात बहुत चढ़ाय जाते हैं एसस तुमारा रिकलाई क्यों नहीं आ रहा है तुम क्लास में हो के नहीं? सूर्दास, सूर्दास, सूर्दास अच्छा, SS ने कहा जैदेव किस हिसाब से तुमने जैदेव कहा? किस हिसाब से जैदेव कहा जैदेव कहा जैदेव कहा? वह भी बताओ, मुझे रीजन विद्यपतिकृत, किर्ति लता की रचना ब्रिंब्रिंगी समवाद की रूप में हुई है पदावले और गरक्ष विजय मैथली में लिखी गई है लॉकिक साहिते देखते हैं, डोला मारू रदुहा कलोल कभी की रचना ग्यारिश अताब्दी में रचित हैं, प्रसेद प्रेम कावे हैं, मोलता दोहा चंद में हैं वो पता नहीं, बस तो कर लगा दिया है ना पीछे का कांसेप्ट भी तो पता होना चाहिए ना ओके इसमें विद्ध्यपती नेचे लिखा हुआ है, कहां नेचे सुरेकांत कहां पे लिखा हुआ नेचे यहां पे लिखा है कृष्ण गीती परंपरा, मैं कृष्ण गीती परंपरा नहीं कह रही क्यूंकि सबसे पहले जैदेव नहीं कृष्ण भक्ति के पदल लिखे यहां यहां है देखो यहां पर क्या है अगर तो आपको पूछे संस्कृत में तब आपको जैदेव का नाम बताना है अगर आपको पूछे तब आपको जैदेव का नाम बताना है अगर आपको हिंदी में पूछे होगा तब तो तुम्हें पता होगा ना भक्ति काल आचारी शुक्ले ने भक्ति काल का समय समवत तेरा सुब चटर से सत्रा सु तक मारा है भक्ति शर्ट का पहला वो लेक श्वेता श्वेतर उपनिशद में मिलता है ठीक है भक्ति काल का काल्वी भाजन इस प्रकार दिया गया है जो सर्गमाने मत है भक्ति काल में आपको पता है दो शाखाएं चलती है निर्गुण धारा और सगुण धारा हाँ अभी मौसम खराब हुआ है अभी अन्हिरा हो गया है बाहर और एकदम से जोर से बादल गर्जा मैं अपने ध्यान में थी एकदम से अगए निर्गुण धारा और सगुण धारा उसके बाद निर्गुण में दो शाखाएं है कौन कौन सी एक तो ग्ञानमार्गी संथ और तूफी कभी ठीक है नहीं कोई क्लास सगुण धारा में राम बक्ति शाखह और कृष्ण मध्ति शाखह यह आपको पता ही है इसमें ज़्यादा में आट को एक स्प्लेंस करने की जरूरत नहीं है चले भक्ति आंदुलन के उदे के समाजिक सांस्कृतिक कारड मुस्लिम शाषकों की बरबर शासन से कुंटित एवं उनके आता है चारो से प्रस्त हिंदु जन्ता ने इश्वर की शरण में अपने को अधिक सुरक्षत महसूस कर भक्ति मार्ग का सहरा लिया दोनों संस्कृतियों के संपर्क से उनके मध्य सद्वाव साहनुभूति एवं सयोग की भावना का विकास हुआ सूफि संतों की उदार और सहिश्वनता की भावना एवं एकेश्वरवाद में उनकी प्रबल निष्ठा ने हिंदु को प्रभावित किया हिंदु ने सूफियों की तरह एकेश्वरवाद में विश्वास करते हुई उन्च ने चर्म जात्वाद का विरोल किया और ततकालिन भारती समाज के शोषण कारी बढ़ विवस्था के कारण निचले बढ़नों की स्थीती अत्यंत दैनी थी भक्ति संतों दार दिये गए संदेशों ने लोगों को प्रभावित किया वैश्वाद भक्ति का विश्ष्ट्य प्राणी मात्र से प्रेम व उदारता इस भक्ति का आधार है अहिंसा इस भक्ति का दूसरा मुख्यत अत्व है इसमें इसने कलाम संस्कृति के उन्यान में भरपूर योगदान दिया भरा भरा मतलब वैश्णव आचारियों वो कभियों ने भक्तिरस की स्थापन में सरवादिक योगदान दिया अहिंसा वाद वो प्रपतिवाद वैश्णव संप्रदाई के विशेष्टता है तो वैश्णवों से ही अहिंसा वाद और प्रपतिवाद किसने लिया था कबीर ने ठीक है? सभी है क्लास में अच्छा अलवर संथ ये मुख्य तब विश्णों के भग्त थी जिनका शाब्दी करते हैं मगन होना अलवर मनल मगन होना अलवर संथों के संखे कितने मानी जाती है? बारा हाँ, नैनार कितने है? बताओ हाँ नैनार, अलवर और नैनार अलवरों के संखे बारा, नैनारों के संखे बताओं ये जल्दी कितनी है? शटकोप और नमालवार राम हक्ति के प्रथम कभी थे? क्या? मैंने पूचा अलवरों के संखे बारा यहां पे लिखा है अल्वार संतों की संख्या बारा माने जाती है इसकी विप्रित नैनार है नैनारों की संख्या पोछ रही हूं कितनी है नैनार 69 नैनार नहीं पता शटकोप और नमालवर रामथ्ति के प्रथम कवी थी उनकी कृती तिरुवयाल तिरुवायमोली हो गए दिलत लेकाए तीरुवायमोली तिरुवायमोली चीक है? मुझे भी मयाम नहीं गता अच्छा राम की भक्ती का विस्तृत वरणन है इसमें तिरुवायमोली में जल्दी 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 में सबका जवाब चाहिए चटको प्राम की पादुका के अफ्तार माने जाते हैं ये आपको बताऊना चाहिए आंदालिक मात्र महिला अलवार संथ थी इन्हें दक्षिन की मेरा कहा जाता था ठीक है? मेरा भाई को हमने पढ़ा था अच्छा सुर्य कांथ को याद आ गए कि 63 सही है नैनार 63 थे ठीक है? नैनारों की संख्या 63 आलवारों की 12 वैसे ही सिद्धों की 84 नाथों की 9 ओके? नहीं पता 63 63 नैनार कितने थे? नैनार 63 आलवार संथ जाती वर्ण का भेड नहीं मानते थे सरप्रतम श्री संप्रदाय के प्रतम आचारे श्री रंगनात्मुनी ने अलवार संथों की पद्यों का संख्यलन नलियार देवे प्रबंधम आलियर लिखा है आपर नलियार देवे प्रबंधम नलियार देवय प्रबंधम शिर्ष्रक्त से चार भागों में इन्होंने किया है इसको तो ये देख ले ना 63, 63 सिद्ध बारा सिद्ध बारा ना, स्वरी, सिद्ध चुरासी में बारा बोल रही है सिद्ध चुरासी नाथ 9, मुझे आलवार याद रहे गया आलवार कितने 12 और 9, 63 प्लियर है वैसे ही रामानंद के शिश्यों के संख्या 12 और अश्ट चापके गवियों के संख्या 8 ठीक है इस तरह से सारी आपको याद रखने होते हैं आगे भक्ति काल संबंधी प्रमुकत अथे देखते हैं हजारिप सद्वेदी ने निर्गुण सगुण दोनों धाराओं का मुख्य लक्षन भगवद विश्यक रतियम अनन्यता माना रावनज अचारे भक्ति के आदी अचारे बने विशिष्ट अद्वैत से भक्ति साधना पदती मात्र से आंदोलन के और बढ़ी वैश्नव धरम के स्थापना करने वाले रावनज मादव अचारे विश्यक रूप है आचारे शुक्ल भक्ति धरम का रसात्मक रूप है ऐसा कौन कह रही है अचारे शुक्ल भक्ति आंदोलन भारती चिंताधरा का स्वभाविक विकास से यह किसका गतने अचारे हजारी फ्रसाद दोईदी का क्योंकि शुक्ल कहते हैं न कि मुस्लमान जब भारत में आएं तो जो था भक्ति भावना दबसी गई थी फिर क्या हुआ धिरे-धिरे जब वो सताते थे मुस्लिम लोग हिंदूओं को तो क्या करते थे वो परिशान हो गए हिंदू जितने भी लोगत थे वो सब परिशान ह के तो उनके पास एक ही साधन था कि वो भक्ति करते इस तरह से उन्होंने भक्ति का रास्ता चुना यह शुक्ल का कहना है इसके विपरित हजारिफ सत्वेदी क्या कह रहे है कि अगर मैं क्या क्या कहता है इनका मैं जोर देकर कहना चाहता हूं कि अगर इसलाम ना आया होता तो भी भक्ति का बाहर आना कई जगा आपको मिलता है बाहर आना वैसा ही होता जैसा आज है और कई जगा आपको मिलता है कि यदि इसलाम ना भी आया होता, तो भी भकती का बारह आना वैसा ही होता जैसा आज है. ठीक है? जैसे शुकल में बारह आना लिखा है, लेकिन कई लोग कहते हैं कि बारह आना गलती से लिख दिया गया है, बाहर आना हो गई है. तो मतलब हमें, हम इसमें कौन सा सही है हम इस पे डिस्कुस नहीं कर रहे हैं हम डिस्कुस कर रहे हैं इस चीज़ पे कि शुकले क्या कह रहे है और हजारिपसद वेदी क्या कह रहे हैं तो हजारिपसद वेदी कह रहे हैं कि स्वाभाविक चिंता का सभाभ्यवेख चिंता थारः कभी का से ही सभाविक ही भठते जोए वह आनी थी बाहर सभाविक रुप से आन ही थी बाहर अगर इसलाम नहीं वी आया होता तो भी आनी थी ठीक है जैसी कि मैंने मैं भी पीछ देख लिया दो बार ये रिपीट हो गया भक्ति धर्म करसात्मिक रूप ये भी पढ़ लिया है हमने यहां से प्रमुक दर्शन और उनके प्रवर्तक आचारे देखते हैं विशिष्टा द्वैत वाद किस थापना किस ने की रामारज अचारे ने द्वैत वाद द्वैत द्वैत वाद हो गई द्वैत द्वैत निबारकाचारे और शुदध द्वैत विश्ट्व सौमी यह बलब अचारे आप लोगों को यह पता नहीं है ना इद्वैत यह मैं कल की ग्लास में उनको क्लियर करओं यहां आच याद नहीं ठीक है ack particip लिख रखती हूँ ताकि आप मुझे याद रहे कि कल आपको ये बताला है निर्गुण ग्यानाश्री शाखा में देखते हैं आनिशित दार्शनिक आधार निर्गुण ब्रह्मा के प्रतियास था सद्गुरु का महत्विस में बहुत जरूरी है निर्गुण ग्यानाश्री शाखा में शास्त्रों का विरूद किया है इनोंने निर्गुण मार्गियों और आत्मविश्वास की प्रवलता को बताया है सांप्रदाइक तक अभी विरूद किया है जातिपाती धरम भावनाएं और रहस्यवादी भावनाई इसमें बताई गई है संत कभी मूनता भक्त हैं कभी नहीं है ऐसा शुक्ल कहा रहे हैं शिल्प की सजक्ता इनके अंदर नहीं है इनकी भाषा सुदुकड़ी या पंचमिल खिचड़ी क्या लाती है सुदुकड़ी या पंचमिल खिचड़ी सुदुकड़ी किसने कहा है कभीर की भाषा को रामचंदर शुक्लने पंचमिल खिचड़ी किसने कहा है चल्दी से बताएं पंचमिल खिचड़ी किसने कहा है कभी कबीर की भाशा को उन्होंने उलटबासियों का प्रयोग किया ये प्रतीकात्मक उक्तियां हैं जो नाथों की संदा भाशा का ही अगला चरण है संद कावे के प्रथम कवी के रूप में सामाने तक कबीर का नाम दिया जाता है क्या प्रमक संथ शाम संदर दास उन्हें आपको बताया था खिचड़ी संदर होती है तो पांच तत्वों के मेल से खिचड़ी बने तो बहुत जादा संदर बनती है तो किसने कहा है खिचड़ी पंच मेल खिचड़ी शाम संदर दास प्रमक संथ ज्याना श्री में और उनसे नामदेव आमतर पर कुछ लोगों का मानना है कि हिंदी में 30 हैते की शुरुवात नामदेव से हुई हुआ है ये जाति के दर्जी थे तहां इनका संबन वार। संप्रदाई से था कि इनके घुरू की रूप में विसोवा केचर का नाम लिया जाता है ना खेचरजी के चरणों में लागा सिंपी नामा ऐसा कहते है न ये तो खेचरजी से ये दिक्षा ले लेते हैं बहुत बाद में जाकर के जो की नातपन्ती कनफटे थे वो जोगी कनफटे आपको बताया था जिन्होंने कानों में कुंटल पहने होते हैं वारकरी संप्रदाय के प्रवर्त कौन थे संथ पुंडरीक ध्यान देंगे इनके प्रथम उधार करता संथ ग्यान देव को माना जाता है इस संप्रदाय में ब्रह्मा को निर्गुण माना गया है ब्रह्मा को निर्गुण माना गया है रैदास अब रैदास ने स्वयम को आप कुछ पदों में अपने कुछ पदों में चमार कहा है मैंने आपको ये पढ़ाया था ये PDF हां जी मिल जाएगे आपको और इनके इनके 40 पद गुरु गरंद साहिम में इनके 40 पद जो है वो गुरु गरंद साहिम में संकले थे धन्ना हो मीरा को रैदास की शिष्य परमपरा में बताया गया है. रैदास सिकंदर लोधी के निमंत्रण पर दिल्ली गए थे. अवाजवारी है मेरी? वारकरी संप्रदाई क्या होता है? संप्रदाई होता है, जैसे अलग अलग संप्रदाई है, जिसमें जो स्थापनाई करते हैं आचारियम और दिक्षा लेते हैं जिसमें लैसे ही कबीर, कबीर इनका जनम 1398 में काशिय में हुआ था, ये सिकंदर लोधी के समकालीन थे, इनकी गुरु के रूप में रावनन्द और शेक तकी का नाम लिया जाता है इनकी वानिकल संग्रे, इनकी शिश्य वोत्तराधिकारी धरमदास ने बीजक नाम से तीन भागों में किया था, साखी, सबद और रमैनी के नाम से, ठीक है, धरमदास में किया था बीजक, बीजक में ही तीन भाग है, ध्यान देंगे, ब्रह्मा से क्या मतलब, सुरे कांत मतलब, आप जान पुछ के ऐसे सवाल पूछते हैं कि आपको रियल में नहीं पता है, ये बताओ मुझे आप, मुझे, आपके सवालों से मुझे लगता नहीं क्या मास्टर्स करके आ कबीर की वारने का सबसे पुराना साक्षे गुरुगरंद साहिब में मिलता है, शाम संदर्दास ने रहस्यवादी कभियों में सबसे पहले रखा है इनको, ठीक है, रहस्यवादी, नहीं मैं, मतलब ब्रह्मा भी नहीं आपको पताएं कि क्या है, ब्रह्मा का मतलब क्या होत बार्शा पर कबीर के जबरदस्त अधिकार था विवानी के डिक्टेटर थे यह जारिप सद्वेदी कह रहे हैं नहीं जानते हैं यह तो आपके घरवाले पर आपको बता देंगे कि ब्रह्मा कि किसको कहते हैं है ना गुरु नानक इन्होंने सिख धर्म का प्रवर्तन किया इसलिए इन्हें आदी गुरु कहा गया है इनके भजरों का संग्रे गुरु गुरुण साहिब में किया गया है तो वही होता है ब्रह्मा और क्या और क्या है और कौन सा ब्रह्मा होता है यहां पे कोई और दिया हुआ है क्या जब आपको पता है कि निर्गुण संक्रदाय में ब्रह्मा को इश्वर को क्या माना गया है निर्गुण निराकार को इश्वर माना गया है निर्गुण निराकार इश्वर माना इन्होंने ब्रह्मा को या फिर कहां देख रहे थे हम ज्ञान देव को माना जाता है इस संप्रदाय में ब्रह्मा को निर्गुण माना गया है मतलब आपको पता है कि जो संद कभी है उन्होंने ब्रह्मा माने इश्वर को है ना क्या कहा है इनों निर्गुण निराकार समझ गए सिखो के पांचवे गुरु गुरु अर्जुन देप ने गुरु गुर्ण साहिप का संपादन किया ये वाण व्यवस्ताव करमकांड के विरोधी थे और धार्मिक एक्टा के पक्षधर थे इनके बड़े पूत्र श्रीचंद ने उदासे संप्रदाई की स्थापना की थी ये श्रीचंद और लक्षमीचंद इनके दो पूत्र हुए है जो इनके बड़े बेटे थे श्रीचंद उन्होंने ही आगे उदासे संप्रदाई की स्थापना की है दादू दियाल इन्होंने दादू पंथ किस थापना की थी दादू एक सुमिरनी रखते थे सुमिरनी सुमिरनी किसको कहते है बताओ जर्दी अभी बताया था दो चार दिन भेली सुमिरनी रखते थे और सत्तराम सत्तराम कहकर अभी बादन करते थे दादु बंथियों का प्रधान केंद्र भराने की पहाड़ी राजस्तान में है जहां दादु में अपना शरीर द्यागा था निर्गुण होने परवेनों ने इश्वर के सगुण रूप को माने तदी इनके संत दास और जगनात दास थे इन्होंने हर डे वानी शिर्षक से हर डे वानी शिर्षक से इनके वानियों का संग्रह किया इसका रजव ने अंगवधु नाम से संपादन किया था यह देख लेना इनकी कावे भाषा ब्रज भाषा है मालाज अपने मालियस ठीक है तो यहां पर यह फिनिश भी हो गया है और टाइम भी हो गया है तो कल हम थर्ड यूनिट के साथ और आपको यह अदवैत अदवैत भी कल में आपको समझा दोगी यह पांच मिनट लगेंगे इसमें और थर्ड यूनिट कल हम पढ़ेंगे यहां से हम पढ़ेंगे शॉट शॉट में आपको करवाऊंगी क्लियर है ना वीडियो मेरी बलर तो नहीं हो रहा बलर है क्या अधिक्कत हो जाती है रोज रोज अभी ठीक है ना अभी तो मुझे ठीक देख रहा है चलो अभी तो मुझे ठीक देख रहा है चलो गुट इबनिंग चले एकाई तीन भारतिय काविशास्त्र परंपरा ठीक है आपके एकाई तीन का नाव है साहिते शास्त्र और इसमें जो पहले कवी माने जाते हैं वो है भरत्मुनी तो भरत्मुनी के बारे में हम देखेंगे भारत में भारती काविशास्त्र की परंपरा का सूत्रपाद भरत्मुनी से माना चाता है भारतिये काविशास्त्र की परंपरा कसोत्रपात कहां से माना चाहता है भरत मुनी से बल्देव उपाध्याई ने इनका समय द्विती शताब्दी माना है ठीक है दूसरी शताब्दी इनका समय है और किसके अनुसार बल्देव उपाध्याई के अनुसार इनका सर्मानने समय 200 इसापुर्फ से 300 इसापुर्फ के मध्यों माना जाता है रचना इनकी नाटे शास्त्र, नाटे शास्त्रीन की एक मातर रचना है और बहुत जादा इंपॉर्टेंट है इसमें 36 अध्याएं है 5000 शलोक हैं इसकी टीका अभिनव गुप्तने किस नाम से लिखी थी अभिनव भारती के नाम से लिखी दी ये रच सम्प्रदा ये रच सिधात के संस्थापक हैं उन्होंने नाटे शास्त्र और नाटक दोनों को क्या कहा है पंचम वेद माना है नाटक और नाटे शास्त्र दोनों को इन्होंने क्या माना है पंचम वेद नाटे शास्त्र के शष्टम एवं सप्तम अध्यायों में रस की विवेचना की गई है भरत्मुनी का रस सूत्र है विभावा नुभाव विविचारी संयोगादर निश्पत्ती ठीक है तो ये वला सूत्र जो है किसका है भरत्मुनी का विभावा नुभाव विविचारी संयोगादर रस निश्पत्ती किसका सूत्र है ये भरत्मुनी का उन्होंने नाटक को वांगमय का सर्श्रेष्ठ रूप स्विकार किया है भरत्मनी ने नाटक के चार अंग माने है पाठ्य या वस्तु तत्व, अभिनय, संगीत और रस नाटक के इन्होंने चार तत्व माने है शरिंगारज, करुन रस, हासे रस, विभस रस, वीरस, रादरण रस, अध्भूत रस और भैयानक रस ठीक है तो यह कितने हैं पुरी संख्या, आठ है किसने मानी है भरतमौनी ने आगे देखते हैं शांत को इनोंने रस नहीं माना है शांत रस को इनोंने नहीं माना है रस ठीक है और इसके अलावा जो आठ रस है वो इनोंने माने है ये आपको ध्यान रखना है कि शांत को इनोंने रस नहीं माना भरक मुनि variety वीर रस्क के झिम्न तीन भीद माने हैं युद वीर धरं वीर और दान वीर युद वीर युद में वीर धरम में वीर और दान में वीर इन्होंने हासी रसक्युत पति शरिंगारश से मानी है अच्छा कोई बात नहीं है इन्होंने चार प्रधान रस्माने है श्रिंगार रस और वीर रस, रौद्र रस और विभद्स रस मतलब यह श्रिंगार रस में जो क्या है रा, फास्य, अदबुत, वीर रस का अधबुत है स्थाइ भाई और व्रौद्र रस का करून है स्थाइ भाई और विभद्स रस का भयानक है इन चार रसों को इन्होंने प्रधान रस्माना है नाटे शास्त्र में श्रिंगार की अनिमन दो भेद है श्रिंगार के दो भेद, सयोग श्रिंगार और वी प्रलंब श्रिंगार भरतमुनी के नाटे शास्त्र में चार अलंकारों का उलेक मिलता है गुर्मा, दीपक, यमक और रूपक उन्होंने कावेगुणों की संख्या 10-10 मानी है कितने माने इन्होंने कावेगुण 10-10 संख्या मानी है और उन्होंने नाटे शास्त्र के भावों की संख्या उंचास मानी है 33 जो है वो संचारी भाव है आठ स्थाई भाव है ठीक है तेटिस संचारी भाव है इसकी संख्या याद रख लेना और आठ जो है स्थाई भाव है और आठ ही सात्विक भाव भी माने जाते हैं ठीक है नाट शास्त्र के 24 वे और 34 वे अध्यायों में नायक नाइका के भीद का भी चित्रण है उन्होंने विभत रस्त को नाटक के लिए वर्चित रस्माना है समझ आ रहा है न आपको भरत्मुनी ने रसों की संख्या आठ मानी है पर 4 इन्होंने प्रधान रस माने है ठीक है तो ध्यान से देख लेना यहां पे लिखा है चार इनोरे प्रधान रस्माने है कौन-कौन से श्रिंगार रस, वीर रस, रादर रस और विभस रस कंटेंट में नहीं आ रहा अच्छा मैं चेक करूँगे वो मुझे याद नहीं रहा, सौरी ध्यान नहीं रहा कोई ना कल के क्लास में देख लेंगे थी क्या भामा को देखते हैं आचारे भामा संस्क्रित भाषा के सूप्रसिद आचारे थे भामा कश्मीर के निवासी थे बल्देव उपाध्या ने, देखो कहां के निवासी थे ये भी आपको याद रखना है कश्मीर के निवासिते भामा बल्देवु पादे ने इनका समय छटी शताब्दी का पुरवार्थ माना है और ये सर्व माने मत हैं ये लंकार संप्रदाय के प्रवर्तक माने जाते हैं किस संप्रदाय के अलंकार संप्रदाय के प्रवर्तक माने गई है और दूसरा और तीस्टे परिशेद में क्या है अलंकारों की विवेचना की गई है चतुरत परिशेद में कावे दोष्ट की विवेचना की गई है और पांचों परिशेद में न्याय विरोधी दोष्टों की विवेचना की गई है चटे परिशेद में शब्द शुद अभामह का ये कथन है या भामह का सूत्री या भामह की परिभाशा अलंकार विश्यक इनके प्रसिद गथन देखते हैं नाकांतम अभी निर्भूश विभाती वनिता मुखम उन्होंने वक्रोक्ति को सभी हलंकारों का अधार माना है उन्होंने वैधर्वी और गौडी दो रीतियों को एक ही माना है उन्होंने कावे की गुणों की संख्या तीन और दोशों की संख्या दस मानी है कितने गुण दोश माने हैं ये भी संख्या आपको याद रखनी पड़ेगी उन्होंने कावे में प्रीती की अपेक्षा कीर्थी पर अधिक जोर दिया है और अचारी दंटी को देखते हैं ये पल्लव नरेश विश्ण सिंग के सभापती थी इनका समेता साथमी शतावती रचनाये हैं इनकी 10 कुमार चरित चंदो विच्चिती कावेदर्ष अवंति सुंदरी कथा कावेदर्ष जो अलंकार शास्त्र का प्रसिद गरंथ है ये और अलंकार शास्त्र का प्रसिद गरंथ है कावेदर्ष इसमें तीन परिशेद और चेसोश लोख हैं दंडी अलंकार वादी अचारे माने जाते हैं उन्होंने अलंकारों की संख्या 35 मानी है उन्होंने भी अलंकारों का मूल अतिश्योक्ति को माना है अलंकार की परिभाशा है काव्य शोभा करान धर्मान अलंकारान प्रचक्षते अलंकार की परिभाशा इन्होंने क्या बताई है काव्य शोभ देने वाली बात है कि कावे रीतियों की विवेचना किस ने की है? दंडी ने की है. लेकिन रीती संप्रदाएं के प्रवर्टक को है? वामन. उन्होंने रीती के लिए मार्ग शब्द का प्रयोग किया. वामन मतलब ब्रामन. तो वो क्या बताते है? वामन. लेकिन रीती के लिए मार्ग शब्द का प्रयोग किया. उद्भट या भटोदभटीनी का नाम है. इनको उद्भट और भटोदभट के नाम से भी जाना जाता है. समय इनका घ्यात है. भामा के कावे लंकार की टीका भामा वृत्ति के नाम से लिखी है इनोंने और इस टीका को अलंकार सारसंग्रे या भामा विवरन के नाम से जाना जाता है अंकिता है क्लास में इनकी एक मौलिक रचना भी है जिसका नाम है अलंकार संग्रे इनकी मौलिक रचना कौन सी है, अलंकार संग्रे, उद्भट की, अलंकार सार संग्रे में 6 वर्ण, यानिकी 6 अध्याई हैं और 79 कारिकाई हैं, ठीक है, 89 कारिकाई हैं, इन्होंने शलेश अलंकार की दो भीदमाने हैं, शब्द शलेश और अर्थ शलेश, आपने कुछ जाता मुझे, भाव प्रधान कहानिया, ठीक है, तो मुझे याद नहीं रहा था, एक्चुली, तो मैं भोल गई थी, मुझे बीच-बीच में याद आता है, इन्होंने शलेश अलंकार को अर्थ अलंकार माना हैं, जो माने नहीं हुआ है, शुक्ली जी ने तीन कहानियों को भाव प्रधान माना है, कारिकाएं लाइक जैसे दोहे होते हैं उस टाइप में, शुक्ली जी ने तीन कहानियों को, क्या माना है, भाव प्रधान माना है, इंदुमती, दुलाईवाली और ग्यारवर्ष का समय, ठीक है, शुक्ली ने तीन कहानियों को, बाव प्रदान माना है कौन-कौन सी उपर लिख देती हैं जगा नहीं है इंदू मती दुलाई वाली और ग्यारा वर्ष का समय ठीक है और बागी मैं देख के बताऊंगी आपको न जो बागी की कहानिया है ये मैं शुकले के अनुसार बता रही हूँ जो बागी की कहानिया है वो मैं आपको देख के बताऊंगी मतलब दो तिन दिन बाद बताऊंगी आज अभी पॉसिबल नहीं हो पाएगा मसे, ठेक है, बुक्स देखने पड़े क्यों और अभी टाइम नहीं है, भामा ने दो ही वृत्या मानी है, ग्रामय और उपनागरिका, उद्भट ने तीन वृत्या मानी है, पुरशा, ग्रामय और उपनागरिका, इन्होंने उपमा ल यह कश्मीर नरेश, जापीड के मंत्री थे, ररचना है इनकी कावेलंकार सूत्र, इनमें पांच परिषेद हैं, तीन सोनने सूत्र है, वामन रिती संप्रताएं के प्रवर्तक माने जाते हैं, जो हमने पीछे भी देखा था, ठीक है, जो शुक्लिक है नो सार मैंने बताए मैं आपको आगे बता दूगे इसका पूरा, पूरा ब्योरा आपको दे दूगी, ठीक है, और किसी का कोई सवाल अगर है तो आप मुझे बता सकते हैं, अगर अभी पॉसिबल नहीं हुआ जवाब देना तो दे दूगी लेकिन, दे दूगी, ठीक है, बैक करना हूँ, हाज हो गया इन्होंने रीती की परिभार्शा देते हुए कहा है कि विशिष्ट पद रचना रीती, इन्होंने रीती को कावे की आत्मा माना और कहा, रीती रात्मा काव्यस्या भामा और दंडी दो ही रीतीय मानते हैं, वैधर्बी और गौडी, वामन ने पांचाली रीती की उत्भापना की थी, मैंने आपको ये सब डिटेल में पढ़ाया हुआ है, ठीक है, जब हम थार्ड यूनिट पढ़ रहे थे, अभी बिलकुल हम बिलकुल शॉर्ट में देख थोड़ा मंडे तक रुखना पड़ेगा ना, भामा और दंडी दो ही रीतीय मानते हैं, वैधर्बी और गौडी, वामन ने पांचाली रीती की उत्भावना की है, वामन ने पांचाली रीती बताई है, ठीक है, ये देख ले ना, और वामन ने कावे गुणों की संख्या 20 म अलंकारों को उपमा अलंकार पर आश्रित माना है, इन्होंने व्याजोक्ति नामक नवीन अलंकार की उत्भावना की है, वामन को सही अर्थों में कावे विद्या का प्रथमाचारिय माना चाहता है, रूद्रट का समय नौमी शतावदी का पुर्वार्थ, यानि कि 825 सिस्वी के लगभग, इनका वास्तवी नाम था श्रतानंद, और रचना थी की कावे लंकार, रूद्रट जो थे, वो अलंकार वादी अचारे थे, और दंडी भी अलंकार वादी अचारे थे, ठीक है? कौन बोड़ है? यह कहां से लाइक कॉस्चन आप, कहां चला दिया? अच्छा, यहां थे ना? रूद्रट जो थे, वो अलंकार वादी अचारे थे, और दंडी भी अलंकार वादी, कावे लंकार में 16 अध्याई और 748 पद्ये हैं. याद भी करवा दे ना, मुझे, मुझे एक्शली भूल जाता है, मैं मैंसेज देख लेती हूँ, तो ध्यान नी रहता बाद में. ठीक है? मैं पीछे पढ़ाई हूँ, मुझे पता है. स्वकिया और पर्किया, स्वकिया मतलब अपनी पत्नी, अपनी प्रेमी का और पर्किया किसी दूसरे की. ठीक है, तो ये दो भेद नाइका के किसमे किये हैं सबसे पहले? रूद्रट ने. इन्होंने प्रयान नामक दशम रस को मानेता दी हैं. शांत रस की इन्होंने विस्तार से विंचना की हैं. भाव नामक इन्होंने नवीन अलंकार की कल्पना की हैं. एक आवली अलंकार की जनक रूद्रट को ही माना जाता हैं. इन्होंने प्रतिवा की दो भेद किये हैं कौन-कौन से सहजा और उत्पाध्या. आनन्दवर्दन नौईश अताबदी का मध्यभाग माना जाता हैं इनका जो समय हैं. ये कश्मीर के शासक, अबंती पर्मा के पंडित थे और धन्य लोक इनका महतपुण गुरंथ हैं. ठीक है, इसमें चार अध्याएं हैं और इन अध्याएं को क्या कहा गया है? उद्योत कहा गया है. ठीक है? अरे मुझे पता है भाई पंक्ती, मुझे सब पता है, ये सुर्दाज की पंक्ती है, जो भी है. ठीक है? मेरा पूछने का मतलब ये है कि ये सवाल कहां देखा है आपने, मैं ये पूछ रही हूँ, कि आपको किसी पेपर में आया है ये सवाल, कहां से उठाया आपने ये आप हमें समिश क्यों नहीं बाते हैं आनंद वर्दन ध्वनी सिधान्त या संप्रदाई के प्रवर्तक हैं ध्वनी संप्रदाई या ध्वनी सिधान्त की प्रवर्तक कौन है आनंद वर्दन इन्होंने ध्वनी को कावे क्या आत्मा माना है इन्होंने ध्वनी सिधान्त का मू लिखे तीन भेट किये हैं ध्वनी कावे, गुणी भूत, वेंके कावे और चेत्रकावे ध्वन्य लोग की टीका को अभिनव गुप्त ने ध्वन्य लोग लोचन नाम से लिखा था तो ध्वन्य लोग किसका ग्रंथ है आनद वर्धन का तो ध्वन्य लोग की टीका किसने लि शुरुआती जो होता है उत्तरार्वन जब बादवाला रचना है इनकी कावे मिमान सा राजशेखर की रचना कावे मिमान सा इन्होंने चार नाटक लिखे हैं बाल रमायन बाल महभारत और विद्शाल भंजिका और करपुर मंजरित बहुत इंपोर्टन है इनका है ये भी अलंकार वादिय अचारी थी ठीक है आगे इन्होंने प्रतिभा के दो भेट किये हैं कारेत्री और भावित्री प्रतिभा ये पूछा जाता है कारेत्री और भावित्री किसन गुझसे चुढ़ाते हैं भेए आप लोग तो क्या करना फिर कोई कुछ बोलता है कोई कुछ बोलता है तब समझ नहीं आता मुझे कि कि आप लोग ही परेशान करते हैं मुझे अब आप लोग ही कहते हैं कि मैं गुझसे में रहती защ बातें ऐसी होती है, जैसे पहली के बच्चे नहीं करते हैं, ऐसी आप लोगों की बाते होती हैं. और मुझे ऐसा लगता है कि मैं Master's पढ़े हुए बच्चों को पढ़ा ही नहीं रही हूँ. अगर आप चाहते हैं कि मैं अच्छे से रहूं तो आपको थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा ऐसे नहीं है कि आप कुछ भी बोलो इन्होंने मागधी अरिती की कल्पना की है इन्होंने कभी की साथ अवस्थाओं का उलेख किया है शंकुक समय है नौही शताब्दी का उत्तरार्थ ये कश्मेर की निवासे थे और इनकी कोई भी रचना उपलब्ध नहीं है शैवादर्शन में इनकी आस्था थी ये भरत मुनी के रस सुत्र के दुईतिय व्याख्याकार थे ठीक है शंकुक इनके मत को अनुमीती बात के नाम से जाना जाता है यहाँ दो क्यों लिखा है शंकुक श श लिखने में पहले दो आता है इसलिए दुईतिय व्याख्याकार है भरत मुनी के रस सुत्र के आगे हैं इनके मत को अनुमीती बात के नाम से जाना जाता है इन्होंने संयोग का अर्थ अनुमाप्य और अनुमापक माना है इन्होंने रस की स्थेती सर रिदे में मानी है भटनायक भटनायक का समय है नौमी दस्वी शताब्दी रचना है इनकी रिदेदर्पन जो उपलवद नहीं है इनकी रचना इन्होंने ध्वनी सिधात की खंडन के लिए की थी इन्होंने विंजना शब्षक्ति की अमहत्ता को औस्विकार कर भावकत्प अमभोजकत्प व्यापारों की कलपना ही है रस निश्पत्ति के संदर्भ में इन्होंने भुक्तिवाद का प्रतिपादन किया है रस सिधात में साधारेनी करन का समवेश इनकी सबसे बड़ी देन माने जाती है इन्होंने रस ध्वनी को अमानने माना है इसके आपको PDF मिल जाएगी और एक एक पॉइंट को ध्यान से पढ़ लेना ठीक है इतना आपके लिए सफिशेंट होगा अगर आप इसको एक एक पॉइंट को ध्यान से पढ़ेंगे आपको मतलब दो-चार बर पढ़ लोगी याद हो जाएगा ठीक है इन्होंने रस धनी को आमानने माना है रस को इन्होंने भावना का व्यापार बाना है अभिनव गुप्त का समय दस्वे शताब्दी का उत्तरार्थ और अभिनव गुप्त कश्मीर की निवासी थे पीछे हमने देखा था अचा नीचे है वो अभिनव गुप्त कहां की निवासे थे कश्मीर के इन्होंने नाटे शास्त्र की टीका अभिनव भारती तथा ध्वन्य लोग की टीका ध्वन्य लोग की लोचन के नाम से लिखी है तो नाटे शास्त्र किसका गरंथा मैंने आपको बताया भरत्मनी का गरंथ है नाटे शास् यहां अभिनाफ गुप्त ने अभिनाफ भारति के नाम से ठीक है अर द्वन्योग की डिका द्वन्योग लोचन के नाम से लिखी है, इनके द्वारा रचित रचनाओं की संख्या कितनी माने जाती है, एक तानलेस माने जाती है, इन्होंने प्रतिवा के दो भीत माने है, मेरी दुआ है, आप मेरे से भी आगे जाएं, चीक है, मेहनत इतनी करें कि आप मुझसे आगे जाएं, मेरी जगा पर आ प्रतिभा के दो भीतमाने हैं आख्या और उपाख्या किसने अभिनव गुप्त ने इनके रस्यधान को अभिविक्ति वाद के नाम से जाना जाता है इनके रस्यधान को किस नाम से जाना जाता है अभिविक्ति वाद के नाम से इन्होंने निश्पति का अर्थ अभिविक्ति भी है, समय है इनका दस्वे शतापती का उतरार्थ, ये कश्मीर की निवासी थी, रचना है इनकी वक्रोपती जीवितम, इनके चार अध्याय, सारी, इसमें चार अध्यायें कि इसमें वक्रोपती जीवितम में, जिन्हें उन्मेश कहा गया है, ये वक्रोपती संप्रदाय के प्रवर्तक थी इन्होंने वक्रोपती के छे भेद किये हैं ठीक है कुन तक ने कौन-कौन से पूछा गया सवाल है ये वाला अभी इमतलर रिसेंटल एक्जाम में पूछा है पूर्ण विन्यास वक्रता, पदपुरवार्थ वक्रता, पदपरार्थ वक्रता, वाक्य वक्रता और प्रकरण वक्रता और छटा है प्रबंध वक्रता ये वाला सवाल जो है अभी रिसेंटली पूछा है एक तो पिछले से पिछले एक्जाम में पूछा हुआ है ठीक है वक्रता पद पुरवार्द वक्रता पद परार्द वक्रता और वाक्य वक्रता प्रक्रण वक्रता और प्रबंध वक्रता ठीक है यह मतलब पिछले से पिछले एक्जाम में पोछा मुझे याद नहीं है कब इन्होंने कावे के निमलिके तीन भीदमाने हैं ये वाला जो प्रश्न है निशागरवाल की बुक से लिया हुआ है और क्या पढ़ रहे थे हैं इन्होंने कावे के निमलिके तीन भीदमाने हैं कौन-कौन से? चतुर वर्ग फल की प्राप्ति धर्म, अर्थ, कर्म और मोक्ष चार वर्ग हैं और व्यभार और चित्य जिसमें लोक व्यभार की शिक्षा दी गई हैं नौ अंतश्यमतकार की प्रपृत्ति जिसमें व्यभारिक शिक्षा हो और कुंतक ने कवी के कर्म को ही काप्यम आना है इन्हें विचित्र अभिदावादी आचारे माना जाता है किने कुंतक को विचित्र अभिदावादी आचारे ध्यान दें इन्हें विचित्र अभिदावादी आचारे माना जाता है कुंतक को धनेंजे तेर्वे नंबर पर दस से शुतावदी का उत्रार दिन का समय है और जि इसका सिक्वेंस बनाना है इनका पहले क्योंकि ये कई बार लगाने के लिए आ जाता है क्रम से तो क्रम याद करना है आपको दस्वेश अताब्दी का उत्रार्थ है इनका समय और ये राजा मंच के सबापतिव आने जाते हैं प्रचना है इनकी दश्रूपक यहां नाटे शास्त्रिय ग्रंथ हैं आगे हैं इनके चार अध्याए हैं स्वारी इसके चार अध्याए हैं दश्रूपक के और इन अध्यायों को प्रकाश की नाम से जाना जाता है वही जैसे पृत्विराज रासों में सर्ग हैं और रामचरि कांड है कि इसमें की अध्यायों का नाम प्रकाश इन में चार प्रकाश और तीन सो का रिक हैं इन्होंने सिधांद का खंडन किया है किस ने किया है भनधान रस चार वाने हैं ओर पारद मुनि ने प्रधान रस चार ही वाने हैं, श्रिंगार रस, वीर रस, विभस रस, राद्र रस, इन्होंने श्रिंगार रस के निमनतीन भेद किये हैं, आयोग, वीप्रयोग और सम्होग, इन्होंने कापय या नाटक में शांत रस का स्तित्व नहीं माना है, इन्होंने रस के स्थिती सहर प्रिदे आपको पता है किसको कहते हैं जल्दी चल्दी पताओ, महीमभड, 14, 14 नमबर पर 11 शताब्दी का मध्यभाग, इनका समय कश्मीर की निवासी थे ये और कावे विवेक इनका ग्रन्थ है, कावे, स्वरी, व्यक्ति विवेक इनका ग्रन्थ है, व्यक्ति विवेक, कावे विवेक नहीं, सुन्दर है रिदे, नहीं, कावे शास्त्र में सर रिदे किसको कहते हैं, कावे में, स्वयम की रिदे, सच में नहीं पता आपको, इसमें तीन अध्याएं हैं, जिनें विमर्ष कहां गया है, मैंने पढ़ा के गई हो थाड़ यूनिट और आपको यह नहीं पता सारी दे, किसको कहते हैं, सारे बच्चे बताओ जल्दी जल्दी, कोई बात दी, स्वारी की कोई बात नहीं नहीं पता है, तो क्या कर सकते हैं, इसमें लगबख 400 श्लोक ही इंध्वनी विरोधी आचारे हैं, इन्होंने एक मात्र अभिदा को ही शब्द शक्ति माना हैं, शताबदी का पुर्वार देन का समय, चित्त बृत्ति, इनकी कुल 85 रचना माने जाती है, महत्पुर रचना हैं, इनकी सरसुथी कंठाभरन और श्रिंगार प्रकाश, सरसुथी कंठाभरन अभी हम जब सेकंड यूनिट पढ़ रहे थे, उसमें भी थी, आना बोजराज की रचना, खुद करी दे, तुम भी, वाँ, तुम से तो ऐसे उमीद नहीं थी मुझे, अंकीता कहा है, अंकीता, पुराने बैच्वाले बताओ चरह, देखें, अब को ग्यान भी देख लेते हैं, प्रतिवा के दो भीत माने हैं इन्होंने, कौन-कौन से, आख्या और उपाख्या, छीक है? इन्होंने रिती का अर्थ कभी गमन मार्ग ग्रहन किया है, इन्होंने श्रिंगार रस को एक मात्र सार्व भौमिक रस माना है, इन्होंने बारा रसों की विवेचना की है, और इन्होंने उदात और उदत, दो नए रस माने हैं, ध्यान देंगे उदात और उदत, दो रस कि किसने माने हैं इन्होंने रीतियों की संख्या 6 मानी है जब कि रीती 3 ही होती है लेकिन इन्होंने कितनी मानी है 6 मानी है बहत्तर अलंकारों की इन्होंने विवेचना किये है रीतियां 3 होती है इन्होंने 6 मानी है गुट सर्वरिदे उसको कहते हैं जो नाटक, श्रोता, दर्शक, पाठक होता है ठीक है जो नाटक को सुन रहा है श्रोता देख रहा है जो दर्शक है जो नाटक को पढ़ रहा है पाठक सर्वरिदे के मन में बटा आप कुछ और ही बता रहे हो ना सर्वरिदे का मतलग, सर्वरिदे के मन में भावत्पन होता है तो सर्वरिदे है कौन जो उस चीज़ को देख रहा है जो उस चीज़ को पढ़ रहा है है ना, नाइक और नाइका को देख कर नहीं नाटग को देख करके ठीक है? श्रोता दर्शक पाठग पाठग को सहरीदे कहा गया है ममट ग्यारवीश अताबदी का उत्रार्थ माना जाता है मममट का समय ओके-ओके कोई बात नहीं मममट को धनी प्रस्थापना का परहाचारे माना जाता है कावे प्रकाश ये अलंकारों से संबंदित गरंद है मममट का कावे प्रकाश दर्शक श्रोता पाठग कोई भी हो सकता है सर्विदे उसी को कहते है ठीक है? जो उस चीज़ को देख रहा है ठीक है? उसको सर्विदे कहते है कावे की परिभाशा तद दोशो शब्दार्थो सगुणा वनलंकृती पुनह क्वापी इत्तवड़ी आपको ये याद लही रहेगा सूत्र बस आपने तद दोशो मममट को याद रख लेना ऐसे ही छोटा-छोटा शब्द को ले करके आपने उसके साथ अचारे का नाम जोड़ देना है उस तरह से आप इनको याद कर सकते हैं ठीक है? इतनी बड़ी-बड़ी परिभाशाओं को कावे प्रकाश में दस सद्याई हैं जिनने उल्लास कहा गया है इन्होंने कावे गुर्णों को रस का धर्म माना है इन्होंने कावे प्रयोजन में आनंद को विशेश महत्वदिया है इन्होंने शक्ती, निपुणता और अभ्यास को कावे का हीतु माना है अब आते हैं विश्वनात कविराज विश्वनात पर ठीक है समय इनका चादवे शतावदी का उत्तरार्थ उडीसा के शासक उत्कल की महा संधी विग्रह के पदपर थे ये और सहित्य दरपन विश्वनात का बहुत इंपोर्टेंट ग्रंथ है सहित्य दरपन दस सद्य आई हैं जिनने परिछीद कहा गया इसमें कावे लक्षन इनका जो परिभाशा है वाक्यम रसात्मकम काफ्यम अर्थात रस से युक्त वाक्य ही काफ्य है इन्होंने लाटी रीती का प्रवर्तन क्या है पूछा जाता है ये कि लाटी रीती किसने दी है ठीक है तो लाटी रीती हमने पीछे अभी तक नहीं प्रवर्तन किया इन्होंने वीर रसके चार भेद माने है इन्होंने भी वही माने है पीछे हमने देखा था तीन माने थी यहाँ पर चार माने है युद्ध वीर धरम वीर दयावीर उसमें नहीं था, ठीक है? उसमें दानवेर था, इन्होंने माला दयावीर भी माला है इन्होंने, तो इन्होंने चार माले है, वीर रस के चार बेर पंडित राज जगनात सत्रवी शताबदी का पुर्वार धिन का समय ये आंध्रा प्रदेश की निवास्ती ब्राम्मन थे रचना है इनकी रस गंगा था और पंडित राज क्युपादी शह जहा ने इनको दी थी ये आप देख ले ना कि इनको पंडित राज क्युपादी पंडित राज जगनात को पंडित राज क्युपादी किस ने दी थी शह जहा ने कावे लक्षन इनका रमणियार्थ प्रतिपाद कह शब्दह काव्यम अर्था सुन्दर अर्थ का प्रतिपादन करने वाला मात के ही काव्य है ठीक है पंडित राज जगनाथ पंडित राज जगनाथ ने क्या कहा रमणियार्थ प्रतिपाद का शब्दा काव्य सुन्दर अर्थ का प्रतिपादन करने वाला क्या है काव्य अच्छा है या भी किताब से देखा इन्होंने काव्वे के चार भीद किये हैं उत्तम-उत्तम, उत्तम, मद्यम और अधम उत्तम से उत्तम, उत्तम-उत्तम फिर उससे थोड़ा कम, फिर मद्यम, फिर उससे थोड़ा कम ठीक है चार भी दिनों ने माने हैं कावे के आगे हैं अप्पे दिख्षित अप्पे दिख्षित का समय है सोल भी शतावदी का अंतिम चरण और रचनाइन की कुबल्या नंद चित्र विमांसा और वृत्ति वार्तिक कुबल्या नंद अच्छा आगे लिखा हुआ है यहां पर कुबल्या नंद यहां पर लिखा हुआ है ठीक है इसका सही कुबल्या नंद यहां अलंकार विश्य गरंथ है अगर पूछ लेगा को कुबल्या नंद किस प्रकार का गरंथ है तो अलंकार गरंथ है यह जैदेव के चंद्रा लोग पर आधार इता है जैदेव की रचना है चंद्रा लोग के आधार पर लिखा गया है कुबल्या नंद तो ये आपको सेम परिभाशा याद है या फिर आपने कहीं से देखिए मैंने ये पूछा मैंने कहा कि आपने देख करके लिखा या फिर आपको याद था है ये शार्दा थेने का समय है जी तेर्वी अश्रति का मध्या भाव प्रकार्श इनकी रचना है शोभा कर मित्र का समय बार्वी शताब्दी का उत्रार्थ और अलंकार रतनाकर इनका ग्रंथ है विद्यधर का समय है चौद्वी शताब्दी का पुर्वार्थ और एकावली इनका ग्रंथ है विद्यनात का समय चौद्वी शताब्दी का पुर्वार्थ और प्रताप, इनका ग्रंत है, धनिक का समय्य पंद्र विष्यतावती और अवलोक इनका समय्य है, अब देखते हैं, यहां पर कावे हेतु क्या है? किस हेतु कावे के रचना होती है? किस हेतु कावे लिखा जाता है? कारण, जिन कारणों से कावे की रचना या सर्जना के जाती है उसे कावे हेतु कहते है संस्कृत में हेतु रचना कारण अर्थार्थ कारण को हेतु कहा जाता है अर्थार्थ कावे की उत्पत्ती के कारण डॉक्टर नगेंद्र कह रही हैं कि किसी व्यक्ति में कावे रचना की सामर्च उत्पन करने वाले साधन या कारण को कावे हेतू कहते हैं बाबु गुलाब राय के अनुसार हेतू कावे प्राय उन साधनों से हैं जो कवी के कावे रचना में सहायक होता है कावे शास्त्रियों की दृष्टी में कावे ही तो संस्क्रिट कावे शास्त्रियों के अनुसार तो भामह, भामह का ये हम देख चुके हैं पहले अब भी देख के आएं है फिर के ये दूसरी बुक से लिया हुआ है, पीछे जो था वो दूसरी बुक से था अगर आपने इसको पर बढ़ना होगा तो आप बढ़ सकते हैं वैसे मैंने इसकी वीडियोफ आपको पहले दी हुई है ये आपको मैंने समझाया हुआ है ना आलम बन उदीपन आपके बैच में समझाया था मैंने आपको ये इस वाले बैच में समझाया हुआ ना जलदी बताओ नहीं तो हम इसको करेंगे अगर नहीं समझाया है अधरवाइस आगे चलते है स्थाई भाव क्या है? वे भावना है जो सुपतावस्था में मानक करेदे में हमेशा स्थाई रूप से विद्रमान रहती है रहती है हमेशा से वो हमेशा ही रहती है लेकिन डियक्टिवेट होती है वो हमारा नहीं पड़ा जह हमने नहीं पड़ा स्थाई भाव वे भावना है जो मानक के रिदे में रहती है हमेशा लेकिन वो कैसे रहती है सुपता वस्ता भी यानिकी डियक्टिवेट होती है लेकिन क्या होता है उनसे संबंधित कारण सामने आने पर वो जागरित हो जाती है जैसे उनसे संबंधित कारण सामने आया अगो जो डियक्टिवेट थी भाव नहीं वो क्या हो गई एक्टिव हो उनको क्या कहते हैं स्थाइ भाब कहते हैं उसका मैंने यहां पर गश् Cait विदिया हुआ है कि जैसे आलंबन है तो यहां किया है आग आग है आग जल रही है और आग पर डाल रही है गी तेल कुछ भी तो जैसी आप उसमें क्या करते हैं मेरे आंग नौरमली जल रही है यह फिर पूरी तरस जल भी नहीं रही है है थोड़ी सी बुझ्जी हुई जैसी आग है थोड़ी थोड़ी जल रही है एकदम से आप उसमें कोई तेल डाल देते हैं कोई घी डाल देते हैं तो एकदम से क्या हो जाता है बहुत सी एकदम से आग जलती है कभी करके देखा आपने इसा पढ़ायती है तो एकदम से बहुत सारी आग जलने लग जाती है ना तो क्या हो गया वो एक्टिव हो गई उद भावनाए है जो हमारे हृदंदे में रहती है लेकिन क्या होता है क्या होता है जैसे ही उन से कोई بھی कारण मनुष्ये के सामने आते हैं तो वह स्थाई रुअ भावनाय डियक्टिवेट थी वह matar हो जाती है आगे जो स्थाई भाव है वो नौ प्रकार की यहां पर बताए हुए है ना तो यहां पर पूरा वो दिया हुआ है मतलब सूत्र टाइप है यह इसको हम आगे देखते हैं यह है स्थाइबाब और यह है रस एक तरफ रस है एक तरफ स्थाइबाब है यह तो मुझे करसर ही नहीं मिल रहा हूँ को तनी रसका स्थाइबाब हास है करुन रसका स्थाइबाब शोख है है ना राधर रसका स्थाइबाब क्रोध है तो इंसान के अंदर क्रोध रहता है है ना और जैसे उससे संबंदित कारण सामने आते हैं तो वो राधर रूपधारण कर लेता है समझा रहा है समझा रहा है बात हो जाती है तो वो रौधर रूप धारण कर लेता है और कई लोग तो क्या करते हैं मतलब सवान फैंकने लग जाते हैं बरतन फैंकने लग जाते हैं और कुछ-कुछ तोड़ते हैं वो कुछ नुकसान करते हैं अपने आपको नुकसान कर जाते हैं ऐसे बहुत सारी चीज है अपना रूप धारण कर लेता है यह थोड़ी से टॉप है और इसके लिए थोड़ा टाइम चाहिए होता है तो समय की कमी की कारण हम करने ही पाती है तो आ लूफ पूससे है तो यहां इंसान के अंदर रहता है दो एक्दम से अंसान के अंदर क्या जागरित हो जाती है वीरता का भाव मैं ऐसी ही हो अच्छा है सब ऐसे होता है है भयानक का स्थाई भावह भाय डर रहता है इंसान के दर भाय रहता है तेकिन क्या does card एकदम से सामने आगे तो क्या हो जाएगा भयानक रूप एकदम से वो हो जाएगा न मुल्ब जादा डर लगना शुरू हो जाएगा विभत्स रसका स्थाई भावे गृणा या फिर जगुपसा अदभुत रसका स्थाई भावे विस्मे शांत रसका स्थाई भावे बैराग्या वात्सले रस का स्थाई भावılar स्नी है यह किस ने माना है अचार विष्वनात ने भक्ती रस का स्थाई भाव देव रती है पतलब इसमें बताया हुआ कि वात्सले रस और वैरागय स्थाई भाव में नहीं आएगा विभाव विशेश तरीके से उत्पन करने वाले तत्वों को विभाव कहते हैं परिभाशो विटत्व या माद्यम जो सुप्त या सोय हुए भाव को जागरित करते हैं उन्हें विभाव कहते हैं विभाव तत्वों को कहते हैं उन तत्वों को जो सोई होई भावों को जाकरित करते हैं ठीक है जो डीक्टिवेट जो भावनाई है उनको जो एक्टिव करती है उन माध्यमों को क्या कहते हैं विभाव कहते है विभाव के निमलिके दो वेद है अलंबन विभाव वे साधन या माध्यम जो माध्यम या तत्व जो पहली बार सुप्त स्थाई भाव को जागरित करते हैं वो क्या होते है अलंबन विभाव कहते हैं जैसे अचानक से शेर देखना जैसे आग में घी डाल देना आग सिदि या इक्दम से अचानक से पूरी लाउ ऊपर को तक जलेंगी है जागरित कर रहे हैं लम भी अपर अलंबन विभाव की दो भीद हैं विशे अलंबन जिसके कारण भाव पहली बार जागरित हो उससे विशे अलंबन कहते हैं आश्रे अलंबन जिसके रिदे में भाव जागरित हो उससे आश्रे अलंबन कहते हैं उद्धीपन विभाव, वे तत्व, माध्यम, कारग, साधन जो जागरित हुए, स्थाइभाव को और अधिक बढ़ा देते हैं। थोड़े से जागरित हुए हैं भावनाएं लेकिन और ज़दा उनको बढ़ा देना उद्धीपन उद्धीपन मतलब वही थोड़ी से आग जल रही है और उसको ज़दा करने के लिए क्या कर दिया घी डाल दिया उपर से रहा उद्धीपन के दो भेदे स्वक्य उद्धीपन और परखिय उद्धीपन उनका भी इसमें रोल रहता है अनुभाव, स्थाई भावों के जागरित होने के उप्रा आश्रे दौरा व्यक्त की गई चेश्ठाएं अनुभाव कहलाती है जिसके रिदे में भाव जागरित हो वहाँ आश्रे है अनुभाव के चारभीद होते है आश्रे विश्वनात ने माना है काईक, भरतमनी ने माना है और अनुभाव, शारिक चेश्ठाओं से व्यक्त करना वाचिक या मानसिक अनुभाव, ये वाणी के दौरा मनुभाव को व्यक्त करते है वाचिक या मानसिक, तो जो मन में है वो बहार आएगा बोलने के दोरा वाचिक और वाचिक भी होता है बोल नहीं है ना अगिक अनुभाव वाचिक अनुभाव और आहारे अनुभाव ये तीनों यतनस होते हैं सात्विक अनुभाव होते हैं, आश्रे की चेश्ठाएं जो स्वता हो जाती हैं, इसे सर्ष्रेश्ठ अनुभाव माना गया है, सात्विक अनुभाव को अयतनश कहते हैं, क्योंकि इसमें कोई प्रयास नहीं करना पड़ता है, यह स्वता घटित होती है, सात्विक किसी कोई ऐसी अवस्था जब होती हैं अपने आपी रॉंटे खड़े हो जाते हैं स्वेध पसीना आना इसमें कोई इंसान का कोई रोल नहीं है अपने आपी स्वर्भंग मुकसिस पष्ट आवाज नहीं निकलती, जब डर जैसा लगता है, तो स्वर्भंग हो जाता हैं, तो वही तो मैं बोल रही थी, यही तो मैंने अभी क्लास में बोला था, तुम लोग मुझे इरिटेट करते हो, तब ही मुझे घुस्सा आता है, मुक्सिस पेश्ट आवाज नहीं निकलना, स्थिर हो जाना, वेपथू, भै, शेहित, आदी के कारण कम पंजब होती है, वेवर कहते हैं, यह रस को अंतिम छोड़ तक महुंचाने का कारे करता है, वे भावना जो स्थिर नहीं हूँ, बीच-बीच में यह उठकर स्माप तो होती रहती है, उन्हें संचारी भाव कहते हैं, यह रस को परिपुष्ट करती हैं, भरत मुनी के अनुसार तेतिस संचारी क्लास एंड कर रही हूँ, काले का भी पिला हो जाता है, जोसके मदलाब एक दम से कभी देखना, अगर कोई आप किसी के बारे में बात करो या वकिसी का只 excited, और आपने एक दम से उसकी से मुऊ पे कहने दिया, पिर देखना उसकी शकल कि कैसी पीली हो जाती है, वीडियो क्लियर है मेरी क्या कौन सा है सब कुछ ठीक नहीं है पर यह भी ठीक है मतलब एक बार बताओ क्लियर है सब मैं स्टार्ट करूँगी बढ़ाना फिर जल्दी से आपको पीडियो क्लियर दिख रिए स्क्रीन क्लियर है अगर इवनिंग चलो भारती नवजागरण और स्वाधीनता अंदोलन की वैचारिक प्रिष्ट मुमी हिंदी नवजागरण नवजागरण सिताथ पर एक नई विचारधार से है जिसके कारण देश में समाजिक आर्थिक धार्मिक एवं राजनीतिक बदलाव लाया जा सके किसी देश या समाज की वैचारी की सुसुपति यानि की सोनी की अवस्ता का अंत जागरण का नवीनतम रूप ही जागरण है ठीक है जो कोश्चन पूछा है इसका अंसर कॉंटेंट में नहीं दिया है प्लीज बता दीचे तहां कोश्चन पूछा है अपने एक मिनट मुझे देखने दे ती विक्ति प्रकरण किसी देश या समाज की विचारी सुशुक्ति मतलब की कोई भी देश कोई भी समाज जो विचारी का वस्ता में सोया हुआ है तो उस सोने की अवस्था का अंत क्या कहलाता है जागरण या जागरण का नवीनतम रूप ही क्या है नव जागरण मतलब नई तरीके से जागना नव जागरण के लिए प्रायक कई परियावाची शब्दों का प्रयोग किया जाता है जैसे पुनर जागरण, पुनर उत्थान या पुनर उथान का मतलब होता है दुपारा जीवित होना है ना मरकर के जीवित होना नव जागरेती और पुनर जागरण दुपारा सिचागना यूरोप में 14 सदी से 17 सदी तक होने वाले समाजीक आर्थिक धार्मिक और सांस्पेतिक परिवर्तनों ने नव जागरण की भु नमस्ते पिपिडी क्लियर दिख रही है ना अगर कोई दिक्कत होगी तो बता देना रहनें सा अंग्रेजी का शब्द है जिसका अर्थ होता है पुनर जागरण इसी रहनें सा के लिए डॉक्टर राम विलाज शर्मा ने नव जागरण शब्द का प्रयोग किया ध्यान अच्छा क्लास नहीं मिल रही है एक बार फिर यूट्यूब पर उदर सारी टेलिग्राम पर डाल दीजी अभी मेरे पास तो क्लियर दिख रहा है अगर किसी को दिक्कत आ रही है तो वो अप लेक्ट करके दुबारा जाइन कर सकते हैं ना बीच में प्रॉब्लम हो सकती है तो अगर बीच में कोई प्रॉब्लम होगी तो आपने मुझे चंफर्म करना है ठीक है तो पुनर जागरण का मतलब क्या होता है दुबारा जागना पुनर पुनर जागरण मतलब ही दुबारा जागना तो पुनर जागरण में क्या है दुबारा जागरिती का भाव नव जागरण में नई जागरिती का भाव है अब नव है तो नई तरीके से जागना भारती न बंगाल में जमिदार परिवार में जन्मी राजा रामोहन राए इसके प्रवर्तक माने जाते हैं राजा रामोहन राए ने 1828 में बंगाल में ब्रह्मा समाज की स्थापना की थी किस की स्थापना की थी ब्रह्मा समाज की यह हम पहले भी पढ़ चुके हैं राजा रामोन राए ने ब्रह्मा समाज के स्थापना की थी, महाराश्ट्र में महादेव गोविंद रहना डे ने प्राथना समाज के स्थापना की थी, किसने किस के स्थापना की है आपको ये ध्यान रखना है, इनको मिलान करके कई पर या जाता है, पुछ आ जाता है, ना स्वामी देरन सरस्वती ने कब की थी 1875 में राजाराम महनराई ने सतीप्रथा के विरुद्गेवल लोगों कुछ जागरुक ही नहीं बनाया बलकि कानून दोरा प्रतिबंध के लिए प्रयास किया और सतीप्रथा पर क्या किया प्रतिबंध लगाया किस ने राजाराम महनराई ने पहले क्या होता था अगर किसी औरत का पती मर जाता था तो उसको भी उसके साथ क्या होना कि जब कोई विद्वा हो जाती थे वारत तो उसको दूसरा विवा करने की स्विकृति नहीं थी तो इनके प्रयासों से क्या हुआ विद्वा विवा की स्विकृति मेली बाल विवा पर रोप लगाई गई और विवा की उम्र भी तैय की गई कि मतला बब 18 साल होगी स्क्राइब तो पहले क्या होता था कि चोटी उम्र में ही साधी कर दी जाती थे लेकिन इन्होंने क्या किया और उस से पहले शाधी करने वालों को क्या माना कानुनी अप्राध नव जागरन के आंदोलन में अनमेल विवा को कुछ हद तक रोखने में सफलता पाई गए तो पहले क्या होता था अनमेल विवा भी बहुत होते थे प्रेम चन क्या आप नाटकों में उपनियासों में देख सकते हैं तो अनमेल विवा होता था छोटी लड़की की शादी 50 साल क्या आदमी को साथ कर दी जाती थी पहली बात तो खुट को समझना मतलब का कहा रही है शिला जाती प्रथा का विरोध भी एक मुख्य मुद्दा उपस्तित हुआ समाज के एक वर्ग को दलित समझ कर उसके साथ शुवशूत का व्यभार कर उन्हें मानव अधिकारों से क्य किया गया वंचित किया गया इस सोच का प्रभाव स्वयम दलित जाती के लोगों पर भी दिखाए पड़ने लगा इसमें महराश्ट्र के जोतिवा फुले का नाम सबसे पहले आता है जिनोंने अपनी पतनी सावित्री वाई फुले के साथ मिलकर जन जागरन का काम किया जोत प्रथा का विरूद किया और आधनिक शिक्षा के विकास पर बल दिया तामिलाड़ों की द्रवड अंदोलन ने भी विभी ने जातियों के उक्ठान के लिए जन जागरेती का कारे किया नव जागरन के अगरदूतों ने दूसरा महत्पुर्ण काम शिक्षा का प्रचार किया इसके लिए नई तरह के संस्तान स्थापित किये गया इस तरह शिक्षा प्रदान करने के लिए लड़कियों के ल इस सक्षेत्र में इश्वर चंद्र विद्यसागर और महराश्ट्र के जोतिवा फुले का युक्तान सरवाधिक महत्पूर्ण है फुले ने सत्य शोधक मंडल नामक समाजिक संस्ता को स्थापना की है आगे चलते हैं नव जागरण के दौरान कई पत्र पत्रीका प्रकाशिक की गई नव जागरण ने मानव जीवन को केंद्र से हटा कर मानव और उसके लौके खितों को केंद्र में रखा यहां एक महत्पूर्ण प्रस्थान बिंदू था प्रस्था थी ना कोई नहीं भी कौन कौन व्यक्ति है जो अपने आपको जिन्दा जलाएगा बताओं कोई इतना बेवकूफ हो सकता है ना चाहे कोई भी आपने पती को कितना ही प्यार करती होगी फिर भी वह आग में तो नहीं जल सकती है ना बट वो एक प्रथा थी समाज में अगर नहीं उसको पूरा करते हैं तो समाज उन पर मतलब एक तरह से समाज जो है विरोध करता था इसका है नो इसलिया उनको करना पड़ता था वो एक मजबूरी थे इनको करना पड़ता था यह प्रत्वाए होती हैं, तो इनको पढ़ता हjorती है, कोई नहीं करता है यहाँ पर गर्मी की तुक हम लग रही है तो आग तो कहां इसे हैं अब देखें आगे नव जागरन के दौरान कई पत्रपत्री का एंपरकाशित की गई क्यों की गई थी ताकि जागरिती फैले लोगों में है ना जागरन ने मानव जीवन को केंदर से अटाकर मानव और उसके लौकी कितों को केंदर पे रखा यहां एक महत्वण प्रस्थान बिंदू था शिम्ला में गर्मी है हाँ एक शिम्ला में नहीं हो ना इसलिए घर में लग रही है बहुत जागरन आंदोलन के कारण जो नवीन चेतना जागरित हो रही थी उसने साहिते पर भी गहरा प्रभाव डाला अभी तीन-चार दिन से तो श बिंदू नहीं कि अग्रेजों है बहुत जादा चेंज़ें जागरा एक शिर्फ यहां के जो लोग है उनका सिर्फ नाम आया है एक्शल चेंज़ें अंग्रेजों नहीं किया है किया पुरुष का तो कोई कारण नहीं होता सिर्फ स्त्री होगा एक्शलिफ मैं गाओं में हो तो नव जागरण अंदोलन के कारण जो नवीन चेतना जागरित हो रही थी उसने सहित्य पर भी गहरा प्रभाव डाला इस दौर के लेक को ने भारत की आधनिक भाशाओं में नव जागरण के दौर में दौर के समाजी गराश्ट्री मुद्दों को अपने सहित्य का विश अधनिक भाशाओं में नव जागरण के दौर के समाजी गराश्ट्री मुद्दों को अपने सहित्य का विश्व बनाया पर्शिमी सहित्य के संपर्क में आने से फ्रेस की स्थापना ने सहित्य भी गदी की नई विधाँ जैसे उपन्यास कहानी निबंद आदी में रचना करने की प्रेड़ना दी नाटक की पुरानी विधा जो मद्धियुग में शिथल पढ़ गई थी उसका पुनर उधार हु गई बस्तर में नर बली दी जाती थी बली यां धेंगतर उननीसमें शिदाब्दी में भारतिय समास संक्रमन के जिस तीवर दौर से गुजरा उससे कुछ चिन तक पुनर जागरन कहते हैं तो कुछ पुनर उत्थान कुछ अन्य इसे नव जागरन भी कहते हैं यह सभी शब्द इतिहास के प्रतिविशेश तरिष्टिकौन को प्रकट करते हैं अच्छा यह बली यह अभी तो अभी भी चलती है क्या कुछ हिस्सों में अभी भी होती हो गया नव जागरन कारते हैं नई तरीके से जागना मतलब इसमें नेहित है कि पहले भी हम जगे हुए थे यह इंपॉर्टन कथन है पहले भी हम जगे हुए थे मगर अब जागने का दृष्टिकौन जो है बदलना होगा यह व्याख्या मदेकाल के इतिहास को इसलाम वहिंदूत्व की टकरहाट नहीं मानती और नहीं उसे अं नर्बली मतलब होती थी तो पता है मुझे बट ये अभी भी होती है सुनाइए जी अचा अंग्रेज उन्हें बंद ज़र दिया इंडिया में इंडिया में आ करके कि यहां पे कैसी कैसी फ्रथाएं है इस बहुत परिशान नवजागरण एक विशेश प्रकार के संक्रमन का दौर है जिसमें कोई समाज किसी अन्य संस्क्रिति से टकरा कर नई द्रिश्टिकोंड से जीने का प्रयास करता है जिन देशन के पास गौरम में अतीत है उनमें अतीत की स्मृतियां भी नवजागरण का महत्पुन हिस्सा बनाती है शेश समाजों में अन्य संस्क्रितियों से परिचित होना और उनकी तुलना में अपना मुल्यांखन करना नवजागरण का कारण बनता है चुतालिस डिग्री टेम्पुरेचर सहन नहीं होता और बीवी सब को अच्छा अग्रेस क्याने से दलित कब थान हुआ कौन आए थे लटूले ने अपनी बड़ी बीटी के बली दे दो अच्छा वो नहीं तो आप भी बली दाहर हो जाती है हमारी क्लास में भी नहीं आती आज है ला अच्छा आप तो शुक्र है कि अब नहीं होता है किस के लिए बार प्रे लेड़ों आइसस चे आप ओके जिन देशों के बास गौरम में अधीत हैं उनमें अधीत की स्मृतिया भी नाप जागरण का महत्कुन हिस्ता बनाती है और शेष समाचों व्याने संस्कृतियों से परिचित होना और उसकी उनकी तुलना में अपना मुल्यांतिन करना नवजागरण का कारण बनता है कि नवजागरण दो जाती संस्कृतियों की टक्राहट सिर्फपन रचनात्मा तोर्शा है तो दो जाती संस्कृतियों आपस में टक्रा रही है ब्रेचों के लिए मतलब मुझे नहीं आ रहा समय सुम क्या कह रहा हूं जो ऐत्यों वह क्यों आया थै वहीं उनको अधिकार मिला था तो आना ही था अगर तुमें कोई ऐसा अधिकार मил जाए किसी देश को तुमने गुलाम दनाना हो तुम पास उसका अधिकार हो तो तुमें नहीं जाओगे वहाँ हम्यों च्वाली बातें करते हो तुम्हें किसी देश का अधिकार मिले तो तुम नहीं जाओगे तुम वहाँ अपने घर पे बेटे रहोगे अग्रेज आई है तो अंग्रेजों के आने से इंडिया जो है डिवल्प हुआ है आप देखना जिन देशों में अंग्रेज नहीं गए है न वो देश अभी भी पिछडे हुए है पता है आपको बना लिया दिख रहे हैं हाल इस सुर्जर के प्रभाव स्वरूप दोनों संस्कृतियां एक दूसरी की अच्छाईयों को ग्रहन करना जाती है और अपनी बुराईयों को छोड़ना जाती है यही संपूर्ण संस्कृतिक प्रक्रिया समाज के इतिहास में नवजागरन कहला कि अठयक हम इस अंहीं करते हैं अपना धिमाग हम नहीं लगाते हैं हम अपना खी sich को सकता है हम सोचते हैं कि जुच Bringing आए बात ही शुरू से वही सही है तो अपना दिमाग नहीं लगाते हैं हम itt युच अरे हम जो कि रहनों कि भी रह बात में शुरू संहीं है हमत्तिक आड यह कि अंग्रेजी एक भाषा है और भाषा जो है आपको पता है कि अभिवेक्ती का सदन है माध्यम है हैना तो भाषा के हिसाब से अथना फ़्रप्रप निपड़ना चीया मेरे हिस सुंघ्या आपको यह तो भाषा जो है वो अपने विचारों कि अभिवेत्टी का इक साधन है तो भाशा और कि हम यह कि कहने लग जाएं भाशा भाशा है वो चाहें अंग्रीजी हो चाहें हिंदी हो भाशा के वीडियो क्लियर नहीं दिखरी तो कौन कर रहा है भारत की बुराई तो नहीं तम लड़ने क्यों आते हो क्लास में मुझे यह बताओ तुम लड़ने पर क्यों उतारू रहते हो यह बता ओ एक्जाम आगे इसलिए सोच रहे हो कि फोड़ा लड़ लेते हैं हाँ लोगों को आझ लढ़ने पर ध्यान है कMc Vitamin वीडियो क्लियर है अब बताओ वीडियो सही है इसलिए रुकी हुई हूई हूई इसी ने कहा वीडियो क्लियर नहीं है अच्छा अब बढ़ाएए ठीक है जी जैसे आप बोलेंगे हम आपके बोलने के अनुसार चल देंगे वीडियो बताओ क्लियर है ना तो लड़ने के ऊपर ध्यान देने से अच्छा है कि आप पढ़ाई में ध्यान दे तो अच्छा है आपके फ्यूचर के लिए ठीक है ये बहस बाजी एक दूसरे से लड़ना और कई तो मुझसे लड़ने लग जाते हैं मुझे समझ नहीं आता है कि ये दिक्कत क्या है तुम लोगों को फिर क्याते हैं मैं गुसा करते हैं कि ये तुम इतना भी नहीं होता कि हमारे सामने टीचर है टीचर की को रिस्पेक्ट होती है बत्तमीजों की तरह मतलब कुछ भी बोलते हो भारती इतिहास में इस तरह के दो जागरण सरवादिक महत्पुण है पहला जागरण जो मध्यकान में हुआ था जब भारत में इसलाम का आगमन हुआ तब इसलामी संस्कृती संस्कृती संता मुलक किंतु कट्टर धार्मिक विचारों पर आधारी थी जबकि भारती संस्क संस्कृति धार्मिक लचिले पन किंदू विश्मता मुलक समाजिक सनरशना पर आधारे थी इन दोनों के तक्राहट से भक्तिक आलीन जागरण का उदे और समाजिक संस्क्रिति उत्पन हुई संस्क्रितियां पहले तक्राती हैं पर क्या हो जाती है अलग-अलग हो जाती है औ क्लास तुमारा स्टार्ट करूँ जादा दिक्कत है तो जल्दी जल्दी बताओ फिर मरा टाइम बेस करा हूँ तो मुझे मैंग मिनट में आरे हैं दुपर स्टार्ट करूँ क्लास टुमारा स्टार्य करूँ झाल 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 तुघ और विधिन ही बटि और श्रिंगार की परमपरा के प्रवरतक मनथ है मननत माने जाते हैं मननत है किरति लाता और किरति पताका में उनका वीर कवी का रूप है पदावली मैं रूप है और वो विचाय पी रही है रूप थोड़ी देर शेफ सर्वस्वसार में भक्तिकाल में जूबते हो दिखाई पढ़ते हैं इस प्रकार भाव और भाशा की द्रिश्टिस उनकी रचनाओं को तीन भागों में भाजित किया जा सकता है भाशा की आदार पर इनकी रचनाओं को तीन भागों में बाटा जा सकता है संस्कृत आभट और मैथिली मैथिली को विद्यपती ने मुख्य कावे भशा बना दिया आधनिक जैदेव की तरह विद्यपती ने भक्ति और श्रिंगार की भेदक रेखा को मिटा दिया था उन्हें मैथिल कवी और अभिनव जैदेव विद्यपती को कौन-कौन से उपाध है समवत 1407 विक्रमी में जैद में विद्यपती को एक शिक्षित विद्या नुरागी और पांडित्य संपन परिवार मिला उनकी जैद को लेकर अनेक मत्पीद हैं फिर विह MICHAEL SHALI की अधार परेने द्रभंगा की विस्पी गाऊं में जर्मा मैतली भाषी का भी माना जाता है विस्पी गाऊं में लेधिला द्रभंगाव विद्यपती ने एक सुखद ग्रिहस्त जीवन वैधीत किया, उनके तीन पुत्र तेन थे वाजस्पती ठाकुर, हर्पती ठाकुर और नर्पती ठाकुर, तथा एक पुत्री थीन की दुल्ला, अरे वो चाई मैंसे दूध होता है बस उसको नाम मातर चाई दी जाती क्योंकि ऐसे दूध पिती नहीं है इसलिए तो उसका बेब को बनाके उसको देते हैं चाई के नाम पे दोध पिलाते हैं विद्यपती को अनीक राजाओं का दरबारी कभी बनने का सौभागे प्राप्त हुआ उनके आश्यदाता राजाओं में किर्ति सिंग, देव सिंग, शिव सिंग, भाव सिंग, हरे सिंग, आदी प्रमुख है हाँ मेरे पास भी है अपनी कावे प्रतिवा के बल पर उरो रहते दिक सम्मान प्राप्त किया था वे अभी नव जैदी कभी रंचन, कभी शेख, राज पंडित, आदिव पादियो सेवीन को समानित किया गया अधिकान श्वित्वानों का मत है कि सन 1450 में उनका दिहान्त हो गया था विद्यवतिक प्रभाव शाली कभी एवं कई भाषाओं के ग्याता थे उन्हें संस्कृत अभट और मैथली भाषाओं का अच्छा ग्यान था उन्होंने अपने आश्रेदाताओं की इच्छा के अनुसार संस्कृत में ही जादा तरे इन्होंने रचनाओं लिखी है इनकी प्रमुक रचनाई इस प्रकार है संस्कृत रचनाई है इनकी पहले संस्कृत में देखेंगे मोटीवेशन हेल्थ कोचिंग सेंटर बढ़िया भू परिक्रमा इसमें बल्राम के शापित जीवन की गाथाओं का वर्णन किया गया है ज्यान देंगे इसका विशें उसके बाद है पुरुष परिक्षा नीति उपदेश आदी देने के लिए इस गरंथ की रचना की गई है लिखनावली अल्प शिक्षित विक्षित उनको पत्र लिखन की कला से परिचित कराने के लिए जो कम पड़े लेके लोग थे उनको पत्र लिखन की कला से परिचित कराने के लिए इस गरंथ की रचना की गई थे और शेफ सर्विस्विसार शेफुत प्दोने के कारण इस गरंथ में कबी ने शेफ संप्रदाय के सिध्धात मत दर्शन आदी का वर्णन किया है विभाद सार इसमें पैतरिक संपत्ति के विभाजन के नियमों पर प्रकाश डाला गया है गंगा वाक्यावली इसमें पवित्र नदी गंगा के पूजन की विधियों वह महादपुक स्पष्ट किया गया है दान वाक्यावली इसमें दान देने की महिमा गया है दान देने की महिमा वो उसके फल पर प्रकाश डाला गया है, दुर्गा भत्ती तरंगिनी, इसमें देवी दुर्गा की उपासना है, अर्चना है और उसकी विधियों के महत्मे को स्पष्ट किया गया है, गया पत्तलक इनकी एक रचना है, स्ट्रंथ में श्राद पिंडदान आदी की महत्मे को स्पष्ट किया गया है, वर्ष कृते इसमें वर्ष भर किये जाने वाले शुब कृत्तियों वा उनके सुख़दबरी नामों पर प्रकाश डाला गया है, वर्ष कृत्ते में, ऐसे तो इनकी नामों से आपको बता चल जाएंगी, इनके जो, क्या है, फर्फ कर्थ की हैं कि धच्य km कभी ने अपने बाल सकहा वो अश्रदाथ राज शिर्फ सिंग की विर्त का वर्णन है और किर्ती पता का में किस का वर्णन है अपने आश्रदाता राजा शिव सिंग की गुणों का इसमें वर्णन किया गया है उसके बाद मैथले भार्शा की रचना ही देखते हैं हाँ नाम से पता चल रहा है आवाज दा रही है मेरी कि अवाज आ रही है कि अजया है कि विद्यपती ने मैथली भाषा में केवल एक इग्रण्थ की रचना किया जिसे विद्यपती की पदावली की नाम से अभी ही किया जाता है कौन सी भाषा में है मैथली में मैथली में केवल एक ही ग्रण्थ की रचना है इस रचना में कमी ने लगबग एक हजार मुक्तक गीतों की रचना की है जो आज भी बिहार और मुद्दर प्रदेश के जन्वदों में गाय जाते हैं उनकी कीरती का मुख्याधार ये गीत ही ह इसके अधरिक उन्होंने संस्कृत मैथली मिश्रत गोरक्ष विजयनाटा की भी रचना की है तो ये मैथली और संस्कृत दोनों में मिश्रत भाषा में है गोरक्ष विजयनाटा के इनका ठीक है तो इसको भी देख ले ना कौन सी भाषा मन्यत की ये मेरे को रिपीट करती ह क्लब जो जो कोई बोलता है उसे को रिपीट करती है खुशिश करती है बोलने की विद्धापती ने जैदेव के गीत गोविंद से प्रेड़ना लेते हुए राधा कृष्ण विश्यर कविता लिखने शुरू की लेकिन उन्होंने प्रचलेद भक्ति कविता के शकल बबनाव बदल कर रख दी उन्होंने मौलिक प्रतिवा का प्रदर्शिन करते हुए भक्ति में श्रिंगार का गालमेल कर दिया और भक्ति कविता तथा श्रिंगार कविता की नई शेलिव को सूत्रपाद किया उनकी के लगता राजा किर्थी सिंग की विरता और युद्ध संबंदी वो रिपीट करते हैं भारती भार्शाओं के अतरिक तीह रचना अंग्रेजी में ही अनुदित हुई है उनकी एक खंडित रचना केर्थी पता का ये खंडित रचना केर्थी पता का मिराजा शिव सिंग की कीर्थी का वर्णन है विद्यपती ने पदावली और गोरक्ष व इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट हूँ तो पॉर्टेंट हूँ तो नहीं तो हम आगे चलते हैं निराना जी नि विद्यपति की रचनाओं को क्या कहा है विद्यपति की रचनाओं को निराना जी ने क्या कहा है जल्दी बताओ जल्दी गीत फरुष्ट आपको पढ़ाई हुई है मैंने विद्यपति के पदों को निराना जी ने क्या कहा है जल्दी जल्दी और शुक्ले इनके बारे में क्या कहते है विद्यपति के बारे में यह श्रिंगारी है या भक्त कभी है अब करने जल्दी क्षेसे आपको बताने निर्ाला क्या क्या कह रहे है और शुक्ले क्या कह रहे शुक्ल की पंक्ती भी बताएं साथ में शुक्ल की पंक्ती साथ में बताएं शुक्ल की पंक्ती पूछी चाती हैं आपको इंपोर्टन है नागिन की लहर और शुक्ल की जवाब आपके बिल्कुल सही आ रहे हैं पंक्तिय बिताएं शुक्री की क्या कहते हैं इनके बारे में विल्कमान फास्ट कबीर के बारे में तब तक हम मैं शुरू करती हूं जब तक आप बता रहे हैं ठीक है भारती धर्म साथना के इतिहास में कबीर महान विचार के अंप्रतिभाशाली महा कभी है इनका जन्म जो है 1398 से में हुआ था कबीर सिकंदर लोधी के समकारें थे कबीर के जन्म उचकुल के विद्वा के गल्ब से हुआ था जिसने लोग अपवाद के भैसे ने लहरतारा नामा कालाब के किनारे छोड़ दिया था कोई भी पंक्ति बता दो कबीर की विद्यपति के लिए शुक्त लेगे कोहीं बहुत सारी पंक्तियों है लेकिन समय आद आए तो आपको बताना है कं से मुझे लगेगा कि कुछ तो आपने बताया भागेविश नीरू नामक जुलाहा अपनी पत्नी नीमा के साथ वहां से गुज़र रहा था जो इन्हें उठा कर घर ले गया एवम इनका पालन पोशन किया वी गुरू रामानंद के शिश्य थे इनकी दो संताने थे इनकी पत्नी का नाम लोई और पुत्र का नाब पुत्रव पुत्री का नाम क्या था कमाल और कमाली था इनका प्रारमिक जीवन काशी वर अंत्यम जीवन मघर में वीता था निरक्षर होने पर होने के पश्याद में कभीर बड़े-बड़े दार्शने को विद्वानों के कथन को कागज की लेखी कहकर ठुकरा दे देते हैं कि यह मनें आपको बताया हुआ है ना मैं कहता खियन की देखी तु कहता कागज की लेखी ठीक है इसके उपर कॉंसेप्ट कॉस्चन पूछा गया था श्रीला मेरी गड़ यही मैं सुनना चाह रही थी अध्यात्मिक रंग के चश्में आजकल बहुत सस्ते हो गए हैं श्री कि ताको दोनों को वेरी गड़ तारकिक तक एक शेत्र में अतिंत शुष्क रिदे ही देक्ष्ण प्रतीत होने वाले कबीर भक्ति की भावधारा में वहते समय सबसे आगे दिखाई देते हैं निरक्षरता को कबीर में स्वयम स्विकार किया जैसे मस्य कागज शुयों नही ही नहीं हाथ बता रही है कि स्याही कागज मैंने छुआ नहीं है और कलम भी मैंने प्रच नहीं की अनपढ़ है कबीर दास जी के जन की भांती ही उनके निधन काल पर भी विद्वानों में परियाप्त मत्भीद है कबीर पंथियों के अनुसार उनका समवत जो है 1575 में निधन हुआ था डॉक्टर पितांबर दर्थ बर्थवार ने समवत 1505 में डॉक्टर मादब साथ गुप्ट ने समवत 1679 में कबीर दास जी का निर्वान्स विकार किया है पर अंतुन सभी मतों में ठीक है 1575 रुचित माना और तार्किक प्रतीत होता है कबीर दास जी स्वें तर्शिक्षत नहीं थे आता उन्होंने अपने हाथों से किसी भी कृतिक रशना नहीं की है राया उनकी शिश्य उनकी वानियों सांख्यों को लिपीबद करते थे अता कबीर दास शी की प्रमानिक रचनाओं के संभन में विद्वान में मतभीद हैं डॉक्टर एचेच विलसन ने उनकी प्रमानिक रचनाओं के संख्या आठ बानी है पादरी वेस्ट कांट ने उनकी गरंथों की संख्या ब्यासी मानी है डॉक्टर राम कुमार वर्माने उनकी रचनाओं के संख्या पचासी मानी है नो परन्त यहां पर यह अविश्य स्रिकार करना होगा कि प्राय सभी विद् साखी सबद और रमैनी को रमैनी में ठीक है किसको बीजग को बीजग की ही पार्ट से ही है साखी सबद रमैनी को याद रखना है जैसा कि पहले कहा जा चुका है कि कबेजदास ची ने सॉयम अपने हाथों से किसी ग्रंथ की रशना नहीं की है इसलिए उनकी रशनाओं में बहुत से प्रक्षप तैंश मिलते हैं कबीर की रशनाओं का संकलन बीजग में है इनके संकलन करता कौन है धरमदास है बीजग के तीन भागे साखी सबद रमैनी कबीर के पदों पर ग्रंथ एवम उनके संकलन करता देखते हैं तो वे अपने राम के स्वरूप के बारे में कहते हैं ना दस्रत घरी उतारी आवा ना लंका का राव सतावा नहीं दश्रत के घर में अपतालिया और नहीं लंका कि राम ने इनको सदाया है जो इनके राम है इसी प्रकार में निर्गुन ब्रहमा के अपास में बार बार आवाहन करते हैं निर्गुन राम जब हो रे भाई आविगत की गती लखी न जाएं ठीक है तो अब हमारा समय भी हो गया है माम विद्यपती ने कुछ ज्यादा रोमेंटिक वरणन है क्या इसलिए नागिर की लहर कहते हैं हां ऐसा ही है रोमेंटिक कहें या कुछ हश्लेल भी है बीच में तो इसलिए इसलिए उनको कहते हैं श्रिंगारी का भी है इसलिए वो कहते हैं कि कुछ लोग मतलब अध्यात्मिक रंके चश्में आजकल बहुत सस्ते हो गया है तो कुछ लोग विद्यपती के पदों को क्या कहते हैं कि वो क्या है आत्मिक है अध्यात्मिक है लेकिन जो उनकी प्रिश्णा यहनोंने की है ठीक है उत्तरा फालगुनी का दीछे का क्या पीडियेफ क्या चाहिए निबंद अच्छा मैंने दिया नहीं है पहले इसका पीडियेफ आपको पूरा चाहिए यह पूरा नहीं बंद पढ़ना है पूरा नहीं मिला अच्छा चला मैं दें दूंगी मझे त्यान रहना चाहिए बस याद मुझे पूल जाता है थोड़ा याद रहेगा तुम्हें आज हम यूनिट सिक्स पढ़ने वाले हैं यूनिट सिक्स बोले तो उपनियास है ना तो आपके सिलिबस में जो उपनियास है हम उनको देखते चलेंगे साथ में सुरेकान्थ मनीशा सुरुची दिनेश चलो वांकी बच्चे आते रहेंगे हम स्टार्ट करते हैं आपके पार्टिक्रा में जो उपनियास है यहां पर उसके सुरुची दी हुई है ठीक है हम आपके आपको बताई है हमने सब पढ़ लिया है यह अभी आपको आपके लिए ब सबसे पहले है इसके मुख्य तत्य देखेंगे हम लेखक है इसके पंडित गौरीदत शर्मा प्रकाशन हुआ इसका 1870 में तब हुआ 1870 में यह उपनियास चोटे आकार का है तथा इसकी मुख्य प्रती नेशनल लाइबरेरी क्लकत्ता में सुरक्षित है देवराने जिठानी की कहानी डॉक्टर गोपाल राय तथा डॉक्टर पुष्पलाल सिंग ने हिंदी का प्रतम उपनियास माना है इसको देवराने जिठानी की कहानी को गुपाल राय ने डाक्टर पुश्पुलाल का जादा पूछा नहीं जाता है, गुपाल राय ने इसको हिंदी का फ्रथम उपनियास माना है, ध्यान देगे, यह उपनियास स्त्री केंडृत है, जिसमें स्त्री की शिक्ष़त अथा उनकी विभावर की विशे में रिखांकित किया गया है आगे है उपन्यास में बलिया समाज का चितरन प्रमुख है मेरट तथा दिल्ली के आसपास की कता है उपन्यास को दो भागों में विभाजित किया गया है उपन्यास में ततकालिन समाजिक बुराईयों पर कठोर प्रहार किया गया है दो भागों में है मेरट और इसपाइस्तिक है, बलिया समाज का चितरन प्रस्तुथ है, सारे पॉइंट से इंप्沌टन एं उपनियास्ता्र में उपनिय। मितलब उस स्मय जो समाजिक बुराइया थी उसकी बात यहां पे की गई है, सुपनियास्त में कठूर प्रहार किया गया है, किस-किस पर विद्वा विवाह पर विवाह में फिजूल खर्ची जो दिखावा लोग करते हैं जादा स्त्रियों की आभुशन प्रियता पर और बंटवारे के बारे में इसमें बताया गया है स्त्री शिक्षा आधी की जलक यहां दिखाई पड़ती है इस उपनियास में ठीक अब आते हैं पात्रों पर पात्रे इसके कौन-कौन से हैं लाला सर्विस उकलाल जो परिवार के मुख्या है परिवार के मुख्या मेरट की मंडी में इनकी पर्चौन की दुकान है किस चीज़ की पर्चौन लाला सर्व सुखलाल स्वभाव से मेहनती है दौलत राम इसके जो दूसरे पात्रे हैं लाला सर्व सुखलाल के बड़े बेटे हैं पिता के बिद्धा वस्ता में दुगान का कारेभार यही संभालते हैं चोटे लाल जो है वो सर्व सुखलाल के छोटे बेटे हैं मदर से अंग्रेजी की पढ़ाई करते हैं और पढ़े लिखे होने के कारण रेलवे भागवे नौकरी प्राप्त कर लेते हैं पारवती जो है वो सर्वसुखलाल की बड़ी बेटी है, सुखदेई जो है वो सर्वसुखलाल की छोटी बेटी है, ग्यानो जो है वो दौलत राम के पतनी है घ्यान दे और घर की बड़ी बहु कौन है ग्यानो जिससे जिठानी से संभोजित किया जाता है ग्यानो जो है वो चोटी बहु से निरंतर जगड़ा भी करती है और घर का बटवारा करवा देती है छोटी बहु जो है वो देवरानी है सुपन्यास में चोटे लाल की पत्णी है आनंदी आनंदी को वो कहते हैं चोटी बहु वह पड़ी लिखी है और परिवार की जिम्मेदारी बहुत शिवद्या सुखदेई का पोत्र है ज्यान चंद जो है वो सुखदेई का भांजा है वंशिदर कबाड़ी वंशिदर कबाड़ी के यहां सुखदेई का विवाह किया चाता है डूंगर ज्यानों जिठानी के पिता है डूंगर ज्यानों के पिता है ठीक है जो जिठानी है स सुपन्यास में तैसिल दार कौन है अनंगी के पिता अन्या पात्र इसमें राम प्रसाद गंगा राम भगवान देई दिल्ला पांडे मिस्रानी मुशी पिकत नारायन फर सहाई कावली लाल दें दयाल किर्पी जला मल लाला बुकाली दास भी है इसमें लेखक का परिछे नागरी परचारेनी सभा कि स्थापना की इसी कारण नागरी विपी परिशक की शुरुवात की उनका उपन्यास देवरानी जठानी की कहानी हिंदी उपन्यास सहीते में एक बड़ी हिस्तकारात्मक रिती माने चाती है इनका निधन 1906 में हुआ था नमस्ते भूमिका देख ने इस उपन्यास की भूमिका में कहा है ये भी देख लेना ठीक है आगे है स्थियों को पढ़ने लिखने के लिए जितनी पुस्तकें लिखी गई सब अपने अपने धंग और रीती से अच्छी है परन तो मैंने इस उपन्यास को नए धंग नए रंग धंग से लिखा है स्भान केरे बंडित गारीदत कहां पर कह रहे हैं इस उत्नास की भूमिका में संस्क्रित के बहुत शब्ध और पुस्तकी जैसे इसने नहीं लिखे कि कोई चित से पढ़ता है और ना सुनता है पंडित गारीदत ये भी भूमिका में कह रहे हैं पंडित गौरिदत ने अपने उपन्यास में ततकालीन बनिया समाज में जन्म मरण विवाह आदी में क्या क्या कार्य रहा है यह दिखाने का पूर्ण प्रयास किया गया है बनिया समाज का वरणान इसमें ठीक है शिक्षित और अशिक्षित स्त्रियों में क्या अंतरह यह बताया गया है बालकों का पालन पोशन किस प्रकार होता है तथा उनका पोशन किस आदर्श परक परिस्थिती में होना चाहिए स्त्रियों का समय किस कारे में व्यतीत होता है यह भी इसमें बताया गया है शिक्षित स स्री जब किसी कारे को करती है दथा और शिक्षत स्री के उसी समाने कारे को करने में क्या-क्या बाद स्कपूर्ण विश्लेशन उपन्यास की घटनाओं में देखने को मिलता है पंडित गौरिदत उपन्यास की भूमिका में एक छोटी कविताभी लिखते हैं क्या कहते हैं दया उनकी मुझ पर अधिक वित से जो मेरी कहानी पढ़े चित से रही भूल मुझ से जो इसमें कहीं ब इस उपन्यास का उदेश्य समाज की कुरितियों को सामने लाकर उसका विरोध करना है और आदर्श परिवार एवम समाज की रचना का संदेश देना है ये उपन्यास सव उदेश्य लिखा गया तथा पंडित गौरिदत प्रारंभ में ही इसके उदेश्य को सपष्ट करते ह है कि क्यों लिखा गया है तीक है सारांश हम नहीं देखेंगे कि आपको पता ही है इसका हमने पढ़ा हुआ है पहले है आपको पता ही देवरान जी ठानी के बारे में इसमें कहा गया है और इसमें कुछ यह प्रमुख अथन है जो इंपोर्टन चीज़े थी हमने देख देखते हैं मुख्य दथ्या लेखा के इसके लाला श्री निवास तासक इसके परिक्षा गुरु उपनियास के प्रकाशन हुआ इसका पच्चेस नमबर 1882 इंपॉर्टन ही दियान रखें मोतिलाल मंत्री ज्यान धरम पर भाग करा यह प्रकाशित किया गया है इसकी हमें ज उपनियास का परिक्षा गुरु का उदेश नेती परक और उपदेश परक है एक मित्र द्वारा दूसरे मित्र की गलत संगत में पढ़ने पर सुधार की आदर्श परक कथा है यह पढ़ने पर जब एक मित्र क्या करता है गलत संगती में पढ़ जाता है तो दूसरा मित्र से क्या करता है सुधारता है तो आदश्पर कहानी इसमें परिक्षा गुरु को हिंदी के प्रथम मौलिक उपनियास का श्रे दिया जाता है मौलिक उपनियास जो हमने पीछे देखा था उसको कहा गया है गोबाल रायने उसको कहा है हिंदी का पहला उपनियास ठीक है इसके पूछे गए हैं इसमें पद्दे ब्रज तथा गद्दे हिंदी खड़ी भोली में लिखने का प्रयास किया गया है दिल्ली के लोगों के साधरन बोल्चाल की भाषा संस्क्रित फार्सी अर्भी इंग्रेजी के शब्दों को सहेच का सहेच प्रयोग है इसमें उपनियास में जग़ जग़ा इंग्लैंड और युनान के इतिहास से दरिश्टांत दिए गए हैं संस्कृत हिंदी फार्सी भाषा के ग्रंतों के भीर सारे उधरन भी प्रजभाषा में काव्य अनुवाद के रूप में दिये गए हैं इस उपन्यास के प्रश्णा में महाभारत संस्कृत बुलिस्ता वग्यार फार्सी स्पेक्टेटर लॉर्ड वेकन गोल्ड स्मिथ विलियम कूपर के लेखों से सहायता ले गई है पात्रिस में अब देखेंगे हम कौन-कौन से हैं पात्रिस के लाला मदन मोहन लाल स्वारी लाला मदन मोहन ये दिल्ली के रहने वाले कारोबारियम साहुकार है लाला मदन मोहन कथानक के केंद्र बिंदु है यहां मद्यवर्गे सोच से ग्रसित हैं परिश्वी सभेता से इन्हीं विशिष्ट लगाव है तथा बाहर की वस्तों से इनका प्रेम गहरा है इसी कारण से यह गलत संगत में पढ़ते हैं कहानी इन्ही के आसपास घूंती है किसके लाला मदनमहन के अब है लाला ब्रज किश लाला ब्रज किशूर मदनमहन के सच्चे मित्र हैं पेशे से क्या है वकील है ध्यान देंगे वकील है और विप्रीत परिस्थितियों में भी अपने मित्र का साथ नहीं छोड़ते हैं इनके कारण ही लाला मदनमहन संक्टों से बाहर निकल पाते हैं मिस्टर ब्राइट दुकानदार चुनिलाल शंभुदयाल बाकी जो इसके पात्र है बैजनाथ अन्य पात्र बाबु बैजनाथ पंडित पुरुशोतम दास हकीम अहमद हुसैन हर किशोर निहाल चंद लाला जग जीवन दास नवल और जुगल ये ब्रज किशोर के भाई है लेकक परिचे लाला श्री निवास्तास का जनम जो है 1850 में मतुरा उत्तर प्रदेश में हुआ था हिंदी उर्दू संस्क्रिट फार्स इंग्रेजी आधि भाष्राओं पर समान अधिकार रखने वाले लाला श्री निवास्तास को दिल्ली में आधु निकत था मौलिक धंक प्रथम उपनियास्त लिखने का गौरप्राप्त है लाला श्री निवास्तास भारदेंदु यूग के चर्चित लेककों में से एक हैं उपनियास के तरिक तनाटकों के एक शित्र में भी इनोंने सराहनी अकारे किया है और इनकी मृत्ति हुए ठरसो सताजसी में इसकी प्र प्रकरण हैं आपको पता है ठीक है 41 प्रकरण और 41 प्रकरणों के नाम कौन कांसे हैं सौदागर की दुकान अकाल में अधिक मास संगती का फल मिल मिलाप विश्या सक्त भले बुरे की पहचान साब्धानी सब में हां सभासद प्रबंध प्रबंध मतलब इंतसाम और सज्ज यहार प्रिय अथवा पिय सुरा मतलब शराव सवतंत्रता और स्वेच्चाचार शमा स्वतंत्रता फृतग्यता पती व्रता संशे प्रमानिकता हाथ से पैदा करने वाले सहसी पुरुष दिवाला लोक्चर्चा यानि कि अफवा पुट का काला मूं पूट हो गया पूट क काला हूँ बातचीत निराश्य यानि कि ना उमीदी तो जितने भी इसमें प्रक्रण दिये हुए हैं वो सब आपको पता होने चाहिए हो सकता है आपको पूछ लेकि इनमें से कौन सा प्रक्रण परिक्षा गुरू का नहीं है या फिर आपको A, B, C, D ऐसे option दे दें और हर एक option में चार-चार कॉमे कॉमा करके चार-चार option लिखे हूँ और कहा जाए आपको कि इसमें सही option कौन सा है परिक्षा गुरू के प्रक्रणों को ले करके ठीक है इस तरह से भी सवाल आपसे पूछा जा सकता है ध्यान देंगे चलाक की चूप पीस का जो next प्रक्रण है अदाल मिश्र परिक्षा, हीन प्रता, स्तुदिनिंदा का भीत, धूखी की पट्टी और विपत में ध्यार्या, सच्ची प्रीती, प्रीत भय, सुधारने की रीती और सुख की परम अवधी परिक्षा गुरू की भूमी का देख लेते हैं जो कि इंपोर्टन है भारते इंदु परिक्षा गुरू की भूमी का में विलिखते हैं अब तक नागरी और उर्दू भाषा में अनेक तरह की अच्छे-च्छे पुस्तक के तैयार हो चुकी है परन्तु मेरे जान से इस रीती से कोई नहीं लिखे गई मतलब मेरे जानकारी में इसलिए अपनी भाषा में यह नई चाल के बुस्तक होगी परन्तु नई चाल होने से ही क्यों चीज अच्छी नहीं हो सकती बल्कि साधरन रिती से तो नई चाल में तरह तरह की बूल होने की संभावना रहती है कौन कह रहे हैं लाला श्री निवास प्रिक्षा गुरु की भूमिका में यहाँ उपन्यास वास्तों में नई चाल तथा नई रिती से लिखा गया है यहाँ है कि नई चाल की चीज देखने को सबका जी लग जाता है बहुत पुरानी रिती के मन में समाय रहने और नई रिती को मन लगाकर समझने और थोड़ी म पहनत होने से पहले पढ़ने वालों का जी कुछ उलजने लगता है ऐसा भी कौन कहह रहे हैं लादा श्री निवास्तास कहां पर प्रिक्षा गुरु की भूमिका में गुट मॉनिंग श्रीला स्वारी गुल इवनिंग लेखक पुस्तक का आरंब स्वादागर की दुकान से करते हैं कहां से होता है इसका आरंब स्वादागर की दुकान से यह उपन्यास्थ उस समय लिखे जाने वाले उपन्यासों से शिल्प की दृष्टी से भी भिन है कथा कथर लिखी जाने वाली राजा-राने के कहानियां जहां कथा इस एक सिरे से दूसरे सिरे तक जाती है उससे इसका शिल्प भिन्ह है उपन्यास एक मूल सिरे से आरंब नहीं होता लेखक पाशाते उपन्यासों की शैली के अधार पर बीच से कथा शुरू करता है अच्छा मतलब आपके कहने का मतलब यह है कि मैं अभी जागी हूं किया आप अभी जागी है अंकिता दवाई लेलो अप पाटकों का कारे है कि कता को आरंग सेनुभव करें तथा धीरी धीरे सामचे कि घटना से कूर जो लेखक द्वारा नहीं लिखा गया वहां क्या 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 घटित हुआ होगा मतलब इस तरह से समझना है कि जो नहीं लिखा गया है हो सकता है कि इमेजिन करना है कि इसे विले क्या हो सकता है और क्या क्या घटित हुआ होगा लेख किया दूर द्रिश्टी पास्चाते उपन्यासुप की ही छाया पर प्रतीत होती है लाला मदन मुहन एक अगरीजी सौदागर की दुकान में सबाब देख रहे हैं लाला प्रजकिशुर मु कौन है उनका आपस में संबंध क्या है यहां वे किस लिए एकठा हुए है यह बात पहले से कुछ भी नहीं दिखाए गए पढ़ने वाले धहरे से इस पुस्तक को पढ़ लेंगे तो उन्हें आदी से अंत तक सब मेल मिल जाएगा इस पुस्तक में संस्कृत फार्सी अंग दिनाई से पूरा तर्जुमा करने के बदले कहीं कहीं भावार्थ ले दिया है लाला श्रीनी वास्तास कह रही है पपड़े साराइश नहीं देखेंगे हम इसका क्योंकि आपको पता ही है इसकी स्टूरी क्या है इसमें बताया गया है कि परिक्षा ही गुरु है जब तक इंसान परिक्षा नहीं देता परिक्षा में नहीं बैठता तब तक उसको कुछ समझ नहीं आता है ना जब समझ आता है लेकिन इतने अच्छे से नहीं समझ में आता अंकिता कितना हो गया देवरानी जिठाने की कहानी पढ़ा है इससे पहले और अभी यह बला पढ़ रहे हैं और आपने तो कपका नमस्ते कर दिया था तो तो फिर सो गई थी क्या हूं इसके कुछ प्रमुख कथन है दूचर कथन बढ़ लेते हैं आपके आप खुछ से देख लेशेगा बलर हो रही है के वीडियो यह मुझे ही बलर दिख रही है इंगर बता दें हां और उससे पहले तो देवरान के ठाने के कहानी ही पढ़ रहे था है हो गई बलर आप ठीक है ना अब ही तो कुछ ठीक दिख रहा है मुझको पीपीटी क्लियर है मुझे तो छोड़ो अभी तो ठीक है अब क्लियर दिख रहा है मुझे आब आप बताईए चले चतर मरिशु के जितने खर्च में अच्छे प्रतिश्टा अत्वा धन मिल सकता है मुर्प को से अधिक खर्चने पर भी कुछ नहीं मिलता ना मुनासिब काम करके कोई नुकसान से नहीं बस सकता धनी दरिद्री सकल जन है जक्के अधिन चहत धनी विशस कच्छतास ते अतिदीन तो यह आपको पढ़ लेना है गोदान को देखते हैं हम गोदान उपन्यास चो है वो मुन्शी प्रेंचंद ची द्वारा लिखा गया है और प्रकाशिन वर्ष रहा इसका 1936 लेखक परिशे देखते हैं प्रेंचंद का मूल नाम था धन्वत राएं जन्वा था 31 जुलाई 1880 को वाराणासी के नस्दिक लम्ही गाव में पिता का नाम था अजाय प्राएं और वे डाख खाने के मामली डाख खाने में मामली नौकरी करते थे वे जब सिर्फ 8 साल के थे तब मां का निधन हो गया था पिता ने दूसरा विवाह कर लिया लेकिन में मा के प्यार और वाक्सलिर से महरूं रहे प्रीम चंद का जीवन बहुत अभाव में वीता जब उनकी उम्र महज 15 साल की थी तो पिता अजायब राए ने उनकी शादी उम्र में बड़ी लड़की से करा दी शादी के एक साल बाद पिता का निधन हो गया और अचानक ही उनके सिर्फ 5 लोगों के ग्रिहस थी और खर्च का बोच आ गया प्रेम चंद को बच्पन से ही पढ़ने का शौक था और वे वकील बनना चाहते थे लेकिन गरीबी की मार के कारण उच्चे शिक्षा प्राप्त करने का सपना अधूरा रह गया प्रेम चंद को बच्पन से ही उर्दु भाशा की शिक्षा मिले आर्थिक तंगी और पारिवारिक समस्याओं के कारण उनकी पत्नी माई के चले गई और फिर कभी नहीं लोटी वे उस समय के धार्मिक और समाजिक आंदोलन आरे समाज से प्रभावित रहे प्रेम चंद विद्वा विवा का समर्थन करते थे और 1903 ने अपनी प्रगतिशील परंबरा को जीवन में ढालते हुए और उने दूसरा विवा बाल विद्वा शिवरानी देवी से किया तो प्रेम चंद की जो पत्नी थी शिवरानी देवी बाल विद्वा थी मतलब छोटी उम्र में ही पती की डेथ हो गई था उनके तो परेमचंद से शादी हो गई शिवरानी देवी ठीक है इन्होंने परेमचंद की जीवन में लिखी है ना शिवरानी देवी ने पढ़ता आया था मैंने एक दिन default in यादे किसी को किस नाम से इसकी बाद उनके जिन्दगी के हालात कुछ बहतर हुए अध्यापक से प्रमोशन होकर वे स्कूलों के डिप्टेज स्पेक्टर बने और इसी दौरान उनकी पांच कहानियों का संग्रे सोजे वतन छपा जो बहुत लोग प्रिय हुआ तो सोजे वतन में कितने कहानिया संक्लित हैं पांच कहान ठीक है बहुत लोग प्रिय हुआ रंग्रेजन इसको चप्ट भी कर लिया था तेरा साल की उम्रे में ही प्रेमचन ने लिखना शुरू कर दिया था शुरुवात में कुछ नाटक लिखे और बाद में उर्दू में उपन्यास लिखे इस तरह उनका सहितिक सफर शुरू हु प्रेमचन नाम से लिखने की सला दी थी तो यह पूछा गया सवाल भी है और पूछा भी जाता है उर्दू में पत्री का निकलती थी जमाना पहले तो यह ध्यान रखना है जमाना से आपको वैसी बता चल जाएगा जमाना नाम ही उर्दू है ठीक है इसके संपादक कौन थ दया नारायन निगम प्रेमचन घर में तो दया नारायन निगम ने इनहीं क्या नाम दिया था प्रेमचन नाम दिया था इसके बाद नवाब राय हमेशा के लिए प्रेमचन हो गए और इसी नाम से लिखने लगे तो प्रेमचंद नाम इनको दिया था दया नारायन निगमने धन्पत्राय था इनका नाम धन्पत्राय नवाब राय और प्रेमचंद ये इनके बहुत सारे नाम हैं क्योंकि पहले क्या होता था कि कि बहुत सारे नाम इसलिए रखे जाते थे क्योंकि जो देश भक्ति पर कविताएं लिखते थे कहानिया लिखते थे तो क्या करते थी अंग्रेज सरकार जब्त कर लेती थी उनकी जो रचनाई होती थी मतलब लिखने नहीं देते थे देश भक्ति पर ताकि लोग जो है जाग प्रेमचन घर में यह शिवरानी निलहीं लिखा था अबने पत्ती के लिए जीवनी है यह प्रेमचन के जीवनी है शिवरानी देवी ने लिखी थि है तो कलम का सिपाही कहा जाता है कलम का सिपाही भी किसी ने इनकी जीवनी लिखी है बताओ कलम का सिपाही नाम से भी इनकी जीवनी किसी ने लिखी है किस ने लिखी थी इनको कलम का मजदूर भी कहा जाता था तो कलम का मजदूर नाम से भी इनकी जिवनी किसी ने लिखी है वो भी आप बताईए तब तक हम आगे चलते हैं ठीक है तो छद में नाम क्यों प्रयोग किये जाते थे इसलिए ताकि अगरे सरकार को पदा न चले कि किस ने किया है किस ने लिखा है आगे है इसके बाद नवाब रहे हमेशक लिए फ्रेंचंद हो गया और इससे नाम से लिखने लगे फ्रेंचंद का रचना संसाम बहुत बड़ा और सम्रिद है बहु आयामी प्रतिभा के धनी फ्रेंचंद ने कहानी नाटक उपन्यास लेख अलशना संस्वरण संपाद की जैसे नेक विदाओं में साहितिक अस्टिजन किया है उन्होंने कुल 300 से जाधा कहानिया तीन नाटक पंद्रा उपन्यास दस अनुवाद साथ बाल पुस्तके लिखियें इसके लावा सैंकडो लेख संपाद की लिखिये जिनकी गिंती नहीं है हलांकि उनकी कहानिया और उपन्यास उन्हें प्रिसिद्धी के जिसम काम तक ले गए वो आज तक अच्छ होता है लंबी विमारी के बाद 8 अक्तूबर 1936 में उन्होंने आखरी सांसे ली क्या कह रहे है हम दित्राई इनके बेटे लिखे देना मियाद नहीं है हम दित्राई प्रेमचंद को ही कहा जाता है मैं क्या मैं भी वही बता रही हूँ प्रेमचंद को ही कहा जाता है मैं तो मैं बता ही रही हूँ कलम का सिपाही प्रेमचंद को कहा जाता है और कलम का मजदूर भी प्रेमचंद को कहा जाता है मैंने पूछा किसने कहा है कहा किसने है मैंने यही पूछा कि किसको कहा जाता है किसने कहा है बीटिया वो बताओ अमरित राय इसका जवाब तो आ गया है ठीक है कलम का मजदूर इसने कहा है वो बताओ प्रेमचंद की महत्पुन रचना है दीवस्तान रहसी इसका समय जो है है इंपॉर्टेंट है ठीक है रंग भूमी 25 काय कल्प 26 निर्मला 27 गवन 31 कर्म भूमी 33 गवदान 36 मंगल सुतर 48 जो अधूरा नाटक है इनका संग्राम 1923 कर्बला 1924 प्रेम की वेदी 33 तो देख लेना यहां पर नाटक जो हैं के जादा लिखे है इनोंने इसे यहां पे संख्या जो है गलत दे दी गई है सवीता वेरी गुट सूर्य कांथ का पहले जवाब आया है फिर आया है सवीता का ए मला के अगधी प्रेवाब और में भाल मेंचा गहां फिर नहके ने करिज नाम फ्रेम का यहां एनम नाम यह लखिया ने अंद स्वीय के अमरे में रीख यह ने कलम का व्राभाब आ लंस्या मैं दूंदोना मोय नाम थे प्रेम कत्र की जीवन है bought और शिवरानी देवी ने प्रेमचंद घर में शिवरानी देवी चले आँगे कहानी संग्रे देखते हैं कि कौमी भार्षा के विश्य में कुछ विचार और हिंदी उर्दु की एकता महाजनी सब्वेता जीवन में सहित्य का स्थान प्रेमचंद के कुछ महत्पन कथन यहां पर दिये गए हैं कुल की प्रतिष्ठा भी विनमरतार सद्वेभार से होती है कड़ी और रुवाब दिखाने से नहीं मन एक भीरुशत्रू है जो सदय प्रीट के पीछे से वार करता है चापलुसी का जहरीला प्याला आपको तब तक नुफसान नहीं पहुंचा सकता जब तक कि आपके कान उसे अमरित समझ कर पी ना जाए महान वेक्ति महत्वक आंक्षा के प्रेम से बहुत अधिकार कर्शित होते जिस साहित्य से हमारी सुरुची ना जागे अध्यात्मे को मानसित त्रिपती ना मिले हम में इगती और शक्ती ना पैदा हो हमारा सुंदरे फ्रेम ना जागरित हो जो हमें संकल परकठिनायों पर विजब राप्त करने के सच्चित रड़ता ना उत्पन करे वह हमारे लिए बेकार है वह साहिते कहलाने का अधिकारी नहीं है आकाश में उड़ने वाले पंची को भी अपने घर की आद आती है दरपं बेकार है उसे परकार बुद्धि है इनके लिए बिद्ध्य बेकार है खाने और सोने का नाम जीवन नहीं है सुन लिया खाने सोने वालो हाने और सोने का नाम जीवन नहीं है जीवन नाम है सदायव आगे बढ़ते रहने की लगन का विपत्ती से बढ़कर अनुपव सिखाने वाला कोई विद्याले आज तक नहीं खुला जब विपत्ती आती है तो इंसान जो है और जदानुपवी हो जाता है धन खोकर यदि हम अ सायोग देना अन्याय करने के समान है आत्मे सम्मान की रक्षा करना हमारा सबसे पहला धर्म है क्रोध में मनिश्य अपने मन की बात नहीं कहता हुआ कि अबस दूसरों का दिल दुखाना चाहता है नहीं दी तो सबसे बड़ी दुश्मन है तो इस नीद को भगाईए है और पढ़ाई में ध्यान लगाई है प्रमुक पात्र खूरी प्राइस सहाब अमरपाल सिंग है प्रोफेसर महता गोबर पंडित दाता दीन धनिया मालती जुनिया गोविंदी पता ही है ना गोदान के पात्रों का गौन पात्र हैं इसमें भोला हिरा शोभा सोना रूपा उंका या होरी उपनियास के नायक जो है उपनियास का नायक बिलेरी सोरी बिलारी गाम ग्राम का साधारन क्रिशक वर्ग का प्रतिनेदी पात्र है होरी की पत्नी का नाम धनिया है तथा उसकी पुत्र का नाम गोबर है वेडियो का नाम क्या है सोना और रूपा होरी की पास कुल पांच बिगा जमीने कितनी पांच बिगा हीरा और शोबास की दो भाई हैं जो उससे अलग रहते हैं प्रमुक चारित्रिक विशेश्ताइं सीधा साधा साधारन किसान परिश्रमी एमम इमांदार आर्थिक अभावों से ग्रस्त शोशन का शिकार आस्थावान और भाग्यव साधार का रहते हैं मरियादा वादी और नयथिक्ता वादी पैत्रिक संपति का रखशक मानवि गुरभल नाशे युग्थ परिशक वर्ग का प्रतिदी पात्र हैं राए साहब जो है, जिनको अमरपल अमरपल सिंग को राए साहब कहते हैं सेम्री गाउं की निवासे हैं ये अवद प्रांथ की एक जमीदार है इसमें दो गाउं का वर्णन है सेम्री और बिलारी ध्यान देंगे ठीक है बिलारी गाउं में कौन रहता है होरी होरी इनी की जमीदारी में रहने वाला किसान है महता खन्ना मिर्जक और शहीद उंकार ना अधादी नगर में रहने वाले पात्र राय साहब के मित्र हैं यह जमिदार वर्ग के प्रतिनीदी पात्र है राए साप के पुत्र का नाम रूदरपाल है तथा पुत्री का नाम मिनाक्शी है प्रमुक चारित्रिक विशेशता है, रंगे सियार कौन है, राए साहाब रंगे सियार है, बहुत इंपोर्टेंट है यह जो रंग बदल लेते हैं पाखंडी व्यक्तित्व के स्वामी है यह है कथनी और करनी में अंतर है और चित्र व्यक्ति मानव सोभाव के पार्खी, जरजर सामन्ती व्यवस्ता के शिकार, धर्मात्मयम अंदभक्तों के शोर्षक, राश्ट्रबादी बातों पर सरकार की भक्त विचारों से प्रगती शील्ड जमिदार वर्ग के प्रतिनेदी हैं प्रोफेसर महता कौन है इसमें? प्रोफेसर महता यूनिवर्सिटी में दर्शन शास्त्र के प्राध्यापक है, बुद्धी जी विवर्ग के प्रतिनेदी पात्र हैं, मालती से प्रेम करते हैं, राय सहाब संपादत जी खन्ना, संपादत जी खन्ना जी मिरजब खुर्षेत के मित्र हैं, प्रोफेसर महता और महता जी कुमारे हैं अभी इनके चरित्र के विशेष्टा देखते हैं कतनी और करनी में एक रूपता है अंतर नहीं है परिश्णमी और नैतिकतवादी हैं ड्रड़ चरित्र वाले विक्ति हैं विनोधी सौभाप के हैं नारी जातिक प्रति शद्धवान भी है प्रकृति प् वचारों के वाहक बुद्धिजेविवर्ग के प्रतिनेदेव पात्र हैं सिधान्ट वाली दार्षनेक्री हैं मालती के उपास सके कुशल वक्ता भी हैं गोबर जो है वो होरी और धनिया का बेटा है 16 साल का है जुनिया का पती है सोना रोपा का भाई है विद्रोही सौभा अब आते हैं पंडित दाता दीन पर होरी के गाउं में रहने वाले वृध पंडित माता दीन के पिता हैं ये दाता दीन और गाउं के समारित व्यक्ति हैं क्रिश्कों को सूध पर रुपया देते हैं सूध मतलब ब्याज पर देते हैं रुपया प्रमुक्च रित्रिक विशेष्टायन की करमकान में विश्वास रखते हैं अनिक विश्यों के जानकार हैं समान और श्रद्धा के अगांग्शी हैं धूर्त और चलाक हैं क्रिशक वर्ग के शोश है चरीत्र क्या है एक तो परिश्रमी महिला है पती के प्रती होण स्मर्पित है निर्भीक और नेडर है लड़ाकुस वभावली स्त्री है मात्रेत वभावना से युक्त है संगर्ष से जूश्तिनारी सेवा और त्याग की दीवी व्यवहार कोशल है शोशन की विरोधिनी है मालती वो इंग लांट से रॉप्क्री बढ़कर आई विनवी उती है और सरोज मालती की ही बहन है त्यान देंगे है पर्रीजसर मेहता के प्रतियाक्रिष्ट है ये मालती गतिश हिल चर्ड वाली उती होती है सुंधर वेक्तित्व की स्वामी नहीं है, पड़ी लिखी शिक्षति इऊती हैं, बाहर से तित्री और भीतर से मदुमख़्ी हैं, चीक है? माल्ति कुन कहरें प्रेम चंद्ट। से युक्त है वैदाव्य की पिड़ा से तरस्त है करतव्य मई पत्मी है उन्मादी नी प्रेमिका है वातसल्य मई माई है सेवा भावयम करतव्य प्रायणा है गोविंदी के बारे में देखते हैं कि मंगल किसका है कि क्वट मंगल मंगल सुत्र अधूरा है प्रेम्चंद का ही है सेवा भावयम करतव्य प्रायण गोविंदी खन्ना साहब की पत्नी है प्रेम्चंद की नारी भावना को मूर्थ करने वाली नारी महता की ट्रिश्टी में अधर्श नारी है प्रेम करारभ में इसका नाम कामीनी घंणा दिया है ध्यान देंगे गोविंदी का चरीत्र की विशिर्षटाई से लिए आजाती की चमारिन है पंडित माता दिन की प्रेमिका है जाती प्रधा की शिकारी होती है माता दिन दौरा अंत में पत्नी रूप में उसे अस्विकार कर लिया गया रूप पती युगती है, गुणवती स्त्री है, सेवा भावन से युगत है, माता दिन की प्रतिस्मर्पित है और आदर्श प्रेमी का है प्रेम चंद का अंतियम पोण लिखी तो प्न्यास है ये प्रिशक जीवन का महा कावे इसको कहा जाता है गोदान को महा कावे कहा जाता है ततकालें समय कि किसान जीवन के स्थिति का यधार्थ चितरन किया गया है यह उप्न्यास यधार्थ वदी उप्न्यास से इस उप्न्यास में ग्रामेंड पात्रों के साथ साथ शहरी परिवेश के पात्रों को भी रखा गया है किन्तो शहरी परिवेश के पात्रों से ग्रामिड पात्रों का कोई संबंद नहीं है ठीक है शहरी पात्रों से ग्रामिडों का कोई संबंद नहीं कोई लेना देना नहीं है तो इसके लिए कहां भी गया है कि जो शहरी पात्र अगर इसमें नहीं भी होते तो भी उप्नियास चल जाता है तो भी से चलती अगर शहरी पातर प्रश नहीं होते इस उप जी है तो बलाब शहरी पातर है वह एक्स्ट्र जैसे लगते हैं अब्ध प्राथग्परानद के दो गाउं है पिलिलारी होरी त बिलारी गाऊं जो है होरी का गाउं है जिसके पास 5 बेगा जमीन है हॉरी के पास हुष सेम यदी गाउं राय चाहब अमरपाल सिंह जमिदार है इसने और गौधान में दो पीड़ी के अंतराल की लकीर खींचने का काम किया है फ्रेम प्रेमचन जी नई पिड़ी के माहक हैं गोबरे सुपनियास में प्रेमचन जी के जमिदारी प्रधा के अंत की भी बात करते हैं जो कुछ उपनियास कार स्वेश्टि से हे एक विकती के रूप में किया गया है प्रेमचन के इस उपनियास के अलुचन शेहरी और ग्रावन पात्रों को एक साथ रखने की वज़ें से की जाती है नद दुलारीवाज में गोदान ने कहता अधर नंदुलारे वाज पर यह ऐसा कह रहे हैं गोदान एक ऐसा मकान है जिसके दो अलग-अलग खंडों में दो परिवारों की रूप में गाउं तथर शहर रहते हूं और जो कभी-कभी एक दुसरे से मिल लेते हूं तो जैनेंद्र ने एक लेक लिखा यदी में गोदान लिखता जैनेंद्र का एक लेक है यदी में गोदान लिखता जान दें यदी में गोदान लिखता तो मैं क्या-क्या लिखता कौन क्या रहे है जैनेंद्र यदी में गोदान लिखता सरकते नहीं मोट देखना होगा 1903 में प्रेम जंद ने एक लेक में लिखा था ऐसा बहुत कम सही हो है कि हुआ है कि एक शांती प्रेमी किसान के रोजाना हालत पिस्तार के साथ लिखे हुए मिल सकते हो या उनमें किस्सों की इसी दिलचस्पी और अजब अनोखी बाते पाई जाते हो इसे इच्छा कोनों ने पूरी धनिया को नाएक नाएका बनाकर गोदान उपनेस लिखकर पूरा किया है इसमें दतकालीन राजमेतिक समाजिक धार में एवम सांस्कृतिक परिवेश का परिशे मिल जाता है तथा गाउं में सरल सदाचारी भागेवादी जंता जैसे गाउं की मुख्या महाजन गोदान में प्रेंचन ने गाउं की दरीदरता वुक्मरी धर्मांतता सरल विश्वासादी का बारी किसी चित्रण किया है शेखर एक जीवनी देखते हैं लेखके इसकी सचिदार अंधिरानन वाक्सयान अगे प्रकाशन है इसका दो भागों में हुआ है पहले भागका समय iha 1940 से दूसरी भागा चवालेस है शेकर के इक जीवनी उपन्यास दो भागों में व्हभाक्तिया और उनके नाम है प्रथम भागा नाम है उत्थान और दूसरे भाग का नाम है संग अ करosa त्थान और संगर्ष है उत्थान जो इसका पहला वाला भाग उसके चाल इस वर वीज औरिकर प्रकृति पुरुष और dirlain शया में क्या होता है? त्थान के उसमें क्या होता है? उसमें क्या होता है, जब आप बीज देखते हैं, यह क्या है प्रकृति का कमाल है कि मनुष्य के लिए ऐसी प्रकृति इश्वर ने दी है लो इस तरह से आपको याद रखने हैं इस तरह से एक स्टोरी रसी बना करके आपको याद रखना है संघर्ष की भी चार हिसें चार भागे पुरुष और परिस्थिति बंधन और जिग्यासा शशी और शेखर धागे रसियाओं गुंजर ठीक है पुरुष और परिस्तिति, पुरुष परिस्तितियों के बंधन में है और शची और शेखर मिलकर के बनाते हैं धागे रसिया और गुंजर इस तरह से कुछ भी मतलब आपको सर्फ याद करना है ना तो कुछ भी आप इसको एक स्टोरी बना सकते हैं याद करने के लिए विश प्रशनों में शेकर का खुद से खुद के स्वर को ढूलना शेकर एक जीवनी का आरब इश्वर को लेकर प्रश्णान नों कोलता सथ समापन उलजन और गंध में हुआ है घटनाय इसकी इश्वर के प्रतियानास्ता भैवीत करने वाली वस्तों को देखके घबराना अनुसार अनुसार शेकर एक जीवनी एक अधूरी जीवनी है जो कहनी भूत बेदना की केवल एक रात में देखी हुए विजन को शब्द बद करने का प्रयास है लेखक परिचे अग्ये का जनम जो है 1911 में हुआ था उत्तर प्रदेश में अग्ये का क्रतित्व बहु बहु मुख्य है और वह उनके स्वरिद अनुभव के सहज परिणती है अग्ये की प्रारंबिक जो रचनाय है अध्येन की गहरे च्छाप अंकित करती है या प्रेरफ अग्यास शेखर एक जीवनी प्रथम भाग उनीस सो चालेस या एक तालेस और दूसरा भाग इसका चवालेस नदी की तुई पिक्क्यावन अपने अचनवी 79 जो अपने अपने अचनवी है उसमें कौन कौन है पात्र सिल्मा योकिया और पाल ठीक है शेखर एक जीवनी के प्रथम भाग में है श्रशी और शार्दा ध्यान देंगे प्रश्वा द्रिश्टी से तादत में का बोद कराते हैं अगे स्वाधीन तक हम अचनवी मुल्य मानते हैं प्रथम सवत अंतरता के लिए सतत जादुरुप प्रक्रिया है शेखर एक चीवनी का पात्र परिशे इसमें शेखर है जो मुख्य पात्र है और कथानक का इसकता का केंद्र बिंदू है सौभाव से विद्रोही है वह और बंधनों से वह मुक्त ह भंहेंी के लांते चीवनी शेखर अकरश्य रहता है क्थलब्त चार्व Interior जीवनी इसके भूमिका की अनुसार शेखर क्रांतिपकार जीवनी को प्रस्तूत करने वाला उप्रियास से मृत्यों के निश्यत सम्भावना को सामने रख confrontation के सामन lijंव प्रश्ण है कि उसकी मृत्यों की सुद्धी क्या है लेखा कि अमसार उप्रयास एक विक्ति का भिन्यत में जिद दसता वेश है यह दिदी वह साथ उस विक्ति के युग संघर्ष का प्रतिविम्प भी है कि अलेकर कहिए वक्ता वे उपन्यासदार प्रमानेत होता है शेखर एक जीवनी जो मेरे दस वर्ष की परिश्रम का फल है दस वर्ष में अभी कुछ देर है लेकिन जीवनी भी तो अभी कुछ पूरी नहीं हुई है घनीबुद पेदना की केवल एक रात में देखियों विजन को चब्द बदगरने का इसमें प्रयास किया गया है प्रेम चंद के बाद हिंदी उपन्यासों को नई संपनता देने वाले लेखकों में अगे का स्थान जितना प्रमुक है उनके उपन्यास इक रर्टिट वकमल्यां का नुत्ता विवादास पद है उनके तीन उपने आस्व ने साहितिक परिवेश को काफी अंदोलित किया है ये दिपी अगिये ने कभी तक को ही अपने लिए भी वेक्ति का उप्युक्त माध्य माना है पर लेखा के रूपे में माने था उनके प्रथम उपने आस शेकरी जीवनी से ही प्राप्त हुई है जि सब्सक्राइब कर दिया कि शेकर में मेरा पन कुछ अधिक है इलिएट का अधर्श मुझसे निभ नहीं सका है धियान देंगे इंपर्डट कथन है बताया हुआ है पहले भी लेखा की प्रमानिक जीवनी और आत्म कथा कि अभाव में कहना कठी है कि लेखक और लेखक में सं निष्चे रूप से कहा जा सकता है कि खृति की फ्राकल्पना मुख्यत अपन्यासिक है और इस कल्पना आत्मक जीवन और एक कल्पना आत्मक जीवन चित्र ही उसमें प्रधान है लेखक के अनिसार वह निशेधा आत्मक मुल्यों को लेकर नहीं चला मानम में उसके आश्था है और मुल रूप से शेखर का जीवन दर्शन स्वातंत्रे की खोज है टूपती विनाति क्रूडियों के बीच नीत प्रभाशित किया है सबस्ट ही यह निर्यात पाथ मनम विग्यानिक नियतिवाद है शेखर की बच्पन का उस पर पढ़ने वाले प्रभाव का लेखक ने विदग्द चितरन किया है ऐसे जीवन चरित्र को लेकर लिखा गया यह पहला उपन्यास है लेखक ने बाले काले इ विद्रोह का सर्शक्त विद्रोह लेकर नहीं चलती इसलिए जिस अर्थ में हम अन्युक नासों को देखते हैं उसी द्रिश्टी पर शेखर एक्चीवने को परका नहीं जा सकता है ठीक है इसकी कुछ प्रमु कथने जो आपको देख लेने हैं तो अब समय भी हो गया है बा जो आपने नोट्स बनाए होंगे उन्हीं भी देखते चलेंगे साथ साथ में और साथ में अपने कोई गाइड पढ़ते रहो और प्रिवेस ये पेपर साल्व करते रहो ठीक है जाए बादेख लेक्टों जाए बादेख लेक्टों सेवन्थ यूनिट के साथ कर दो नहीं सॉरी कल है संडे वर्सों मिलेंगे हैं नेक्स्ट यूनिट के साथ हम मिलेंगे मंडे को तो टेक्यर पढ़ते रहें अच्छे से और अपना ध्यार भी रखें सिखत का धियां रखें स्पेशली क्योंके एक्जाम नजदीख है आपके आज जी कल संडे है कल नहीं होगी को संडे है पर्सों मिलेंगे अब ठीक हो जाना चाहिए नहीं हुआ मैं ऐसी पढ़ानोंगे पर ठीक है सुनते रहे ना जल्दी जल्दी से शुरू करते हूं यह है आपका एक आई साथ इसमें कुछ कुछन है वीडियेप में आपको मिल जाएंगे ठीक है तारसब तक के कभी तो पहले देखते हैं हम चंद्रदेव से मेरी बात है आपके इस लेबस में है थोड़ी सी रिशानी तो होती है बड़ चलो कोई नहीं मैनेज कर लेते हैं किसी तरीके से ठीक है चंद्रदेव से मीडे बात है बंगमहिला राजें दर वालको dips को कहते हैं इनकी लिखे दीव कहानी है चंद्र देव से मेरी बात है नहीं है चासवाला, ठीक है, थेंक यू, थोड़ा से अड़ेस्ट कर लेजे, भवदे पांडे ने अपनी पुस्तक नारी मुक्ति का संघर्ष में इस कहानी को पहली राजनितिक कहानी माना है, राजनितिक कहानी, भवदे पांडे ने अपनी किस पुस्तक में नारी मुक्ति का संघर्ष में इस कहानी को पहली राजनितिक कहानी माना है, पत्रात्मक्षैली में लिखी गई है, पर इस पर शिफशंबू की चिठ्ठे निबन का प्रभाव प्रतेक्ष्रुप से देखने को मिलता है, शिफशं कंभू के चिठ्ठे क्या है और किसकी रशना है, इनके अन्य कहानिया है, चंद्रदेव से मेरी बात थी, जो 1904 में लिखी गई थी, जो हम पढ़ रहे हैं अभी, और कुंभू में छोटी बहू, इनकी दूसरी कहानी, 1906 में लिखी गई, दुलाई वाली आपके सिलिबस में है, 1907 इसवे में लिखी गई, सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित हुई थी, होगे एक लिएर, चलो, शुकर है, बालमकुनकुप्त, भाई बहन इनकी कहानी है, 1908 में, ये बाल प्रभाकर पत्रिका में छपी थी, दालिया, इनकी कहानी है, 1909 में, रिदे परिक्षा, 1915 में और ये सरस्वती पत्रिका में चपी थी, ठीक है, आगे चलते हैं, इसके महतुपोर्ण बिंदों को देखते हैं, लक्ष्मी सागरवार्षने जी ने, अपने निबंध नबनीत में लिखा है, इनकी निबंध का नाम है नबनीत, नबनीत में लिखा है, चंद्रदेर से मेरी नागरी प्रचारणी सभा, वारणासे से प्रकाशित, उनकी पुस्तक कुसुम संग्रे में ये संकलेत हैं, यह कहानी अर्थनीती और राजनीती को केंदर में रखकर लिखी गई हैं, जिसमें नारी की स्थिती को बिजली के बादिम से बताया गया है, हमने पढ़ी थी ना भारत की ततकालिन वायस राए लॉड करजन और उसकी विवस्ता पर विंगे किया गया है, तो पूछा रहा सकता है कि किस पर लिखा गया है, किस पर विंगे हैं, तो वायस राए जो समय थे लॉड करजन, लॉड करजन की विवस्ता पर विंगे किया गया है इस कहानी में, भवदे पंडे ने चंद्रदेव से मेरी बात देए को हिंदी के पहली कहानी माना है ठीक है भवदे पंडे ने हिंदी के पहली कहानी माना है लक्षमी सागर वार्षने ने इसे निबंध कहा है इस कहानी में देश की बदहाल आर्थिक स्थिती और देश की बिरोजगारी एवं नारी के साथ अमानवी व्यवहार का विंग्यात्म ग्रूप से वर्णन मिलता है देश में फैली प्लेग महारी का विसमें जिक्र है अगर आपको पूछ ले जाए कि कौन सी महारी देश में फैली हुई थी तो प्लेग महारी का इसमें जिक्र है सुविधा वित्रन के असमानता पर कटाक्ष भी इसमें किया गया है उसके बादे शिक्षा व्हस्ता पर भी इस कहानी में व्यंगे मिलता है कहानी की मुख्य पात्र है भगवान चंद्रदेव, स्वा कि राजे अंद्रवाला गोश समदात्मक शैली में लिखी कई कहानी है इसलिए इसमें दो ही पात्रे एं भगवान चंदरदेव और स्वेटिए है आगे हैं समदात्मक शैली में चंदरदेव से कटाक्ष्पॉंड व्यंग्य करती है कहानी का साराइश आपको पता ही है थोड़ा सब पढ़ लेते हैं फटा पढ़ क्योंकि कहानियां जो है छोटी यूनिट है तो अभी मैं ट्राइ करूंगे कि सारी कि सारी ये पढ़ सके हम सर्वित साराइश ठीक है तो लेखी का है इसमें बंग महिला चंद्रदेव को भारत करते हैं लेखी का चंद्रदेव को संबोधित करते हुए कहती है भगवान चंद्रदेव आपके कमल वत्चरणों में इस दासी का अनेक बार प्रणाम क्या मेरे प्रशनों का उत्तर आप प्रदान करेंगे कीजिए बड़ी कृपा होगी देखो सुनी अंसुनी से मत कर जान ऑपने बड़पन के ओर ध्यान देना अच्छा करती हूँ सुनो, कहती हुं सुनो, मैं सोचती हूँ आप इस आकाश मंदल में चरकाल से वास करते हैं, क्या ये बात सत्य है sitten जैदी सत्य है तो मैं अनुमाल करती हूँ कि इस स्रिष्ठी के साथ साथ ही साथ अवस्य आपकी पिस रिष्टी हुई होगी तब तो आप देर दिन पुराने बुढ़ी कहे जा सकते हैं पदवन्नती के लिए सिफारिश और चाटुकारिता को आप तो इतने प्या था यह लाइन में सिंगे इसमें न आप तो इतने पुराने हैं तो सही पर तो सही पर काम सदा से एक ही और एकी स्थान में करते आए हैं यह लेखिगा कहती है आप इतने समय से एक ही पदपर बने हुए हैं मतलब ऐसा कहना चाहती है लेखिगा कि एक ही पदपर बने हुए हैं कि आपके डिपार्टमेंट में ट्रांसफर यह बदली होने का नियम नहीं है ये दिया आप हमारी नियाई शेल गवर्णमेंट के किसे विभाग में या सर्विस और नौकरी करते होते तो आपको बहुत कुछ बदोने थे आपकी हो गई होती एक शेत्री और ऐसी पोस्ट पर रहे कर भारत के कितने ही सुरम्य नगर परवत और जाड़ियों में भ्रहव कुति और शांती धां में बैट कर हरी नाम स्मरण करके अपना परलोक बनाते लेखी का भगवान चंद्रदेव से एक शमा याजना करते हुए आगे लिखती है भगवान चंद्रदेव शमा कीजे आप तो अमर है आपको मृत्यों कहां तब पर लोक बनाना कैसा ओ वो देख किता भी अपनी जाती के कैसे पक्षपाती होते हैं देखो ना चंद्रदेव को अपने चंद्रदेव को उन्होंने अमरित देकर अमर कर दिया तब यह दी मनुष्य होकर अंग्रेज अपनी जाती वालों को पक्षपात करे तो आश्चरी ही क्या ठीक है यह पूरी कहाने कर ह पढ़ेंगे उसाद आजाए ना नारी की दश्रा को थोड़ा से इसमें हम देख लेगते हैं जो हुआ हमने भी पीछे देखा था कि बिजली के उससे वरणन किया है बिजली का उधारन दे करके क्लियर हो गया वीडियो के चलो अच्छी बात है हमारी श्वेतां महाप्रभु गुण को जहां पर कुछ कटिनाई का सामना आ पड़ा जट उन्होंने इलेक्ट्रिसिटी बिजली को लापट का बस कटिन से कटिन कारे सहर्थ संबादन कर लेते हैं और हमारे यहां के उच्छी शिक्षा प्राप्ति युवद काट की पुतलों की भांती मुद आंते रह ज सकता वही आज पराइगर में आश्रित नारियों की भांती ऐसे दबाव में पड़ी है कि वहां चू तक नहीं कर सकती क्या करें विचारी के भागे में विधाता दासी वृत्ती ही लिखी थी तो यह नारी का वर्रण किया है बिजली के मात्यम से ठीक है और आगे चलते हम द दुलाइवाली कहानी 1007 में लिखी गई है फिन्दी की प्रत्म मौलिक कहानी यही और प्रकार्शनवाइस का 1007 में सरसोती पत्रेका में चपी है दुलाइवाली कहानी संग्रे में चपी है दुलाई वाली कहानी जो है वो कुसुम संग्रे में चुपी है यह अलग से पॉइंट है दुलाई वाली कहानी कुसुम संग्रे में संकलित है दुलाई वाली का सामाने अर्थ कपड़े का मोटा चादर जिसे नव विवाही दौर दिन घुंगड लेती है जिसका अर्थ है वो पात्र है वंशिदर, मुख्य पात्र इलावबाद का निवासी है, नवल किशोर वंशिदर का ममेरा भाई है, जान की देई जाया हो वंशिदर की पत्नी है और एक्रियस्त महिला है, सीता जाया हो वंशिदर की साली है, तो पात्रों को देख लेना, अन्य पात्र है इसमें काशी और उसके आसपास के जन जीवन तथा पुरुष्त्रे की खोज उनके मनोभावों का स्वभाविक चित्रन किया गया है कहानी के शुरुवात दशाश्व मेग दशाश्व मेग होगा यहाँ पर घाट तथा इलाहवाद में खत्म होती है शुरुवात कहाँ पर होती है इसकी दशाश्व मेग घाट पर और इलाहवाद में यह कहानी खत्म होती है देख लिए ना उसके बाद यह कहानी अदतकालिन समाज परिस्तिती घ्रपना और मानसित्ता की हासेपुर्ण एक रोचक कहानी है तो मौलिक्ता और कल्पना शीर्ता का अनूठा मिश्रन इस कहानी की विशेष्टा है कला की द्रिश्टी से प्रॉड कहानी है यह कौन कहा रहे हैं दुलाई वली को दुलाई वली कहानी को भाव प्रधान कहानी माना गया है अंकिता ने पूछा था इप भी विडियो नहीं है ऐसा क्यों हो एक क्यों चेक करोंगे मैं पर पहली कहानी माने जाने के संदर्भ में यह तीसरे नंबर पर लखते में लिखा है मतलब तीसरी तीसरे नंबर पर माने जाती है यह और अंकिता ने पूछा था बाव प्रदान कहानी तो दुलाइवले भी माना जाता है ठीक है यदि इन्दो मति किसी बंगला कहानी के च्हाया नहीं है सरशुक्ल कहा रही है कि एकर वह बंगला कहानी च्हाया नहीं है करिये नोट्स बस्तीन है, हाँ, नोट्स तो मैंने डालने नहीं है, बट वो वीडियो तो होनी चाहिए शुकले कहा रहे ही, इंदुमति किसी बंगला कहानी के चाहिए नहीं है, तो हिंदी की पहली कहानी यही ढहरती है किसके बारे में कहा रहे शुक्लि और इंदुमति के बारे में क्योंकि यहां अभी पहली कहानी के बाद चल रही है ठीक है अच्छा कल देखा देखा तो नहीं देखा इसके उपरांद 11 वर्ष का समय फिर दुलाईवली का समय आता है तो दूसरे नंबर पर शुक्लि की ही लिखी एक कहानी है दूसरे नंबर पर जिसको शुक्लि मानते हैं पहले नंबर पर इंदुमति बोड रहे हैं अगर बंगला क हैं च्छाय नहीं तब इंदुमति पहली कहानी है इंदुमति चुकलि के नुसा ठीक है दूसरी कहानी 11 वर्ष का समय स्वैम शुखलि बद्वारा लिखी गई है 11 वर्ष का समय शुखलि दौरा सब्वारा लिखी गए कहानी है और Turing नंबर पर यह मानते हैं गुलाईवा सावर्ट इस कहानी में नहीं है बहुत सीधी सपार्ट ग्रामिन भाशा को रोचिक धंसिस में प्रस्तुत किया गया है इसमें वंशिदर इलाबाद के रहने वाले हैं अपने ससुराल बनारस अपनी पत्नी को ले जाने के लिए होई है ससुराल में एक साली साली सीधा और सास है सरथ सरल और वेक्तिन नवल किशोर हास्वख है और मजाक्य किसम के हैं तता स्वदेशी वेक्ति हैं विदेशी चीज़ों से नफरत करते हैं अगर आपको पूछ ले जाए कि इस खहानी में स्वदेशी वेक्ति कौन है विदेशी चीज़ों से नफरत करते हैं तो वो कौन है वन्षिधर है ठीक है कि अपने परमित्र नवल किशोर का अतार मिलने पर नवल किशोर से मिलने की उत्सुत्ता में आने वाले कल की यात्रा को आज ही पुर्वत कर देते हैं सिक्रोल स्टेशन से वंशिद्धर ने ट्रेन ली कहां से सिक्रोल स्टेशन का नाम याद रखेंगे नवल किशोर उन्हें मुगल सराय स्टेशन के साथ मिलने वाले थे वंशिद्धर एक का ले आए और जो कुछ अजबाब था एक के पर रख दिया आप भी बैठ गये जानकी देए बड़ी विकलता से रोती हुई एक के पर जा बैठें पर इस अस्थिर संसार मिस्धरता था या कुछ मिस्धर नहीं है वंशिद्धर राजगाट पर करके ना देखते ही देखते रेला हो वंची वंशिद्धर एक बार चलते गाड़ी में चड्कन में अन्ति मंत तक देख लेके पर नवल का कहीं पता नहीं वनशिद्धर सभी गाड़ियों को दोहराकर देख लिए अंत में नवल को नहीं मिलने पर खिचला उठेव senator cm और सोचने लगे मुझे तो वैसी चिठी लिखी और आप ना आया मुझे अच्छा उलू बनाया जानकी को जनानी गाड़ी में बिठा कर अपने दूसरे डब्बे में जा बैठें जिस गाड़ी में मिल्शिदर बैठें उसे पुल मिलाकर दस बारस तरी पुरुष तरस में उनके कमरे के पास वाले कमरे यानि के डिब्बे में एक भले घर के स्री बैठी थी वह बैचारी सिर से पैर तक ओढ़े सिर जुकाएं तथा एक हाथ लंबा गुंगण दुलाई ओढ़े बैठी थी कुछी दिर बाद जैसे गाड़ी छूटी वह मानों डर सी गई रेल अपने स्वभावी गती से चलने लगी तब खिड़की से बाहर देखती रही जब तक स्टेशन दिखलाई दिया पिर अस पष्ट सर में रोने लगी कि उसका पती छूट गया सभी लोग सहनुबूती दिखा रहे थे कि तो कोई उसकी मदद को आगे नहीं आ रहा था ऐसे में वेंशेदर ने उसे सई स्थार पर पहुंचाने का जिर्मा लिया वेंशेदर को पूरा यकीन था कि महिला का छूटा पती अगले स्टेशन पर जरूर तार कर देगा कि वह आ रहा है बदनामी व अन्य कई तरह की वातों से बचने के लिए ये कुछ सवारी महिलाओं के साथ अगले स्टेशन पर उतरे वितार बता करने के पर करने गए इस बिच सभी सवारियां चली गई उधर तार ना आया देखकर वेंशेदर कश्म कश्में पस जाते हैं क्या करें हम बारों तरफ देखने लगे इतने में अपने सामने उस दुलाई वाली गूगट ओड़ी औरत को देखा और चंजलाते हो इसके साथ आई सवारियों के बारे में पोचा तूहीं इस त्रियों को ले गई है इतना कहना था कि दुलाई से मुख खोलकर नवलकिशोर खिल खिला दोनों मित्र अपनी घरवाली को लेकर राजी पशी घर पहुंचे और मुझे भी उनकी हराम कहानी लिखने से छुटी मिले तो यह इसकी दुलाई वाले की पूरी स्टोरी है उसके बाद आते हैं अगले कहानी एक टोकरी पर मिट्टी पर जो मादा ब्राव सुप्रे द्व कहानी को रहे हैं इसको को इक टोकरी भर मिट्टी को है कि डॉक्तर गुपाल राएक अनुसार समवीदया के खशनद के अभिविक्ति के दिष्टी से हिंदी के पहली कहानी है ति पहली कहानी है ततह इसकी भाषा ठीट देश्ची हिंदी भाषा है ज्यार Humi कि क्या क्या एक टोकरी भर मिट्टी पूरे देश की मिट्टी बन गई कहानी में रात विद्वाद और समाजिक संवेदना दिखाए गई तथा वर्ग भेद पर आधारित इस कहानी में एक गरीब के शोशन को चित्रित किया गया है इस कहानी में जमिदार के रूप में एहंकार और स्वार के पोती जमिदार का वकील है इसमेवस यही बात रहें और कहानी का सारंच ज़र में देखें तो छोटी सी है देख लेते हैं जलती चल्दी एक टोकरी भर मिट्टी अमार्मी कहानी है इसमें एक अनात विद्वा अपनी पौत्रे के साथ अपने जहॉंपडी में रहती है य उसकी एक मात्रे सहारा थी जमिदार का महल उस जहॉंपडी को जमिदार को अपने महल को जहॉंपडी तक बढ़ाने की इच्छा हुई बुणिया से बहुत कहा गया कि कहा गया पर उसने अपनी जहॉंपडी नहीं छोड़ी कि तुछ जमिदार नहीं अपने बल और धन का प्रयोग किया लेकिन उन के सारे पर अतना निश्वल रहे वह बिना मरे वहांसे निकलना नहीं चाहती थी तब व才ुवür Stan वह ही रहने लगी एक दिन जमिदार जॉपड़ी के आसपास टहल रहा था और लोगों से काम करवा रहा था कि विद्वा हाथ में एक टोकरी लेकर वहां पहुंची गिड़गदा कर बोली महाराज अब तो यह जॉपड़ी तुम्हारी ही हो गई है मैं उसे लेने नहीं आई मिट्टी लेना चाहती हूँ उसी का जूला बनाकर रोटी पकाऊंगी इसमें भरोसा है कि वह जो पौत्री है पेटी के बिच्ची है रोटी खाने लगेगी समीदार से आगे लेकर विद्वा जॉंपरी के अंदर पहुंची पुरानी बातों को समर्ण कर बुड़ी है क्या हुम्यास हुआ गए आंत्रिक दुखों को संभाल कर उसने अपनी टोकरी के टोकरी में मिट्टी भर लाकर पिर हाथ जोड करने लगी महरास क्रिपा करके इस टोकरी को जरा हाथ लगा है जिससे कि मैं इसे अपने सिल पर धर सकूं जमिदार सहाब पहले तो नराज हुए बा कहने लगे नहीं यह टोकरी हमसे ना उठाए जाएगी यह सुनकर विद्वा ने कहां महराज अपनरास नहों पर जब आपसे एक टोकरी भर मिट्टी नहीं उठाए जाती तो इस जोपड़ी में तो हजारों टोकरी हैं अब उसका भर जन्म भर कैसे उठा पाएंगे विद् रुदय परिवर्तन की यह कहानी है कानों में कंगना राधिकर रमन प्रसाथ सिंग की कहानी है और 1913 में इंदू पत्रिका मियझ शपी थी डॉक्टर बच्चन Sinh कह रहे हैं कि राजा राधिकर रमन प्रसाथ सिंग की गणना सूप्रसीदू प्यास कर और गदिय शयलिकार क कि जाती है कि कथा लिखन में अपनी विवस्तित शैली के कारण हिंदी कथा साहिते में वे नराजा राधिकर अमन प्रिसास सिंग शैली स्मिराट के रूप में कही जाते हैं यहां उनकी तीन अंकों में वरणानात्मक शैली में लिखी गई है इसकी क्लिष्ट अलंकारिक पती व्रता स्त्री किरण जो अपने पती से प्रेम करती हैं दूसरी और एक नाचने वाली किनरी है जिस पर विवा के पश्चात नरेंद्र मोहित होकर अपना सर्वस्त वर लुटा देता है इस कहानी के मादिम से प्रेम और वासना को दिखाया गया है प्रेम सत्य इमानदारी आदर्शवादी और नैतिक मुल्यों की स्थापना करता है इस कहानी के प्रमो खुदेशे है इस कहानी में पुरुष के स्वभाव जो उसकी कमजोरी भी है जिसके कारण हुआ उन्मुक्त प्राणी की बाहरी सौंदरे से आकर्शित होकर जब तक ठोकर उसको नहीं लगती है उसके विवेग को ना हिला दे तบ तक वो क्या करता है वो कर्षित रहता है इस कहानी में دोस Trano का leaning है रिषि-केश और मुरादवाद ध्यान देंगी तो रिषि-केश और मुरादवाद दोस्थानों का स्मट लेक किया गया है इनके अन्ने कहानिया यानि की राधिकर रमन प्रसाद सिंग के अन्ने कहानिया यहां पर लिखी गई है गांधी टोपी, 1938 में बहुत बार पूछी गई है गांधी टोपी, ठीक है, सामनी समां 1938 में ही है, important है, हवेली और जौंपडी 1951, देव और दानव 1951, देव और धन 1956, ध और नायक किरण का पती है कि नरी एक नाचने वाली है जुही जो है वो नरेंदर के घर की नोकरानी है योगिश्वर इसमें नरेंदर के गुरू किरण के पिता मोहन नरेंदर का जानने वाला है तीन अंकों की कहान ही है ज्यान देंगे ठीक है थोड़ी से लंबी हैसले में इसको पढ़ने रही है तो पढ़ाई हुई है आपको पहले इसकी स्टोरी तो आपको पता ही है ना जो पहला अंक है उसमें किरण और प्रकृति का वरणन किया गया है और जो दूसरा अंक है रिशिकेश के सौंदर्य तथा नरेंदर का किरण से विवाह होना इसका वरणन किया गया है और क्या बता रहे हैं यहां पर जो नरेंदर है वो एक दिन इसी दुनिया से जब उसका विवाह हो जाता है इस दुनिया से दूर रह करके वो दूसरी दुनिया का सुख उठाते हैं लिकिन थोड़े टाइम के लिए पढ़ दिया है उपके पढ़ाया तो है मैंने उसकी बाद देखते हैं राजा निर्वंसिया कमलेश्वर की कहानी राजा निर्वंसिया जो है वो 1957 में लिखी गई थी राजा निर्वंसिया कहाने संग्रे में जो अन्य कहानिया प्रकाशित हैं वो कौन-कौन सी हैं एक तो राजा निर्वंसिया ही है इससी नाम के कहाने संग्रे में प्रकाशित हैं 1957 में कस्विक आद्म है 1958 थीक ये कमलेश्वर की है ये मतलब राजा निर्वंसिया भी कमलेश्वर की है और सारे कहानिये कमलेश्वर की है हुई भी दिशा इंपोर्टन्ट है ये सारी 1963 में मास के दरीये 66 क्यान 1973 आजादी मुबारत 2002 ये भी लंबी कहानी है हाँ, कहानी के पात्रे हैं जगपती जो चंदा का पती है, बच्चन सिंग का पाउडर है इसमें और दयाराम जगपती का रिष्टेदार है, दूर का भाई है, अन्या है इसमें राजा निर्बंसिया और उसकी रानी, बच्चन सिंग की चाची और इसकी मुख्य बिंदू है राजा निर्बंसिया कसभाई जिवन पर आधारीत कहानी है ये कहानी दो समान अंतर कथा प्रसंगों को साथ में लेकर के चलती है प्रथम कहानी एक लोग कहानी है राजा और रानी की तथा दूसरे आद्मिक यूग के नाइक जट्पति और चंदा राजा निर्बंसिया कहानी में आर्थिक विवस्था और निरूपताू तथा दामपत्य संभंध के तूटने तथा शंथ हीनता दंपत्य की समाजिक वह मांसित प्रड़ा का मार में एक चित्रन भी इसमें किया गया है अर्थ मानव के रिष्टे को जोड़ता भी और तोड़ता भी अर्थ मतलब पैसे की बात कर रहे हैं अर्थ होता है तो ना बच्चनी सही का अवरोधाता ना ना समाज चंदा पर उंगले वच्चन हो गई है ना ना चंदा पर उंगले उठाने की हिंबद करता अंगले इस पराणी कथा के माध्य से वादेश के पास होती है वर्तमा जीवन के विसंगती बोध को कलात्मक्ता के साथ चित्रित किया गया है यह कहानी वर्णानात्मक्ता से हटकर समाधात्मक्षाली में लिखी गई है ध्यान देंगे समाध्षाली में लिखी गई है यहां कहानी कमलेशुर की पहले कहानी संग्रे राजा निर्बंसिया में संकलित थी और इस कहानी में स्त्री की विवश्टा गरीबी और यौन शोशन का भी चित्रन किया गया है देखते हैं पिता कहानी जो ग्यानरंजन की है लेखा ग्यानरंजन प्रकाशन वर्चित सतानी का 1965 है पिता कहानी संग्रे में ही संगलित है यह पात्र है इसके पिता जो पुरानी विचारदारा को मानने में वेले हैं पूत्र है जो आदमिक विचारों का होता है और पूत्र की पत्नी का नाम है देवा अन्यो जो इसमें पात्र हैं वो है कप्तान भाई दादा भाई बहन वायू सेना में नौकरी करती है और जो स्वारी अन्य कहानिया है यह ठीक है नेट खतम अच्छा कोई बात ने ठीक है पिता पुत्र और पुत्र की पत्नी तीन बात रहें इसमें है ना इसको हम अब आगे बढ़ेंगे जो इनके और कहानिया है कप्तान भाई दादा भाई बहन बहन और वायू सेना में नौकरी स्वारी फैंस के इधर उदर बहुत इंबर्ड़न पर पूछे गई कहानियों 1968 में यात्रा निसवीकतर क्षणजी विस्ततर सुपना नहीं सदतर प्राम चंदरी तीवारी कह रहें इनके बारे में ग्यानरंजन मुख्य रूप से मधिवर्गी जिवनकी को रूपताओं वि देखे के की खाई को व्यक्त करने वाली कहानी है ज्यानरंजन ने अपने पिता कहानी के संदर्व में प्रतिनीदी कहानियों की भूमिका में लिखा है मेरी पिता कहानी में उसे पिता विरूदी दर्शिन के साथ जोडने की एक रांतिकारी अलुचना भी सामने आई है मैं इस तरीके को कभी भी पसंद नहीं कर सका क्योंकि मेरी कहानियों में नीजे मामले काफी हद तक जूट भी थे हलांकि भी सार्विजनिक सचाईयों के साथ स्वभाविक रोख से जोड़े जा सकते थे अमरिसर आ गया ये बीशम सहानी के कहानिया प्रकाशिन वर्श उनिसो तेहत्तर यह कहानी पट्रियां संग्रह में संकलेते ध्यान देंगे उनिसो तेहत्तर में इसमें कुल चौदा कहानिया है इनके अन्य कहानिया है भागे रेखा उनिसो त्रेपन पहला पार्ट सतावन भटकती राक चासट पट्रियां उनिसो त्यहत्तर वांग चो बहुत इंपर्टन कहानी पोचे जाती है उनिसो अठतर शोबा यात्रा 81 निशाचा 83 पाली 88 डायन 98 इसके पातर है सरदार तीतरा पठान दूबला बाबु गरीब मसाफिर उसकी पत्नी और बेटी और कोचन्य यात्री मुख्य बिंदू नावर सिंग कहारे साथगी और सहच्ता बीश्म जी की कहानी कला की ऐसे खू नहीं देती डॉक्टर सुरेश से गह रहे हैं कि वर्ग विश्म में आर्थिक विपनता और परिणान स्वरुप उत्पन चारित्रिक अंतर विरूद एवं कर्टुता उनकी कहानियों की मूल स्वर हैं जिसमें जीवन की प्रतिया टूट निश्ठा एवं संगर्षपर यह कहानी मैंश अली में लिखे गई हैं ध्यान लें भारत पाक विवाजन पर आधारी था यह जिसमें विवाजन की परश्रास सांप्रदाइक दंगों का चित्रन है परिंदे कहानी निर्मल वर्मा की है परिंदे कहानी संग्रे में ही प्रकाशित है इनके अन्य कहानी है निर्मल वर्मा की परिंदे कहानी के मुख्य पातर है कुमाओ के कॉन्वेंट स्कूल में शिक्षिका है सुधा जा है वो हॉस्टिल की सबसे लोप्रिय लड़की है जुली हॉस्टिल की लड़की जो फौजी से प्रेम करती है और डॉक्टर मुखर जी सरवादिक जिवन पात रहें इसमें मिस्टर हुबर्ट संगीत शिक्षक है गता लटिका से प्रेम करते हैं प्रिंसिपल मिस्टर चिडचड़ा विक्तित्व होने से अब ओल्ड मेट कहने लगते हैं उसको सभी सब ओल्ड मेट कहने लगते हैं स्कूल की प्रिंसिपल है मिस्टर गिरीश नेगी जो है वो कुमाव रेजिमेंट का कैप्टन है तता लटिका उससे प्रेम करती हैं फादर एल्मेंट भी है इसमें विशे जो है इस कहानी का या इस कहानी में अकेले पन और अलग आपके कारण जीवर में निरस्ता का वर्णन है मुख्य बिंदू नामवर सिंग क्या रहे हैं कि परिंदे निर्मल वर्मा की पहली क्रिती के साथ नई कहानी की भी पहली क्रिती है नामवर सिंग क्या रहे हैं परिंदे से यह शिकायत दूर हो जाती है कि हिंदी कथा साहित अभी पुराने समाजिक स संगर्ष के स्थूल धरात्तल पर ही मार्ट टैप कर रहा है संकालिन में निर्मल वर्मा पहले कहाने कान हैं जिन्होंने इस दाइरे को तोड़ा है बिलकि छोड़ा है और समाज के मनुष्य की बाहिया अंत्रिक समस्य को उठाया है नामर सिंग प्रिंदे से नई कहानी के शु पहंचानी है लेकिन निर्मल के हाथों वही स्थितियां इतिहास की विराट बनकर खड़ी हो जाती है और उनकी समुख खड़ा विक्ति सहसा अपने को उकेला पाता है नामर सिंग का दूसरा कतन परिंदे की लतिका की समस्या स्वतंतरता या मुक्ति की समस्या बहुत इंप से मुक्त होने के लिए प्रयासरत है सुरेश शौदरी कह रहे हैं इस पारे में कि परिंदे कहाने संग्रे की कहानियों में तास्गी थी मगर यह तास्गी इस कारण नहीं थी कि निर्मल वर्मानी इन कहानियों को अपने समय के इतिहास कि उस विराट नियती को पहचान लिय जो कि मरेश्यों को अकेला करती है लटिक का अकेलापन उसकी स्थिती भर है एसी समस्या नहीं जिस से वह बिढ़िद दिखाए देती निर्मल की कहानी बेवरे नहीं है बलकि ब्योरों में कहानी है निर्मल ने अपने कहानियों का मुख्य विश्य दूसरों से ना जुड़ पाने तथा अकेले रह जाने के अलगा बोध की स्थिति में दिखाये हैं रामदरश मेश्र इनके बारे में कहरें कि परिंदे जो है वो प्रतीक है परिंदे प्रतीक है परिंदे किसको बोलते हैं इसे परिंदे प्रतीक है तूट कर उस पहाड़ी स्थान पर एकत्र हो गए हैं लतिका डॉक्टर मुखर जी मिस्टर व्यूबर्ट भी तो परिंदे ही हैं किन्तु परिंदे तो एक ठहराव के बाद मैदान के रूड जाएंगे किन्तु वितीनों कहां जाएंगे ये तो उसे सुंसान पहाड़ी पर एक साथ होते हुए भी अलग-अलग रहने के लिए अब अभिशप्त है ठेक है चेप की दावत भीश्म साहनी की कहानी है अम वित्सर आ गया अब चेप की दावत दोनों ही तो प्रकाशन वर्चिस का 1956 है पहला पार्ट संग्रह में संगले थे ये कहानी, कहानी के बात रहें शामनाथ, शामनाथ की बतने शामनाथ की माँ और चीफ इस कहानी के मादेम से आदनी पेड़ी के बच्चों का माता पिता के प्रती बदते व्यभार तथा उपेक्षा पुन द्रिश्टे से द्रिश्टे को समवेदनात्म कुरूप से चुत्रत किया गया चेप की दावत यदार्थवादी कहानी है मदेवर्की, बहरी, आडंबर, प्रियता, पोखलेपन, मानसिक, अंतरद्वन्द, वर्गिस्तिती, पारिवारिक मुल्यों के प्रतियास्था, तथा पनप्रही अफसरवादी का चित्रन किया गया है और नई पीड़ी पर वेंगे है जिसका मुख्य लक्षे भौतिक प्रगति करना ही है मुख्य बिंदु है, डॉक्टर गोपाल रहा क्या रहे हैं कि इस कहानी मुख्य रूप से सांस्क्रितिक राज कांकन किया गया है जो मदेवर्क में आपनी वेशिक प्रभाव की देन है या पदवनिती के लिए बड़े अधिकारी की बेहतने मिस्तर की चाटू का रहे था यूरोपी संस्क्रिति की बोड़ी नकल की चेश्टा जूटी शान का दैनिय प्रदर्शन उच्च पदा अधिकारी के सामने भीगी बिली और मताहतों की सामने शेयर जैसे व्याभार करने की मानसिक पुराणी पीडी के प्रति ओमानवे व्याभार आधिमध्यवर्गी अंतर विरूत कांकर नि बिलगी, विलेखल कि सामान से भी बड़ी समस्या, सामान को छिपाने तो आसान है, लेकिन इस जीवित सामान का क्या करें, नांभर सिंग का गठा नहीं है ना, और शामनात अपनी मा को पूड़े करकट की भांती छिपाना चाहता है, मदु सिंग कहा रहे हैं, कि शामनात मां को इस घर से उस घर तक छिपाता करता है नवीनता यहा है कि मां इस पर नराज नहीं है क्योंकि वह भी अपने बच्चे की भविश्य के लिए चिंतिक है पर अपनी परिस्थेते पर संपुचित अवश्य है कहानी में शिक्षिती वह पिड़ी पर विंगे किया गया है जो कि पश्यमे सब्वेता के चादर ओड़े अपने आपको आदमिक समझता है और हर पुरानी चेज को उपेक्षा की दृष्टे से देखता है पुराने खयालातों के मां को भी पुराने वस्तों की भांती यहां महाची पाना चाहता है इस कहानी के मादिम से मद्वर्ग के आर्थिक व सांस्क्रेटिक अंतलवन को चित्रित किया गया है और आदनिक्ता के नाम पर पश्यमे सब्वेता के चादर ओड़े शामनाथ अपनी मां के प्रति मुले हिंता की कहानी के मुख्य केंद्र बिंदु है मद्वर्गी वेक्ति के दिखाप्टी पन तर्था खोकले पन को इसमें चित्रित किया गया है बेटा जो अपनी बुड़ी मां के त्याग को मां का पर्ज समझता है कहानी अपने पड़ी है ये भी विश्मिसानी के अन्ने कहानिया भागे रेखा वटक तिराख वांग्चु निशाचल हमने पीछे भी देखी थी डायन, पहला बाट, पट्रिया, शोभयात्रा और पाली सिक्का बदल गया कहानी है कृष्णा सोब्ती की 1948 में देश के आजाद होने के एक साल बाद कहानी के पातर हैं शाहनी, शाहजी शाहनी ज़ा वो मुख्य पातर है शाहजी शाहनी के बती है शाहनी के पास पलकर बड़ा होता है ये लड़का और मां के मरने के बाद शाहनी के पास से लएता और शाहनी है उसे पालती है हसेना है शाहनी के पत्नी गाउत खान जो है वो इसमें थानेदार है और अन्य पातरेस में वेगुपटवारी जैनदार और जैना और नवाव बीवी मुख्यविंदुस के कृष्णा सोब्ती के एक मात्र कहाने संग्राबादलों के घेरे में 1980 में ये छपी थी जिसमें कुल 24 कहाने संग्ल थे अन्य कहानिया इनकी कृष्णा सोब्ती की डार से बीचुरी 58 में यारों के यार 68 तेन पहाड 1968 ए लड़की 1991 नाम पट्टि का डरो मत में तुभारे रक्षा करोगा मेरी माँ कहां दादी अम्मा मेरी माँ कहां दादी अम्मा कृष्णा सोब्ती के प्रथम कहानी लामा कृष्णा सुब्ती की पहली कहानी कौन से है लाम वानी सुपचास में लिखी गई थी सिक्का बदल गया कहानी बादलों के घेरे में कहानी संग्रे में संग्लित है सर्प्रत्व 1908 इस तोई में सिक्का बदल गया कहानी प्रतीक पत्रिका में प्रकाशित होई है भारत-पाक विभाजन की समस्या को इसी कहानी इस कहानी मे तिल गया है में शाहनी मैं शाहनी के लिए बढ़वारी की कारण हुकूमत की बदल जाने से सिक्षे की बदल जाने का कोई मतलब नहीं रहा गया है उसे मानवी मुल्यों इस कहानी में विभाजन के समय लोगों की मनस्तितियों में बदलाओं को दर्शाया गया है जो निराशा ठीडा को विधत करती है इंस्पेक्टर और मातादीन चांद पर हरिशंकर प्रसाइदौरा लिखी गई कहानी कोटवाल और इंस्पेक्टर चांद की पुलिस के सिपाही हैं अन्नी कहानी संगरे हैं हसते हैं रोते हैं जैसे उनकी दिन पिरे और भोलाराम का जीव भोलाराम का जीव बड़ी थी मुख्य बिदू इंस्पेक्टर मातादिन चांद पर कहानी व्रसित विएग कि रचना है इसमें भारती शार्शन विवस्ता पड़ मातादिन की बादन से करार्ण विवस्ता किस पर भारतिय शार्शन विवस्ता पर धियान दे कि लौर्ड करजन पिरवtoo ज stor performed यह इसमें यह कहानी फेंटेसी शेली में लिखी गई है स्वपने का था हरिशंकर परसाई के अनुस्वान विंगी जीवन से साक्षात करता है जीवन आलोशना करता है विसंगितियों मिथ्याचार और पाकड़नों का परदा भाश करता है रामचंदर तिवारी कह रहे हैं परसाई नहीं कहानी के परंपरागत रूप बंत पर ध्यान ना देकर अपनी बात को अधिक से अधिक पैनी और नुकीली बनाकर पेश किया है समकालिन जीवन अथारत का ऐसा कोई पक्ष नहीं है जिसके विसंगतियों अंतर विरोध का उद्गाटर परसाई ने ना किया हो हरिशंकर परस जीवन का कालपने चित्रन तथा भारती पुलिस विवस्तास में व्यापत ब्रष्टाचार का रासपुर्ण वर्ण गिलता है जो राही कहानी है वो सुभद्रा कुमारी जोहान इसकी लेखी का और 1947 में ये कहानी लिखी गई है सीधे साधे चित्र कहानी संग्रे में ये प् पात्रे इसके कहानी में केवल दो ही पात्रे है राही एक गरीब और जिसे चोरी के जुर्व में जेल भेज़ दे जाता है और अनीता एक अमीर और जो स्वाजंतरता संग्राव में करांती कारेगति वीदियो की कारण जेल गई हुई है तो दोनों ही जेल जा रही है लेकिन अलग लग कारण है उनके जेल जाने के मुख्य बिंदू मुख्य मुक्ति बूद सुबद्रक मारे चौहान नारी के रूप में ही रहकर साधरन नारियों को आकांशा और भावों को वेक्त करती है बहन माता पत्नी के साथ सथ एक सची देश सेविका के भाव उन्होंने वेक इस कहाने की मादम से गरीबों के कल्यान कारे को ही सची देशबक्ति माना गया है इद गहां मुण्शी प्रेमचंद की कहानी है उनी सो ते इस में चांद पत्रिका में प्रकाशित हुए थी चीक है इद का चांद इस तरह से आप याद रख सकते हैं अने कहानी संग्रे सबस्तर अबनीधी 7 प्रेमचंद की कहानी संग्रे आपको बताई है यह हमने अभी देखे थे काल पर्सोई यह केते रहेएज प्रेमचंद के उपनियास कहा जाता है प्रेम्चन ने लिए अगा है सबसे उत्तम कहानी वह होती है जिसका आधार किसी मनुविग्यानिक सत्य पर होता है कहानी यसी रचना है जिसमें जीवन के किसी एक अंग या किसी एक अमनो भाग को प्रदर्शित करना ही लेखा का उदेश्य रहता है उसके शरीत उसके शैली उसके कथा विन्यास सभी उसके एक भाग को फुष्ट करते हैं उपन्यास की मांदे उसमें मानव जीवन के समबाद ब्रहत रूप से दिखाने का प्रियास नहीं किया जाता है एदगाह बाल मनुविग्यानिक कहानी है इसमें हामिद के मादिम से बालक के मन के स सहस्ता का सुक्ष में चित्रन किया गया है बच्चों में ईद की पर्व को लेकर तथा मेले घुमने जाने के लिए उत्सा कवर्णन है कहानी का मुख्य उदेश्य गरीबी लाचारी और बेबसी में बच्चे छोटी उम्र में समस्दार वो परिपक्व हो जाते हैं इस कहान के मुख्य पात्र हामिद है जो मेले में खिलाने और मिठायाना लेकर चिम्टा खरीद लाता है यह यहां बच्चे की समझदारी विवेक का सफ़र चित्रन प्रस्तुत किया गया है अमीना के मादम से इस कहानी में विद्वा, बेसहरा, बुड़ी के जीवन यापन के समस्या, समाज में व्यापत, आर्तिक विश्वंत, सबरश्टा, चारादी समस्यां को अजाधर करती है कहानी के पात्र कौन-कौन है, मुख्य पात्र है इसमें हामिद और अमीना, और अन्य पात्र है महमूद, महसिन, नूरिय और समी दुनिया का सबसे अन्मोल रतन कहानी है, प्रेम्चन की, लेकर प्रेम्चन है, मूल नाविन का नवाव राए, प्रकाशन वर्चन निस साथ, जो सोशे बतन इनकी कहानी है, निस वार्ट में, उसी में संकलित है, ये दुनिया का सबसे अन्मोल रतन, मुख्य बिंद इसके प्रथम उर्दु कहानी संसार का सबसे अनमोर रतन दुनिया का अनमोर रतन और संसार का सबसे अनमोर रतन कुछ भी संसार और दुनिया पर गन्फ्यूज मी होना एकी बात हैं 1907 है मैं प्रेंचन कौन में प्रत्रम उर्द्व कहानी संगले। सोजे वतन में ठीक है सोजे वतन में बाज कहानी को संकलन किया गया था जो निम लिखे थे इसके दुनिया वह भुब्वे वतन पहली सांसारी प्रेम और देश प्रेम दूसरी दुनिया का सबसे अन्मोल रतन तीसरी यह मेरा वतन है चाथी और शेक मुखमूल पांचवी मिले मातम और शोकप रसकार सोजे वतन कहानी संगरे को ब्रेटिस संगरे को उसमें पांच कहानी संकली थी जो हमने पीछे देखी थी ठीक है तो वो सारी देश वक्ति से संबंधी तीस ले अंग्रेज संगरे इसको जब्द कर लिया था प्रेंचन नाम से उनकी पहली कहानी बड़े घर की बेटी 1910 में जमाना पत्रिका में प्रकाशित हुई थी बहुत important है कि प्रेमचन नाम से इनकी पहली कहानी कौन सी थी तो प्रेमचन नाम से इनकी पहली कहानी बड़े घर की बेटी थी जो ने 110 में लिखी गई थी प्रेमचन नाम इनको किस ने दिया था जलदे से बताईए अभी परसों की class 7 ने आपको बताया था और ये जमाना पत की पहली कहांस नाम से बड़े घर की बेटी थीक है करिंडल कीम इनको उर्दो में कहानी लिखी है तो पहली में करनी से का वीडियो भीडियो यहां को मेरेब मेरे पास दूशा कनट्रोल नहीं है उस पर टीम काम करती है ठीक है मैं देखूंगे अगर शो नहीं हो रही है तो मैं आपकी कुंप्लेंट रेजिस्टर कर दोंगी और मैं सर्फ PDF डाल सकती हूँ एना पीडियुफ मैं डाल दोंगी प्रेम चंध को किसने प्रेम चंध के पहली हिंदी कहानीrence में अकर पूर्च अंजा सी है को आन्या है क्षा दॉक्रिय 거는 रहे हैं के बुमिका में पहली बार short story बत के अर्थ में कहानी का प्रयोकिया है तो कहानी को किया कहा मुशित दैनत कहानी को इन्होंने short story बोला है डॉक्टर रामिला शर्मा कि क्या खहरे कि कबीर के बाद प्रेमचन हिंदी के सबसे पहले रेंगेकार है ध्यान देंगे बॉटन का थन है दुनिया का सबसे अनमोर रतन कहानी देश प्रेम में देश प्रेम वह देश भक्ति की भामना से उत्प्रोथ है इस कहानी में प्रेस का आदर्श स्वरूप का चितरन दिल फिगार के मादिन सिखिया गया है जो अपने प्रेमी का दिल फरेम से सच्छी करता है तीन रतन के रूप में क्या-क्या दिखाया गया था इसमें क्या-क्या लेकर आया था वो पहला पवित्रांसु लेकर क्या आता है कैदी के आंसु फिर लाता है सती की राख तीसरे निमबर पर जब जाता है तो लेकर क्या आता है देश सिवा में की राख उनका एक कत रहें दिलफिगार जो कहानी का मुख्य पात्र है दिलफरीप रूप की मली का और मुख्य नारी पात्र है काला चोर वह कैदी है जिसे फांसी दी जा रही थी काले चोर को फांसी दी जा रही थी ठीक है अपना अपना भागे कहानी है जैनेंद्र की जैनेंद्र की जो कहानी अ जैनेंद्र की पहली कहानी खेल 1928 में विशाल भारत पत्रिका अम्रकाशित हुई थी जैनेंद्र का कथन है कि कहानी इति-बृति ही तो है यरि उसमें सिधी सिध्यांतर अर्था जीवन गती होनी चाहिए काल का कुछ स्बंदन, कुछ तनाव, अनभव हो वही तो कहानी का रस है जैनेंद्र की कहानी एक भूख है जो निरंतर समधान पानी की कोशिश करती है डॉक्टर लक्षमी नारेडला कहा रहे हैं कि जैनेंद्र मानव जीवन दर्शन के सबसे बड़े कहानी कार है राम जेंद्र तिवारी कहानी हिंदी के दर्शन मनुवेग्यान आध्यात्मक और भाव निर्वान को कला चेतना के साथ संपरेक्द करने का श्री जैनेंद्र को प्रापत है अपना-पना भाग्य कहानी आत्मक अध्या फिर मैशली में लिखे गई है इस कहानी के माध्यम से लेकक ने अपने व्यक्तिकत स्वार्थों से उपर उठकर नैतिकता पर उठकार और समाजिक जिम्मेदारी का सिंदेश दिया है जैनेंद्र के इस कहानी में बड़ा मार्विक धंग से एक गरीब बच्चे का चित्रन किया गया है जो भूक प्यास ठंड में सर्दी में मर जाता है क्योंकि किसी ने उसके मदद नहींगी यहां कहानी चार अंकों में है जिसमें भागे के वरो से चोड़ने की प्रवित्ति का चित्रन है मुल्शी दया नारायन निगम उनका पूरा नाम था जिन्नोंने प्रेमचन को प्रेमचन नाम दिया था नवाब राय को प्रेमचन नाम दिया था इस कहानी में प्रकृति का पहाड़िक शित्रों में व्यावत गरीबी तथा बाल श्रम का मार्मिक रंद से चित्रन प्रस्तत किया है अपना-पना भागे कहानी के केंद्रे में मुख्य रूप से अतें असाहाई गरीब लड़का है जो महनती है, स्वाभीवानी है भूखा रहने पर भी वह किसी के आगे हाथ नहीं पहलाता और नहीं चोरी करने के कोशिश करता है उसे काम की तलाश होती है लेकक्रेस कहानी में इस लड़के के मादिम से वह तमाम गरीब भारत वासीव का प्रतने दित्व किया है जो अपने भागे के सारे जीते है कहानी में समाजिक और आर्थिक वशमता, गरीबी और अमेरीके बीच अंतर को सपश्टूप से चित्रित किया गया है उसने कहा था कहानी चंद्रदर शर्मा गुलेरी के कहानी है 1915 में सरस्वतिपत्रिका में प्रकाशिव अन्ने कहानिया है इनकी गुलेरी जे कि सुख में जीवन बुद्दू का गांटर उसने कहा था तीनी कहानिया इनकी इंपोटन है तीनो सुख में जीवन जो है वो भारत मित्रपत्रिका में है भारत में सुख में जीवन है ना भारत में सुक्में जीवन इस तष़ स्याद कर लें सुक्में जीवन भारत में तर्पत्रिकावें बुद्धु का गार्ट था 14 उसने कहा था 15 सरसुती पत्रिकावीं कConラ राजिंद्रियादर ने उनने कहा था कहानी को हेंद्धी की पेहली कहानील माना है दियान दे मुख्य विद्व आचारे शुक्लिके निसान उसने कहा था गटना इसकी ऐसी है जैसे बराबर हुआ करती है पर उसमें से भीतर से प्रेम का एक स्वर्ग्य स्वरुख जांक रहा है केवल जांक रहा है निरलजजटा के साथ हाफ नहीं रहा है कहानी अभर में कहीं प्रेम के निरलजजटा प्रागलबता वेदना के विवत्स विवरित्ती विष्टती नहीं है सुरुची के सुकुमार के से सुकुमार स्वरुख पर कहीं आघात नहीं पहुंचता इसकी घटनाएं बोल रही है पात्रों के बोलने की अफिक्षा नहीं है तो मतलब इसमें कैसा प्रेम है आदर्श प्रेम दिखाया गया है कि ऐसा नहीं है कि प्रेम के लिए मतलब कुछ निरलजजटा दिखा दी गई हो है इसमें क्या है आदर्श प्रेम है और त्याग की भावना क्योंकि प्रेम में त्याग सबसे ज़्यादा जरूरी होता है अगर किसी के अंदर त्याग नहीं है तो वह प्रेम प्रेम नहीं माना जाता है अगर किसी ने त्याग किया है प्रेम के लिए तो वह और इजनल प्रेम ह कहानी कहीं सरश्णा की दृष्टी से चंद्रधर शर्मा गुलेडी की कहानी उसने कहा था विकास के सामाने नियम के रूप में बलकि अपबाद के रूप में सामने आती है तो टाइम हो गया किसी ने मुझे बताया गया इसमें गैंगरीन कहानी है आकाश्टीप कहानी है गैंगरीन कहानी अगें की दौरा लिखी गई है 1934 में विपत्तगा कहानी संग्रे में रोज नाम से छप्टी है यह उनी सो नब्डे में ठीक है विपत्तगा की पांचवे संस् कि जो है तो पिसकी बाद अकाश्टीप कहाने संग्रे में इसिंग लेथ है यह संक लिए होसी घटवार कहाने संग्रे में प्रकाशित है trap आगे है गुल्फाम प्रैश्व नत्रेनकों कि औरironी 입니다 अप्राश्पत्रिका में सरप्रतम प्रकाशित हुई थी उन्हें स्वनसर्थ में ठुम्रे कहानी संग्राय में ध्यान दें तीसरी कसम जो कहानी है ठुम्री कहानी संग्राय में प्रकाशित है आद्री आदिम रात्री की महें 1967 ये नहीं की कहानी ये लिखी गई ड्रेरुजी की ठीक है और यहां पर ये चला लग रहा है इसलिप बता नहीं चला रहा है तो अपना ध्यान रखें अच्छे से बढ़ाई करें और आज की क्लास कम स्टार्ट करते हैं यूनिट नमबर नाइन आज हमने पढ़ना है और पिछली यूनिट से आपने पढ़ी हैं आज हम पढ़ने वादे हैं यूनिट नमबर नो हिंदी निपन्थ आवाज मेरी इतनी ठीक है क्योंकि मुझे तबीय थोड़े सही नहीं लग रही है अपने भी तो ज्यादा जोड़ से मैं बोलने पहूंगे इतना ठीक है ना चले हिंदी निपन्थ एक आई नौस तो पहले समाने पर इच्छे देखते हैं इसे सिर कुछ भारी भारी सा लग रहा है वैसे में पीपीटी बिना रही थी कापकी देर से तो लगातार लैपटॉप देखके आंखे आंखे कुछ ऐसी हो गई हैं दर्दसा और सिर भारी लग रहा है आजव शिम्ला गर्मी में सर्दी का है सास हाँ ठीक है एक चली पीपीटी बिना रही थी तो लगातार वो स्क्रीन देख देखके वो प्रॉब्लम हो जाते हैं आंखों में फिर सिर भी भारी भारी हो जाता है उस वज़े से तो वही हुआ है फोन में पढ़कर हाँ फोन में फोन में तो उससे पढ़ा ही नहीं जाता बहुत दिक्कत होती है कोशिश किया करें अपने नोट्स बनाया करें नोट्स पढ़ा करें है ना उन तो बहुत डेंजिरस है सीधा सा रांखों पर होता है चलें शुरू करते हैं हिंदी निवन्द की शुरुवात होई है 19 सदी के उत्तरार्थ से हिंदी के प्रात्मिक निवन्दों को आचारे शुक्लों ने गद्दे प्रवन्द कहा है हिंदी का प्रात्म निवन्द कार कौन है इसको लेकर विद्वानों में मत भेद रहा है विद्वान एक मत होकर बाल कृष्ण भट को हिंदी का पहला निवन्द कार बानते हैं या फिर हिंदी निवन्द के जनक की रूप में स्विकार करते हैं किसको बालकृष्ण और भटको क्या हुआ मैं आपको क्या हो गया कुछ नहीं थोड़ा से सिर भारी लग रहा है लगतार बैठ बैठ के और फोन नहीं देख के सरी लैप्टॉप देख के फीपीटी बिना रही थी आपके लिए आचारी शुक्लिक एनसार भारते इंदु हरिष्चंद्र हिंदी के प्रथम निबंद का रहे हैं शुक्लिक इसको मानते हैं भारते इंदु को ध्यान दे भारते इंदु यूग में निबंदो में नए प्रयोग हुए निबंदो में प्रोड़ता द्वेदी यूग में आई इसी दौर में भार्षा का मानक रूप निर्मित हुआ प्राड़ता कब आई है वेद यूग में आई है और भारतेंदो यूग में क्या हुआ निबंधों में नई प्रयोग हुए ठीक है हिंदी निबंध के विकास में आचारे शुकले का विशेश महत्व है जैसे कि इधर देखते हैं हिंदी निबंध को तीन यूगों में बाटा जाता है शुकल पूर्वियूग, शुकल यूग, शुकल अतर यूग जैसे हम कहानियों में देखते हैं ना प्रेमचंद कहानी के केंद्र है प्रेमचंद कहानी के केंद्र में है तो प्रेमचंद पूर्व कहानी, ऐसे पढ़ते हैं, उसी तरह से जो निबंध है, निबंधों में केंदर किसको माना जाता है, शुकली जी को माना जाता है, ठीक है? तो शुकली जी को केंदर में रखते हुए, हम देखते हैं, शुकली यूग के निबंध, शुकली यूग के निबंध, शुकली यूगीन और शुकलोतर निबंध, इस तरह से हम देखते हैं, वैसे ही नाटको में हम किसको रखते हैं सेंटर में, जल्दी जल्दी से, यहां मेर साथ रहें और फटा-फट मेरी बात बहुत जबाती है ठीक है नाटकों में हम किसको सेंटर में रखते हैं अगरे बेंग नमस्ते जेशनकर प्रसाद को है ना तो हम क्या कहते हैं प्रसाद यहाँ पे केंदर में रहते हैं और हम कहते हैं प्रसाद पूर्वनाटक प्रसाद यूगीन नाटक प्रसाद उत्तर नाटक इस तरह से है ना तो वैसे ही कौन है यहाँ पर भारतिन दू नहीं प्रसाद जेशनकर प्र छुकल पूर्वी यूग के जो निबंध है वो अलग है जो यूदि यूग करसल के उनीश सो हुई है भारतेंदु हरिश्चेंद्र ने 8808 में कभी वच्छ सुधा का प्रगाश्र आरंब किया जल्दी से बताएं भारतेंदु की तीन पत्रिकाओं के नाम फटाफट उतने में मैं बुक लेकर के आ रही हूँ जल्दी जल्दी से यहां पर लिखें भारतेंदु की तीनों पत्रिकाओं के नाम बताएं जल्दी से जल्दी करें महां है खो अल्योंके तौनी शक्रहो ताहरा अजाश्र आफ़िश्र क्योंगर्ड है यहक। कि यहक्रों च ? जदिनी कविवचन सुधा हान जी और कविवचन सुधा का प्रकाशन बदा रहे हैं यहां पर प्रकाशन मतलब की जब निकाली थी यह पत्रिका नाम क्या था प्रताप नरण मेश्रुदौरा प्रकाशत पत्रिका कौन से थी? ब्राहमर्ण, बहुत important पत्रिका है ये? हरिश्द्र चंद्रे का? ओके, हरिश्द्र चंद्रे का, इसका पहले नाम क्या था? पहले का नाम क्या था इसका? 68, 73, 75 चंद्रिका का नाम पूछ रही हूं मैं चंद्रिका थाप के हिसाब से जल्दी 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 अच्छा आपको पता है कि इसका नाम चेंज किया था इस पत्रिका का इस पत्रिका का नाम चेंज किया गया था मैगजीन हरिश्चंद्र मैगजीन इस पत्रिका का नाम चेंज किया था कितने अंकों के बाद नाम चेंज किया था जल्दी से नाथ हुंक नाम चेंज कितने नाम स्काइब था था मिर्गणा पत्रिका नाम चेंज किょंक점 प्रताब नारण मिश्र की जो पत्रिका थी ब्राहमण, बाल कृष्ण भट की पत्रिका थी हिंदी प्रदीप, ठीक है, और बदरी नारण चौदरी प्रेम घन की आनन्द कादम भी ने, प्रमुख पत्रिका आए हैं, प्रमुख निबंदकार, बाल कृष्ण भट, इन्हें आचारे शुक्ल ने क्या कहा है, हिंदी का स्टील, इनको हिंदी का स्टील कहा जाता है, और हिंदी का एडिसन किसको कहा जाता है, यह पता है, जनुदी से बताईए, इन्हें आचारे शुक्ल ने हिंदी का स्टील कहा है किसको बालकृषिन भट को कलिराज की सभा इनका पहला निबंध है जो कविवचन सुधा नामक पत्रिका में प्रकाशित हुआ था कविवचन सुधा किस ने निकाली थी पत्रिका भारतें दोने उसे पत्रिका में ये वाला निबंध यानि कि कलिराज की सभा वापरकाशित हुआ था ये मनोविकार संबंधी निबंध के प्रणेटा माने जाते हैं तो मनो निबंधो को ये लिखते थे भठची विचार प्रधान निबंधकार है इनके इसके साथ इनुने भवावात्मक्ांञों निबंद भी लिखे हैं अब ये भावात्मक वर्णनात्मक अधात्मक निबंद क्या हैं कैसे हैं इसकी सारी आपको जो डेटेल है वो मिल जाएगी शौट वीडियो में फिलर फॉर्म यूट्यूब चैनल पर जाएगा वहां पर मैंने निबंदों के पूरे जितने भी टाइ साहिति जनसमू के रिदे का विकासे ये इनका निबंद भी है और इनकी पंक्ती भी पूछी जाती है तो ये गधन माना जाता है बालकृष्ण भट का क्योंकि इनिका निबंद है आत्म निर्भरता इनका निबंद है, ठीक है उसके वाद आते हैं भारती इंदध हरिश्यंद्र पर शिवदान सिंग चोहां नहीं इने हिंदी का पहला निबंकार माना है और किसने वाना है भारती हिंदू को हिंदी का पहला निपन्द का फास्ट फास्ट बताएं अंसर दें जल्दी जल्दी से क्या संजे बंडा विजे मुर्मो क्या क्या है भई मनेशा क्या क्या है यह बिटिया इनके विद्य गुरु मारे जाते है शिप्रसाथ सितारे हिंद किसके भारती हिंदू के सुरियोदे सुरियोदे अभी आ जाएगा इसी में ही आगे देखते है जो आप नाम बता रहे हो तो मुझे कुछ जाने पेचाने भी नहीं लग रहे क्या है वो इनके प्रमुक निबंध हरिश्चंद्रिका में प्रकाशित हुए हैं इन्होंने इतिहास, पुरान, धरन, स्मास, सुधार, जीवन, यात्रा, वरिनन, भाषा, आदिविश्व पर निबंध लिखे हैं महारत वर्षक्यों नति कैसे हो सकती हैं और जाती संगीत निबंध में राष्ट्र में उनकी गहरी निष्ठा व्यक्त हुई हैं इनके निबंधों की भाषा में उर्दो, संस्कृत और बोलचाल की हिंदी के शब्दों का प्रयोग हो आया और एक है अद्वुद्सवपन ठेक हैं दो अलग अलग तरह के हैं एक जैसे मतलब दिखते हैं तो एक जैसे निबंध हो उनको एक बार देख लेना ठेक है प्रदापनारण मिश्ट्रे इनके निबंदों का पहला संकलन निबंध नवनीत नाम से प्रकाशित हुआ था इनके 151 निबंध प्रदापनारण ग्रंधावली में संकलित हैं इनके प्रसिद्धी आत्मविंजक निबंध कार के रूप में हैं इनको आत्मविंजक निबंध कार माना जाता है ठीक है प्रदापनारण मिश्रकों शेली कि दृष्टी से नोने वर्णन आत्मक विचार आत्मक भावाब आत्मत था हाज शे वे इंगे पर्वखनी बंद लिखे हैं शुक्ली जी नहीं हिंडी का एडि सन कहा है किसको प्रताप अयरं मेश्र को हिंडी का स्ट्रील किसको कहा जाता है हिंडी का स्ट्रील प्रमुखनिबंध इनके स्त्री, नारी, जुवा, देशी कपड़ा, इंकम टेक्स, हम राजबत हैं, मुक्ति के भागी, भौ, धोका, आप बात पेट, ठेक हैं? तो इस तरह के निवन दिनों ने लिखे हैं, इनको कहा जाता है हिंदी का एडिसन, और हिंदी का स्टील किसको कहा जाता है? बालकृष्ण भट को, very good. साहिते नवनीत नाम से अम्भीका दत्व्यास का निवन संग्रा है, जो साहिते नवनीत अभी हमने पीछे देखा था, कि इनके पूरे निवन्द इसमें संगलित मिलते हैं, ठीक है, तो वो किसने लिखे हैं, साहिते नवनीत, हमने कहा देखा था, पहला इनके निवन्दों का जो संकलन है, ये नवनीत नाम से अम्भीका दत्व्यास का निवन संग्रे है, यम लोग की आत्रा राधाचरण गोस्वामी ने स्वापने शाली में लिखी है, भारत् coalition के स्मृद्धी लाला श्री निवासदास के निवंदों में सबसे महतऽपन माना जाता है, का शीनात खत्री को क्या कहा?, मात्री भाशा का सच्चा सेवक, ध्यान देंगे, बूच्छा जार सकता है आपको यह, आगे आते हम दुएदी योग पर, इस यूग में विश्यवस्तु शैली एवं विचारधारा की द्रिष्टी से विकास परिलक्षित होता है सरस्वती पत्रिका में बहुत सारी शेजें नहीं पता मुझे बहुत सारी चीजें छपती थी इस यूग में भाष्णा और व्याकरण संबंदी सरवादिक निवन लिखे गए हैं इस यूग में भारतिंदु यूग की आत्ममिंजिक शैली का फ्रांस हो गया अधिक जानकारी के लिए आप संपर करें शुक्ल वाली बुक से चीक है ट्रदाप नरायन मेश्र और अंबिक आस्वारी किसको वालकृष्ण भठ को ना हुआ साय करा तरिए को ए commenceत है, वालकृष्ण सर्वारी को गवा делает सज्क्रोफिक गवार वालकृष्रन साय कैने लिए को वालकृष्रे only आप लोग को क्या ऐसे ही है कि क्या हो सकता है अपने निबंदों से सब को जगाने का प्रयास यह शुक्र वाले हुप में आपको मिल जाएगा बड़े अराम से ठीक है अभी हम अपना डिटेल में जाने ही रहे हैं पिर भी मैं कोशिश करती हैं कि अगर आपके काम का कुछ मुझे मिल जाता है करते हैं सबी करते हैं रिविजन करते हैं चाहते हैं कि तुम हो नहीं पाता बस चाहते ही हैं हो क्यों नहीं पाता क्या समझ से आ रहे हैं ठीक से क्लास नहीं हो पारा आपकी तवीद ठीक नहीं है ना पहले आप अपने तवीद को सही करिए काम आजाता है अंग्रेजी गद्य साहिते में जो काम स्ट्रील एडिसन ने किया था हां सही है सही है बिल्कुल सही है एक्जेक्टली मझे वर्डिंग याद नहीं आ रही है तो मैं चाह रही हूं कि मैं आपको पढ़के बता देती हूं प्रताप नरायन मेश्र शुकल इनके बारे में कह रही है प्रताप नरायन मिश्र और बालकृष्ण भट ने हिंदी गद्य साहिते में वही काम किया है जो अंग्रेशी गद्य साहिते में एडिसन और स्टील ने किया था हाँ बसे इनके बारे में इतनी पंती दी हुई है ठीक है ठीक है मिल गया मुझे थेंक यो काम तो सबको होते हैं उसी में से तो टाइम निकालना पड़ेगा थोड़े दिन के लिए काम छोड़नी सकते हैं ऐसा कौन सब तुम लोगों ने अपने परिवार पालने हैं हाँ बस इतना ही लिखा है इसमें प्रताम नारेन मिश्र और बालकृष्ण भट ने हिंदी गद्य साहिते में वही काम किया है जो अंग्रेजी गद्य साहिते में एडिसन और स्टेल ने किया था ठीक है चले अब आगे चलते ह इस यूग में भार्षा और व्यक्राण समधी सरवाधिक निवन्द लिखे गए है इस यूग में भारते इंदु यूग की आत्मियंजिक शैली का रास हो गया था अच्छा इसमें लड़का और लड़की की बात कहां से आ गई काम काम से होता है जिसने काम करना है उसने करना ही है वो चाहे लड़का हो चाहे लड़की ठीक है यहाँ पर आप मेल फीमेल पे मत चाहिए प्रमुख निवंदकार महावेर प्रसाद वेदी इनके बहुत संखेक निवंद परिश्यात्मक या आलोशनात्मक प्रिपडियों के रूप में है इनके रशनाओं को आचारे शुकल ने क्या कहा है बातों का संग्रे ठीक है किसके निवंदों को महावीर प्रसाद वेदी क ने बंदू को क्या कहा है शुक्ले जाएंगे बातों का संग रहे हैं तो महावीर प्रसाद वेगी तुछी देख लेते हैं थोड़ा सा एडिसन और स्टील नाम है जी अंग्रेजी साहित्य में एक कवीता है नागरी तेरी यही दशा बताएं किसकी है नागरी तेरी यही दशा क्या लिखते हैं इनके मारे में शुक्ले द्वेदी जी ने सान 1903 में सरस्वती के संपाधन का भार लिया तब से अपना सारा समय लिखने में ही लगाया लिखने की सफनता वे इस बात से मानते थे कि पार्ठक भी उससे बहुत कुछ समझ जाएं कई उपियों के पुस्तकों के अतरिक तो उन्होंने फुटकल लेख भी बहुत लिखें पर इन लेखों में अधिकतर लेख बातों का संद्रे के रूप में ही हैं भाशा किनूतन शक्ति चमतकार के साथ नई-ने विचारों के उद्भावना वाले निबन बहुत ही कम मिले हैं मतलब बाते ही हैं उसमें जादा कुछ काम की बाते नहीं हैं नागरी तेरी यही दशा माविफ सद्वेदी रसगे रंजन में इनके निबन संगरहित हैं ध्यान देंगे लौर्ड बेकन की निबन्दों का अनुवाद बेकन विचार रतनावली नामक शिर्षक से इनोंने किया है लौर्ड बेकन की निबन्दों का अनुवाद किया है इनोंने बेकन विचार रतनावली शिर्षक में छपे हैं वो निबन इनके दो लेख हैं कि हिंदी नाम की कोई भाषा ही नहीं सरस्वती में छपा था 1913 में और आरे समाज का कोप ये भी सरस्वती में ही छपा था 1914 में ठीक है जो extra मतलब additional knowledge आपको दे रही हूँ नोट कर लेना किसने काशी नागरी प्रचारणी सभाने प्रदान की थी इनको आचारे की उपादी महविप्रसद वेदी को ये भी आपको पता होना चाहिए कहने के आप शक्ता नहीं कि दुएदी जी के लेख या निबंध विचारात्मक श्रेणी में आएंगे तो इनकी निबंद किस श्रेणी में आते हैं? विचारात्मक निबंदों में. लंबी गवेता है ये, अच्छा, very good. आगे हैं, दुवेदी जी के लेखों को पढ़ने से ऐसा जान पढ़ता है कि लेखक बहुत मोर्ती अकल के पार्टकों के लिए लिख रहा है. आगे हैं, प्रमुक निबंदों के संपती शास्त, रसग्य रंजन, लेखा अंजली, उपनियास रहस्य, कालिदासकी, समय का भारत, भार्षा और व्यागरण, म्यूनेसी पॉलिटी के कारना में. ठीक है? आगे चलते हैं, बालमुकुन गुप्त. बालमुकुन गुप्त जी का प्रादुर भाव भारतेंदु योग और वेदियों के संक्रमण स्थल पर एक व्यस्क निबंदकार के रूप में हुआ था. इसका मतलब क्या है? कि जो बालमुकुन गुप्त हैं, इनको एक कड़ी कहा जाता है, भारतेंदु योग और वेदियों के कड़ी कहा जाता है. इनको दोनों योगों को जोडने वाली कड़ी इनको कहा जाता है. किसको? बा आजिक राजनेतिक परिस्थितियों के यथार्थ चित्रन के साथ साथ विदेशी शाषन के प्रती आकरूश बेन निबंदों में मुख्रित हुआ है. शिवशंभू के चिठ्थे आपको पता ही आपके सलेबस में हैं. और चिठ्थे और खत बनाम लॉड करजन, विदाई स भाषन आदिन के प्रसिद निबंध हैं. इन्होंने आत्मराम नाम से महाविपसाद वेदी के निबंध भाषा और व्याकरण में प्रयूपता, अनस्तिरता, शब्की, आलोचना की. इसके बारे में आपको पता हैं. इन्होंने क्या किया था? महाविपसाद वेदी जो थे आपको पता ही है कि भाषा पे बहुत जादा काम कर रहे थे और सरस्वती पत्रिका के मादम से इन्होंने बहुत काम किया है भाषा पर. भाषा को ठीक करने के लिए इन्होंने व्याकरण को स्पेशल इन्होंने ठीक करने के लिए उसकी तुर्टियों को दूर करने के लिए में बहुत काम किया और सरस्थी पत्रिका में जो भी लेख इनके पास छपने के लिए आता था तो उसकी पहले ये भाषा व्याकरन ठीक करते थे कोई मात्राओं की गलती है कोई व्याकरन संबंदी कोई भी थूटी है तो उसको ये सही करते थे पहले तो क्या हुआ कि इन्हों में एक शब्द लिख दिया भाषा व्याकरण इन्होंने एक लेख लिखा भाषा व्याकरण माविपसादवेदी का लेख है इन्होंने एक लेख लिखा भाषा व्याकरण अब देखो भाषा पर है व्याकरण पर है कि इन्होंने क्या कर दिया अनस्थिरता शब्द लेख आप एक तो स्थिरता शब्द होता है, स्थिर, स्थिरता, और एक अस्थिरता होता है, अस्थिरता, तो अस्थिरता कोई नहीं होता, नहीं लगना था इसमें बीच में, तो स्थिरता और अस्थिरता दो सही जो व्याक्रण के तौर पर अगर हम देखें, तो ये दोनों सही श प्रिय शिष्य बालमकंद गुप्त आत्मविंजन आत्मविंजक बताया कि जितने भी ये निबंधों के जो अलग अलग हो है प्रकार है प्रकार कह सकते हैं इसकी मिनना एक वीडियो एक नहीं है तीन-चार वीडियो आपको मिल जाएगी आप अपने चैनल पर जाएं फिलर फॉर्म योट्यूब चैनल पर वहाँ पर शॉर्ट्स में जाकर के वहाँ पर देख लेना यह सारा तो आपको सारे आपको वहाँ पर पता चल जाएंगे कि के प्रकार है ठीक है तो अभी यहाँ पर हम इस चीज़ पर डिस्कुस कर रहे हैं कि अस्थिर्ता और स्थिर्ता दो शब्द है अनस्थिर्ता कोई शब्द नहीं है महाविर्प सादुएदी से गलती हो गए कि इन्होंने भाशा और वैकरण में क्या लिग दिया अनस्थिर कई चेले होते हैं जो गुरु को दूआ देते हैं परिशान करते हैं गलतीय ढूंते हैं ताम खेंचते हैं तो इसी तरह से बालमकुंद गुप्त ने भी किया कि अब सामने तो आ नहीं सकते थे बालमकुंद गुप्त सामने तो बता नहीं सकते थे आकर कि कि आपने ये गलत जलदिया वहाः पर आपना थाकि किसी को पता ना चले बस अपनी बात में बोलू मेरी बात सुननी जाए मेरी बात परमनन किया जाए गाहर किया जाए लेकिन किसी को ये पताना चले कि मैं कौं हूँ है नऄ तो अब teacher है, guru है तो guru तो जानता ही है । कSun कौन ऐसा काम कर सकता है कौन ऐसी शरारत कर सकता है तो गुरू को पता होता है किस की भाशा कैसी है, कौन कैसा कर सकता है क्या बोल सकता है, क्या नहीं बोल सकता है ये गुरू से बहतर और कोई नहीं जानता तो उनको पता चल गया उनको पता चल गया कि इन्होंने ऐसा किया है तो फिर उन्होंने भी उसके जवाब में कुछ लिखा, है ना, आत्माराम की टेंटें, तो इन्होंने क्या किया, महाविप सद्वेदी ने उसके जवाब में, यानि कि आत्माराम के जवाब में क्या लिख दिया, आत्माराम की टेंटें, एक लेख लिख दिया इन्होंने भी आत्माराम की टेटे ठेकिया? तो ये इन्होंने माविर्प साद्वेदी ने एक लिख दिया इसके ऊपर अब चलते हम आगे आङे आचारे माविर्प 스ाद वेदी के अनुसार क्या कहते हैं माविर्प्र 스ाद वेदी अच्छी हमेदी बस एक ही वेक्ति लिखता था वो है बा अच्छी हिंदी बस एक ही वेक्ति लिखता था वो है बालमकुद गुपता गुरू है तो गुरू को पता ही है कि मेरा कौन सा शिश्य अच्छा है चलो मेरी गलते हैं भी ढूंड रहा है तो भी अच्छा गुरू का तो काम है कि वह अच्छा ही बताएगा और टुशंसा था वो है बालमकुद गुपत ठीक है यहां तक clear है सबको यात्मराम वाला अनस्थित्नक शब्द वाला सब clear है किसी को कोई confusion है इसमें तो बता दें मैं आपको फिर से बता सकते हूं जलदी जलदी से किसी को कोई confusion है क्योंकि important है आपको एक्जाम में पूछा जा सकता है ये द लेदियों के सरवादिक सर्शक्त निबंधकर माने जाते हैं विश्य वस्थू के धरातल पर इनके निबंध भावातमक निबंधकर हैं स्वाधीन चिन्तन भाछा के लाक्षन एकता था विंग्यात्मक ता निबंध उनकी निबंध शैली की प्रमुक विशिष्टाएं हैं उनकी विक्ति विंजे क्ललित निबंध अद्वेदियों की महत्पुन उपलब्दी हैं इन्होंने कुल छे निबंध हिंदी में लिखे हैं आचरण के सभेता इनका important मजदूरी और प्रेम आपके syllabus में भी है सच्चिवीरता पवित्रता कन्यादान अमेरिका का मस्त कभी वॉल्ट विट मैन इनकी निबंध है ठीक है शिप उजन सहाई के लगबद 220 निबंध है शिप उजन सहाई रचनावली के खंट तीन में संकलित है निराला ने ने भाषा का जादूगर कहा जाता है तो किस ने कहा है निराला ने कहा है इसको देख लेना कच्छवा धरम मारेसी मोहिक उठाओं विक्रम और वर्षी के मूल कथा गुलेरी जी के प्रसिद निबंध है इंपॉर्टेंट है इतना अच्छा समझाए हो मैं आज भूलने सकता है एक्जाम तक ओखे जी अच्छी बात है भूलना ने चाहिए शुकली युग 1920-1940 आचारे शुकली के निबंध शेतर में प्रवेश से हिंदे निबंध साहिते को एक नाया आयाम मिला इस युग में स्रजनात्म द्रिष्टे से निबंध के अधिक लक्षन निर्में थूए इस युग के निबंध कारों में आचारे शुकली गुलाव राय, चेशंकर प्रसाथ, सुमित्रा नंदन पंध, निराला, माधिवी, प्रेम चंद, शांति प्रेद्वेदी, राहुल निबंध कार है, निबंध की परिभाषा ये क्यासे देते हैं, क्या कहते हैं, यदि गद्ध कवियों या लेखकों की कसौटी है, तो निबंध गद्ध की कसौटी है, भाषा की पूर्ण शक्ति का विकास निबंधों में ही अधिक संभव है, एक कथन है, हिंदी गद्ध का किस से माना जाता है शुकले ने किस से माना है नाक कहाणी उप्रियास निबन्ध आप्शन आपके सामने नाटकानि पन्यासने बन्द बताईए शुकली जी की निभंद चिन्टावणी के चार भाग alleen चिन्टावणी एक निभंद है इनका चार भाग में अगया मिश्वनाद परसाद मिश्र यह 1945 में प्रकाशित हुआ चिंतावणी भाग तीन के संपादक है नामवर सिंग ध्यान देंगे किसके कौन संपादक है कम लिखा गया 1983 में चिंतावणी भाग चार के संपादक है कुसुम चतुरवेदियो रोंप्रकाश सिंग 2004 में यह चिंतावणी के उपर पूरा पेश है जो इंपॉर्टन है इंदी गद्य का विकास किस से हुआ है एक जवाब अभी तक आया है दूसरा जवाब भी आया है निबंध शुकली जी ने प्राय विचारपुर्ण विश्यों को ही निबंध का विश्य बनाया है कलात्मक निबंध का जनवदा माना जाता है देखा-देखे है वह चुकली का अचारय फ्रोपुर्ण थूड़ का अचार या मुरब्धे यदि प्रेयम सो अपने है तो शृध्य जाध्रण को शृध्धा अर्प्रेयम के योगण अबыхति है बहुत बार पूछा गया यह वाला किता पाला पलट रही हो अभी श्रद्ध का व्यापर स्थल विस्त्रित है फ्रेम का एकांद जिस प्रकार आत्मा की मुक्तवस्था ग्यान दशा कहलाती है उसी तरह रिदे की मुक्तवस्था रस दशा कहलाती है गुलाब राय आगवन शैली के निबंदकार है उनके निबंद, प्रमुक निबंद है मन की बाती, ठलवा क्लब, मेरी असफलताएं कुछ अतले, कुछ गहरे, मेरे मकान, अध्यन और अवसाद आदी पता नहीं मजे, अब नहीं पता अब नहीं, बताओंगी कहानी भी है, दिनेश, अच्छा न्यास भी है, कहानी भी है, नाटक भी है, सब बोलो भई तुम कोई न कोई तो सही हो गई जैशन कर प्रसाद, कावे और कला, तथाने निबंद, यथार्थवाद और चायवाद, रहस्यवाद आदी निराला, निराला की निबंदों में, प्रबंध प्रतिमा, प्रबंध प्रतिक्षा, प्रबंध पूर्णिवाद, चाबुक, बहुत बार पूछा गया है, प्रबंध पद्म और चयन, चाबुक और चयन, बहुत पूछे रहाते सुमित्र अन्दन पन साथ वर्श एकरी खांगन प्रकृति कांचल मेरी साहतिक माने थाए आदी नोटा ऑप्शन में नहीं है मैंने ऑप्शन देए यहां चार भाई सहब यह रहे अपने चार ऑप्शन परस्ट, सेकिंड, थर्ड, इन फॉर्थ ठीक है? मादेवी वर्मा की निबंदों में देखते हैं श्रिंकला की कडियें, बियाले स्मिक, शनदा, 57 साहित दिकार क्याथ था 1964 संभार्शन पचत्त, संकल्पिता 68 आदी फरस्ट है फरस्ट में क्या था? नाटक अच्छा शुकली उतर युग शुकली उग के बाद एक बर फिर निबंदों में व्यक्तिक्ता का समवेश हुआ है और वह विचारों को प्रकट करने का प्रमुख वसर्शक तमाध्यम बना है इस युग में तीन प्रमुख शैलियों ने निबंद लेखन को उतकर्ष पर पहुंचाया विचार के स्पष्टता और तरपुन चिंतन मनन होता है जयनेदर कमार प्रष्टुद प्रेशन जड़ की बाद पुर्वोदे देखुई यहां पर मैंने आपके कहा था पुर्वोदे, सुरयोदे, सर्वोदे सर्वोदे जो है, वो महात्मागान्धी ने लिखा है और सुरयोदे हमने पीछे देखा था भारते-इंदू का पुर्वोदे है यहां जैनेंदर कुमार का और एक है चंदरूदे चंदरूदे किसका है वो मुझे याद नहीं आ रहा साहित्य का श्री और प्रे मंथन सोच विचार समय और हम साहित्य और संस्कृति आ दी डॉक्टर संपोड़ानंद क्रेस्टल वेचार भाषा की शक्ति और अन्य निबंद चिद्विलास, जीवन और दर्शन, शिक्षत अदेश्य, समाजवाद आदी नहराफ्तिस, हिन में से कोई नहीं मैं अंसर तो बताई, अंसर नाटक है भाई राभिलाश शर्मा, प्रगति और परंपरा, साहित्य और संस्कृति, भाषा, साहित्य और संस्कृति, प्रगति श्री साहित्य की समस्य आए, लोगजीवन और साहित्य, स्वाधीनता और आश्ट्य, साहित्य, आस्ता और सांदरे, परंपरा का मल्यां कर्माद बार पूछा गया है भार्षा यूपोत और कविता अधिराम रिक्षपेनिपुरी का गेहम और गुलाब वंदेवानी विनाई को दोनों इंपोर्टेंट है राक्टर नकेंदर का विचार और अनुभूती आधिनी खिंदी कविता की प्रमुख प्रव्रितियाँ विचार विचलेशन विचार और विवेचना अनुसंधान और आलोचना आलोचक क्यास थाश्थाज़ चरण वियंगे निबंद स्वतंतर सा प्राप्ति के बाद वियंगे निबंद के नए यूकी शुरुवात हुई गलत बता के रुमी खुश हो रहे हुई है वहाँ पर आपको पलटने का वो टाइंगी नहीं मिलेगा ना एक बार बोला भर दी है ना ऐसे ऐसे करके तो फिर दोबारा उसको मिट आ नहीं सकते ठीक है ये निबंद कर प्रायस समाजिक विश्यों पर लिखते थे और उन्हें अपने वियंगे का लक्षे बनाते थे हिंदी वियंगे निबंदों में हरिशंकर प्रसाई, शारत जोशी, रवेंद नात्यागी, प्रभाकर्माच्विल, गुपाल प्रसाद व्यास, साधी प्रमुख रहे हैं हरिशंकर प्रसाई का पगडंडियों का जमाना बहुत इंपॉर्टन 66 में जैसे उनकी दिन फिरे 63, सदाचार का अबी 67 फिर हसमी नहीं सकेंगा हाँ, फिर घर पे आकर रोएंगे, उस टाइम तो पता नहीं लगेगा CPT ठेकता हाँ, मेरी लिए तो ठेकता शिकायत मुझे भी है, मतलब मुझे पसंद है ऑनलाइन एक्साम ठी टूडता हो गणतंत्र, सत्तर, अपनी अपनी विमारी भात्तर, वैशनप की पेसलन, सतासर, विकलांग शरदा का दौर, बहुत इंपॉर्टन, आवारा भीड के खत्रे 1998, शरत जोशी यथा संभव, जेपर सवार इलिया हम प्रेश्टन के भ्रेश्ट हमारे, हम प्रेश्टन होगा तिलस्म यत्रतत्र सरवत्र 2000 में, प्रभातर माच्वे का खरगोश के सींग 51, संतुलिन 54, बेरंग 55 प्रेश्टन, आपके आंखों पर जदा असर नहीं पड़ेगा और आप उस्क्रॉल नहीं करना पड़ेगा वस्ये फायदा है चीटिंग की थी, इसलिए मैंने सुचा है शायद मैं गलत हूँ, इसलिए देखके बताएं खुश्यार लड़की अच्छा, तो मुझे पता है, सब देखा देखी में चलते हैं न, एक ने बता दिया तो फिर दूसरा भी वहीं बताएगा लड़ित निबंद, इन निबंदों में निबंदकार अपने भावत्मत विक्तित्व को इस रूप में प्रस्तूत करना चाहता है वह सरस, अनभूती जन्य, आत्मी और रोचक लगे लड़ित निबंद में गहरे विश्लेशन और बाव वर्ण जटिलपाग के रच्टा से बच्छा जाता है हिंदी साहिते में अचारे हजारिपसाद वेदी ने प्रमुक्ता से ललित निबंद लिखे हैं अन्य प्रमुक निबंदकारों में विद्यनिवास मिश्र हैं, कुबेरनाथ राई हैं और विवेकी राई हैं किसमें ललित निबंदकारों में है हजारी प्रसादमेदी ललित निबंदकारों में इनका स्थान सरवोच है इनके निबंदों में संस्कृति, साहित्य, भाषा, विज्ञान, दर्शन, अपनेशदिक, चिंतन, इतिहास, कल्पना, मिथक और समकालिन जीवन का एक अपूर बरस दिखाई देता है परंपरा और इतिहास बोध द्वेदी चे के समची साहिते सात्मा का केंदर पिंदु रहा है, द्वेदी चे के संपोन निबंद अशोप के फूल, अरतालिस में, कल्पलता 51, विचार और वितर्ग 57, कुटज 64, विचार प्रवा 69, आलोग पर्व 72, इंपोर्टेंट है सारे के सारे देख लेना, क्या, जिसमें रिजर्ट हो जाए, कि जिसमें एक्जाम क्लियर हो जाए, आलोग पर्व निबंद के लिए आचारे जी को वर्ष 1973 में साहितेक आदमी पुरसकार दिया गया था, ये धिहान रखेंगे कि कि किस के लिए इनको साहितेक आदमी मिला था, तो वभिविदि जी ने अपने निबंदों में कथे को साहिते इढंग से सावाध्शयलि में अभिव्यक्त किया है, मैनस मारकिंग नहीं है, लेकिन आने वले समय में हो सकती है, इसलिक टाइम से अपना एक्जाम निकाल लो, वभिविव्यक्त किया है, भार्षा में मुहाब्र और लोकोक्ति एवं सुप्तियू का रशनात्मत प्रयोग है प्रमुक्रीबंध है अशोग के फूल मेरी जन भूमीन है अवर्ष दिमाग खाली है शीरेस के फूल कुटज और नाखुन क्यों बढ़ते हैं नाखुन क्यों बढ़ते हैं किस लिबस में है न ठीक है विद्धय निवास मेश्रम जी पर दवेदी जी का प्रभाव दिखाए देता है किसका हजार प्रसाद वेदी का इनके निबंधों में मौलिक चिंतन शांस्र संपदा एवां भारतिय लोग संस्क्रिती देखने को मिलती है इनके निबंधों में कल्पने शिलता के साथ जीवन पीकि निबंधों में राजनेतिक सामाझे का आर्थिक परिवेश्कवबार्न को प्रयाज किया है इनके निबंदों की भार्षा में आर्थ गांभीरे लालित्य, रोचक्ता, सरस्ता, लाक्षनेक्ता, प्रतीकात्मक्ता रुक्ति वैचित्रिय, एवम अलांकारिता भी विद्यमान है। सबसे ज़्यादा है। बकलम खुद में, बकलम खुद जो है, वो 51 में लिखा गया है, नामबर सिंका, आत्म विंजिक्षाली का निबंद संग रहे हैं, ये ध्यान देंगे, बकलम खुद। उसके बाद है, प्रमुख निबंदो का संक्षिप्त परिचे। द्रिशन को कहानी बता जल्दी किसके हैं। दिल्ली दर्बार दर्पण, भारतेंदो का निबंद ने दिल्ली दर्बार दर्पण में की रशनकार भारतेंदो रिश्यंद्र हैं। भारते ने दिली दर्बार दरपण निबंद में लिखा है, जो लिखा है कि वर्णनात्मक शैली दिली दर्बार भारत में अपनी वेशिक काल में राजसी दर्बार होता था, ब्रिटिश सामराज्य के चरंकाल में संथारा 1877 से 1931 के बीच तीन दिली दर्बार लगे थे, 1877 का जो दर्बार था मुख्यता एक एक अधिकारिक घटनाय हुई, इस निबंद में भारत इंदू की राजबक्ति और देशबक्ति की मिश्रित भाब में देखी जा सकती है, तो यह हमने पढ़ा भी था, राजबक्ति और देशबक्ति दोनों इसमें है, तो देश, राजब आपको पता ही, जो राजाओं के प्रति जो भत्ति हैं, माहरानी विक्टोरिया को समेशा संकाल था, तो विक्टोरिया के प्रति भी इनका लगाब था, भारत वर्षवनती कैसे हो सकती है, भारत इंदू का निबंध है, और इनका यह निबंध हरिश्चंद्र चंद्रिका क दिसंबर 1884 केंखों में प्रकाशित हुआ था इस निबन में लेखक ने कुरितियों और अंधर विश्वासों को त्याकर शिक्षित होने सहयो गया हम एकता पर बल देने तता सभी क्षित्रों में आत्म निर्बर होने की प्रेड़ना दी है ये भी आपको पढ़ाया हुआ बह मुख्यवक्ता थे इस कारेक्रम में जिले के कलेक्टर D.T. Roberts पे शामिल हुए भाषन के बाद में मुदृत किया गया भाषन बाद में मुदृत किया गया उसको और व्यापक रूप से विदृत किया गया इसके बहुत प्रिशन सा हुई और इसने कई भावीराष्ट वाद वज्जस थे उनके समय तक हिंदी और देवनागरी को अशलेल और संस्कृत माना जाता था लेकिन उन्होंने इसे बुद्धी जीवियों के बीच स्वेकारे बनाया दरसल अगर आपने अपने स्वरी आपने कभी हिंदी थोपे जाने की शिकायद की हो तो आप उन्हें धन्यवाद दे सकते हैं क्योंकि वहां हिंदी और देवनागरी को राश्टरवाद से जोडने वाले पहले व्यक्ती थे उनका यह भाशन बहुत दिल्चस्प है क्योंकि मुझे लगता है कि यहां व्यक्त हुए व्यक्त किये गए कई विचार आज भी कुछ हद तक लागू होते हैं हालांकि उन्हें से कई पुराने हो चुके हैं चंद्रोदे बालकृष्ण भट का है शिमूर्थी प्रतापना रर्मेश्र का निवन्द है इस निवन्द को प्रतापना रर्मेश्र ने उन लोगों के लिए लिखा है जो अपने विचारा से ईश्वर के प्रतिलगाब रखते हैं और आनन्द से भर जाते हैं इसके अलावा खुद से परिजा कर दूसरों का भी शिफ्षम्भू के कल्पित नाम से गुप्त जी ने लौड करजन के शासनकाल में भारती जन्ता की दुरदशा को प्रकट करने के लिए आठ चिट्थे लिखे थे, कितने आठ चिट्थे, ये चिट्थे उस समय की राजनेतिक गुलामी और लौड करजन की निर्मम कुरूरता अभीष्ट हो तो इन चिट्थों को पलटना चाहिए ये चिट्थे 1903-1905 इस वी के मद्दे भारत मित्र कामर प्रकाशित हुए भारत मित्र में उस समय गुप्त जी भारत मित्र के संपादक थे ठीक है शिफ्षम्भू परतंत्र देश के नागरे का परतंत्र देश का होता है जो मादक ना होकर मन की तरंगा मन को तरंगाईत करने में समर्थ है मन के इसी प्रमद तरंग में शिफ्षम्भू अपने चारों और फैले हुए समाज के दुख-दर्द की कहानी कहना शुरू करता है गुलामी की निविड श्रिंकलाओं में जकड़ा हुआ भारतिय शिफ्षम्भू अपने अस्थित्व को यदी अनुभव कर पाता है तो केवल परतंत्र भारत की पामाली के लिए जो शड़ेंत्र अपने शासन काल में रचे उनका संकेत इंचिप्ठों में लेखक ने जिस शैली वे प्रस्तुत किया मने संदे हिंदी वेंगिर की कि अधिक्ता को कविता के लिए आवश्यक मानते हैं और कहते हैं कि संदरे बाहर की कोई वस्तु नहीं है मन के भीदर की वस्तु है साथ ही निबंदों को सरस बनाने के लिए कई स्थानों पर विनोत भाव का समय भी किया है उधारन स्वरूप बंदर को शायद बंदरिया के मुह में ही संदरे दिखाई देता होगा पर मनुष्य पशुपक्षी पत्ते पूल और रेत पत्थर में भी संदरे पाकर मुग्द होता है कविता क्या है शुकल जी ने कविता की भाषा की विशिष्टाओं में सरप्रथम लक्षनिक तक हमत्व दिया है उनका मानना है कहीं चार-पांच में मिलता है तीन से पांच यहां पर लिखा हुआ है कविता हुआरे समक्ष सोक्ष में पदार्थ हुआ है क्या है यह गोचर रूप में रखती है स्थूल रूप में रिदेक्ष करती है अन्य विशेष्टा उन्होंने नात्सव अश्टोफ में देखी है और कहा है कि कविता नात्सव अंदरे के लिए संगीत का कुछ-कुछ सारा लेती है साथ ही इस बात का भी ध्यान देते हैं कि भाब को अधिक्ती ब्रता और पुष्टता पदान करने के लिए के विल चमत का रुपन करने के लिए नहीं वर्णों का सुक्ष भीद अपना अजानत चाहिए नाखुन क्यों बढ़ते हैं अब यह तो पीछे बढ़ा के आई चिंता मनी में हुरा नाखुन क्यों बढ़ते हैं हजारिपसाद वेदी नाखुन क्यों बढ़ते हैं यहां एक ललितनी बंद है जिसका लेखक हजारिपसाद वेदी चाहिए हजारिपसाद वेदी का जनम 1907 मैंने त्रिशंग को कहाई पोची थी उसका तो किसी अंसर नहीं दिया 1907 इसवी को हुआ ना किसी ने ये बताया कि हमें नहीं मालूम है इसके मादम से लेकक मनुष्य के जीवन के बारे में बताते हैं एक दिन लेकक की छोटी लड़की लेकक से प्रिश्न करती है नाकुन क्यों बढ़ते हैं उस समय लेकक कुछ उत्तर नहीं दे पाए लेकिन लेकक के विचार से हर तीसरे दिन नाकुन बढ़ जाते हैं यदि बच्चे कुछ दिन नाखुन नहीं काड़ते तो माता पिता से डाण भी सुनने पड़ती हैं। ठीक उसी प्रकार आज से लाखो वर्ष पूर बच्चे जान बूझ कर। सॉरी। जब बच्चे नाखुन काटती होंगे तो मात अपिता से डाट पड़ती होंगी अंकिता ने सर्च कर लिया है अके की है सुरुच निम्ता मनों भंडारे बताया था मैंने नहीं देखा क्योंकि उस समय के लोगों के लिए नाखुन ही उनकास्त्र तथा आत्मरक्षा के लिए दंत का प्रयोग करते थे देरे देरे लोग पत्थर हड़ियों के हत्यारों सुरी हत्यार बनाने लगे ददीचे के हड़ियों से बने हत्यार वज्रेंद्र के पास है देरे-देरे मनुष्य आंगे बढ़ा और लोही के अश्त्र शास्त्र का प्रयों करने लगा अब मनुष्य पुराने चीन को भूलना चाहता है मनुष्य पशुता को परित्याग कर चुका है अधा मनुष्य नाकुन बढ़ने की प्रगृत्ति मनुष्य ले छोड़ दी है इस निवन्द के माधिम से लेखर की संवेद्णा दरा लोगत अंतर वेद्णा का सचीव चित्रन हुआ है लेखर ने लोग जीवन के अंतर वेद्णा को राम की रास्तिलक की समय की घटना के माधिन से सशक तभी वेक्ति प्रदान की है राम का वनवास करुना का प्रतीक है जिस वेक्ति का राज़ भी शेख हो रहा था विडंबना वर्षों से राज सिहांसन की अपेक्षा वनवास हो गया स्वतंत्र भारत की जनता को स्वतंत्रता के पेश्चात राज सीहांसन पर होना चाहिए था किंदु राज सीहांसन पर कुछ ही जाने वाने लोग बैठ गए हैं और भारती जनता वनवास जैसा वैतीत करने पर मजबूर हो गई है भारत के विशेशकर अवद प्रदेश के आसपास किक्षेत्र के लोग लोग जीवन में राम की करुणा मैं कहानी उनके मानस पिटल पर आज भी अनुकित है अच्छा लेखक ने अपनी चिंता के कारणों पर प्रकाश डालते हुए एक संगीत कारेकरम की घटना का उले किया है अपने घर आई एक महमान लड़की जो संगीत कारेकरम में उनकी बेटे के साथ जाती है दर श्रम की महत्ता प्रतिबादित की गई है भेड चलाने वाले स्वभाव से सज्जन होते हैं विखेईद की हवन शाला में अपने श्रम क्या होती दिया करते है ब्रह्मा सें जगत पैदा हुआ है किसान अन पैदा करने में ब्रह्मा के समान है अन तथा फलोस में उसका ही श्रम दिखाई देता है वह सागपात खता है ठंडे चश्म और नदियों का पानी पीता है वो पढ़ा लिखा नहीं है जब तब नहीं करता है खेती ही उसके इश्वर ये प्रेम का केंदर है वह पशुपालन करता है वह तथा उसका परिवार प्रकृतिक जीवन जीते हैं उसके आशक्ताएं सीमित हैं लेखो को किसान के सरल जीवन में इश्वर के दर्शन होते हैं आगे है अतरा फालगुनी के आसपास शुकुबेरनाथ राई का निबंध है यह निबंध शुकलोतर योग के एवम आचारेजार प्रसाद वेदी की ललित निबंध परब परंपरा के सर्शक्त निबंदकार है उबेरनाथ राई अच्छा उटजागमसाफिर विवे की राई उटजागमसाफिर प्रख्यास सहाईतेकार विवे की राई द्वरा वीरचित ललित निबंध संग्रे है इस संग्रे में कुल दस निबंध संक्लित है जो अपने कलेवर में जीवन और जगत के अनिक अनुभवों से परिपूर्ण है विवे की राई हिंदी जगत के उनगीने चुने सहितिकारों में से हैं जिनोंने ग्रामिन जीवन के अधार्थ को अपने सहितिका आधार बनाया विजिस अंचल में रहते हैं वह अंचल ही उनके सहितिका प्रेरणा स्तोथ है वही शब्द है वही चंद है वही राग है वही साज और आवाज वहां की बूली बानी तीस यहां रहन सहन दुखदर दाशा निराशा चलशद्म को वहां की समाजिक पहचान के साथ उसकी तह तक जाकर अपनी रचनाओं में अभी विक्त किया है यह निबंद संग्रेया उनके रचनात्मक पिकांस का बहुत ही महत्मुण चरण है जिस तरह से उन्होंने अपने अनुभवों की प्रमानिक अभी विक्ति अपने कथा साहित्य में की है उसी तरह से अनुभव के लालेत्य को इनने बंदों में अतेंत रोचक तरीके से विक्त किया है संस्क्रिति और सवंदरे नामवर सिंग इस लेक में डॉक्टर नामवर सिंग ने दो बातों संस्क्रिति और सवंदरे पर गंभीरता पुर्ण विचार किया है संदरव उन्होंने दुएदी जी का ही दिया है मगर उसी बहाने इन विश्यों पर डॉक्टर सिंग ने अपना विचार भी रखा है जो इन विश्यों को समझने के दिशर में मत पुण है या अनायास नहीं है कि प्रतेक प्रगति शील विचारकों के लिए संस्कृति और संदरे का प्रश्न मुख्य रूप से विचारनी रहा है क्योंकि इन पर संस्कृति विरोधी होने के साथ संदरे विरोधी होने का भी आरूप लगता रहा है असल में ये ना तो कभी संस्कृति विरोधी रहे हैं ना ही संदरे विरोधी बलकि इन दोनों में जो अभिजात्तेपन का अतिरेक था या यह कहें कि संस्कृति और संदरे को अभिजात्ते का हिस्सामान लिया गया था उससे इंका विरोध था इनकी विवेचनाओं में संस्कृति और संदरे का असली रूप सामने आया और पारंपरिक गलत अप्याख्यां और धारनाओं से मुक्ति मिली संस्कृति को लेकर समय समय पर तरह तरह से विचार विमर्ष होता रहा है कुछ राजनीती प्रेरित तो कुछ स्वार्थ प्रेरित इस विमर्ष में दुएदी जी ने संस्कृति की जिस बुनियादी गुणों की और इशारा किया था उस पर पर्दा डालकर सभी विशलेशक खुद को संस्कृति के नए विमर्ष कार की रूप में स्थापयत करने लगे है एक राजनीती से प्रेरित होकर दिनकरजी ने संस्कृति के चार अध्या की रचना किया और मिश्र संस्कृति के स्वरोग को स्थापयत किया तो दूसरी राजनिती के तहत अग्ये ने संसकार धर्मी संग्राहक संस्कृती के वकालत की नामवर्ची लिखते हैं यदि दिनकर की मिश्रे संस्कृती की एक राजनिती है तो अग्ये की संसकार धर्मी संग्राहक संस्कृती भी किसी और राजनिती के अनुशन से बचने ही ठीक है कल किसी ने कहा था यूनिट कंप्लेट नहीं होती है आज मैंने पूरी यूनिट कंप्लेट कर दी है ठीक है तो अभी आप खुश हो जाएए अनन्द मनाईए और घर जाके पड़िया अपना आज हम पर बढ़ने वाले हैं एक आई आट हिंदी नाटक है ना 48 हो जादा है ध्यान रखे अपना और पढ़ाई करना तो दिक्कत भी होता है ना गर्मी में चलें एक आई आट हिंदी नाटक सर्वेश्यो द्याल सक्सेनकृत बगरी नाटक सर्वेश्यो द्याल सक्सेनका जनम हुआ है 15 सितंबर 1927 को यहीं है यहीं आपको याद रखना है सर्वेश्यो द्याल सक्सेनक के बारे में हम संक्षित में देखेंगे नई कविता के चर्चत कभी माने जाते हैं इनका जन्म हमने देख ल Kathy प्रदेश में हुआ है और इनके कोई बात ने थोड़ा एजस्ट करो यह फोल वगेरा कानों में लगाओ गुड़ इबनिंग श्रधा ठीक है वे आकाश्वाणी समचार में भी काम करते रहें बाद में भी दीनमान की उप संपादक रहें यह दीनमान पत्रिका थी ठीक है उसकी उप संपादक थे यह और पराग पत्रिका के संपादक बने सक्सेना जी का साहितिक जीवन काव्य से प्रारंब हुआ तथा पी चर्चे और चर्खे स्तंभ दीनमान में छपे जो काफी लोग प्रिया हुए इनकी इनकी जो रचना है चर यह देनमान पत्रिका में छपी थी हूं हाइसा रचना था पथ्च्छा पत्रिकारथा में उनका आंका लेखन उनकी बानगी पेश करता है और प्रिसित कभी हम सहंत्यकारते सारवेशों तय त्याल सक्सेना ती सब्थक कि महत्पुन कभियों में से एक थे तीसरे सब्तक पि कभी माने जाते हैं यह माने जाते नहीं है ठीक है तो तार सब तक आपको पता हैं तार सब तक चार सब तक है ठीक है और चारों में साथ साथ कभी है साथ साथ कभी है ठीक है तो चार सब तक है तो कितने कभी हुए अठाइस कभी टोटल नमस्ते टोटल कवी कितने हुए 28 कवीता की अतरिक तोनों ने कहानी, नाटक और बाल साहिते की भी रचना की उनकी रचनाओं का अनेक भाशाओं में अनुवाद भी हो कृतियां इनकी जो कावे रचनाएं हैं पहले हम उने देखेंगे तीसरे सब्तक में ये थे, जिसके संपादक अगेजे थे 1969 में ये तीसरे सब्तक का जो समय था काट की घंटियां इनकी रचना है उन्चास से 59 उसका समय है बांस का पुल 57 से 63 एक सूनी नाव 1966 गरम हवाए 1966 कुवानो नदी 73 जंगल का दर्द 76 खुंटियों पर तंगे लोग व्यासी क्या कहकर पुकारो प्रेम कविताएं कविताएं एक कविताएं दो मतलब भाग है इनके पार्ट्स अच्छा अगे हैं समपातित हाँ कोई मेरे साथ चले मेगाए काला काली कोयल ठीक है उपनियास है इनके पागल कुत्तों का मिसी हा ये लगव उपनियास है 1977 में लिखा गया सोया हुआ जल ये लगव उपनियास है 1977 में लिखा गया और उड़े हुई रंग ये उपनियास सुने चौक्टे नाम से 1974 में प्रकाशित हुआ था सच्ची सड़क 1978 में अंधिरे पर अंधिरा 1980 इनकी जो नाटक है उनको देखते हैं बकरी नाटक है इनका 1974 में जो आपके सिलिबस में है जिसको हम अभी देखेंगे इस नाटक का लगबग सभी भारती भार्षाओं में अनुवाद और मंचन हुआ है लड़ाई इनका नाटक है 79 में अब गरीबी हटाओ 20181 कल भात आएगा तथा हवालाद कल क्या है यह किसी को पांडे इन पांडे है एक बड़ सर्विश्व द्याव सब्सक्राइब कि नाटक को चेक करके इसको चेक करना जो रख्या लिखाएं आप देख्या थोड़ा दूर है मेरी वह बुक जिसके पास है यह वाला चेक करना कि यहां एक आंकी नाटक एंके रहना के निर्देशन में प्रयोगदारा यह मंचित हुआ है रूपमती बास बहादूर जथा होरी दूममचोरी इसका मंचनवाई 76 और हिसाब किताब यात्रा संस्मर ने इनके कुछ रंग कुछ गंद 1971 बाल कविता है बतूता का जूता 1971 महेंगू की टाई 1974 बाल नाटक है वो वो खोखो 1975 लाख की नाख 79 संपादन शम्शेर मलेज के साथ मिलकर के इन्होंने किया है रुपामब्रा यह पत्रिका है ठीक है रुपामब्रा पत्रिका है इसके संपादक थे अगेजी 1980 में सहाइक संपादक के रूपे इन्होंने काम किया है सरविशुद्या सक्सेना में रूपाम्बरा बत्री का में ठीक है अधेरों का इतिहास 1981 नेपाली का विता है 1982 और रख्तवीज 1987 भाट है के भाट है क्या है ये अच्छा ट्रिक तो आपने अच्छी बना ली बढ़िया यह है क्या मझे एक बार लिखके बताओ सही से देवनादरी में अन्या यह हो गया था अन्या दीनमान जो सापताहिक है इसमें चर्चर चर्खे नाम से चुटीली शैली का गद्या 69 से निया में यह चप रहा था दीनमान तथा अन्या पत्रिपत्रिकाओं में साहित्य इन्रित्य रन्मंच संस्कृति आदी के विभिन विश्यों पर टिपणिया तथा समिक्षात्मक लेख लिखे गए भात है अच्छा कल भात आएगा ठेक है टिपडिया और तथा समिक्षात्मक लेख सर्वेश्यों की संपूर्ण गद्य रचनाओं को चार खंडों में किताब गर्दिली ने चाहता है कल भात आएगा ठेक है यहां पर बकरी नाटक के मुख्य भी दो देखते हैं इस नाटक के संब्द में सर्वेश्यों द्या सक्सेना के कथन है यह नाटक हमारी स्वाधिनता की तल्षट का चित्र है वह तल्षट जो समय बीतने के साथ गहरी होती गई बकरी सर्विशो द्याल सक्सेना जी का लिखा हुआ पहला नाटक है जबकि प्रकाशन के हिसाब से हैं दोसरा नाटक है प्रकाशन की क्रम में लडाई इनका पहला नाटक अगर हम प्रकाशन की क्रम से देखें तो लडाई पहले प्रकाशित हो चुका बकरी बाद भी लेकिन वैसे इनका जो लिखा गया है वो बकरी नाटक इनका पहला नाटक है ठीक है ये दोनों चीज़ें जो दोनों बाते हैं यह आपको दोनों याद रखनी है उसके बाद है बकरी नाटक का प्रकाशिन वर्ष 1974 में हुआ इस नाटक की पहरी प्रस्तुती जन नाटे मच तौरा 13 जुलाई 1974 को त्रिवेणी कला संगम नई दिली की उद्यान रंगशाला में हुआ था बकरी नाटक 1975 में आपातकाल से एक वर्ष पहले प्रकाशित हुआ था बकरी नाटक में दो अंक हैं और प्रतेक अंक में तीन-तीन द्रिश्य हैं ध्यान देंगे बकरी नाटक में दो अंक और तीन-तीन द्रिश्य हैं दोनों में छे द्रिश्य हैं टोटल आगे है बकरी नाटक की विश्य वस्तू थोड़ी से देखेंगी क्या है इसका जो प्रकार्शन है 1976 में हुआ है दो अंक और तीन तीन द्रिश्या पीछे भी हमने देख लिया इस नाटक की रचना उत्तर प्रदेश की नाटक की शैली में हुई है द्यान देखेंगे नाटक की शैली इसमें दोहा, चबोला, बहरे तबील, कहरवा, आदी छंदों का प्रयोग किया गया इसके जो छंद हैं वो भी आपको द्यान में रखने है इस नाटक में जनवादी छेतना, राजनितिक व्यंग्या, आम आदमी की व्यथा, ब्रिष्टाशार और विसंगती का चेत्रण है उसके बाद है बकरी आम आदमी का प्रतीक है किसका प्रतीक है बकरी? आम आदमी का गांधी जी के नाम पर सत्ता को सत्ता दो हतिया लेते हैं लेकिन उनके सिध्धानतों को किस तरह मटियमेट कर देते हैं इसका वर्णन इस नाटक में किया गया है इस नाटक में यानिकी राजमितिक नाटक है गांधी जी के नाम एवं सिध्धानतों की याड में अपने स्वा का करम वीर किरमवीर सिंग सत्यवीर कि करमवीर क दोनों सिंग गिंष्ट के पात्र हैं यो तीनों जूरम शोषण और नेता गिरेंगा प्रतनेजित्वा करते हैं तीनों सिपाही है फिर है विपती जिसकी बकरी होती है विपती उसका नाम है औरत का नव युवक है इसमें काका काकी है चाचा है राम है एक ग्रामिन और दूसरा ग्रामिन पर है ठीक है बकरी नाटक की गतावस्तु में भूमिका देखते हैं गाउं वासियों के दैने स्थिती और उनकी मजबूरी का राजनेता किस प्रकार दुरुपियों कर रहे हैं यह इस नाटक की केंदे गतावस्तु है इस नाटक में तीन डापो तथा एक सिपाही के साथ मिलकर गाउं के गरीब औरत की बकरी हडपने का प्रिसंग है दुर्जन सींग, करमवेर और सत्यवेर गाउं की भूली भाली जनता को लूटने की योजना बनाते हैं गाउं की गरीब विपती की बकरी को गाधी जी की बकरी बताकर जनता को धरम की आड में लूटते हैं सत्ता और व्रिष्टाचार का खुला नाच होता है भूली भाली जनता उनके विच्छाय मायजाल में फसकर रह जाती है नाटक का आरम जो है वो नटनटी संबाद से होता है ध्यान देंगे नटनटी संबाद से इसका आरम है नाटक में वंदना से ही ब्रिष्ट राजनीती के दलदल को दिखाया गया है नाटक में वंदना से ही मतलब जो वंदना है इसमें शुरू में गाई हुई उसी में ही ब्रश राजनिती की दलदल को दिखाया गया है और जिसमें आम आत्मी छटपटाता हुआ दिखाई देता है नटी का गतन है सदा बहवानी दाहीने सन्मुक रही गनीश पांच देव रक्षागरे ब्रह्मा विश्णु महेश फिर नट का गतन है पांच देव सम पांच दल लगी डोंग की रेस जिनके कारण हो गया देश आज परदेश यहां से पता चलता है कि क्या है इसमें राजनिती की दलदल को इसमें दिखाया गया है ठीक है उसकी बाद है यहां आध्यात्मिक और बहुत इक बादिव चारदार कांतर विरोध है नट नहीं भवानी या तो बंदना मंगला चरण थी आम आदमे की हालत को देखते हुए आम आदमे की ओर से ठीक है तो पहला अंक पहला दिश्य हम देखेंगे नहीं क्योंकि फिर जाता लंबा हो जाएगा तो यह आपको खुद देख लेना है इसकी हमने थोड़ी सी वो देख ली स्टोरी की क्या है और इसमें कुछ इंपॉर्टन जो चीज़ें है उसमें मैंने इंपॉर्टन लिखा भी हुआ है पीडियेफ आपको पहले भी दी हुई है तो टेंशन लेने माले कोई जरूरत नहीं है ठीक है हम यह भी मिल ज़रेंगे आपको प अब देखते हम सकंद गुप्त सकंद गुप्त नाटक 1928 में प्रकाशित एक एतिहासिक नाटक है सकंद गुप्त नाटक में गुप्त बंच के सन 455 से लेकर 466 तक के 11 वर्षों का वर्णन है इस नाटक में लेखक ने गुप्त कालेन सहस्कृति इतिहास राजनीती वारी वारी कलह एवम शड्यंत्रों का वर्णन किया है सकंद गुप्त हुणों के आक्रमन से हुण की हुण युद की स्माप्ति तक की कहानी है गुप्त राजवेंच का समय 275 से 540 सक रहा था यह नाटक देश भक्त वीर सासी प्रेमी सकंद गुप्त विक्रम आधिते के ज गथन से होता है अधिकार सुख कितना मादक और सारहीन है तो किसका गथन है यह सकंद गुप्त का गथन है सकंद गुप्त नाटक से इंपोर्टन कथन है पूछ राता है आगे देखते हैं सकंद गुप्त का गथन है सकंद गुप्त का इतिहास सकंद गुप्त भारत में ती इश्या के कभिलाई हुनों से लड़ाई भी लड़े और जीते भी थे यह भी कहा जाता है कि सकंद गुप्त के शासनकाल में जनता कोई विद्रों नहीं हुआ था और ना ही कोई व्यक्ति भेगर हुआ था वे बहुत ही सहीमी तरीके से शासनकार्य करते थे अपनी कुशल नेतरित वो योग्यता की बदालत ही सकंद गुप्त ने हुणों और पुश्य मित्रों को लड़ाई में पराजित किया जिसके कारण उने विक्रम आदित्य क्योपादी मिली थी ठीक है तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि विक्रम आदित्य क्योपादी उनको कैसे मिली थी सकंद गुप्त नाटा का उदेश्य देखते हैं पहला उदेश्य जो है इसका बाहरी लोगों से लड़ने के बश्राथ विजय होने पर सांस्कृतिक विजय दूसरा है इसका जो उदेश्य गुप्त समराजय जब विखर रहा था उस अवसर परसकंद गुप्त की रूप में एक वीर नायक का आना इसकी दौरा अंग्रेश्यों के पराधिन ततकालिन समाश को एक रास्ता दिखाना इसका उदेश्य था डॉक्टर बच्चिन क्या कह रहे हैं इसके बारे में कि वास्तविक्ता तो यह है कि वे वर्तमान में अपने संसामाइक समस्याओं के बिंदू से अतीत को देखने और भविश्य को परिकल्पित करते हैं अतीत वर्तमान और भविश्य उनके लिए अखंड एक कालिक और नाटक में मनश्य को पोल्णता तक पहुँचने का एक मार्ग दिखाया गया है जिसे भागवत धरम कहते हैं ठीक है बागे आगे चलते हैं नाटे रचना की प्रयोजिन के संबन में जैशनकर प्रसाद ने स्वयम क्या कहा है कहा पर कहा है विशाख नाटक इनका ही विशाख नाटक है उसकी भूमिका में इन्होंने कहा कि इतिहास का अनुशेलन किसी भी जाती को अपना आदर्श संगटित करने के लिए अत्यांत ला प्रसाद नाटक की अतिहासिक्ता के विरुद चरित्र की द्रिष्टी जहां तक संपव हो सकी है वहां होनी दिया गया है फिर भी कल्पना का अवलंब लेना ही पड़ा किवल घटना की परंपरा ठीक करने के लिए उनके अनुसार उन्होंने कल्पना का सहरा उतना ही लिया जिससे कहानी को आगे बढ़ाया जा सके सारे विद्वान भी इससे सहमत हैं डॉक्टर नगेंद्र क्या कह रहे हैं कि उनके इनकी जैशनकर प्रसाद के नाटकों में पौरानिक यूग के जनमे जेके नाग यगिस लेकर हर्शवर्दन यूग जो राजेश्री राजेश्री इनका एक नाटक है वो हर्शवर्दन यूग में लिखा गया तक कि भारती एतिहास की गौरव महिजहां की देखने को मिलती है ठीक है उनके नाटकों में नगेंद्र कह रहे हैं रामचंदर तिवारी कह रहे हैं कि प्रसाद के नाटक एतिहासिक तर्थियों की रक्षा करते हुई भी सांस्कृतिक वातावरन उपस्तित करने में पूंडता सपल है उसमें राश्ट्री चेतना सर्वत्र देखी जा सकती है शुक्ली जी क्या गया रहे हैं हमारे वर्तमा नाटक शेत्र में डॉक्टर नाटक शेत्र में नाटक कार बहुत उंचे स्थान पर दिखाई पड़े स्वर्ग्य जैशंकर प्रसाद जी और हरी कृष्ण प्रेमी दोनों की दृष्टी एतिहासिक काल के उर रही है प्रसाद जी ने अपना शेत्र हिंदू काल के भीतर चना और प्रेमी जी ने मुस्लि अमकाल को प्रसाद के नाटक हमें सकंदुप्त श्रेष्ट हैं और प्रेमी नाटक व में कौन सा श्रेष्ट है रक्षा बंदन बहुत है जादा है इंप्स पर्रेमी दोनों के नाटक में आपको याद रखने बढ़ेंगे है do झाल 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 मैं म्यूट करके बोलती जा रही हूँ बार में देखा कि म्यूट है बूर इवनिंग शिला और दानिश खुलर छोड़ने का मन नहीं है इशली थोड़ी तबीयत खराब है उस कारण से ठंड लग रही है मुझे तो चलते हैं आगए यहां थे हम यहां पर डॉक्टर बच्चन के शब्दों में उन्होंने क्या कहा कि जैशन के प्रसाद एतिहासिक सांस्कृतिक नाटको के माद्यन से अपनी सांस्कृतिक परंपरा और नई जातिय जीवन की और जो प्रतिष्ठा की नई जातिय जीवन की जो प्रतिष्ठा की उससे हमारी अस्मिता को एक सरजनात्मक आकार मिला है पात्रों के आधार पर जैशन के प्रसाद कहा रहे हैं कि सकंद गुप्त विक्रम आदेते होना प्रतेक्ष प्रमाण से सिद्ध होता है मात्री गुप्त जो है काली दास है जो मात्री गुप्त इसमें और धातु सेन को भी साक्षों के आधार पर जैशंकर प्रसाद में एतिहासिक पात्रमाना है ध्यान देंगे मात्री गुप्त को और धातु सेन को ठीक है आगे देखते हैं, जह शंकर पुरसाद जी के वन दो पात्रों को कल्पित माना गया है, इसमें प्रपंच गुद्धी और मद्गल है, दो पात्र हैं इसके जो गल्पित हैं, ध्यान देंगे प्रपंच गुद्धी और मद्गल स्त्री पात्रों में स्कंद की जननी यानकी स्कंद की माता का नाम क्या है देव की रखा गया है तो ये आपको ध्यान रखना है स्कंद गुप्त की शिला लेक में हित रिपुरेव कृष्णू अच्छा ठीक है इसको छोड़ें क्या है संभब एकि सकंध के माता का नाम देव के सेही कवी को या उप्मा सूजी हो अनन्त देवी कातो सपेश्टुलेक पुर्गप्त की माता के रुप में मिलता है यही पुर्गप्त सकंधुप्त के बाद शासक हुआ है देव सेना और जैमाला वास्तविक और काल्पनिक पात्र दोनों हो सकते हैं देव सेना और जैमाला दोनों वास्तविक पात्र हो सकते हैं काल्पनिक भी हो सकते हैं ठीक है विजय कमला रामा मालिनी जैसी दूसरी नामधरे स्त्री को भी उस काल में संभावना है तब ये भी कल्पित हैं, कहानी भी एतिहासिक पातरों के इरिद्गिर खूंती है सकंद कुप नाटक में कितने अंग हैं? पांच अंग हैं, ते-तीस दृष्षे हैं, गीतों किसंग हैं, सत्रा ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है यहां तो फ्री में मिल जाएगी तुम्हें समस्तिपुर्ण कॉलेश में कैम्प लगा हुआ है किस चीज़ का? चाहत कहरी हैं, किता? अच्छा, इनका सहरा है, आइस्क्रेम का, तर्बूज का, अंगूर का इलेक्शन कांटिंग ठीक हैं, इस में कितने अंग हैं कुल? सकंद गुपनाटक में पांच अंग हैं, ते-तीस दृष्षे हैं, सत्रा गीत हैं प्रथम अंग में साथ दृष्षे हैं, दूसरे में साथ दृष्षे हैं, तीसरे में छे और चौथे में साथ और पांचरे में छे दृष्षे हैं सकंद गुप्त के एक शिला लेक में आगे हैं नाटक के पात्रों पुरुष पात्रों की संख्या सत्रा है सकंद गुप्त देख लेते हैं इनके पात्रों को सकंद गुप्त, युब्राश, वेक्रम, आदेते, देश प्रेमी, नितग्य, सवभीवानी, वीर, योदा और स्त्रियों का समान करने वाला व्यक्ति है स्कंद गुप्त, कुमार गुप्त है, इसमें जो मगध का स्मराट है और महा दंड नायक हैं गुविंद गुप्त है जो जो कुमार का भाई है और पर्णदत है जो मगत का महानायक है चक्रपालिक पर्णदत का पूत्र है बंदु वर्मा मालव का राजर है बिंदु भीम वर्मा बंदु वर्मा का भाई है मात्री गुप्त जो है वो कावे करता कालिदास है ठीक है कालिदास है इसमें जो एतिहा सि शर्वनाग अंतर वेद का विश्यपती है, कुमारदास धातुसेन है सिंगल का राजकुमार, पुरगुप्त कुमारुप्त का चोटा भायी है, बटार्ग नभीन, महाबलाधीकड क्या होता है, क्या होता है, जल्दी बताओ, प्रित्विसीन, मंत्री, कुमारमात्य, खिंगिल, हूण, आक्रमन कारिय, मुद्गल, विदुशक है, प्रख्यात केर्थी, लंकाराज, कुलकश्रमन, महाबोधी विहार, सविर, महाप्रतिहार, महादर्डनायक, नंदिग्रामकदर्णाय, प्रहरी, सैनिकादीज के बातर है स्त्री पातरों में देखते हैं, देव की जो है, वो कुमारगुप्त की बड़ी रानी है, ठीक है, जो सकंदगुप्त की माता थी, उसका नाम था देव की, कुमारगुप्त की बड़ी रानी है, अनंत देवी जो है, वो कुमारगुप्त की छोटी रानी है, और और गीत की सखी का एक गीत हैं, जो पीछे से लगते हैं, पर देव सेना की सखी का एक गीत है, मातरी गुप्त और मुद्गल का स Kerryत स्वर में प्रात्रा का एक गीत है और मातरी गुप्त के दो गीत है और समुहगा नमें जो गीत है वो एक है और सकर्ण इक तो देता हैं, एक दानवों की तरह हैं और एक मनुष्य हैं. देवकात्रों में पढणगुपृत्र है और सननू हैं डानव पात्रों में भटक्त हैई और अनन्ठ भुद्धी ए? अनात देवी और विजया है, अनाय खल नायक जो होते हैं मानव पात्र जो है वो शर्वनाग और जैमाला है सकन्द गुप नाटक में एतिहा सिक्ता मगत का गुप्त राजवेश मालग का राजवेश विक्रम अधित्य और कालिदास अब देखते हैं नाटक की कथा वस्तू पहले अंक में गुप्त समराजवे में आंतरिक विद्रो दिखाया गया है गुप्त समराजवे में आपस में क्या हो रहा है विद्रो कुमाल गुप्त की शासन काल में गुप्त समराजवे की शांती विवस्ता में और शांती होते हुए दिखाया गया है स्मुराट की योग्यता वीर सेन की असम एम्रित्यों और विदेश्यों के आकर्मन से गुप्त समराजे पर प्रश्ने चिन लग जाता है ऐसी स्थिती में सकंद गुप्त का करता पर स्वाविक रूप से बढ़ जाता है पारिवारिक विद्रो की शांती और आरेवर्थ के गौरप की रक्षा का रक्षा उसका प्रथमकर्था पे बन जाता है इसी समय पुर्गुप्त भटार्क और अनंत देवे की शड़ेंत्र पुन योजना से स्मुराट की मौत हो जाती है समराज्य की परमशुब जिंतर पृत्वी सेन महाप्रतिहार और दर्ण नायक आत्मध्य कर लेते हैं ऐसी स्थीती में स्कंध गुप्त विचलित हो जाता है फिर भी लक्षे प्राप्ति करने की देशा में वह अपनी पूरी शक्ति लगा कर जुब जाता है बाकिया आप इनको खुद से बढ़ लेना पूरा पाच अंक है इसमें टोटल दुरुफ स्वामीनी को देखेंगे हम ठीक है दुरुफ स्वामीनी किसका नाटा के दुरुफ स्वामीनी जैशंकर प्रसाद का जैशंकर प्रसाद के जीवन परिचे इनका जो जनम हो एटीनाइन में हुआ था कलाधर उपनाम से यह लिखते थे और ब्रज भाषा में लिखते थे माखिल नाचेत्रवेदी के शब्दों में कवीता प्रसाद का प्यार है उनका गद्द्य उनका करताव्य है माखिल नाचेत्रवेदी इनके बारे में इसा कहते हैं दुरुप सामीनी नाटक दुरुप सामीनी नाटक 1933 सिस्वे में प्रकाशित हुआ था दुरुप सामीनी एक एतिहासिक नाटक है ध्यान देंगे इसका समय 1933 यह कैसा नाटक है एतिहासिक है यह नाटक इतिहास की प्र कथानक है कहा का? गुप्तकाल का कथानक मतलड़ जो स्टोरी है वो कहा की है गुप्तकाल की है गुप्तकाल आपने हितिहास में पढ़ा होगा इसके गतावस्तु गुप्त वंश के यश्यस्वी स्मुद्र गुप्त के पुत्र चंद्र गुप्त के काल से संबन देता हैं। आगे देखते हैं यह जैशंगर प्रसाद जी का अंतिव नाटक हैं। इस नाटक में अतिहासिक्ता के साथ कल्पना का पिस्मन में हैं। इसमें कुल तीन अंक हैं। द्रिश्य विधान नहीं है। प्रतेक अंक के एक द्रिश्य और चार गीत है। इसमें टोटल नाइक द्रुप्स्वामिने और नाइक चंद्रगुप्त हैं। यह नाइक प्रधान नाटक है। कैसा नाटक है यह you? नाइक प्रधान। इस नाटक का अधार ग्रंत lades द्वारा देवी चंदर गुप्त नाटक है। इसमें द्रूप स्वामिनी का नाम क्या है द्रूप देवी क्या नाम है द्रूप देवी द्रूप स्वामिनी नाटक दो कारणों से कालपनिक है पहला विशाक्दत द्वारा रचित संस्कृत नाटक देवी चंद्रगुप्त में द्रूप स्वामिनी के पुनर विवा जो चं उसकी बाद है द्रोग स्वामी नाटक की चंद्रगुप्त, रामगुप्त, शक्राज, शिखर स्वामी एतिहासिक पात्र है यहाँ पर मैंने बताया हुआ है कालपनिक पात्र और एतिहासिक पात्रों की आपको पूरी लिस्ट बनानी है नाटक में कालपनिक था इस नाटक मे कोमा मंदाकिनी महरदेव जैसे कालपनिक पात्र है कोमा के मादिन से गौन कथा का स्रिजन किया गया है शक्राज की अनैतिक आचरन को पुष्ट करने के लिए कलपना का सहारा लिया गया है पुरुष पात्रेस में चंदर गुप्त जो नायक है समुद्र गुप्त का छोटा ब समुद्र गुप्त की दो बेटे हैं यहां पर मैंने पूरा लिखा भी है दो बेटे हैं चोटा बेटा जो चंदर गुप्त है बड़ा बेटा जो है वो राम गुप्त है ठीक है तो बड़े बेटे को नहीं दिया जाता शासन पिता के बारा चोटे बेटे को दिया जाता है क क्योंकि वो कैसा है डरपोख है और योग्य नहीं है वो उस शासन के उस सीट के योग्य नहीं है वो कि ये वो अधिकारी बने इसलिए चंदरगुप्त को अधिकार दिया जाता है और समुद्रगुप्त का ये चोटा बेटा है रामगुप्त का भाई है योग्य अधिकारी को भी छोड़ दिया है होता क्या है राम गुप्त कौन है राजा और चंद्र गुप्त का भाई है यह समुद्र गुप्त का बड़ा बेटा है स्वार्थी भी है विलासी भी है और धुरुव स्वामिनी का पती है तो बाद में इसकी शादी धुरुव स्वामिनी से हो जाती है क्योंकि जो शासन होता है वो इसके अधिकार में होता है शेखर स्वामी के हाथों की कटकुतली है रामगुप्त शक्राज के साथ यूद करने के डर से दुरुज स्वामीनी को सौपना चाहता है तो रामगुप्त क्या करता है यूद से डर, क्योंकि वो डर पोक है, स्वार्थी भी है, विलासी भी है, तो यूद करने से वो डरता है, इसलिए क्या करता है, दुरू स्वामीनी को शकराज को दे देना चाहता है, तो मतलब वो अपनी पत्नी की रक्षा नहीं कर सकता है, वो क्या करता है, डर जाता है, शि पर्धिक हर स्वामी के सहयोग से रामगुपत जो है राजा बनता है, पुरोईत है इसमें जो धर्मशास्ठआ का आचारे है, शक्राज है जो शत्रू राजा है और कोमा का प्रेमी है तथा धृवत स्वामने के प्रति और अकरश्ट रहता है। तो शक्राज के साथ युद करने के डर से तो राम गुप्त उसको दुरुप स्वामिनी को दे रहा था तो शक्राज जो है वो शत्रु हैंका और शत्रु राजा है कोमा से प्रेम करता है और दुरुप स्वामिनी के प्रती आकर्शित है प्रेम किसी और से करता है आकर्शित कि द्रुप्प्त के नाटक के नाय का राम गुप्त के पतनी है द्रुप्त सामीनी युवराज चंद्र के पत्نी बनने वाली थी लेकिन सथा पलटने के कारण रामगुप्त शासच बनकर दुरोब सामनी को पत्नी बना लेता है अब सब्वार्ट गई क्योंकि पहले तो चंद्रुपत शासन गाधिकार ही था पिता ने उसको सौंपा थंव लेकिन क्या होता हैर। दर के कारण की लड़ाई कलह ना फैल जाए इस कारण से वो अपने भाई को दे देता है शा सण करत भेंब करता है ब जोड़ gap Ready सुधिया उत्ता बलट गई और क्या हो जाता है LukeOS Veli अब उसकी पत्नी मन जाती है मन्दाखी निया उसमेक काल्पनिक पात्र है राम और चंद्रगुप्त की बहन है ये नियाई प्रिय करतवयनिष्ट निर्भीक विवेक शील अतथा शोशन के विरुद्ध करने वाले स्त्री है ये कोमा इसमें एक और काल्पनिक पात्र है जो शत्रूरानी है शक्राज की प्रेमिका है ठीक है शक्राज जो ये शत्रूराजा ह और ये कोमा जो है वो शक्राज की प्रेमिका है शत्रूराणी है मिहर देव की पुद्री है ये खड़कधारिनी रामगुप्त की गुप्तचर है और गौडपात्रेस में शक्राम मतलब दूसरा शत्रूराजा गौडपात्रेस ज़्यादा मुख्या नहीं है मिहर देव है क कोमा के पिता कुबड़ा बॉना हिजड़ा अब्रतिहारी खड़कदारी नी पुरोहित किंगल और सामत कमार यह इसके बताई है कॉमा का पिता है यह देख लेना है आपको उसके बाद इसमें क्या है इसको थोड़ा सा पढ़ेंगे कथा वस्तू ठीक है इस नाटक के संदर में जैशंक प्रसात का कहना था यह ठीक है कि हमारे आचारे और धर्म शास्त्र की व्यभारिक परंपरा विच्छिन नसी है आगे जितने सुधार या समार शास्त्र की परिक्षात्मों प्रयोग देखे हैं सुने जाते हैं उन्हें अचिंति और नवीन समझ कर हम बहुत शिग्र अभारतिय कह देते हैं किन्तु मेरा ऐसा विश्वास है कि प्राचीन आरे बर्त में समाज की दिर्ग काल व्यापीनी परंपरा में प्राय प्रतेग विधान का परिक्षात्मक प्रयोग किया गया ह दातकाले कल्यानकारी परिवर्तन भी हुए हैं इसलिए डेड़ हजार वर्ष पहले यह होना अस्वाभाविक नहीं था क्या होना चाहिए और कैसा होगा यह तो विवस्था पर विचार करें इतिहास के आधार पर जो कुछ हो चुका यह जस घटना से घटित होने की इस नाटक की घटावस्तु का विकास किया गया है दुरूप सामिनी नाटक में तीन अंख हैं प्रतामंक रामगुप्त की शिवर से आरभ होता है दूसरा अंख शक्रास की शिवर से आरभ होता है तीसरा जो है वो अंतिवंक है और शक दुर्ग के भीतर प्रकोष्ट में उ स्मुध्र गुप्ट के दो पुत्र थे चंद्र गुप्ट और दूसरा रामगुप्ट तो दुराचारी विलासी और कामुक था वह स्मुध्र बनने के लिए सवत्ह योग्य था थीख है इसलिए स्मुध्र कुपट अपने छोटे पुत्र चंद्र गुप्त को अपना उत्राधिकारी बनाना चाहते हैं परतो राम गुप्त अपने आमाद तेशिक और स्वामी के साथ मिलकर एक शड़े अंत्र रज़ता है और चंद्रगुप्त की वांगतता बतनी यानि की मंगे तर्दुरु सामनी से विवांग कर लेता है और स्वायम प्रता की घर में कला कलेशो और रड़ाई जबड़ा हो द्रुस सामनी भी दिरी दिरी अपने आपको परिस्तितियों के अनुसार ढालने लगते हैं वो प्यार तो करती है चंद्रगुप्त से लेकिन पार में उसको ढालना पड़ता है अपने आपको शक्राज गुप्त समर राज्ये से अपने पुर्खों के अपमान का प्रतिशोध लेने के लिए खिंगिल के मादिन से रामगुप्त के पास एक प्रस्ताव भेजता है यदि वह अपने राज्ये की सुरक्षा चाहता है तो उसके लिए उपहार स्वरुप अपनी महरानी दुरुप सामी ने और हम अपने मंत्री शिखर स्वामी से के मंत्रना के बाद राज्ये के हीद को ध्यान में रखकर महरानी दुरुप सामी और शकराज के सभी श्रिमंतों के लिए अपने पनिस्त्रियां भेजने के लिए तयान वो जाता है वो लड़ाई करना स्विकार नहीं करता है वो सोसता है कि जो उन्होंने मांग की है वो हमें पूरी कर देनी चाहिए ताकि शांती बनी रहे तो लड़ाई करने मुझसे डर लगता है क्योंकि उसको पता है कि जो मेरा शत्रू है वो मुझसे ज़्यादा सामर्थी है ठीक है तो आगे क्या होता है द्रोस्वामिनी को जब इस बात का पत लिया है वो मेरे साथ नहीं चल सकता द्रोस्वामिनी का यह कथन है वो इस चीज़ को स्विकार नहीं करती चंद्रगुप्त अंतर मन से द्रोस्वामिनी के प्रती अनुरगत है उसके प्रती उसके मन में लगाव है लेकिन राजमर्यादा के कारण वो अपने मेरों भावों को फ्रकट नहीं होने देता दुरुवसामिनी भी सत्य से अफगत है वो जानती है कि वो उसे प्यार करता है वो राजा क्या कैसे दुरुवसामिनी के साथ जाने के लिए शक्राज के पास ले जाने के लिए वो तैयार हो जाता है कि ठीक है अचारी विहर दीव शक्राज को मिहर देव शक्राज को चुनाती दे रहे हैं वो जो शक्राज वो है जो दूसरा विरोजी राजा है ठीक है लेकिन विनाज शकाले विप्रीत गुद्धी जैसे हिस्त्री भीष धारण कर चंद्रगुप्त दुरुव स्वामिनी के साथ जब शक्राज को एकांत में मिलता है अ अब क्या किया चंद्रगुप्त ने पता नहीं अभी यह देखते हैं आगे अभी अंद्रुव स्वामिनी पढ़ रहे हैं अभी यहीं पर रहें फिलहाल समझ नहीं आएगा फिर ठीक है लेकिन विनाश काले विप्रीत गुद्धी जैसे ही स्त्री अब क्या करता है चंद्रगुप्त हम पर स्त्री भेश जो है वो धारन कर लेता है दुरुव स्वामिनी के साथ शक्राज के पास चला जाता है दुरुव स्वामिनी को ले करके अब एकांत में मिलता है जा करके श पिक्षा लिने, साफधान, तो मतलब चंदरगुप्त से तो वैसे ही सभी डरते थे, वो वीर भी था, सासी भी था, योदा भी था, तो वो उसको जाखर के चुनाती देता है दुरुप्त स्वामिनी के कपड़े बेहन करके, चंदरगुप्त शक्राज से युद करने में, शक शक्राज से युद में उसके हत्या कर देता है, वो दोनों का युद होता है, तो शक्राज उसमें मर जाता है, और देगे दुरुप्त स्वामिनी की जैगो का समंत कुमारों का संबीत सच सुनाई देता है, दुरुप्त स्वामिनी नारिस शक्ति करन की जैसे प्रतीत होती है वह राम गुप्त को ततकाल दुर्ग से वाहर निकलने का अधिश देती है और वो बोलती है कि तुम इस यहांसन पर बैटने की यूगे नहीं हो तो तुम इस दुर्ग से, इस किले से, इस महल से भाहर निकल जाओ और नाटक दुरुव स्वामीने के नाटक में मुख्य हैं प्रन्दु नारीस होतंदरता के भाव से परिकुरण आधनिक चेतना के कारण ही इसमें पहली बार धुरुत साम進ी परतिक्रिया करती हैं इस नाटक में को मळद मों के दौर्ड फ्रेम को परिभाशिद किया गया है को दुरुत साम नहीं समझोगी आज तुमारी विजे का अंदकार तुमारे शाश्वत स्त्रीत्व को ढख ले किन्तु सब के जिवन में एक बार प्रेम की दीपावली जलती है जली होगी है वश्या तुमारी भी जिवन में वह अलोग का महुत सभाया होगा जिसमें रिदे रिदे को पहचान करने का प्रेत्न करता है उदार मतता है और सर्वस्तव करने का उस्साह रखता है मुझे शक्राज का शव्य है क्या कहती निकिव शक्राज की प्रेमिका थी वो ही कह रही है कि मुझे शक्राज का शव चाहिए उसको जब पता चलता है कि वो दुरूफ स्वामीनी के प्रतियाक्रिष्ट था और दुरूफ स्वामीनी को प्राप्त करना चाहता था अब दुरूफ स्वामीनी से कहती है कि मुझे उसका शव च नीरदेव के साथ चले चाती है किंतु रास्ते में, रामगुप्त के सैनिक उसके हत्या कर देते हैं, इस नाटब में दुरुफ सामीनी से बहतर प्रेम करना, और उसके लिए त्याग करना शायद ही अन्य कोई बात्र कर सकता था, तो दुरुफ सामीनी क्या करती है, प्रेम भी करती है, त्याग भी कर देती है, चंदरगुप्त से प्रेम करती है, चंदरगुप्त का त्याग भी कर देती है, और अन्य बात्र इसमें ऐसा कोई करनी ही तका है, प्रिसाद की दुरुद सामीनी प्रेम के अंतर संघर्ष और विवाह की मर्यादा इन दोनों पाटों के बीच पिस्ती रहती है इसकी विपरित कोमा का प्रेम उसकी आंकों के सामने कोमलाने लगता है वो अपने प्रेमी की वास्तविक्ता से आन भी गया उसे पता नहीं कि मेर अच्छाई बुराई को दर किनार करते हैं मतलब अगर कोई प्रेम कर रहा है किसी को तो उसकी बुराईया नहीं देखता है वो अच्छाईया देखता है लेकिन बुराई जब सामने आती है तो फिर वो सहन नहीं कर पाते हैं कि तो कभी यह चवी टूट जाने पर भी कुछ ल ठुकरा देती है प्रेम का नाम ना लो अब ये इसका कथन है प्रेम का नाम ना लो वहाँ एक पीड़ा थी जो छूट गई उसकी कसक भी दिरे-दिरे दूर हो जाएगी राजा मैं तुम्हें प्यार नहीं करती मैं तो दर्प में दीप्त तुम्हारी मात्पमई पुरुश सब्सक्वान मात्यों के डंधों में दुरावाने के बाढ़ के बनी रहती है प्रीम मीरेस मर्पन और त्याग होता है किमा का कृम का प्रेम भी क्या है शक्राज के प्रति स्मर्पन है और त्याग है इसले शक्राज के तिरस्कार के बाद भी उसके इमृत्य होने पर होमा श्रव मांगने दुरुव स्वामिनी के पास जाती है तो उसको मतलब अन्तिम से इसकार करना होगा राम गुप्त को दुरुष स्वामिनी से प्रेम नहीं है बल्कि उसके प्रती स्वामित्व का भाव रखता है तलो उसको बड़ा मानता है उसको स्वामी मानता है वो राम गुप्त वो प्रेम नहीं करता है उससे उसको पता है कि साहसी ही होती है और मुझसे जादा qualities है इसके अंदर विबाहत के बाद एक बार भी उसने दुरुफ स्वामिने से शारिविक संबन नहीं बनाया दुरुफ स्वामिने जानती है कि रामगुप्त को विलासिनियों के साथ मदिरा में उन्मत के आनंद से अपकाश कहा है रामगुप्त से अपनी विवाहिता मानकर उस पर अपना पूर्ण अधिकार रखता है वा दूर्व स्वामीनी से कहता है तुम उपहार की वस्तु हो आज मैं तुम्हें किसी दूसरे को देना चाहता हूँ कौन कह रहा है रामगुप्त दूरुप स्वामीनी को इससे तुम्हें क्यों आपती हो अर्थार समाज में ऐसे अधिकतर पूरुष है जो स्त्री को मात्र वस्तो समझते है रामगुप्त के जैसे ही शक्राज को भी स्त्री केवल उपभूख वा मनुरंजन की वस्तो लगती है कोमा पुछती है तो क्या आपकी दुष्चिंताओं में मेरा बाद नहीं मुझे उससे अलग रखने से क्या हो परिस्ति कुछ सरण हो रही है ठीक है वाकी देख ले ना कुछ इंपर्टन पॉइंस अगर इसमें होंगे तो लगभग ये कवर हो गया है हमारा अब देखते हैं हम जंदरगुप्तिस में नहीं है ना दूसरी पीडियेप में होगा हो मौन राकिष का अशाड का एक दिन ठाइम भी हो गया है मुझे तो टाइम का ही पता नहीं चल रहा है आज कल अशाड का एक दिन नाटग मोहन राकिश का जन हुआ है 1925 कुछ आपको याद रखना है अम्रिट से पिंजाब में हुआ था ठीक है इनके बारे में हमें जादा कुछ जानने के जरूरत नहीं है इनकी कृतियां देखते हैं अंधीरे बंद कमरे 1961, नाने मला कल सत्तर अंतरालते हत्तर, कामता हुआ दरिया, नेली रौशनी की बाही अब रकाशे थे कहानी हैं की इनसान के खंड़र 1950, नाइबादल 1957, जानवर और जानवर 1958, एक और जिंदगी 61, फॉलाद का आकाश 66, मिस्पाल 67, मल्वे का मालिक 67, आज के साहिं 67, रोहिलेशे 68, मिले जुले चहरे 69, एक एक दुनिया 69, पहचान, बहत्तर कहानी संग्रहन के कौर्टर, पहचान तथा वारिस नामक तीन कहाने संग्रहन कौर्टर, पहचान और वारिस इसमें कुल 54 कहानिया संकलित है नाटक है अशार का एक दिन, जो 958 में है लहरो के राजहन संग्रहन, दूसरा नाटक 63 में, आदे दूरे इनका 69 पैरतले की जमीन, अधूरा है ये कमलेश्वर जेने पूरा किया था, ध्यान देंगे इनका पैरतले की जमीन, अधूरा नाटक था, इनकी मित्र कमलेश्वर ने इसको पूरा किया था, ये आपको ध्यान रखना है एकांकी, एकांकी और अन्य नाटे रूप 73, अंडे के छिलके बहुत इंपोर्टन एकांकी है, इनकी सिपाही की माँ भी बहुत जादा इंपोर्टन है, किसी ने पढ़ा है ये सिपाही की माँ बच्पन में हम पढ़ते थे बहुत ही अच्छा लगता था, प्यालिया तूटती है तथा, अन्य एकांकी, बीज नाटन, दूद और दान, ये आप्रकाशित है डाइरी इनकी है, मोह राकेश की डाइरी, इंपोर्टन है जीवनी संकलन समय सार्थी, ठीक है और यात्र वृतान ताखरी चट्टान, सतावन में, उची जील साथ, पच्छड का रंगमंच निबन संग्रे, इनका है परिवेश, सताशट में रंगमंच और सब्सक्र के शाकुंतलम और मृचlegt जील साथbuat पुरा नीं के I? इक भी unit पूरा नहीं हो परा, देखो अभी unit कैसे पूरा होगा इतना बड़ा बड़ा यूलिट है अशाण का एक दिन नाटक अशाण का एक दिन नाटक 1958 में प्रकाश्ची तुआ मोहना किश्की है प्रत्थम और सरवादी बहुत पर नाटक है मोहना किश्का नाक को सरप्ष्थ नाटक होने का संगीत नाटक कादमी ने पुरुस्कार दिया था 71 में मनिकॉल की निर्देशन इस पर फिल्म भी बनी थी, जिससे सरप्षेश्च फिल्म फेर पुरुस्कार भी मिला था यह एक बिम धर्मी प्रगीत आत्मक नाटक है इसमें मुख्य बिम मेंग का है द्यान देंगे और यहाँ नाटक कालिदास जी की कीर्थी और उणी के जीमन पर आधारित है नाटक क्याति आ सकता है अपने दूसरे नाटक लहरो के राज़न्स की भूमिका में इन्होंने लिख इस प्रकार मुखनराकेश जी ने कालिदास की इसी निहित अप्राव धनगूती को आशाण का एक दिन का आधार बनाया इस से असपष्ट होता है कि जिन कालिदास में में एक दूत लिखा है उनी पर यह नाटक है और उनी की भाबनाओं और विचारों को लेकर मुखनराके जी ने इस गंगुथ पर अधिक ध्यान दिया है वही आशाड के एक दिन में कालिदास के उपर मुखनराकेश ने प्रकाश डाला है यह वही कालिदास जी है जो मात्री गुथ की रूप में किश्मीर के शासत बने थे चीक है नाटके पात्र देखते हैं कालिदास से इसका क कभी और नायक अंबिका है गाउं के एक व्रिद्धा मलीका मा है और मलीका की मा है स्वारी और मलीका जो है अंबिका की पुत्री है और कालिदास की प्रेमिका है दंतुल है इसमें राजगुरु मातुल है कभी मातुल और कभी है मतलब और निक्षेप जो है वो गाउं का प दर्शन और प्रपृत्तिमार्ग और निवृत्तिमार्ग में के घनीबु द्वंद का इसमें चित्रन किया है। के प्रिसिद कभी नाटकार कालिदास जो कश्मीर के शासक की रूप में मात्रे गुप्त की रूप में प्रिसिद हुए है। को विक्सित कर रहे थे। कौन सी कला थी उनकी। वही पर उन्हें एक यूगती मलिका से प्रेम के साथ प्रेम हो जाता है। और नाटका द्रिश्य बदरता है जब वहां से दूर उजजयनी के कुछ दरबारी कालिदास से मिलते हैं। और उसे स्मराठ चंद्रगुप्त विक्रम आदिते के दरबार में चलने के लिए कहते हैं। कालिदास असमंजस में पढ़ जाते हैं। एक तरफ उनका सुन्दर शांती से भरा हुआ गाउं का जीवन है और दूसरे तरफ उजजयनी के राजदरबार में प्रश्य पाकर महानता पाने का अफसर है। कथा कारब आशाड की पहले दिन की वर्षा से होता है। कालिदास की भावनात्मत धरातल पर सच्चा और पवित्र फ्रेम करती है। इसलिए वो कहती है कि तुम उजजयनी चले जाओ, वहां पे दरबार में रहो, विराजा के पास रहोगे। तो महान हो जाओगे हैं ना, परिख्याती बढ़ जाएगी, इजजद आदर बढ़ जाएगा। कालिदास भारी मन से उजजयनी चले जाते हैं, उनका मन नहीं होता है, पिर भी चले जाते हैं। उनकी मां अंबिगा कहती है कि जीमन मियत्वार्थ की पूर्ती भावना मातर से नहीं हो सकती। कालिदास उजजयनी में राज कभी के रूप में बुलाए जाते हैं। और आचारे वर्रूची उन्हें लेने के लिए आते हैं। कौन आते हैं लेने के लिए वर्रूची संगीत की गला। नाटा की दूसरे खड़ में पता चलता है कि कालिदास की केरती बढ़ती जाती हैं। उनका विवार राज करन्या प्रियंगो मंजरी से हो जाता है। गाहों में मल्यका दुख्षी और अकेलि रह जाती थी और उनको कश्मीर का राजा बनाया जाता है। अब वे कालिदास माहत्री गुपत बन जाते हैं। कालिधास और प्रियंगो मंजरी कश्मीर चले जाते हैं Soon उससे मिलती है वह मलिका से सानुभूती चताती है और कहती है कि वह उसे अपनी सखी बना लेगी और उसका विवा किसी राजसेवक से करवा देगी मलिका साफ इंकार कर देते इस बात के लिए नाटकी त्रेतियांग और अंतिमखंड में कालेदास गाउं में अकेले ही आता है यह खबर मलिका को मिलती है कि कालेदास को कश्मीर का राज्यपाल बना दिया गया है लेकिन वह सब कुछ त्यान कर यहां आ गया है समय का चक्र चलता है मलिका की मां की मृत्ति हो जाती है मलिका की विवश्टा उसे ग्राम पुरुष विलोम की जाल में फसा देती है अब मलिका के लिए मां की मृत्ति हो गई है कोई भी उसका साथी नहीं है तो गाउम एक लड़का है जिसका नाम है विलोम विलोम के जाल में फस जाती है वो, फसाल ये जाता है उसको मतलब जबर्दस्ती, निसा मलिका की शादी विलोम की साथ हो चुकी है और उसकी एक पुद्री भी हो जाती है, ठीक है, ध्यान देंगे, कालिदास मलिका से मिलने आता है, लेकिन मलिका के जीवन में इन सचाइएं क को देखकर कालिदास निराश होकर चला जाता है और नाटक इसी जगह समापती पर पहुंचता है यह नाटक दर्शाता है कि कालिदास की महांता पाने के लिए कालिदास और मलिका को कितनी बड़ी किमत चुकाने पड़ी जब कालिदास मलिका को छोड़कर रुज्जेनी में ब प्रियंगु मंजरी इस प्रियास में जोटी रहती है कि उज्जैनी में भी कालिदास के रिद्गिर्द उसके गाउं जैसा बातावरण बना रहे लेकिन प्रियंगु मंजरी जो है वो ऐसा महल बना नहीं पाती है लेकिन वह स्वयम मलिका नहीं बन पाती है क्योंकि मलिका का अलग तरह का व्यवहार रहता होगा तो प्रेंगो मंजरी पैसा नहीं बेना सकती है नाटा के अंद में जब कालिदास की मल लिका से अंतिम बार बार बात होती है तब वो मानता है कि तुम्हारे सामने जो आतमी खड़ा है वो कालिदास नहीं है यहां जिसे तुम जानते थी ओन राकेश और उनकी वाइफ की नहीं बनती थी इसलिए ऐसा अधा दोधरा लिखते हैं कि नहीं जी ऐसा कुछ नहीं है ऐसा कुछ नहीं है उनकी जीवन पर नहीं है आज हम यूनेट टैन पढ़ने वाले हैं ना नमस्ते आपकी क्लास होईगी मंडे को मंडे तक आपकी छुट्टी है और आपको क्या करना है जितने भी मॉक टेस्ट है यहां पर आपको मिल जाएंगे तो मॉक टेस्ट दें तब तक ठीक है दो तिन दिन है आपके पास तो मॉक टेस्ट दें ओके एक मिनुट में आ रही हूँ झाल झाल गर्मी की चप्टी है आप सब को भी हां सभी सब्जेक्ट के छुट्टी है कि बीन ग्लास के मन नहीं लगता बढ़ाई करो प्रश्नन नहीं बनता है मतलब तुम्हें अभी भी बताने वाला चाहिए हद आप सेकेंड अट्रेंप्ट थर्ड है ना तुम्हारा आप अभी तुम्हें बताने वाले की जरूरत है और यहां क्लास में जो रोज बता रही हूं वह तुम्हें समझ नहीं आता है माइड हैं कर रहा है यह हो सकता है गर्मी के वज़े से माइड हैं कर रहा है यह हो सकता है भई है ना तो चले हम स्टार्ट करें हम बहुत देर हो गई है इतनी देर मैंने आपका वेट किया है और आपने थोड़ी देर मेरा वेट किया था मैंने उससे जादा देर आपका वे क्या पढ़ रहे हैं क्या नहीं अच्छा आपके ऐसी वाली हालत हो गई है कि क्या पढ़ रहे हैं यह बताने चल रहा है तो यह आपको ज्यादा टेंशन के कारण हो रहा होगा है ना तो चिंता मत करें पढ़ते चाहें बस ऐसे नहीं कि एक बुक पढ़ी एक निकाली एक छोड़ी एक निकाली उसी बुक को छोड़ दिया फिर दुसरी निकाली उसको भी छोड़ दिया तीसरी निकाली उसको भी छोड़ दिया ना ऐसा होता है confusion में तो confusion से बिल्कुल परे रहें और जो आपके आप एक बार book स्टार्ट कर रहे हैं उसको पढ़ना शुरू करें और उसको खत्मकर के लिए channel लें ठीक है अच्छा कोई बात नहीं actually मैं वेट कर रही थी कि बच्चे आई नहीं क्योंकि मैं लेट थी ना अच्छे इस वज़े से हाँ कर सकते हैं चलो एकाईदस आत्मगता जीवनी और अन्य गद्यविदा है आत्मगता जब कोई व्यक्ति सहितिक हैं कलात्म ग्रंसी अपनी जीवनी खुद लिखता है तो उसे आत्मगता कहते हैं मतला अपनी कथा लिखता है जब आ कि अच्छी अच्छी करने वाला वह पहले ही साइट हो जाएगा ना कंपिटिशन काम हो जाएगा देखा मिने पहले ही वोल दिया तो एक्छी जीतता कौन है जीतता वही है जो अंत तक धीरज धरे रहता है है ना ऐसे तो बहुत आते हैं मैदान में बहुत आते हैं बहुत जाते हैं लेकिन सारे जो हैं रह नहीं पाते हैं सारे जो हैं मन्जिल तक नहीं पहुंच पाते हैं और मन्जिल उनको क्यों नहीं मिल क्यों नहीं मिल पाते हैं उनको मंसर क्यों कि उंग 12 अब कर देते हैं रास्ते नहीं पॉया यहार दर पहुंची निबाते है रेजैर प्रॉर्व कर्या करना है कि आपको खार्ना है। जीतना है हरिवन श्राय बच्चन के अनुसार जीवन की एक तस्वीर है आत्म गथा हरिवन श्राय बच्चन क्या कह रहे है क्या आत्म गथा क्या है जीवन की एक तस्वीर चैनो आगे किसी भी आत्म गथा से उस व्यक्ति विशेश की जीवन दर्शन वस्थितियों के सासा ततकले नेतिहासिक समाजिक स्थितियों की नई जानकारे मिलती है बनार सिदास जैन की अर्ध कथानक 1641 में ब्रज भार्शा में है को हिंदी की प्रतम आत्म गथा माना जाता है इस तो मैंने आपको शुकल से पढ़ाया था ठीक है बनार सिदास जैन की हिंदी की पहले आत्म गथा माना जाता है इसको अर्ध कथानक नाम से इन्होंने लिखी थी ठीक है प्रेंचंद ने अपनी संक्षिप्त आत्म कथा जीवन सार 1931, जीवन सार के नाम से हंस पत्रिका में प्रकाशित की थी, किसकी प्रेंचंद ने अपनी संक्षिप्त आत्म कथा क्या नाम था जीवन सार जो 1931 में लिखे गई थी हंस पत्रिका में प्रकाशित की थी, हिंदी की पहली प्रसिद आत्मकता शाम सुंदर दास्कृत मेरी आत्म कहानी 1941 को माना जाता है कमलेश्वर ने 12 लेखकों के आत्मकता का संपादन गर्दिश के दिन नामक शिर्शत से किया है कितने लेखक है इसमें 12 लेखक किसे ने लिखी हैं कमलेश्वर ने आत्मकथाओं का संपाद है, मतलब 12 लेखकों के आत्मकथा एक ही जगा पर है, किस नाम से गर्दिश के दिन, कब लिखी गई, 1980 में, ठीक है, मतलब प्रकाशित की गई, संपादित की गई राज कमल चौदरी के आत्मकथा का नाम है भैरवी तंत्र, रामदरिश मेश्र के आत्मकथा के चार भाग है, पहला जहां में खड़ा हूँ, दूसरा राज बनते दिन, चौता है उत्तरबद, इन चारों का संकलन समय है सहे चर्ण, नाम से उन्हें से क्यानों हैं प्रकाशित समय है सहे चर्ण, ठीक है, 1991, रामिला शुर्मा के आत्मकथा अपनी धर्ती अपने लोग, 1996 में यह तीन भागों में हैं, इसमें तीन भागों के नाम है, मुंडेरे पर सूरज, देर सबीर और आपस की बाते, इंपोर्टन है सब कुछ, ठीक है, हिंदी की प्रथम महिला आत्मकथा, मेरी जीवन यात्रा, 1956, शिर्षत से जानकी देवी बजाज ने लिखी है, मेरी जीवन यात्रा, जानकी देवी बजाज, हिंदी की प्रथम महिला आत्मकथा ने आंदी, जानकी देवी बजाज, राजेंद्रियादब की आत्मकथा का न मुड मुड के कौन देखते हैं राजेंद्रियादव ध्यान देंगे इनके आत्मगथा का नाम है और 2002 में यह लिखे गई थी अब आता है प्रमुका आत्मगथाएं मुझ में देव जीवन का विकास 1910 में सत्यनंद अगनी होतरी जीवन चरित 1917 में स्वामी देणनंद सरस्वती स्वामी देणनंद मेरी आत्म कहानी 1941 में शाम सुद्धर दास मेरा जीवन प्रवाः उनिस और तालिस में वियोगी हरी यश्पाल के सिंगाव लोकन तीन भागों में है पहले भाग का प्रकाशन 1951 में हुआ है और सिंगाव लोकन भाग दो का प्रकाशन 1952 में हुआ है भाग तीन का प्रकाशन 1955 में हुआ है अपनी खबर 1960 में लिखे गई पांड़े बेचन शर्मा उग्र की ये जीवनी है आत्म गता है मेरी फिल्में आत्म गता 1974 में बलराज सहनी की आत्म गता है हर्विन श्राइ बच्चन की चार भागों में है आत्म गता है ना 69707885 इस तरह से आप ये एक मोबाइल नंबर समझे इसको याद कर सकते है 697069707885 ये बच्चन जे का मोबाइल नंबर क्या भूलूं क्या याद करूं 69 नीड का निर्माण फिर 70 बसेरे से दूर 78 दश्टवार से 105 तक 85 इसका सिक्वेंस लगाने को आता है ध्यान देंगे क्योंकि पहला दूसरा तीसरा सिक्वेंस में आपको याद होना चाहिए पहली क्या आएगा क्या भूलूं क्या याद करूं फिर नीड का निर्माण होगा नीड का निर्माण कहां पर होगा बसेरे से दूर ठीक है अर्द कथानक बिनार्सिधस जयन होगा दूर नगेंदर पूछा जाता हैं और बच्चेशी में कन्फ्यूज होते हैं कि वह नगेंदर के जगह किसों को लगा अंड किया जाते हैं तो ध्यान देंगे अर्द कथा डॉक्टर नगेंद्र की है गालिप छूटी शराफ 2000 में रवेंद्र का लिया आज का ती 2003 भेश मसानी मैंने मांडू नहीं देखा 2003 में स्वदेश दीपक साथ वर्ष एक रेखांकन साथ वर्ष हो गा है साथ वर्ष एक रेखांकन सुमित्र रंदर पंद्ध दूप में नंगे पाउं 2019 में प्रकाश मनु है या प्रकार सिंग है एक बार कोई देख ले पांडे में पांडे में लास्ट में होगा ये गद्या कुछ प्रमुक्स त्रियात्म कता हैं हिंदी में दस्तक जिंदगी की 1990 में प्रतिभा अगरवाल इसके साथ दस्तक जिंदगी की मोड जिंदगी का मुझे ऐसे याद आ रहा है इसके साथ ही मोड जिंदगी का है अब वो इन ही की है प्रतिभा अगरवाल की या पिर किसी और की है बट वो पांडे में इसके साथ दी हुई है मैं इसको चेक कर लेना मेरी पुक अच्छली दो पढ़ी है लगता नहीं है दिल मेरा 1997 कृष्ण अगनी होतरी बहुत इंपोर्टन बूंत बावडी 1999 पद्मा सचदेवा कस्तूरी कुंडल बसे 2002 में गुडिया भीतर गुडिया 2008 में हादसे और आप हुद्री दो भागो में इनकी आत्मगता रणने का गुपता की ठीक है हादसे 2005 में आप हुद्री 2016 में एक जिद्धी लड़की की कहानी उसके बाद है एक कहानी हबी 2007 में मनुभंडारी की आत्मगता है अन्य से अन्या प्रभा खेतान खेतों में क्या होता है अन्य ऐसे याद करवाया था इसको खेतों में अन्य होता है अन्य से अनन्या प्रभा खेतान 2007 हाशी की बारती 2009 में चंद्रकांता कितने शहरों में कितनी बार 2011 मुम्ता कालिया जमाने में हम 2015 निर्मला जैन हिंदी में प्रम्क दली तात्म कथा हैं अपने अपने पिंजरे 1995 में दो भागों में ये मोहंदास नेमिश्राएं हंतर जात ये विवान नहीं पता मुझे असुरुची जूठर 1997 में ओम्प्रकाश वाल्मी की दोहरा अभिशाप 1999 में कशल्या वैसंत्री हट्टो राजवावन 2002 में माता प्रसाद तिरस्कृत और संतब्द सूरशवाद चोहान की आत्मकता हैं तिरस्कृत 2002 में संतब्द भी 2002 में है ठीक है नाम से लगता है नाम से लगता है मनों भंडार या राजेंद रहाद अब नहीं ज़रूरी नहीं है हो भी सकता है पता नहीं मुझे याद नहीं है मैंने पढ़ी तो है ये इनके आतमकता पढ़ी है लेकिन मुझे याद नहीं है ऐसा पता नहीं कि इस टॉपिक में अभी मेरे पास इतनी खबर आई है कि मंडे को क्लास लेनी है अब किस टॉपिक पिलेनी हमें तक कुछ नहीं बता बता दोंगे आपको ठेक है मेरा बचपन मेरे कंदो पर 2009 में श्वरा सिंग बेचैन मुर्दहिया 2010 में प्रथम भाग और मणिय करने का दूसरा भाग है इसका 2013 में तोलसी राम की आत्मकता है मुर्दहिया आपके सिलिबस में है और मणिय करने का दूसरा भाग है मुर्दहिया 2010 में है मणिय करने का 2013 में है मेरी पत्नी और भेडिया दोजर नौ डॉक्टर धरमवीर शिकंजी का दर्थ तुशिलट अग्भॉरे दोजर ग्यारा में आप देखते हैं जीवनी हिंदी साहिते कोश के अनुसार किसी व्यक्ति विशेश के जीवन प्रितान को जीवनी कहते हैं भारतेंदु ने चरितावल और चरित चर्चा सु कभी किंकर की नाम से कौन लिखते थे किसी को पता है गुपाल शर्मा शास्त्री को हिंदी को प्रथम जीवनीकार माना जाता है गुपाल शर्मा शास्त्री को हिंदी को प्रथम जीवनीकार माना जाता है प्रमुक जीवनिया देखते हैं दयानन दिग भापू नाम से किसने लिखी है घंशाम दास बिर्ड ला बहुत बभर पूछी गई है बापू महहात्मधान्दी की उपर अलग अलग नामों से जेव भापू भांशन को पे यह बहुत इंपॉर्टेंट है कालपुरुष गाधी गाधी के जीवन पर है यह जैनेंद्र ने लिखी है 1900 में चैतन्य महाप्रभु की जीवनी अम्रित लालनागर ने लिखी 1975 में, ध्यान देंगे, जैतन्य महाप्रभु नाम से अमृत लान लागन ने 1975 में प्रेंचन घर में शिवरानी देवी ने लिखी है 1944 में इनकी पत्नी है ये शिवरानी देवी कलम का सिपाही अमृत राय ने ये प्रेंचन का बेटा है अमृत राय प्रेंचन की जीवनी है कलम का सिपाही निराला की साहिते साधना 69 में रांभिला शर्मा ने लिखी है निराला की जीवन पर आवारा मसीह उनिसोच चुहत्तर में आपके सिलेबस में भी है विश्णोप्रभाकर ने लिखी है और किसके जीवन पर है ये जल्दी से आप बताएंगे केले की पेड की चाया में 2006 में कुमद नागर, कुमद नागर ये अमदितलाल नागर की वाइफ है या बेटी है, actually I'm confused, व्योंकेश दर्वेश, 2012 विश्वनात्रिपार्थी, विश्वनात्रिपार्थी ने व्योंकेश दर्वेश किस की जिवनी है, हजारी प्रसादवेदी की शिकर से सागर तक 1986 में, राज कमल, राज कमल होगा, ठीक है, शरच चद्रगोड, यात्रवधान्थ यात्र संस्मरन्डी कहा जाता है, यात्रवधान्त में एक लेख़क, अपनी यात्र के वृतांत के साथ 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 उत् यात्र सम्मंदित, भौग लिक, शेत्र का समाजीक राजनेतिक एतिहासिक सूकवी किंकर सर्च कर रही है, राजनेतिक एतिहासिक एवम साहतिक सास्कृतिक विशलेशन भी प्रस्थुत करता है, लेयने पुछा सूकवी किंकर, कि नहीं कि अज़े सर्च कहां से कर लिए ओके राहॉल सांकृतिया ने याद्रा साहित्य को उसके शिर्ष पर पहुंचाने का कारी किया इन्हें हिंदी का सबसे सबसे बड़ा यायावर कहा गया है यायावर मतलब घुमकड है ना राहॉल सांकृतियान के अनुसार मेरी समश्चिन में दुनिया की सरक्ष्रिष्ट वस्तु है घुमकड़ी आगनी किंदी साहित्य के ब्रह्मनशील व्रिहत्रई कौन-कौन मतलब घुमकड कौन है घुमकड तरई कहते इनको राहॉल सांकृतियान नागार्जुन और अग्य ठेक है अच्छा बताओ बताओ प्रमुख यात्रा प्रितांत्र दामोदर शास्त्री मेरी पुर्व दिग यात्रा 85 श्यप्रसाद गुप्त प्रित्वी प्रदक्षिना बहुत बार पूचा क्या है ये मला प्रित्वी प्रदक्षिना प्रित्वी प्रदक्षिना नहीं अलान मिश्रु प्रभाकर का हमारी जापानी यात्रा राहॉल सांकृतियान का मेरी तिब्बत यात्रा मेरी लदाख यात्रा किनर देश में घुमकड शास्त्रा चीन में कम्योन चीन में क्या देखा और रामरिक्ष्वेन हुरी का पैरों में पंक बान कर उड़ते चलो उड़ते चलो। दो भागों में हैं। पैरों में पंक बान कर उड़ते चलो। इवार्वणय धार कर cœur। 1948, सुरियोदे का देश 1905 अग्ये की है यात्रा सहित्य, अरे यायवर रहे का याद, 1953 में एकभुन सहसा उचली, इसकी विदा पूची चाती है, या आपको लगेगा ये कविता है, ठीक है ये कविता नहीं है, एकभुन सहसा उचली क्या है यात्रा ब्रतान थे, ठीक है मोहन राकेश का आखरी चट्टान तक 1953 में यात्रा ब्रतान थे, रामधारे सिंग दिनकर का देश विदेश 1957 में और मेरी यात्रा 1970 में, निर्मल वर्मा का चीडों परचांदनी, 1964 में यात्रा सहित्य है डॉक्टर नगेंदर का तंत्रलोग से यंत्रलोग तक 68 अप्रवास्ति के आत्रा हैं बहत्तर श्रीकांद वर्मा का आपोलो का रथ 1975 कंपेश्वर का धुन परी सुर्खी 1975 आंखो देखा पाकिस्तान बहुत मर्पोचां जाता है 2006 शंकर द्याल सिंग गांधी की देश से लेनिन की देश में तिहत्तर नामदरेश मिश्र का तना हुआ इंद्रदुन शनिसन अबे भूर का सपना 1999 पडोस की खुश्बू 1999 नासिरा शर्मा का जहां फवारे लहुर होते हैं इंपोर्टेंट है वो 2003 में ज्यानरजन का कबाड़ खाना संस्मरण देखते हैं संस्मरण का अर्थ क्या है सम्यक स्मृति एक ऐसे स्मृति जो वर्तमान को अधिक सार्थक स्मृत और सम्वेधन शिल बनाती है संस्मरण और रेखा चित्र में बहुत समानता है समानताएं हैं हिंदी में संस्मरण लेखन की शुरुवात द्वेदी युग से होती है पद्म सिंग शर्मा द्वारा रचित पद्म पराग हिंदी का प्रथम संस्मरण माना जाता है ध्यान देंगे पद्म सिंग शर्मा का पद्म पराग हिंदी का पहला संस्मरण अन्य लग कुछ ऐसी रचनाई है जो संस्मरण में भी आती जीवनियों में भी आती है ना तो बापु जो है जीवनी है जीवनी में भी आती घंध शामदास बिड़ला ठीक है महादेवी वर्मा पत के साथी इनके पत के साथी कौन है चपन में राहुल संकृतिया इन बच्पन की स् संस्मरण विष्णु प्रभाकर का जाने अंजाने यादों की तेर्थ्यात्रा मेरे अग्रज मेरे मीथ हम इनके रिणी है शेपोजन सहाई के वेदिन वे लोग श्यालेस में दिनकर का लोगडिव नहरूं और संस्मरण और शरधान जयाब्ड़ीक सिस्ट इन कमलेशवर मेरी हम दम मिर दोस्त किस ने लिखा एक इसनी वाइप ने लिखा हूगा यह कमलेशवर के ओंपर है न अं अम्रितलालनागर जिनके साथ जिया उनिसे क्या सिन दूद्नाद सिंग् लौट आवधार एक संशेर भी है लौट आवधार बहुत पूछा जाता है दूद्नास सिंग का पता नहीं क्या नहीं पता हम इने कुछ पूचा था रविंदनात कालिया स्रिजन के सही यात्री, क्रिष्ण सोब्ती हम हश्मत, शब्दों के आलोप में सोब्ती एक सोहबत, विश्वनात प्रसाथ तिवारी का एक नाप के यात्री, विश्वनात रिपार्टी का नंगत अलाई का गाउं 2004, व्योंकेश दर्वेश का कबका है? 2010. अच्छा, सुमन केशरी, जे एन न्यू में, नामवर सिंग, धरमविर भारती का ठेले पर हिमाल्य, अंग्रेजी में स्केच, शब्द का हिंदी परियाय रेखा चित्र है, रेखा चित्र किसी व्यक्ती, वस्तु, घटना या भाब का कम से कम शब्दों में मर्म सपर्श्मा अपन और सचीव अंकन है, विशेशनाई क्या है इसकी, रेखा चित्र की एकात्मत्ता, सरस और मार्मिक्षैली, संस्मरनात्मक चित्र, शृदे की संविदन शीलता, कलपना का संदरे, सोक्ष में परिवेक्षन चक्ति और विबरन की न्यूनता, महादेव जी ने अतीत के चलचित्र में लिखा है, इन स्मृत्ती चित्रों में मेरा जीवन भी आ गया है, अधिरे की वस्तों को हम अपने प्रकाश में दूंदली या उजली परीदी में लाकर ही देख पाते हैं, कुछ प्रमुक्रे का चित्र है, महादेवी वर्मा का अतीत के चलचित्र, 1941 में परिवार कौन था, मेरा परिवार यहाँ पे है, प्रकाश्चंद्र गुप्त का रिखा चित्र है, 1940 में मिट्टी के पुतले, पुरानी स्वृतिया, नए स्केच, राम रिक्ष बेनी पूरी का माटी की मूर्ते, 46 में, गेहों और गुलाब पचास में, लाल ताराठ थात्त बहुत इंपॉर्टेंट, परसाथ बंद्रे रहना, विश्ण प्रभाकर कुछ शब्द कुछ रेखा है, 65 माखला चतरवेजी समय के पाउं, 62 रिपोर्टाज, रिपोर्टाज फ्रांसिसी शब्द है, फ्रेंच शब्द है, जो अंग्रेजी के रिपोर्ट की समना आरती है, रिपोर्ट के कलात्मक और सहितिक रूप को ही रिपोर्टाज कहते हैं, इनके जनमदाता रोसी सहितिकार इलिया रहेन, एहरेन बर्ग को माना जाता है, साहेतिक विधा के रूप में इसका विकास द्वितिय विश्वियुद के दारान हुआ था, इसी में इसके शुरुवात शिवदान सिंग चोहान के कृती लक्ष्मिपुरा 1938 से होती है, कुछ प्रमुक रिपोर्ट आज देखते हैं, शिवदान सिंग चोहान का लक् के रागव का तुफानों के बीच 1941 में, राम नारायन उपाद्याय का गिरीब और अमीर पुस्त के नवर्श्रांग समारोख में, याद तो रखना पड़ेगा बेटा, धरम विर भारती का यूधियात्रा, शिंशेल बहादर सिंग का प्लांट का मोर्चा, ये तो मिने बह काम रखा है, यहाद तो आपको बहुत सारा करना पड़ता है, यहाँ पर सारा थोड़ी रखा है, पनिश्वनात रेनु का रेनजल, धनजल, नेपाली घरांती कहानी और एक लवे के नोट्स, पनिश्वनात रेनु, विवे की रायका, जुलूस्रु का है, बाढ़, वर्मा का पेरिस के नोर्स निर्वल वर्मा प्रांग एकस्वापन श्रिकांत वर्मा का मुक्ति सेना डायरी शैली देखते हैं जब कोई व्यक्तिती तीथियों का उलेख करते हुए घटनाओं को उसी क्रम में लिपिवद करता है जिस क्रम में उसकी जीवन में घटनाएं बताया चलो ठीक है आदाई से मिरा परिवार कोन है मादेव वर्मा का परिवार को है रिपिव्वार को इत नौक की ही डैरी लेखक्र को को सर्वादिक प्रमानिक मांजिम है ile उसकी में भिद्भा प्रवर्धन श्रीवीराम शर्मा इस सेवय उसको ध्यान देंगे श्री राम शर्मा का सेवा ग्राम की डाइरी से हिंदी साहिती में डाइरे विदा का प्रवर्तर माना जाता है प्रमुख डाइरे विदा देखते हैं धिरेंद्र वर्मा मेरी कॉलिज डाइरी मेरी कॉलिज डाइरी किसकी है धिरेंद्र वर्मा उनिस सो चौव कि पढ़ाई का दिल्ली मेरा परदेश, उने 176, राजिंद्रावस्ति का सैलानी की डायरी और एक लववी की डायरी किसका है, अभी पीछे बढ़ा हमने, जल्दी बताओ, मुत्ति बोद एक साहित्तिक की डायरी, यहाँ सारे डायरी डायरी बताई हुई है, एक लववी की ड जैप्रकाश मेरी जेल डायरी तो चैतर से सततर चंदर शेकर मेरी जेल डायरी सततर उसके बाद आते हैं पाठेक्रम में जो आपकी इससे संबंदित जो विधाई हैं हमकी बारे में हम संख्षिप्त में देखेंगे माटी की मूर्ते माटी की मूर्ते हैं 1941 समय कितना है निसको पंतालेस सवी से लिक्षेंगए संस्मार नात्म क्रेखाचित्रों का संसराल संसमार नात्म ग्रेखाचित्रों को बेनी पूरीजिने सवयम शब्द चित्र काहएं। मानव को अपनी मट्टी के प्रती जवा सकती रहती है उसका उतक्रिष्ट और बेजोड नमूना माटी की मूर्ते हैं माटी की मूर्ते में लिखित सभी रेखा चितर बेनीपूरी जी ने हजारी पाग सेंट्रल जेड में लहते हुए लिखे हैं वेरी गूट सुरुची आपका सटीक बिलकुल अंसर था इन रेखा चितरों को बेनीपूरी जी ने अपने जीवन में उन चुनिंदा लोगों के विश्य में लिखा है जो उनके हतेंद प्रियत ही हर वेक्ति के विश्य में बिताते हुई वे अपने बैच्पन के दिन को याद करते हैं मार्टी की मूर्ति कथा साहिते को एक सची ग्रामिंट दृष्टी प्रदान करते हैं से भारती संस्कृति के विकास श्रील तत्मों से जोडने का प्रयास करती है इसका प्रथम प्रकाशन का बुआ था निसो 46 में उस समय पुस्तक में 11 रेखाचित्र संकलित थे इसका दूसरा प्रकाशन वह त्रेपन में और फिर 12 रेखाचित्र इसमें समलित है रजिया रेखाचित्र जो दूसरा संस्क्रण था तब उसमें जोड़ा गया था रजिया रजिया ने रजिया माटी की मूरते हिंदी गदा साहिते को एक ग्रामिन दृष्टी प्रदान कर उसे भारती संस्कृति के विकास शील तत्वों से जोडने का प्रयास करती है ठकुरी बाती-बाती के स्वांगरचने के कारण उन्ही समाच में हेद रिष्टी से देखता है लेखका उदेश्य भारतियां ग्रामिन प्रेख гл़ावान समाज کی सबसे धरी द्रूत्पेडित लोगों के प्रति सहनुभूति जाग्रत करना तकुरी बाबा से महैदेवि बर्मा की च प्रयाग के कहां यह है प्रयाग के कलपवास के दरान होई थी ठकुरी बाबा भाट बंश में पैदा हुए थे ठकुरी बाबा की पुत्री का नाम बेला था ध्यान दे सब कुछ यहां पर इंपॉर्टन है शादी के डीड़ वर्श बाथ ही उनकी पत्नी का धिहांत हो गया थ था ठकुरी बाबा से तुर गाओं के रहने वाले थे वहां से माग मेला प्रयाग टेतिस मिंदूर था अब अब एगा अब एगा अब एगा इस एक मिनट रुखना कुछ आवास होई यह बाहर में देखके आते हो ना बाहर हो आपाउल यही वही को, फ़स्दिए सोभश भाबा से ऊड़ का लाओ देखके भल्ग भाबा भाबा इस को, अबर कोड़ करो जिस पादा को, जिस वे बादे आप़ पादे से का अगया से अपा ना प्रतव है और अपा पार बाहर में झाल झाल दर तो यही था कि बिली हो सकती है क्योंकि अभी-कभी बिली बुस जाती है अंदर क्या कह रहे हैं मैं क्या याद कर रहे हैं मैं किसी को याद में कर रही हैं हम फ्री है एंचें फ्री है इंचें फ्री सुचा तो मैं यही था कि बिली आ गई होगी लेकिन कुछ था ने शायद कुछ आवास बाहर हो रही थी हो डर्ट लगता है ने डर्ट नहीं लगता मुझे कुछ दूद पी जाए तो फिर पंगा हम भी प्री अच्छा तुम भी प्री होगा यह तो बड़ी खुश्शी के खपर है मुर्दहिया डॉक्टर तुलसी राम के आद्मगता है या उनके जनम स्थान आजमगड के धरंपूर नाम के एक गाउं का शुम्शान घाट है लेकक ने अपने आद्मगता मुर्दहिया में एक साथ दो पेड़ाओं के विवेक्ति की है एक तो जातिगत भेदभाव बेदभाव जनित पेड़ा थी जो उन्हें समाज में झेलनी पड़ती है दूसरी पेड़ा उनके एक आँख के चले जाने के कारण झेलने पड़ती है खास बात तो यह है कि पेड़ा देने वालों में उनका अपना परिवार भी शामिल था जो उन्हें कन्वा कहकर संबोधित करते थी या आत्मकता दो खंडों में लिखी गई है मुर्दहिया 1910 तथा मनी करने का सौरी 2010 होगा ना यह मनी करने का 2014 में प्रकाशित हुआ सिर्फ इसमें मुर्दहिया में केवल दलित लोग ही केंदर में नहीं है पर पूरे गाउं का लोग जीवन ही केंदर में है यह important point आपको याद रखना है इस 184 प्रिष्टों की आत्मकता में आरमभीक पढ़ाई से लेकर मैट्रिक तक की पढ़ाई का चित्रन है सबसे उलेखने यह है कि यहाँ लेखक केंदर में नहीं है इसके केंदर में दलिद जीवन क्या बता रहे हैं यहाँ पर लेखक यहाँ पर केंदर में नहीं है इसके केंदर में दलिद जीवन उनकी अंद श्रद्धाएं करमकांड भूतों के प्रतिभाई स्वर्णो का जीवन दलिद का संगर्ष आपसी होड दरिद्रता प्रोजी रोटी की तलाश त्योहार, पूजापाठ, लोग गीत गाउं में बसे कुछ विक्षिप्त परंतु विलक्षन शिक्षा की गोरा भीहीलना और उससे संबदित जान बुचकर फेलाई गई अब वाहें दलिद संगर्ष जही मायने में एक गाउं में जितनी भी अंतः प्रवाः होते हैं वे सब इसमें आ गए हैं इस आत्मगथा की सबसे बड़े विशेशता है कि इसमें आत्मगथा का नेची अनपव नहीं है बलकि इसमें लोग भी साथ-साथ चलता है कोई प्रश्ण नहीं पूछा था मैंने यहां आत्मकथा अपने समय और समाज के विविद संदर्वों को समेटे हुए है इसमें दलितों के समाजिक, राजनेतिक, आर्थिक, शैक्षिक, जीवन की बहु मुखी तस्वेर दिखाई पड़ती है रक्टर तुलसिराम ने साथ में कथा कि भूमिका में स्पष्ट लिखा है मुर्दहिया हमारे गाउन धरम पूर ध्यान दें, धरम पूर आजम गड़ने हैं कि बहु देशे करंस्तरी थी चरवाही से लेकर हरवाही तक के सारे रास्ते नहीं से गुजरते थे हमारे गाउन की जियो पॉलिटेक्स यानी भू राजनिती में दलीतों के लिए मुर्दहिया एक केंद्र जैसी थी जीवन से लेकर मरण तक की थारी कतिविदिया मुर्दहिया समेट लेती थी सबसे रोचक तत्य आया है कि मुर्दहिया मानव और पश्यू में कोई फरक नहीं करती थी वह दोनों की मुक्ति दाता थी विशेश रूप से मरे हुए पश्यू के मास्पिर्ण से जूचते सैंकडों गिद्धों के साथ कुत्ते और सियार मुर्दहिया को एक कलास धली के रूप में बदल देते थे रात के समय इनी सियारों की हुआ हुआ वाली आवास उसकी निरजनता को भंग कर देती थी हमारे दलित वस्ती के अंगिनत दलित हजारों दुख दर्द अपने अंदर लिये मुर्दहिया में दफ़न हो गए थे यदि उन में से किसी की भी आत्मकता लेखी जाती तो उसका शिर्षप मुर्दहिया ही होता डेटो बर्द अच्छे बताता है मतलब यहां आत्मकता दलित जीवन के विविद पहलों से साक्षात कार करवाती है इसमें दलितों के समेदन शील संघर शील जीवन को केंदर पे बनाकर समाजिक यह थार्थ को जागर किया गया है पहले अध्याय में अपनी भुत ही पारिवारिक प्रिष्ट भूमी की चर्चा करते हुए उन्होंने लिखा है कि उनके दादा की मृत्यों के बीचे भूत होने का अंदविश्वास फैलाया गया था उसके बाद ही उनके घर में भूत की पूजा होने लगे थी शोप या अशोब कारियों में चमरिय माई, डीह बाबा और अने देवी देवताों के साथ भूत की पूजा ब्रहम्पा बाबा के रूप में करते थे दलित बस्ति में अपने देवताओं को सुर तथा बकरे की बली दी जाती थी उसके बाद हलवा सुहारी यानि कि पूरी धार और पुज़ौरा भी चड़ाया जाता था इसमें लेखक ने एक समार शास्री के धर लोग जीवन में व्याबत अंध विश्वास के प्रतीक इन जीवने शिवरानी देवे में लिखी है प्रेमचंद घर में नाम से प्रेमचंद की जीवने लिखी है उन्होंने उनके वेक्तित्व के उस हिस्से को जागर के जिस्ते लोग अनभी गया थे अनजान थे प्रेमचंद ने अपनी पत्नी को हमेशा प्रेरित किया कि विल गाम और भी बढ़ गया था प्रेम चंद की जीबनी उनके बेटे अमरित राय ने कलम का सिपाही नाम से और मदन गोपाल ने कलम का मजदूर नाम से लिखी थी कलम का चादुगर किसको कहा जाता है कल मैंने पढ़ाया था ठंड कैसी है कैसी लग रही है मुझे देख के कैसी लग रही है जिसमें लेकर क्या अपनी कल्पनाय में शामिल होंगी शिवरानी देवी दोरह लेकी गई इस जीबनी का हर घटना हर घटना खरे सोने की तरह है मुझे देख के कैसी लग रही है आपको ठंड क्योंकि शिवरानी देवी ने उनके साथ उन पलों को खुद जिया और महसूस किया है प्रेंचन के विक्तित्व की साफ गोई को जिस तरह से उनकी पत्नी ने बयान किया वह हिंदी साहिती प्रेमियों के लिए पठनी आ है बहुत लग रही है देखो इदर में कंबल ओड के बैठी मियों शिवरानी देवी ने उनके साथ तिक दिखा का आपको कंबल उनके साथ बिताए सुनहरी पलों को बड़ी ही साज़ता के साल लिखा है उससे शायद ही अन्य साहित्यकार लिख पाता उनके लेखन में भाबना में कोई कमी नजर आती है शिवरानी देवी को इस बात का मलाल रहा कि वे अपने पती को महांता को मर्न प्रांद समझ पाई प्रेम चंद के पिता का नाम अजाइब राय और माता का नाम अनंधी देवी था रामरिश्वेनीपूरी प्रेम चंद को उनके पिता मुंशी धनपत राय तथा चाचा ने मुंशी लवाब राय नाम दिया था ध्यान देंगे पिता ने धनपत राय चाचा ने लवाब राय और प्रेमचन नाम किस ने दिया था उनको जल्दे बताओ अब लोगों के वहां गत्मी है गर्भी इधर भी है बाहर है लेकिन अंदर ठंड़ती है अंदर बारिश हो यह तो थोड़ा मासम ठंड़ा हुआ है जल्दी जल्दी बताईए प्रेमचत नाम इनको किस ने दिया था इन्होंने मरियादा हंस कथा जागरण पत्रिकाओं का संपाधन किया उपनेास प्रेम को माना जाता है इस पनेास कृष्ण क को मानां जाता है इस प्रेमचान के तो पूत्र थे श्रिपतराय अंदंणु और आरबननु अम्रेदर अउन प्रेमचंद 1935 सेश्वी में प्रगति शिल्लेखक संग के सभापती बने उन्होंने मात्मा गांदी के विचारों से प्रभावित होकर सेवा को मोलधर्म बनाया कंफ्यूज है सुरची कुछ सेकेंड के लिए छट पे जाओ ऐसा लगता है मानो मुह जल गया हो अच्छा इमेजिन कर सकते हूं मैं कैसी घर में है अब अभी तो इमेजिन भी ने कर सकते हैं शिवरानी देवी ने फ्रेमचंद के संपुर जीवन को इस पुस्तक में 88 रोगों में दिखाया है कि एक कहानी यह भी मनुभंडारी की कहानी है मनुभंडारी यह 5 भाही बेहन थे मनुभंडारी सबसे छोटी थी साहित्में इनका परिचे कंगरेसी नेता जीत मल्ण लोनिये के माधिम से हुआ था इनहीं जैनिंद की रचना यह बगवती बाबु का चित्रलेखा और अग्ये की रश्ना इनको पसंद थी बगवती चरण का चित्रलेखा उपनियास है ठीक है और इनके प्रियलेखक कौन थे यश्पाल मैंनों बंडारी भाश्र विग्यान और काविशास्त्र में कमजोर थी उनकी पहली कहानी में हार गई 1957 एसवी के अधिवेशन में शामिल हुई थी इनका राजिंद्रियादव से विवा हुआ था इनके पुत्री का नाम क्या था? रचना यानि कि टिंकू टिंकू चिंटू कैस किसे नाम है न मनुभंडारी के पिता से जुड़ी कहानी पहले इंदौर में रहते थे पाद में अजमीर राजिस्तान में राजिस्तान के ब्रह्मोपुरी में रहने लगे थे वे कॉंग्रेसी, एवंसमासुधारक थे विद्यार्थियों को अपने घर पर पढ़ाते थे शक्की सवभाव के थे पती राजिंद्रियादव से समबंदित इनकी जो कहानी है राजिंद्रियादव से उनकी पहली मुलाकास सावित्री गर्ल्स हाइस्पूल अजमेर के पुस्तकाले में हुई थी 22 नॉबर को उनका विवाँ हुआ 35 वर्षों के बाद उनका विवाँ विच्छी यानिकी अलाग हो गया शीला अगरवाल से समबंदित कहानी शीला अगरवाल सावित्री गर्ल्स कॉलेज अजमेर की हिंदी प्राध्यापी का थी आज़ हम इस यह देखते हैं इस पुस्तक की सामगरी के तीन प्रमुख स्तिरोध रहे हैं प्रतम अन अविच्टिव का साक्षातकार जो किसी रोप में शरद बाबू शरद बाबू यानिकि शरद चंदर शरद चंदर जटो पांध्याए प्रतम अन्व्यक्तियों का साक्षात कर जो किसी ने किसी रूप में शरत बाबु से संबंदित है दूसरी उनके समकाली मित्रों के लिएक संस्मरन आ दी देखो प्रेम विवा हो चाहे आरेंज वाला हो understanding जरूरी होती है दोनों ही शादियों में understanding नहीं है तो फिर ऐसे होता ही है तीसरे उनकी अपनी रच्णाओं में इधर उदर बिखरे वे प्रसंग जिनका उनके जीवन से स्हिधा संबंध रहा है मतलब बता रही कि कलपित कोई नहीं है सारी ओरिजिनल है यह जीवनी तीन पर्वों में विवाजि थे यहनए कि तीन अध्यायों में विवाजि थे तेहीं इस ब्रत्द अब खतम होई गए लगब आपके महाँ पर तो होगी अभी कख्या ४्रण करता फिर में है जड़ाय वह था मैंने भी दिविजिए नक्राइब इसे बताया था मैंने आपको इसके हो सरकारी जाओ वाला बारा लाग वांग रहे हैं इनको किसी सिप्रेम नहीं तो क्या उनका विवान ही होगा तो क्या अरेंज मेरिज में भी प्यार हो जाता है भई इंटरकास्ट मेरिज ध्यान ने इदर दिशा से हरा हुआ दिशा की खोज में इसको मैं पहले भी करवा चुके आपको दिशा का अंतीनों पर्व जुन है वो उप्षिर्शकों में विभाजी थे दिशा हरा में 18 उप्षिर्शक है और 55 प्रिष्टों में है दिशा की खोज 18 उप्षिर्शक 91 प्रिष्टों में दिशान्त में 30 उप्षिर्शक है और दिशा हरा ये प्रथम पर्व है ठीक है इसमें शरत चंद्र की बाले वस्ता से किशोरा वस्ता तकी घटना गवर्णन है उनके बचपन की शरारतों में भी एकतियन समीदन शील और गंभीर वेक्तित्व की दर्शन होते हैं दिशा की खोज में साहितिक जीवन और दिशा की खोज है द्विती पर्व में शरत के लेखन विकास की प्रेणा की स्रोत रचनाओं की प्रिश्ट भूमियां पात्रों में समरस्ता रंगुन प्रवास ग्रिहदा स्रिजन कावेक चरित रहीन आरोप विराज बहु और आवा इसमें रंगुन से स्वदेश लटने का वरणने ध्यान देंगे समाज्य कार यह साहितिक बिधा उम में रचनाशेंदा प्रमुक्पात्र हें इसमें केदरनात्य, शरत-चंद्र के नाना, विन्दी वासिनि शरत-चंद्र की नानी, मोतिलाल शरत-चंद्र के पिटा, पर मग्ष्णतबर करतार्शनिदicket ने खर Caseरिव झ्यूट कौने नावाले शिक्वकर मशाई शरत चंद्र के नाना की नौकर शांती मोक्ष्दा शरत चंद्र की Dewर्य पत्तनी कृष्णदास मोक्षिता को हिरण्य-्मै्इब के तरिlam मॉक्षदा की पिता धीरूज़ शरअचंदर की बढ शंगीनि अनिय अनिला the एंध शरअचंदर की बड़ी के विशिश्टू देखतें शरअचंदर की कहालेया यमनापत्रिका में शकती थी is more डेवदास चरित रहीन काशिनात आधी पुस्तकों के प्रकाशित होते ही शरत बाबु को उच्छ कोटी के लेखों में गिना जाने लगा शरत बाबु को चर्खा चलाना बहुत पसंद था वे काफी महीन सूथ काते थे उनकी रचना पाथीर दाभी को अंग्रेजों ने जब् दियान देंगे मनिशा आप कहां से हो शरत के पत्नी शानती की मौत प्लेग की बिमारी से हुई थी दियान दे क्लर्क की रूप में शरत को 50 रुपे का वेतन मिलता था वृद्धा वस्ता में शरत बाबु को जानलेवा रोग के अंसर हो गया था कुंतलीन पुरसकार प्रतियोगिता के लिए शरत चंद्र ने मंदेन नामक कहानी लिखी उन्होंने लेखर के नाम की जगा अपना नाम नहीं लिखकर सुरेंद्र का नाम लिखा था प्रतियोगिता में इस कहानी को प्रतमस्थान और पुरसकार की रूप में 25 रुपे मिले कि दिन शुरत चंदर का नीधन हो गया अच्छाट इसकर अच्छ अच्छ सच्छ नहीं है जाद मुझे कहानिया से लखते हैं क्योंकि हमारे हम पे ऐसे नहीं होता है मैंना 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 अभी तक के अपने जिन्दगी में देखा नहीं कि कि किसी ने देहेज की मांग की हो स्पेशल क्या भूलों क्या याद करूं हरिवाल श्राय बच्चन की आत्म कता चार खंडों में प्रकाशित हैं क्या भूलों क्या याद करूं नेड का निर्माण फिर बसेरे से दूर दश्टवार से सुपान तक पीछे देख के आए हैं क्या भूलों क्या याद करूं में बच्चन ची की कि आरंबिक जीवन का संघर्ष का वरणन है या हरिवेल श्राइबच्चन की बहु प्रिशनसित आत्म कता तता हिंदी साहित्य की एक काल जाए करिती है इस आत्म कता में संस्मरन यातरवरित कविता आधी अनेक विजार और शैलिया गुम्फित हैं इस में ततकालीन समय के संयुक्त परिवार तथा गरीबी में भी लोगों का एक साथ रहने का सुन्दर उधारण प्राप्ट होता है बच्चन जी ने अपनी आत्म कताओं को एक स्मृत्ति यात्रा यग्यमाना है इससे लाप करते हैं उससे नहीं लेते हैं दहेज बाकियों से ले लेते हैं अच्छ गोर्मेंट जाब होने चाहिए अच्छ गोर्मेंट जाता है और अरेंज में दहेज मांगना पड़ता है क्योंकि वह प्यार नहीं है अच्छ गोर्मेंट जाता है क्या भूलूंगे याद करूंगे याद करूंगे याद करूंगे छोड़ो ये बाते हैं आत्म गदा की प्रसिद पंक्तियां क्या भूलूंगे याद करूंगे अगनित अन्मादों की एक्षण है अगनित अफसादों की एक्षण है दोश के सेदों जब अपने से अपने दिन बरबाद करू मैं क्या भूलो गया याद करू मैं दोनों करके पच्टाता हूँ सोच नहीं पर मैं बाता हूँ सुधियों के बंधन से कैसे अपने को आजाद करू मैं क्या भूलो गया याद करू मैं इसके लिए बच्चन जी को भारती साहित्ते के सर्वोच पुरसकर सरस्वती सम्मान से समानित किया गया था डॉक्टर धरमिर भारती ने इने हिंदी के हजार वर्षों के इतिहास में ऐसी पहली घटना बताया जब अपने बारे में कुछ सब कुछ इतनी बेबा कि साहस और सद्भावना से कह दिया है डॉक्टर हजारिपसाद वीदी के अनुसार इसमें केवल बच्चन जी का परिवार और उनका विक्तित भी नहीं उबरा है बलकि उनके साथ समुचा काल और क्षेत्र वियदिक गहरे रंगों में उबरा है डॉक्टर शिवमंगत सिंग सुमन की राय में ऐसी अभी वित्या नहीं प्यड़ी के लिए पाथियं बन सकेंगी इसी में उनकी सार्थक्ता भी है रामतारी सिंग दिनकर के अनुसार हिंदी प्रकाशनों में सात्म कता कातिया दूचा स्थान है आप खुद्री 2015 एक जिद्धी लड़की की आत्म कता है लेकी का है रमणी का गुपता इनका जो जन्म है 30-2019 मोल नाम है रमण जन्म इनका हुआ है बाइस अप्राल 1930 को सुनाम पंजाब में बृत्यू 26 मार्च 2019 में नई दिल्ले में प्रकाशन हुआ है 2015 में आप खुद्री का प्रथम भागे इसका हादसे जिसका प्रकाशन 2005 में हुआ था पीछे भी आप खुद्री जो है वो पंजाबी भाषा का शब्द है आप खुद्री में लेकी का पर फ्रायरवाद का प्रभावब है आप खुद्री आत्म कता में रमणी का गुपता का पहला प्रीम बलराम नाम की विक्ति सेखे साथ था सत्यार्थ प्रकाश पढ़ने के बाद लेखिका का पूजा पाड करम कांडो पर से विश्वास काम होने लगा सत्यार्थ प्रकाश किसी रशना है इस पुस्तक में लेखिका ने पंजाब की एक कुड़ी मार नामक कूप रथा का बरणन किया है बोला राम का जीव बोला राम का जीव कहानी का प्रकाशन सतासर्ट में हुआ था बोला राम का जीव कहानी का प्रकाशन 2016 में दिल्ली में संग्रे है ये ठीक है कहानी संग्रे दियानत सरस्वती, यह कहानी भूला राम का जीव, हरिशंकर परसाई, परसाई रचनामली, भाग एक में संकलित है, परसाई रचनामली के छे खंड है, जिसका प्रकाशन नई दिल्ली से हुआ, यह कहानी समाजिक विंग्यात्मक और फेंटेसी शेली में रचित है, भूला र शाही, लाल फितर शाही पर कटूगेंगे हैं, सरकारी करमचारियों की आमान वियता, समीदन हीनता पर भी, इस कहानी में प्रहार किया गया है, कहानी के पात्र है, भूला राम, जबलपूर शहर के, धामलपूर मोहले का निवासी था, उम्रिसाट पर्ष रिटायर हुए, क धरमराज, यम्दूत, नारद, भूला राम का परिवार, भूला राम के परिवार में कौन कौन है, पत्नी है, दो लड़की है, एक लड़की है, दफ्तर का बाबू है, बड़े साहब है, चपरासियादी, जामन का पेड़ इस कहानी में, जामन के पेड़ के निचे दवे श तालनी, भ्रष्टा चाल आलफी तशाही, नियाय में होने मले देरी, आदी प्रप्रित्यों पर व्यंगे किया गया है, कहानी के पात रहे हैं, शायर, कवी, उपनाम है ओस, हाल ही में प्रकाशत रचना है, उसके फूल, गद्य संग्रे हैं, माली, चपरासी, कलर, कंडर सेक्रेटर, डिप्पी सेक्रेटर, जॉइंट सेक्रेटर, पिटोनिय राज्य का प्रधान मंत्री ध्यान देंगे, जैसे मैंने कहानी पढ़ाई है, आपको अच्छे से, पिटोनि और पेड लगाया था, कब लगाया था, दस साल पहले, टाइम हो गया, बस रुखो थोड़ा सा, देश के प्रधान मंत्री, प्लास्टिक सर्चन आदी, मरते समेश शायर, कवी ओस का कत्रन, उसने मिर्जा गालिप का निमलिकित शेर सुनाया, या तो माना की तगाफुल ना करोगे, लेकिन खाक हो जाएंगे हम, तुमको खबर होने तक, संस्कृति की चारत याए, काहे को भेड रहे हो भईया, इधर ध्यान दे दो थोड़ा सा, खतम होने वाला है, इस रचना में भारत वर्ष के संपुर्ण, इतिहास को चानखंडों में बांटकर लिखने का अधविती प्रयास किया है, इस पुस्तक की प्रस्तापना नेहरु दौरा लिखी गई थी, यह भारती संस्कृती का सर्विक्षन है, इसके लिए देनकरजी को 1969 में सहित्यकाद में मिला था, ध्यान देंगे, सहित्यकाद में पर रसकार से समानित किया गया, इनको पहली करांती तब हुई, जब आरे भारत वर्ष में उनका आरे तरजातियों से संपर्ग हो, आरे तर जातियों से मिलकर जिस समाज की रचना की वही आरे वत्वा हिंदू की बनियादी संस्कृती बनी, दूसरी क्रांती तब हुई, जब महावीर और गौतम भुद के इस स्थापित धरम या संस्कृती के विरुद विद्रों किया, दता उपनिशुदों की चिंता भारा को खे का आगमन हुआ, हमके संपर्क में आकर हिंदूत वार इसलाम दोनों ने नवजीवन की शुरुवात की, इसमें कितने प्रकरण हैं, चार प्रकरण हैं, प्रथम अध्याय में तीन प्रकरण हैं, और दूतियों में साथ हैं, चार अध्यायों में प्रकरण हैं, तृतियों मे 12 और चाथे में 17 प्रक्रण हैं कुल मिलाकर इसमें 39 प्रक्रण हैं ध्यान देंगे एक सहित्ती की डायरी में संकलित 13 निवन्ध हैं 30 रक्षन नमंबर 1958 में वसुधा में प्रकाशित हुआ था लेखक और केशव इसके पात रहें एक लंबी कवितागांत सितंबर 1977 में नव लेखक पत्रिकाम प्रकाशित लेखक के इसमें लेखक की पत्नी है शरजोशी अक्षेगमार है अक्षेगya फिल्मा वाले ने हैं डबरे पर सुरज का बिम सितंबर 1957 में वसुधा मार्न प्रकाशित वाप कात रहें लेखक और वहाँ, हाशिय पर कुछ नोड्स, ठीक है, सड़क को लेकर एक बातचीत, एक मित्र की पतनी का प्रश्न चिन, नई की जनम कुंडली एक, नई की जनम कुंडली दो, वीरकर, विशेष्ट और अध्वितिय, और कटुयान और कावे सत्य, कलाकार की वेक्तिगत इमानदारी कलाकार की वेक्तिगत इमानदारी एक, और कलाकार की वेक्तिगत इमानदारी दो, कलाकार की वेक्तिगत इमानदारी को सपश्ट करते हुए कहते हैं, वेक्तिगत इमानदारी का अर्थ है, जिस सनुपात, जिस मात्रा जो भावना या विचार उठा है, उसको उसी मात्रा मे प्रस्तुत करना जो भावना विचार जिस स्वरूप को लेकर प्रस्तुत हुआ है उसमें उसी स्वरूप में प्रस्तुत करना लेखा का धर्म है एक साहित्ती की डायरी के महत्पुन कथन देखते हैं मन एक रहस्य में लोख है मुक्तिबोद संदरे प्रतीती का संबन स्रिजन प्रक्रिया से है केशव अनास्थास्था की पुत्री है एक लंबी कविता का अंत मुक्तिबोद अलोचक साहित्य का दरोगा है यह कहां कहां इन्होंने डबरे पर सुरज का बिम में मुक्तिबोद ने कुंठा शब्द प्रायडवाद व्माक्सवाद की संकर संतान है मुक्तिबोद मेरी तिब्बत यात्रा राहुल संकृतियान का है राहुल संस्क्रिस संद बौध अभिक्षो यात्री इतिहासकार पुरतत बेता नाटकार और कताकार थे जो जारु स्वतंत्रता सेनानी किसान नेता जनजन के प्रिय थे उनके इतने बड़े बड़े मेसेज पता ने क्या क्या लिख रहे हो भई क्या चल रहा है मतलब कोई टेंशन ही नहीं है पढ़ने पुढ़ा पढ़ाने की है ना बदातानान्त को असल लियान के शब्दों में उन्होंने जब जो कुछ सोचा जब जो कुछ माना वही गपे मारने को बोलो इतने लंबे लंबे मेसेज करते हैं कि पढ़े भी नहीं जाते हैं है ना अगर पढ़ने को बोलो तो अगर एक सवाल पूछ लिया मैने तो उसको जवाब ही नहीं आएगा एक दो बच्चे के लावस को कोई जवाब ही नहीं देगा क्या चल रहा होता है ये ग्लास में अगर गप्पे मारने को बोलो फिर देखो फिर तो ऐसे ग्यान बाटते हैं कि हमारे जैसा कोई और है ही नहीं चिंतन किस तर पर राहुल जी कभी न कभी कभी भी ना किसी संप्रदाइक पिचार सारणी में बंदे रहे और ना ही संगर्टित सरने से विस्तादू न चले जमात जाती के सादू पुरुष थे राहुल जी ने धर्म संस्कृती दर्शन विज्ञान समाच राजनीती इतिहास पुरा तत्प भाशर शांस्त्र संस्कृत ग्रंथों की ठीकायन वाद और इसके साथ साथ रशनात्मक लेखन करके हिंदी को इतना खुष दिया कि हम सदियों तक उस पर गर्व कर सकते हैं उन्होंने जीवनिया और संस्मरण भी लिखे और अपनी आत्मकथा भी उन्होंने अनिक दुरलब पांडुलिपियों की खोज और संग्रहन के लिए व्याफक भ्रह्मन किया छीक है अब इसमें क्या है डाइरी शली में रच्चित यात्रवरितांत एक सुस्तासर प्रिष्ट हैं कुल देतिस खंड हैं लहासा से उत्तर के ओर चाड के ओर शक्या की ओर जेनम के और निपाल के ओर लहासा से उत्तर के ओर ऑ्न फेब टिक है इसको देख लेना खुद Excuse सेट पढ़ाया हुआ आपको पहले भी एधिक बैसे भी आपका ध्यान नहीं पढ़ने में तो पढ़ाके में क्या इपाइदा है अरी आएवर रहेगा याद इसको देख लेते थोड़ा सा अग्ये द्वरा रचित अरे आयवर रहेगा याद का आरब परशुराम सी परशुरा उसके बाद अरे यायवर रहे का यात में आठ यात्रवरतान्तों का उलेखे पर्शुराम से तूर्खम, एक टायर की राम कहानी, केरणों की खोज, देवताओं के अंचल में, मौत की घाटी में, एलूरा माजुली, बैता पानी निर्मल, सागर सोवियत, मेग मेखलेट, कन्य एकवरी से नंदादेवी तक, यह है क्लासिक यात्रा संस्वरण है आधने की जीवन में, देश-विदेश की अनेक यात्रा इनोंने की है, ठीक है? राहो के अन्वेशी कहां जाता है, इनको और गेबो वे रमता राम की तरह सदा ब्रहमन करते रहे बैता पाने निर्मल शिर्शक व्रितांत में अग्ये लिखते हैं यह तो वास्तित जीवन में भी काफी घूमा भटका हूँ पर उससे कभी त्रिपती नहीं हुई हमेशा मन में यही रहा कि कहीं और चलें कोई नई जगा देखें और इस लालसा ने अब भी भी पीच्छा नहीं छोड़ा है बैता पाने निर्मल यह आठ्वा साथ्वा और आठ्वा है सागर सोवियत में एक लिख ठीक है यह स्लाइड जो है रिपीट है और आगे है इसको थोड़ा से देख लेते हैं बैता पाने निर्मल श्रीशक प्रितानस में अगे लिखते हैं ठीक है यह देख लिए याध्राओं के तुलना में एतिक अंतर याध्राओं की है एक जगा पर अग्ये ने लिखा भी है वास्ता में जितनी याध्राओं से करता हूँ उससे जदा कल्पना के चरणों से करता हूँ, अग्ये कहीं रुके नहीं, अग्ये के मानेता है कि देवता भी जहां रुके कि शिला हो गए, ध्यान दे, जहां देवता भी रुके क्या हो गए, शिला हो गए, पत्थर हो गए, और प्राण संचार के लिए पहली शर्त है गती गती गती, इसलिए यहायवार हमेशा भटकता रहा तभी भी अपने पैरों तले घास जमने नहीं दिया